Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे परिवार Career Update By Engineer में। मैं हूं Ranjan राज। उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी तैयारी कर रहे होंगे। सभी भाइयों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की मैराथन क्लास में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, जो आपकी sail की वैकेंसी आई हुई थी दुर्गापुर इसको की, NPCIL Narora की, उसका एग्जाम डेट आ चुका है, जो कि क्रमशः 5 और 7 अप्रैल को है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्त हम लोग जो है क्या करने वाले हैं, 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। 100 महत्वपूर्ण प्रश्न हर चैप्टर से यहाँ पे प्रश्न रखे गए हैं। साथ ही साथ sail की जो परीक्षा है उसके प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस हैं, मैक्सिमम जो क्वेश्चंस हैं रखने का प्रयास किया गया है। ढूंढ कर या कहीं जगह से, किताबों से, वो sail के ही क्वेश्चन रखने का प्रयास किया गया है। तो इसलिए कुछ क्वेश्चन आपको सिंपल भी लग सकते हैं और कुछ क्वेश्चन आपको कठिन भी लग सकते हैं, क्योंकि मैंने प्रयास ये किया है दोस्त कि जो sail के क्वेश्चन हैं वही ज्यादा से ज्यादा रखे जाएं। तो 100 प्रश्न हैं, यहाँ पर 100 प्रश्नों को हम लोग बेहतरीन तरीके से डिस्कस कर रहे होंगे। Then इसके बाद इसी में आपको मैथ की प्रैक्टिस भी करा देंगे। ठीक है भाई, जैसे कि आपको पता है NPCIL में भी मैथ आनी है और आपकी sail जो है उसमें भी 15 नंबर के आसपास आपकी मैथ आनी है। तो फिटर मैं आपको करा दे रहा हूं, फिर उसके बाद सौरभ सर आपके साथ जुड़ जाएंगे, जो कि आपको मैथ की प्रैक्टिस, महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला जो है वो करा देंगे। तो आपका इधर ट्रेड थ्योरी और मैथ एक कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही साथ मैं बच्चों से कहूंगा कि अगर किसी भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो देखो दोस्त, क्वेश्चन तो कॉमन ही होते हैं। जैसे कि एलपी की क्लासेस जो हमारी चल रही थी 20 क्वेश्चन की, कुछ दिन से ब्रेक चल रही है, तो भाई 100 क्वेश्चन आप यहीं से कर लो। ये मानो कि आपकी 5 क्लास के बराबर आपकी यहाँ पर तैयारी हो गई है। ठीक है, चलिए चलिए भाई, चलिए अब शुरू करते हैं हम लोग, अब शुरू करते हैं हम लोग अपनी क्लास को। उसके पहले दोस्त बता दूं कि अगर ट्रेड थियरी का, ट्रेड की जो फिटर थियरी है उसका आप कंप्लीट कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं थियरी का, तो हमारे ऐप पर जुड़ सकते हैं। ऐप का नाम है दोस्त Career Update By Engineer. ठीक है, Career Update By Engineer. ठीक है, मास्टर कोर्स हमारा यहाँ पर चल रहा है। मास्टर कोर्स मतलब कि भैया इसमें कंप्लीट सिलेबस हम फिटर का करा देंगे, फिर चाहे आप एलपी की परीक्षा दो, चाहे sail की दो, चाहे आप NPCIL की दो, चाहे आप इसरो की दो, तो एक ही कोर्स से आपकी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी। तो आप अगर आप डिटेल में एकदम थियरी पढ़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। अब आइए हम लोग बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न दोस्त आपसे क्या पूछा है बताइए कि ट्वेंटी एच सेवन की आयाम में जो एच है उसका क्या अर्थ है? टॉलरेंस ग्रेड है, मेन डेविएशन है, ओरिजिनल साइज है यानी कि एक्चुअल साइज है, और चौथा है आपका फंडामेंटल डेविएशन। ठीक है, मैथ के क्वेश्चन भाई 60 से 70 कराएंगे, ठीक है, सौरभ सर कराएंगे, 60 से 70 क्वेश्चन के आसपास रहेंगे। तो उसमें भी पूरा जान लगाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपको ही पता है कि sail के क्वेश्चन ऐसा नहीं कि मैथ के बहुत कठिन आते हैं, थोड़ा सा भी अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर करके जाओगे तो आप आसानी से प्रश्नों को कर पाओगे। तो 60 से 70 क्वेश्चन आपके लास्ट में मैथ के कराए जाएंगे, पहले fitter का होगा। चलिए अब थोड़ा स्पीड से बढ़ते हैं। 27 एस सेवन में एच का अर्थ क्या है? तो भैया एच क्या बताता है दोस्त? फंडामेंटल डेविएशन, मौलिक डेविएशन को बताता है, फंडामेंटल डेविएशन को बताता है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया फंडामेंटल डेविएशन से आप क्या समझते हैं, जो आपका सिंपल, पहले आप समझो डेविएशन, डेविएशन, डेविएशन यानी कि आप समझो दोस्त विचलन को, कि विचलन क्या है मेरे दोस्त बताइए। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने किसी भी वर्कर को एक शाफ्ट बनाने के लिए दोस्त यहां पर दे दिया, ठीक है, शाफ्ट आपने दे दिया। शाफ्ट का जो बेसिक साइज है वो क्या है भैया? मैंने माना कि शाफ्ट का जो बेसिक साइज है वो कितना है, बेसिक साइज आपका शाफ्ट का कितना है, 50 है, ठीक है। और आपने वर्कर को इसके ऊपर क्या दिया भैया, लिमिट दिया। लिमिट, लिमिट समझते हो, बेसिक साइज के ऊपर जो, जो लिमिट दी जाती है, यानी कि जो उच्च सीमा या निम्न सीमा, जैसे सिंपल समझो, अगर नहीं समझ में आ रहा ऐसे समझो, जैसे कि मान के चलो मैंने लिख दिया दोस्त यहां पर 50 प्लस 0.5 और माइनस 0.5, इसका मतलब क्या है भाई, 0.5 आपकी क्या है, 0.5 आपकी हाई लिमिट है, ठीक है, और जो ये माइनस जीरो पॉइंट फाइव है ये आपकी क्या है, लो लिमिट है। लो लिमिट मतलब दी गई है, देने के बाद आपकी अगर वैसे निकालोगे तो हाई लिमिट कितना हो जाएगा 50.5 और लो लिमिट कितना हो जाएगा 49.5। इसका मतलब यह है कि हमने वर्कर को क्या दिया भैया, छूट दिया। और आपको भी पता है कि हाई लिमिट और लो लिमिट के अंतर को क्या कहते हैं दोस्त, टॉलरेंस कहते हैं। तो हमने वर्कर को इतना छूट दिया कि भाई हमने आपको बेसिक साइज शाफ्ट का कितना दिया, 50। अब हम आपसे क्या कहते हैं कि आप शाफ्ट को या तो 50.5 और 49.5 के बीच में कहीं पर भी क्या कर सकते हो, बना सकते हो, ठीक है, कहीं पर भी क्या कर सकते हो आप, इसके बीच में शाफ्ट को बना सकते हो। अब मान के चलो वर्कर ने जो शाफ्ट को बनाया, शाफ्ट का जो साइज बनाया, समझो भाई समझ में आ जाएगा, डेविएशन जीवन भर आप नहीं भूलोगे अगर आप इसको समझ लेते हो। शाफ्ट का साइज जो बनाया वर्कर ने वो कितना बनाया भाई, वो बनाया 50.5, यानी कि जो एक्चुअल साइज है शाफ्ट का वो कितना हुआ, वो हुआ आपका 50.5। कितना हुआ एक्चुअल साइज, कितना हुआ 50.5, और बेसिक साइज आपका कितना है, 50 है। तो बेसिक साइज और एक्चुअल साइज का जो मेनली डिफरेंस होता है वही आपका क्या कहलाता है, डेविएशन। डेविएशन क्या होता है भाई, डेविएशन यानी कि विचलन क्या होता है, तो आप कहोगे it is the difference between, ठीक है, थोड़ा जल्दी जल्दी करा रहा हूं दोस्त। डिफरेंस बिटवीन क्या है भैया, डिफरेंस बिटवीन क्या है, डिफरेंस बिटवीन है आपका actual size, actual size and basic size, actual size and basic size. अब इसी में डेविएशन में दो तरह का डेविएशन आ जाता है, अपर डेविएशन, जो ये मैंने निकाला अपर डेविएशन निकाला। जैसे कि मैं आपसे कहूं दोस्त कि आपने क्या लिखा, पचास दशमलव पांच है, ये कैसी है, इसकी हाई लिमिट है शाफ्ट की। कैसी लिमिट है दोस्त, हाई लिमिट है शाफ्ट की। पचास दशमलव पचास में से पचास घटा दिया तो ये जो आपका आया डेविएशन, ये कितना आया, अपर डेविएशन, यानी कि हाई लिमिट वाला डेविएशन, ठीक है। और मैंने क्या किया भैया, पचास में से इसकी लो लिमिट को घटा दिया उनचास दशमलव पांच, तो ये भी कितना आया, जीरो पॉइंट फाइव। ये आया भैया क्या, लोअर डेविएशन, क्या आया, लोअर डेविएशन। तो बताओ भाई डेविएशन आपको थोड़ा बहुत, अच्छा थोड़ा आराम से पढ़ाएंगे, ठीक है भाई दोस्त, थोड़ा आराम से पढ़ाएंगे। बताइए ये डेविएशन आपको समझ में आया कि नहीं, थोड़ा बहुत दोस्त डेविएशन समझ में आया कि नहीं। देखो जो मान के चलो मैंने वर्कर से कहा कि भैया पचास का हमारा बेसिक साइज है, इसके ऊपर आप जीरो पॉइंट फाइव एम एम छूट ले लो और इसके नीचे भी जीरो पॉइंट फाइव एम एम छूट ले लो, यानी कि हाई लिमिट मैंने उसको दिया पचास दशमलव पांच का और लो लिमिट दिया उनचास दशमलव पांच का। अब आप कहोगे क्यों हम पचास का नहीं बनाते? भाई अगर एक्यूरेट एकदम पचास का आप बनाने लगोगे तो क्या होगा, बहुत ज्यादा समय लगेगा आपका, बीस बार मेजर करोगे समय लगेगा, आप मास प्रोडक्शन नहीं कर पाओगे। तो इसलिए लिमिट फिट टॉलरेंस का क्या आया भैया, कॉन्सेप्ट आया। और लिमिट इसीलिए दी जाती है कि भाई अगर इसके बीच में तुम्हारा पार्ट होगा तो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। अब मान के चलो बेसिक साइज तो आपने दिया पचास का और उसने जो एक्चुअल साइज बनाया पचास दशमलव पांच का, तो उसके बाद इसके बीच एक्चुअल साइज और बेसिक साइज के बीच का जो डिफरेंस है वही क्या है दोस्त, वही आपका डेविएशन है। अब ध्यान से समझिएगा, जैसे कि यहां पे आपको प्रश्न में दिया है ट्वेंटी एच सेवन, तो इसको तो समझते ही हैं, एक चीज और यहां पे समझते हैं हम लोग। जैसे कि मान के चलो आपको इस तरीके से पूरा मैं लिख देता हूं, इस तरीके से पूरा दिया रहे, जैसे कि मान के चलो आपके पास लिखा रहे ट्वेंटी एच सेवन और यहां पर जी और यहां पे सिक्स, ये पूरा होता है, ये पूरा एक तरीके से जो प्रदर्शित करने का फार्मूला होता है। तो बीस इसमें क्या बताता है दोस्त, बीस इसमें बताता है आपका बेसिक साइज को। क्या बताता है, बेसिक साइज को। एच क्या है, एच है आपका fundamental, fundamental deviation, fundamental deviation of hole, ठीक है, यानी कि होल का क्या है भाई, होल का मूल विचलन। इसी तरीके से सेवन क्या है, सेवन क्या है भैया, तो आप कहोगे होल की यानी कि छिद्र की tolerance grade, टॉलरेंस ग्रेड बताइए, टॉलरेंस ग्रेड जो है वो आईएसओ इंडियन स्टैंडर्ड सिस्टम में और बीआईएस सिस्टम में, bureau of Indian standard system में कितने प्रकार की होती है? अगर आपको पता है तो बताइए, क्योंकि आप भी अपनी तैयारी को अभी फाइनल रूप दे रहे होंगे तो आपका एक तरह से टेस्ट है ये, ठीक है। जी क्या है दोस्त? जी है आप कहोगे fundamental, fundamental deviation, fundamental deviation of shaft, ठीक है। और ये क्या है भैया? सिक्स क्या प्रदर्शित करता है? शाफ्ट की, शाफ्ट की टॉलरेंस ग्रेड, शाफ्ट की टॉलरेंस ग्रेड। तो अब बताओ अगर इस तरीके का प्रश्न, चलिए बहुत अच्छी बात है, चलिए बताइए अब अगर इस तरीके का, जैसे मान के चलिए अभी आपसे एच पूछा कि एच क्या प्रदर्शित करता है, तो अब बताइए इसमें से कोई भी पूछेगा तो आप कर ले जाओगे कि नहीं? तो इस तरीके से प्रश्न जो है आपसे बनते हैं। मैंने आपसे प्रश्न पूछा, किसी ने उसका उत्तर दिया, हाँ भाई बिल्कुल उत्तर दिया, सभी का उत्तर यहाँ पे सही है। जो बीआईएस के अनुसार, बीआईएस जो में जो टॉलरेंस ग्रेड होते हैं वो आईटी ग्रेड होते हैं। सिंपल समझो कैसे होते हैं, आईटी ग्रेड, आईटी ग्रेड. और टोटल इनकी संख्या कितनी होती है दोस्त? 18 होती है। कहां से कहां से लेकर, आईटी जीरो वन से लेकर आईटी जीरो वन, आईटी जीरो, फिर आईटी वन से लेकर आईटी वन से लेकर आईटी सोलह तक, ठीक है। तो आईटी वन से आईटी सोलह तक सोलह हो गया और दो और जोड़ दो तो टोटल ग्रेड, टॉलरेंस ग्रेड कितने हो गए? टोटल ग्रेड हो गए अट्ठारह। अब अगला प्रश्न क्या बनता है कि बीआईएस में जो टोटल फंडामेंटल डेविएशन होते हैं वो कितने होते हैं? बीआईएस में फंडामेंटल, फंडामेंटल डेविएशन, बीआईएस में जो फंडामेंटल डेविएशन टोटल होते हैं वो कितने होते हैं भैया? पच्चीस। ये भी आप ध्यान रखोगे, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। चलिए भाई अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो देखो इस तरीके से इस फिगर की सहायता से आप ढेर सारी चीजें, ढेर सारी चीजों को समझ सकते हो। जैसे कि आपका देखो, आ, चलो यहीं पे समझा देता हूँ, थोड़ा सा फिगर साफ नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। देखो जैसे कि मान के चलो ये आपका होल है, थोड़ा सा यहीं पे समझ लो भाई, ये आपका होल है, ठीक है, ये, ये आपका होल है। और देन यहां पर क्या है भाई, यहां पर देखो ये आपकी शाफ्ट लगी हुई है, ये आपकी क्या है दोस्त, शाफ्ट लगी हुई है। तो यहीं पे देखो क्या होता है, कॉन्सेप्ट पूरा ये जो है आता है, ठीक है। तो ये देखो होल है, ये आपका शाफ्ट है, ये जो आपका दिख रहा है ये बताओ क्या है, कोई बता सकता है? ये है आपका होल का टॉलरेंस जोन। क्या है ये कलर दिख रहा है मेरे दोस्त? हाँ नहीं दिख रहा है। ये क्या है भाई, ये जो है ये है आपका क्या, ये है आपका होल का, होल का टॉलरेंस जोन, टॉलरेंस जोन। और ये क्या है मेरे भाई, ये वाला, ठीक है, चलिए ये वाला क्या है, तो आप कहोगे ये वाला है शाफ्ट का, ये वाला शाफ्ट का टॉलरेंस जोन, ठीक है। बाकी यहां पर high limit, low limit, zero line, ये सारा कुछ दिखाया गया है। अगर आपको बारे आपने थोड़ा सा भी अगर कहीं पढ़ा होगा तो ये सारा फिगर आप जो है समझ पा रहे होंगे, ठीक है भाई। चलिए चलिए आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यतिकरण फिट का एक उदाहरण है, यानी कि which of the following is an example of interference fit. तो आप क्या बताओगे भाई, कौन सा इंटरफेरेंस फिट का उदाहरण है? स्लाइडिंग फिट है, रनिंग फिट है, श्रिंक फिट है या पुश फिट है? तो बताओ जल्दी से, मैं बता देता हूं क्या है। श्रिंक फिट जो है वो इंटरफेरेंस फिट का उदाहरण है। जो स्लाइडिंग फिट है ये कौन सा फिट होता है दोस्त? आप कहोगे क्लियरेंस फिट। स्लाइडिंग फिट कौन सा होता है भैया? Clearance fit. ये श्रिंक फिट आपका इंटरफेरेंस, ये आपने देख ही लिया। रनिंग फिट आपका कौन सा होता है? तो ये भी आपका होता है क्लियरेंस फिट। ये भी कौन सा होता है भाई? Clearance fit. पुश फिट कौन सा होता है? Transition fit. Transition fit. Transition fit से एक प्रश्न पूछता है कि ट्रांजिशन फिट में देखो, ये sail की परीक्षा 2021 में, sail fitter 2021 में ये प्रश्न जो है पूछा गया है। अब देखिए जो ट्रांजिशन फिट आपका है, इसमें ट्रांजिशन फिट कौन सा फिट है? तो भाई ट्रांजिशन फिट आपका ऐसा फिट है जिसमें ना तो क्लियरेंस होता है ना तो इंटरफेरेंस होता है। यही आपसे प्रश्न पूछा गया था कि ट्रांजिशन फिट कैसा फिट है, तो आप कहोगे इसमें, इसमें ना तो क्लियरेंस होता है, ना तो क्लियरेंस होता है और ना ही इंटरफेरेंस होता है, और ना ही इंटरफेरेंस, ठीक है। अब देखो आपने देखा कि यहां पर श्रिंक फिट जो है ये कैसा फिट है भाई? तो श्रिंक फिट हमारा कैसा है? इंटरफेरेंस फिट है। कैसा है? इंटरफेरेंस फिट है। इसके अलावा और कौन कौन से इंटरफेरेंस फिट होते हैं बताइए, ठीक है। चलिए भाई, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है दोस्त। अब बताइए कि इसके अलावा कौन कौन सी इंटरफेरेंस फिट होती है, तो आप कहोगे फोर्स फिट, फोर्स फिट, और कौन सी हो जाएगी भैया? ड्राइविंग फिट। ये याद रखना दोस्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपसे पूछा जाता है। अब आपने ये तो पढ़ लिया कि सब फिट हैं, अब फिट है क्या, फिट है क्या? अगर भाई मैं आपसे पूछूं कि जो फिट है ये है क्या, अगर आपको पता है तो आप लिखते रहिए, हम लोग आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा दोस्त? अगला प्रश्न आपसे पूछा कि एक परस्पर परिवर्तनीय असेंबली में एक 40 एमएम आपका बेसिक साइज दिया है, प्लस Zero point zero four zero slash zero point zero six zero M M के आकार के छिद्र में, यानी कि ये होल का साइज दिया हुआ है, ठीक है। और भाई शाफ्ट का साइज यहां पर कहाँ है, शाफ्ट का साइज दिया ही नहीं है यार, ठीक है। इसका मतलब जो प्रश्न है वो सही से टाइप नहीं है, ठीक है। प्रश्न जो है क्या है दोस्त, प्रश्न सही से टाइपिंग यहां पर नहीं हुई है, ठीक है। तो यहां पे देखो ये शाफ्ट जो है होल का साइज दिया है। अब यहाँ पे शाफ्ट का साइज आप कुछ भी लिख लो, मान के चलता हूं मैं शाफ्ट का जो साइज है वो बेसिक साइज तो यही होगा चालीस दशमलव जीरो जीरो जीरो, और यहाँ पे मैं कर देता हूं प्लस। अब इसी तरीके से होल का साइज ये है तो शाफ्ट का साइज भाई यहाँ पर निकाल लो, ठीक है। शाफ्ट का साइज कुछ भी रख दो, plus zero point zero two zero point zero two zero slash zero point zero three zero, ठीक है, कुछ भी रख दो। बस आपको यहां से जो प्रश्न पूछा वो आपको पता होना चाहिए कि न्यूनतम हस्तक्षेप है, यानी कि जो आपका मिनिमम इंटरफेरेंस है वो आपको निकालना है दोस्त। मिनिमम इंटरफेरेंस आपको यहां पे निकालना है, ठीक है। हाँ, दो मेटिंग पार्ट के मैचिंग पार्ट के आपसी संबंध को फिट कहते हैं। बहुत शानदार भाई, बहुत शानदार कि जो आपका दो मिलने वाले पार्ट्स हैं उनके बीच जो संबंध होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्त, उसी को हम लोग कहते हैं फिट, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पर मैं आपसे कहूं भाई, तो सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको मैक्सिमम और मिनिमम साइज निकालनी होगी। तो यहां पे आपका दिया है होल का, तो इधर मैं कर लेता हूं, इधर कर लेता हूं। बताइए होल का मैक्सिमम लिमिट आपका कितना हो जाएगा, होल का बताइए कितने लोग को अच्छे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब टॉलरेंस वगैरह जो है आ, बिल्कुल ये इंटरफेरेंस क्या है, कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं भाई बताइए। अगर आप दोस्त पहले कभी पढ़े होंगे तो समझ में आएगा। होल का मैक्सिमम लिमिट कितना हो जाएगा भाई, forty point zero zero six zero, ठीक है। और मिनिमम लिमिट कितना हो जाएगा, मिनिमम लिमिट आपका कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे forty point zero four zero, ये यहाँ पे लिखा हुआ है forty point zero four zero. इसी तरीके से आप शाफ्ट का निकाल लो, शाफ्ट का मैक्सिमम लिमिट कितना हो जाएगा भाई, शाफ्ट का मैक्सिमम लिमिट कितना हो जाएगा, forty point forty point zero three zero. और शाफ्ट का आपका मिनिमम लिमिट कितना हो जाएगा बताइए, शाफ्ट का मिनिमम लिमिट कितना हो जाएगा, forty point zero two zero. अब आपको निकालना है दोस्त मिनिमम इंटरफेरेंस, तो मिनिमम इंटरफेरेंस का फार्मूला बताइए, मिनिमम इंटरफेरेंस का भैया क्या बताइए, फार्मूला बताइए मेरे दोस्त, ठीक है।
भैया कौन सी वैकेंसी की बात कर रहे हो दोस्त, ये अलग से मैसेज कर देना मेरे पास कमेंट में, तो मैं रिप्लाई दे दूंगा। यहाँ पे एचएमबी वगैरह मत पूछो यार, थोड़ा सा अभी पढ़ाई वाली बात चल रही है दोस्त, तो चलने दो, ठीक है। चलिए चलिए अब देखिए यहाँ पर जो मिनिमम इंटरफेरेंस होता है वो क्या होता है, मिनिमम इंटरफेरेंस क्या होता है, तो आप बताओगे शाफ्ट की, सॉरी आप क्या बताओगे, होल की, होल की maximum limit, maximum limit minus क्या हो जाएगी, शाफ्ट की, शाफ्ट की मिनिमम, जो आपकी मिनिमम लिमिट है या लो लिमिट है इसी कहते हैं, ठीक है। यही आपका क्या होता है भाई, यही आपका मिनिमम इंटरफेरेंस होता है। तो होल की मैक्सिमम लिमिट कौन सी है दोस्त, चालीस दशमलव, चालीस दशमलव जीरो छह जीरो माइनस शाफ्ट की मिनिमम लिमिट कितना है, चालीस दशमलव, चालीस दशमलव जीरो दो जीरो। तो बताइए इसको सॉल्व करके, यहां पर देखो ये माइक्रोमीटर है, यानी कि माइक्रोन में आपका यहाँ पे उत्तर मांगा है, तो आपको जो भी यहाँ पे आंसर आएगा उसको आपको किस में बदलना पड़ेगा भैया, उसको आपको माइक्रोन में बदलना होगा, ठीक है। तो कैसे बदलेंगे भाई, कितना आएगा, तो आप कहोगे जीरो पॉइंट जीरो टू, कितना आएगा, जीरो पॉइंट जीरो टू एम एम आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब जीरो पॉइंट जीरो टू एम एम आया तो आप इसको क्या लिख सकते हो भैया, इसको लिख सकते हो बीस माइक्रोन, क्या लिख सकते हो, बीस माइक्रोन लिख सकते हो। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नहीं सही है क्योंकि गलत क्वेश्चन टाइप किया था, तो आप इसी को दस को बीस बना लो और इसको डी वाले ऑप्शन को सही कर दो, क्योंकि शाफ्ट का लिमिट दोस्त हम लोगों ने क्या लिया था, अपने मन से लिया था, यहाँ पे शाफ्ट का लिमिट टाइप नहीं था, इस वजह से इसमें क्या हुआ, उत्तर नहीं आया। अब आप कहोगे जीरो पॉइंट जीरो टू एम एम को बीस माइक्रोन में कैसे बदला, तो भाई आप कहोगे कि अगर एक माइक्रोन को लिखे दोस्त, अगर एक माइक्रोन को हम लिखें, एक माइक्रोन को हम लिखें तो कितना होता है, zero point zero zero one M M होता है। तो इसमें एक जीरो कम था तो एक जीरो आगे लगा दिया तो कितना हो गया दोस्त, बीस माइक्रोन आपका हो गया। तो कौन सा उत्तर, यहाँ पे ऑप्शन डी बीस कर लो और यही आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अरे मेरे भाई इंटरफेरेंस फिट में शाफ्ट बड़ा होता है, मुझे पता है दोस्त इंटरफेरेंस फिट में शाफ्ट बड़ा होता है। यहां पर जो प्रश्न पूछेगा भैया वो आप बताओगे ना। यहां पर जब प्रश्न यार गलत टाइप था तो मैंने अपने मन से ले लिया वहां पर कि ये जो वैल्यू आप है ले लो, ठीक है। बाकी यार तुम कुछ भी रख के इसको सॉल्व करो यार। मैंने तुमको ये बताया दोस्त कि आप अगर आपसे मिनिमम इंटरफेरेंस पूछे तो उसको आप कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? तो मैंने बताया, मेरा जो मेन बताने का मतलब ये था, प्रश्न ही सही नहीं टाइप है तो आप उसमें खूब अपना ज्ञान दे दो। मैंने यहाँ पे आपको जो मेन मोटिव था वो क्या था, वो ये था कि होल की मैक्सिमम लिमिट माइनस शाफ्ट की मिनिमम लिमिट। मेरा मेन मोटिव ये था कि आपको ये फार्मूला बताना कि अगर आपसे कहीं भी मिनिमम इंटरफेरेंस पूछे तो आपको ये वाला फार्मूला लगाना है। अब यार प्रश्न पूरा टाइप होता तो इसमें सही गलत देखते, ये तो मैंने अपने मन से ले लिया आपको बस दिखाने के लिए, ठीक है। चलिए चलिए भाई, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। क्या बता रहे हैं भैया ये भी बता दो, ज्ञान तुम ही दे दो भाई दोस्त, क्या गलत बता रहे हैं यही बता दो, ठीक है, क्या गलत बता रहे हैं यही बता दो दोस्त, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा द्विपक्षीय टॉलरेंस है, कौन सा बाइलेटरल टॉलरेंस है? सही फार्मूला बता दो बेटा तुम्हें कि सही फार्मूला क्या होता है, ठीक है, बताइए। इसमें से बताइए कौन सा आपका बाइलेटरल टॉलरेंस है, कौन सा आपका यहां पर क्या है दोस्त, बाइलेटरल टॉलरेंस है, जल्दी से बताइए, ठीक है, बताइए बताइए भाई यहाँ पे कौन सा जो है आपका ये बाइलेटरल टॉलरेंस है, जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर आप देंगे। अब देखो भाई, अब ऑप्शन के हिसाब से अगर हम यहां पर देखें, ऑप्शन के हिसाब से हम यहां पर देखें तो आपका बी वाले में देखो क्या है, 0.0 और यहाँ पे माइनस है। जीरो हो तो चाहे उसमें प्लस लगाओ चाहे माइनस लगाओ कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो ये वाला आपका बाइलेटरल टॉलरेंस होगा, आप कहोगे नहीं। सेम इसी तरीके से देखो यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस में 0.08 है, लेकिन जो दूसरा है वो 0.0 है, उसमें किसी भी तरह का साइन नहीं लगा है। यानी कि अगर देखिए सिंपल मान के चलो तो जीरो में चाहे प्लस लगा दो या चाहे माइनस लगा दो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सेम यही देखो ये वाला है तो ये माइनस जीरो पॉइंट जीरो एट है और क्या है माइनस जीरो पॉइंट जीरो थ्री है, लेकिन पहले वाले में अगर आप देखोगे तो प्लस जीरो पॉइंट जीरो एट है और माइनस क्या है जीरो पॉइंट जीरो एट है। तो ऐसी टॉलरेंस जो किसी बेसिक साइज के दोनों ओर दी जाती है, यानी कि आपको बड़ा किसी की साइज को बड़ा या छोटा दोनों करने की अनुमति दी जाती है, ऐसे टॉलरेंस को हम लोग क्या कहते हैं भाई, ऐसे टॉलरेंस को हम लोग बाइलेटरल टॉलरेंस कहते हैं, ठीक है। और अगर यूनिलेटरल हो, दूसरा क्या होता है यूनिलेटरल, तो यूनिलेटरल क्या होता है, ये क्या होती है, ये शाफ्ट के या शाफ्ट, ये शाफ्ट या होल, शाफ्ट या होल के बेसिक साइज के, शाफ्ट या होल के बेसिक साइज के एक ही ओर दी जाती है। क्या होती है भाई? एक ही ओर दी जाती है। कौन सी? आपकी जो यूनिलेटरल टॉलरेंस होती है। और जो बाइलेटरल टॉलरेंस होती है वो बेसिक साइज के दोनों ओर आपकी दी जाती है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में क्या किया जाता है दोस्त, उपयोग किया जाता है। बुलेट प्रूफ अगर वस्त्र आपका बनाना है तो उसमें कौन सा बहुलक उपयोग किया जाता है? तो आप क्या बताओगे? सिंपल सा प्रश्न है, sail दुर्गापुर में यह प्रश्न जो है आपका पूछा गया है। तो आप क्या कहोगे? पॉलीएमाइड जो आपका होता है वो उपयोग किया जाता है। अब आप कहोगे सर आपने एक प्रश्न में तो पॉलीकार्बोनेट बताया था, तो देखो भाई यहां पर पॉलीकार्बोनेट ऑप्शन में नहीं है, पॉलीएमाइड है, तो पॉलीएमाइड का भी उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ आप ये ध्यान रखो कि जो आपका पॉलीकार्बोनेट है, पॉलीकार्बोनेट जो ग्लास है, उसका भी उपयोग बुलेट प्रूफ, बुलेट प्रूफ वस्त्र वगैरह बनाने में, बुलेट प्रूफ विंडो बनाने में, उसमें जो है इसका उपयोग किया जाता है। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका यहां पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई अगले प्रश्न की तरफ कि तांबे का गलनांक कितना होता है। जो आपका क्या होता है दोस्त, कॉपर होता है। देखो ये भी प्रश्न पूछा गया है। अब आपको ये प्रश्न सिंपल लग रहे होंगे, सिंपल है भी, लेकिन भाई क्योंकि sail की परीक्षा में पूछे गए हैं इस वजह से मैंने इसको यहां पर रखा है कि ताकि आपको एक आइडिया हो कि भाई जो सभी प्रश्न हैं वो नहीं पूछे जाते हैं कठिन, कुछ ही प्रश्न आपसे, जैसे कि मान के चलो पहला दूसरा तीसरा प्रश्न था, कुछ ही प्रश्न आपसे क्या होते हैं कठिन पूछे जाते हैं। तो ये देखो प्रश्न पूछा गया, बहुत ही सिंपल प्रश्न है, sail बोकारो स्टील प्लांट में प्रश्न पूछा गया। तो आप क्या बताओगे भैया, तांबे का जो गलनांक होता है कितना होता है, एक हजार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है, तांबे का गलनांक एक हजार, यहाँ पे तिरासी कर लो भैया, यहाँ पे कितना कर लो, ये एक हजार, ये एक हजार कर लो। ठीक है, एक हजार तिरासी तो आपका सही हो जाएगा। तो तांबे का गलनांक कितना होता है, एक हजार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड। चलिए अब आपसे कुछ और पूछ लेते हैं, क्योंकि ये इन सभी, इन सभी धातुओं के भी गलनांक जो है आपसे पूछे जाते हैं। जैसे कि मैं कहूं आपसे एल्यूमिनियम का बता दो भाई, ठीक है, एल्यूमिनियम का बता दीजिए, टिन का बता दीजिए, जिंक का बता दीजिए दोस्त, ठीक है, लेड का बता दीजिए, लेड, ठीक है, रोट आयरन का बता दो मेरे भैया, रोट आयरन, रोट आयरन को हिंदी में क्या बोलते हैं भाई, रोट आयरन को हिंदी में क्या बोलते हैं, पिटवा लोहा। रोट आयरन को हिंदी में क्या बोलते हैं, पिटवा लोहा। मैं आपसे कहूं कास्ट आयरन का बता दो, कास्ट आयरन का बता दो, और कुछ बचा भैया माइल्ड स्टील का बता दो, माइल्ड स्टील, ठीक है, माइल्ड स्टील का आप बता दीजिए। तो कम से कम इतने याद रखिए, एक जिंक हो गया, लेड हो गया, टीन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सारे कुछ लगभग हो गए। बताइए बताइए भाई, अगर किसी को पता है तो बारी बारी इसके बताइए जल्दी जल्दी। ठीक भाई, सेशन अच्छा लग रहा तो एक बार लाइक भी कर देना यार। बाकी देखो जो जिसको यार कमेंट करना है इधर उधर, जिसको बुराई करनी हो तो करता ही रहेगा, लेकिन अगर आपको अच्छा लगता है क्लास तो आप लोग लाइक जरूर किया करिए। ठीक है, एल्यूमिनियम क्या है? एल्यूमिनियम का कितना होता है? छह सौ अट्ठावन कहीं लिखा रहता है, कहीं छह सौ साठ लिखा रहता है। टीन का कितना होता है भाई? दो सौ तीस। जिंक का कितना होता है? चार सौ बीस। लेड का कितना होता है? तीन सौ सत्ताईस। रोट आयरन का कितना होता है? वैसे तो एक्चुअली होता है पंद्रह सौ उनतालीस, ठीक है, लेकिन अगर कहीं आपका पंद्रह सौ पचास से पंद्रह सौ साठ भी दिया रहे, पंद्रह पंद्रह सौ पचास से सोलह सौ दिया रहे, ये एक रेंज है पंद्रह सौ पचास से सोलह सौ डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये भी सही है। ठीक है, कास्ट आयरन का कितना होता है? तो आप कहोगे बारह सौ से बारह सौ से कितना होता है भैया? बारह सौ से बारह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड होता है। क्या होता है? बारह सौ से बारह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड होता है। चलिए, गौरव कुमार का उत्तर सही है, ठीक है, लगभग सभी उत्तर इनके क्या है दोस्त, ठीक है। माइल्ड स्टील का कितना होता है भाई? तो आप कहोगे तेरह सौ पचास से तेरह सौ पचास से पंद्रह सौ तीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है दोस्त, तो एक हजार तिरासी आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि किस धातु से बनाया गया मिश्र धातु हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे में पुर्जे के काम के लिए लिया जाता है। यानी कि बताओ, जो पहली बात तो आपका हवाई जहाज आ गई तो वहां से समझ गए होंगे। देखो ये भी बहुत से सिंपल प्रश्न है, लेकिन इसको रखा इसलिए क्योंकि sail दुर्गापुर 2024 की 2014 की परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, तो कौन सा होगा भाई, कौन सा हो जाएगा कि किस धातु से बनाया गया मिश्र धातु हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों के पुर्जों में प्रयोग होता है? तो आप कहोगे एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम का जो मिश्र धातु होता है दोस्त, वो हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों के पुर्जों में क्या होता है, प्रयोग होता है। ठीक है, अब मैं कहूं दोस्त कि जो एल्यूमिनियम है, ठीक है, जो कॉपर है, जो लोहा है, इसके अयस्क से जो है आपसे प्रश्न पूछ सकता है, यानी कि इसके जो ओर्स हैं वो आपके कौन कौन से हैं, क्योंकि sail का पेपर है भाई, स्टील का पेपर है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का है, तो ये अयस्क वाला जो यानी कि और वाला जो प्रश्न है वो क्या है दोस्त, वो आपका थोड़ा सा जो है, हाँ भैया ड्यूराल्यूमिन हो जाएगा, एल्यूमिनियम हो जाएगा, आप मैग्नेलियम हो जाएगा, ये सभी आपके होते हैं। ठीक है, तो कॉपर का बताइए, कॉपर का क्या हो जाएगा भैया, अयस्क कौन कौन सा हो जाएगा, तो आप कहोगे क्यूप्राइट हो जाएगा, एजुराइट हो जाएगा, एजुराइट हो जाएगा, मैलेकाइट हो जाएगा, मैलेकाइट। ठीक है, ये लिख लेना भाई, क्या हो जाएगा, मैलेकाइट हो जाएगा। लोहे का क्या हो जाएगा, लोहे का क्या हो जाएगा, तो आप क्या बताओगे, हेमेटाइट। लोहे का क्या हो जाएगा दोस्त, हेमेटाइट।
मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, ठीक है, लिमोनाइट, सीडेराइट, ये सभी क्या है भाई? ये सभी क्या है दोस्त? ये सभी आपके लोहे के हैं। एल्यूमिनियम का क्या हो जाएगा? बॉक्साइट जो सबसे फेमस है, एल्यूमिनियम का सबसे फेमस का ऐसे कौन सा है? बॉक्साइट है। अभी ये आगे प्रश्न पूछा भी गया था, वो भी मैं लाया हूं। एल्यूमिनियम का क्या हो जाएगा आपका? बॉक्साइट हो जाएगा। साथ ही साथ क्या हो जाएगा? क्रायोलाइट, क्रायोलाइट, ठीक है। और इसी में क्या हो जाएगा? डायस्पोर, डायस्पोर। और क्या हो जाएगा दोस्त? कोरंडम। क्या हो जाएगा? कोरंडम। तो ये वाला, ये जो अयस्क है, ये भी आप क्या करेंगे? ध्यान रखेंगे। बिल्कुल सही है दोस्त, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं। चलिए आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सा है, बताइए। अब देखिए इसी तरीके के एक प्रश्न और पूछा गया था जिसमें जो आपका लेड वाला ऑप्शन है वो सही था। तो दोस्त देखो, इस तरीके के प्रश्न करने के लिए आपको कम से कम जो पीरियोडिक टेबल है, आपकी आवर्त सारणी है, उसका थोड़ा बहुत आइडिया आपका होना चाहिए कि भाई किसी का कोई एलिमेंट है, कोई तत्व है, तो उसका परमाणु क्रमांक कितना होगा, उसका जो परमाणु भार होगा वो किसके आसपास होगा, या अगर हमारा कोई एलिमेंट किसी आवर्त या किसी वर्ग में कहीं पर है तो उसका क्या हो सकता है, तो ये आइडिया आपको होना चाहिए। तो जैसे कि कॉपर का कितना होता है भैया, परमाणु क्रमांक उनतीस होता है, परमाणु भार तिरसठ के आसपास होता है, ठीक है। एल्यूमिनियम का आपका कितना होता है, तेरह होता है परमाणु क्रमांक, परमाणु भार कितना होता है, सत्ताईस होता है। चांदी का कितना होता है भाई बताइए, चांदी का शायद परमाणु क्रमांक कितना होता है, अड़तालीस होता है क्या बताइए। और सबसे भारी, सबसे भारी इसमें से क्या हो जाएगा दोस्त, यूरेनियम आपका हो जाएगा। ये भी sail दुर्गापुर की दो हज़ार चौदह की परीक्षा में ये प्रश्न जो है पूछा गया है भाई, ठीक है। चलिए, हाँ एल्यूमिनियम लिथियम सबसे हल्के नहीं भैया, हाँ एल्यूमिनियम तो हल्का है, लेकिन लिथियम के बाद और भी कुछ हल्के तत्व हैं। अगला है, जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती हैं क्योंकि उनमें निम्नलिखित की परत विद्यमान रहती है। ये भी प्रश्न सिंपल है दोस्त, लेकिन ये भी देखो sail दुर्गापुर दो हज़ार चौदह की परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया है। तो किस किसकी परत चढ़ी रहती है बताइए? जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती हैं क्योंकि उस पर किस किसकी परत चढ़ी रहती है, तो आप कहोगे किसकी परत चढ़ी रहती है, तो आप कहोगे जिंक की परत चढ़ी रहती है। अच्छा ये बताओ, जो जिंक, जो जस्तेदार लोहे की सीट है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई? जीआई सीट, जीआई सीट। अगर मान के चलो जीआई सीट पर हमको क्या करनी हो, सोल्डरिंग या ब्रेजिंग करनी हो, ठीक है, तो इसमें क्या उपयोग होगा दोस्त, फ्लक्स का उपयोग होगा कि नहीं? क्योंकि आपको पता है जो फ्लक्स है वो ऑक्सीडेशन को रोकता है, ऑक्सीडेशन से रक्षा करता है, ठीक है। और जो ज्वाइंट है उसको क्या करता है, मजबूती प्रदान करता है। तो जो जीआई सीट है इसके साथ किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तो जीआई सीट के साथ कौन सा फ्लक्स, तो आप कहोगे एचसीएल का उपयोग किया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। और ये कैसा होता है दोस्त, डाइल्यूट होता है। डाइल्यूट यानी कि तनु एचसीएल होता है, क्योंकि एचसीएल प्रबल अम्ल है, अगर कॉन्सेंट्रेटेड उपयोग कर देंगे तो क्या हो जाएगी भाई, दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। और मैं आपसे कहूं इसी तरीके से प्रश्न याद आ गया, जैसे ब्रास है, ब्रास या ब्रॉन्ज, ब्रास या ब्रॉन्ज के साथ कौन सा जो है आपका, कौन सा ये जो है फ्लक्स उपयोग किया जाएगा, तो आप क्या कहोगे बताइए, कौन सा फ्लक्स उपयोग किया जाएगा? ठीक है, एचसीएल फ्लक्स बिल्कुल सही है दोस्त, बिल्कुल सही है। तो बताइए इसके साथ कौन सा उपयोग किया जाएगा, ब्रास या ब्रॉन्ज के साथ कौन सा उपयोग किया जाएगा, तो आप क्या बताओगे, इसके साथ ZnCl2 zinc chloride का क्या किया जाएगा, उपयोग किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं कि सीसा किस अयस्क से निकाला जाता है, बताइए। सीसा जो है किस अयस्क से निकाला जाता है, अभी मैंने आपको कुछ अयस्क बताए और मैंने कहा कि इस तरीके के प्रश्न परीक्षा में पूछ सकता है। तो देखो इसी तरीके से क्या है भाई, लिमोनाइट से निकाला जाता है, तो लिमोनाइट तो देखो भाई आयरन का होता है, ठीक है। जो बॉक्साइट होता है ये किसका होता है, कॉपर का होता है। टीन स्टोन किसका होता है बताइए, गैलेना किसका होता है, गैलेना आपका होता है सीसा यानी कि लेड का, ठीक है। तो लेड जो है किससे निकाला जाता है भाई, किससे निकाला जाता है, तो आप कहोगे गैलेना से निकाला जाता है, ठीक है। चलिए और इसका अच्छा बताइए और कौन सा अयस्क है जो लेड का, और कोई अयस्क है कि सिर्फ गैलेना ही है, बताइए। लेड सिर्फ गैलेना से ही निकाला जाएगा या इसका और कोई अयस्क है, तो आप कहोगे ये सीरूसाइट से भी निकाला जाता है। सीरूसाइट भी क्या है भाई, सीरूसाइट भी हमारा लेड का अयस्क है। चलिए भाई, अगर कोई दिक्कत दोस्त किसी प्रश्न में होगी तो आप पूछ लेना, वैसे ही प्रश्न बहुत ही सिंपल है, दिक्कत होने की समस्या, समस्या आपके साथ नहीं होगी। अब देखिए अगला भी प्रश्न पूछा गया है कहां पर, sail दुर्गापुर स्टील प्लांट 2014 में। अब इससे आप एक बात क्या समझते हैं भाई, इससे आप ये एक बात समझते हैं कि एग्जाम देने से पहले हमको एक बार जो अयस्क है, जो और है, वो आपको क्या करना है, एक बार जरूर देखना है दोस्त, ठीक है। मैं आपको भी लास्ट में कुछ चैप्टर्स भी बता दूंगा जो आपकी sail की परीक्षा जो स्पेशल है उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे दोस्त इंपॉर्टेंट तो सब हैं, लेकिन कुछ हिंट, कुछ चीजें जो भी अनुभव से अपने बता पाऊंगा वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो सिनबार क्या है भाई, एक अयस्क है, खनिज है, किसका है, मरकरी का। जो सिनबार है इसका फार्मूला क्या होता है दोस्त, इसका फार्मूला होता है H G S, H G S. और एच जी एस से निकाला जाता है हमारा, क्या निकाला जाता है, मरकरी जो है निकाला जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला भी प्रश्न sail fitter की परीक्षा 2019 में जो राउरकेला स्टील प्लांट के पेपर था वहां पे आपका पूछा गया था। अब देखिए इसमें 12 नंबर का प्रश्न है, इसमें आपको क्या करना है भाई, इसमें आपको करना है सूची एक को सूची दो से मिलाना है और नीचे दिए गए कोड का, कोड कहाँ पे भाई, ये कोड है, इस कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो देखो इस तरह के प्रश्न क्या होते हैं, बहुत सिंपल होते हैं। अगर आपको दो भी उत्तर पता है तो आप आसानी से क्या कर सकते हो भाई, इसको फाइंड कर सकते हो। जैसे कि मुझे पता है दोस्त, अगर मान के चलो कि अगर मुझे सहनशीलता, सहनशीलता, ठीक है, निवेशन के लिए प्रतिरोध, यार पूरा हिंदी में बहुत ज्यादा हो गया है, ठीक है, तो यहां पर देखो क्या है, चीमड़पन हमने सबसे पकड़ा, तन्यता मतलब क्या हो गई भैया, डक्टिलिटी हो गई, ठीक है, डक्टिलिटी, ठीक है, चीमड़पन क्या हो गया आपका, टफनेस हो गया, टफनेस। तो अब चीमड़पन क्या हो जाएगा, संघट्ट प्रतिरोध, संघट्ट प्रतिरोध मतलब इंपैक्ट। टफनेस की कोई प्रॉपर्टी होती है वो हमें क्या करती है भाई, इंपैक्ट सहने का क्या करती है, जो झटके हैं, झटके सहने में कैपेबल बनाती है। यानी कि बी का क्या हो गया भाई, बी को मिला दो एक से, तो देखो बी वाला कोई ऑप्शन है एक का, तो बिल्कुल यहां पर देखो बी वाला जो चीमड़पन का ऑप्शन है वो आपका एक नंबर का ऑप्शन है, ठीक है। तो यही वाला उत्तर क्या हो जाएगा दोस्त, यही वाला उत्तर आपका सही हो जाएगा अगर आपने ए पकड़ लिया। तो अब देखो ए का क्या हो गया, डक्टिलिटी का प्रयोग कहां पर किया जाता है, तनन परीक्षण में। सी का उपयोग सहनशीलता, सहनशीलता कहां पर होगी दोस्त, फटीग टेस्ट में। फटीग मतलब जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं, श्रांत। अब ये बहुत सारी प्रॉपर्टी है तो श्रांत अभी मैं आपको नहीं पढ़ाने वाला। और निवेशन के लिए प्रतिरोध, ये आपका क्या हो जाएगा भैया, कठोरता परीक्षण, यानी कि जो इंडेंटेंट टेस्ट है, इंडेंटर के द्वारा जो इंडेंट कराया जाता है किसी भी आपकी बॉडी है, किसी भी कार्यखंड की सरफेस है उसमें, तो वो किस तरह का परीक्षण होता है दोस्त, हार्डनेस का जो टेस्टिंग की जाती है वो उस तरह का परीक्षण होता है। तीन तरह से आपकी हार्डनेस टेस्टिंग की जाती है, एक होती है Vickers hardness number, Brinell Brinell hardness number और दूसरा हो गया रॉकवेल, रॉकवेल हार्डनेस टेस्ट। तीन तरह से आपकी जो है हार्डनेस जो है निकाली जाती है, ठीक है। चलिए तो ये वाला सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा भैया, सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि अगला प्रश्न है कि लेथ की एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए लेथ स्पिंडल तथा नियंत्रक लीवर लगे हों उसको क्या कहा जाता है, बताओ भाई। अब सिंपल सा समझो, लेथ का फिगर लगा है यार दोस्त, लेकिन लेथ का फिगर साफ नहीं आया है ज्यादा, ठीक है। टाइपिस्ट ने पता नहीं कैसे लगाया है, भेजा तो मैंने फिगर सही था, पता नहीं कैसे लगाया कि फिगर आपका जो साफ है सही वो नहीं आया है, ठीक है। फिर भी बताइए आप कि लेथ की एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए, यानी कि आप क्या करते हो भाई, गति का आप चयन करते हो, ठीक है, तो उसमें बताओ कौन सा ऐसा होता है जिसमें आपका ये सभी चीजें लगी रहती हैं।
ले, लेथ स्पिंडल तथा जो उसको नियंत्रित करने वाले जो लीवर हैं वो सभी किसमें लगे रहते हैं? तो आप कहोगे भैया ये हमारे हेड स्टॉक में लगे रहते हैं। किसमें लगे रहते हैं दोस्त? हेड स्टॉक में क्या करते हैं, लगे रहते हैं। अब हेड स्टॉक आपसे प्रश्न अगला पूछा जाता है कि हेड स्टॉक कहां पर लगा होता है, तो आप कहोगे लेथ मशीन, लेथ मशीन, थोड़ा सा बड़ा लिखता हूं यार, आज मैं बहुत छोटा लिख रहा हूं, ठीक है। क्या कहोगे? लेथ मशीन के बाएं सिरे पर, लेथ मशीन के बाएं सिरे पर, ठीक है, लेथ मशीन के बाएं सिरे पर आपका क्या होता है, आपका हेड स्टॉक लगा होता है, ठीक है। अब देखो हेड स्टॉक दोस्त दो प्रकार का होता है, बस आपको नाम जानना है। पहला है आपका कोन पुली, ठीक है, कोन पुली हेड स्टॉक, और दूसरा है गियर, जो गियर से चलता है। गियर वाले का प्रयोग ज्यादा पर किया जाता है क्योंकि इसमें आप ज्यादा रेंज की मोशन प्राप्त कर सकते हो, एक्यूरेट होता है, ठीक है। अब देखो यहां पर बात आ गई किसकी, स्पिंडल की। बात किसकी आ गई दोस्त, बात आ गई स्पिंडल की, क्योंकि लेथ स्पिंडल है। तो आपसे एक प्रश्न और पूछा जाता है कि लेथ स्पिंडल पर कौन सी थ्रेड कटी होती है, तो आप कहोगे लेथ स्पिंडल पर एक्सटर्नल थ्रेड कटी होती है। और एक्सटर्नल थ्रेड कैसे काटी जाती है दोस्त, तो आप कहोगे डाई से काटी जाती हैं, डाई एंड डाई स्टॉक की सहायता से काटी जाती हैं। जो एक्सटर्नल थ्रेड हैं वो कैसे काटी जाती हैं, डाई और डाई स्टॉक की सहायता से काटी जाती हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं तो ये वाला आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो ये क्या है, ये इस तरीके से कुछ लेथ की संरचना होती है। बाईं तरफ, क्योंकि फिगर बहुत ज्यादा साफ नहीं है दोस्त, ये बाईं तरफ क्या है, ये आपका पूरा हेड स्टॉक होता है, यहीं पर आपका चक लगा होता है। ये पूरा जो एप्रन है, एप्रन क्या करता है, एप्रन में पूरा जो कैरिज है उसका मैकेनिज्म होता है। इधर आपका टेल स्टॉक होता है, नीचे यहाँ पे आपका लीड स्क्रू और क्या होती है, फीड रॉड होती है, और यहाँ पर इसी के पीछे पूरा जो है गियर का मैकेनिज्म आपका होता है। और बीच में आप जो है यहाँ पर किसी भी कारखंड को पकड़कर उसकी टर्निंग, ड्रिलिंग या जो अन्य ऑपरेशन है, चैम्फरिंग कर सकते हो, रीमिंग कर सकते हो, टैपिंग कर सकते हो, तो ढेर सारी क्रियाएं आप क्या कर सकते हो, लेथ मशीन पर कर सकते हो। भाई इसका pdf जो है आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। pdf क्लास नोट्स वाले में एक मैराथन का सेक्शन होगा और क्लास होने के कुछ देर बाद आपको इसका pdf जो है मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है भाई, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह।
यहां पर प्रश्न क्या पूछा कि किसी पदार्थ के गुणधर्म जिसके कारण भार को हटाने के पश्चात कोई भी पिंड अपनी मूल आकृति में लौट आता है उसे हम लोग क्या कहते हैं। जैसे मान के चलिए कोई आपने क्या किया भैया, कोई आपने पदार्थ को खींचा, लेकिन जब उस पे से अपना फोर्स हटाया तो वो फिर क्या हुआ, अपनी स्थिति में वापस आ गया। ऐसी स्थिति को, ऐसे गुण को हम लोग क्या कहते हैं, प्रत्यास्थता कहते हैं, यानी कि इलास्टिसिटी कहते हैं। और अगर मान के चलिए आपने लोड उस पर लगा दिया ज्यादा और फिर वो अपनी पुनः, मतलब जैसे मान के चलिए आपके पास क्या थी, एक प्लेट थी, आपके पास क्या थी भाई, एक तरह की प्लेट थी। प्लेट ने आपको क्या किया, कुछ ऐसे मोड़ा, कुछ ऐसे इस तरीके से मोड़ दिया, देन इसके बाद इसको छोड़ दिया, तो ये प्लेट क्या हो गई, फिर से आपकी क्या हो गई, सीधी हो गई। अब मान के चलो आपने इस पर एक फोर्स जो है वो इसकी इलास्टिक लिमिट से अधिक लगा दिया और प्लेट को क्या कर दिया, कुछ ऐसे मोड़ दिया, तो अब प्लेट सीधी हुई ही नहीं। अब प्लेट क्या हुई दोस्त, सीधी हुई ही नहीं। तो अब मान के चलो इसमें जब परमानेंट डिफॉर्मेशन हो गया, परमानेंट डिफॉर्मेशन होने के बाद ये फिर से अपने जो रियल शेप है उसमें वापस नहीं लौटी, तो इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं, इस वाली प्रॉपर्टी को हम लोग कहते हैं प्लास्टिसिटी। इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं भाई, प्लास्टिसिटी कहते हैं। तन्यता क्या है, sail rourkela स्टील प्लांट में जो आगे आने वाले प्रश्न है सभी sail आरएसपी में राउरकेला स्टील प्लांट का जो पेपर हुआ था उसमें सभी प्रश्न दोस्त पूछे गए हैं। तन्यता क्या है, तो आप कहोगे किसी धातु का वह गुण, किसी धातु का वह गुण जिसके कारण, वह गुण जिसके कारण क्या हो भैया, जिसके कारण उसको क्या हो, उसको वायर के फॉर्म में, तार के फॉर्म में, वायर के फॉर्म में क्या हो, वायर के फॉर्म में खींचा जा सके, खींचा जा सके, वही क्या कहलाती है, वही उसकी डक्टिलिटी कहलाती है। यहां पर इंग्लिश में भी कर लो डक्टिलिटी, उसी को क्या कहते हैं, डक्टिलिटी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बताइए निम्नलिखित में से किसमें quick return mechanism, quick return mechanism का प्रयोग किया जाता है? मिलिंग मशीन है, ब्रोचिंग मशीन है, ग्राइंडिंग मशीन है या शेपिंग मशीन है। यह भी प्रश्न sail की परीक्षा में जो है पूछा गया। ठीक है, चलिए चलिए भाई, तो बताइए ऐसा कौन सा मशीन है? तो देखो इस मशीन को देख के आप समझ गए होंगे कि ये कैसा मशीन है भाई, कौन सा मशीन है। तो आप कहोगे प्रिंसिपल पार्ट्स ऑफ शेपर। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं भाई, इसी को हम लोग कहते हैं शेपर, या इसी को क्या कहते हैं, शेपिंग मशीन। ठीक है, ये हमारा क्या है, आप कहोगे ये आपका शेपर है, या यही क्या है आपका शेपिंग मशीन। क्या है दोस्त, शेपिंग मशीन। ठीक है, अब देखो इसमें क्या है दोस्त, इसमें जो कटाई होती है, जो कटिंग होती है, वो इसके क्या होती है, फॉरवर्ड स्ट्रोक में। ध्यान से समझना, जैसे कि यहां पर देखो ये आपका टूल है, ये आपका टूल पोस्ट है, क्योंकि शेपर आपके फिटर के उसमें नहीं है, क्योंकि प्रश्न पूछा गया था तो इस वजह से मैं इसको लाया यहाँ पर। शेपर क्या है भाई, आपके सिलेबस में तो है नहीं, ये मशीनिस्ट वालों के सिलेबस में रहता है। तो अब देखो यहां पर क्या है दोस्त कि ये मान के चलो आपका ये आपका टूल पोस्ट है, ये आपका टूल है। इसमें जो है शेपिंग मशीन में जो कटाई होती है वो इसके फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही कटिंग करता है। यानी कि यहां पे जो टूल होता है, कैसा टूल होता है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल। ये क्या करता है, आप लिखोगे यहां पर फॉरवर्ड स्ट्रोक, फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही क्या करता है दोस्त, फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही क्या करता है, कटिंग करता है। फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही क्या करता है, कटिंग करता है। तो अब बताओ, जब ये मान के चलो धीरे धीरे आया, आगे कटिंग कर लिया, अब अगर ये उसी स्पीड से पीछे जाएगा तो हमारे समय का क्या होगा दोस्त, बहुत ज्यादा लॉस होगा। यानी कि मान के चलो ये आगे आया, कटिंग तो हो गई, अब लेकिन पीछे के स्ट्रोक में ये कटिंग नहीं करता। ये बात ध्यान रखो, जो शेपिंग मशीन है, जो भी शेपर है, प्लेनर है और स्लॉटर है, ये सभी अपने जो फॉरवर्ड स्ट्रोक होता है उसी में कटिंग करते हैं। तो ये देखो फॉरवर्ड स्ट्रोक में कटिंग किया, अब जब ये पीछे जाएगा तो ये कटिंग नहीं करेगा। अच्छा ये बताओ, जिस स्पीड से आगे आया उसी स्पीड से फिर ये धीरे धीरे पीछे जा रहा है, ठीक है, धीरे धीरे नहीं मतलब जो भी स्पीड है उसी स्पीड से पीछे जा रहा है, तो हमारा क्या होगा, समय ज्यादा लॉस होगा। तो हम क्या इसमें मैकेनिज्म अपनाते हैं कि भाई क्या हो, ये आए तो आगे धीरे हमारा कटिंग करे, लेकिन ये पीछे जाते समय बहुत तेजी से वापस जाए, ताकि हमारा समय की क्या हो दोस्त, बचत हो। तो यही जो कॉन्सेप्ट है ये किसमें उपयोग किया जाता है, क्विक रिटर्न मैकेनिज्म शेपर में उपयोग किया जाता है। इसके अलावा ये क्या होता है दोस्त, इसके अलावा इसके अलावा कहां पर उपयोग किया जाता है, तो आप कहोगे इसके अलावा planing machine, planing machine and slotting machine, और स्लॉटिंग मशीन में भी इसका उपयोग किया जाता है, स्लॉटिंग मशीन में भी प्रयोग किया जाता है।
ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। स्लॉटर मशीन पर कौन से ऑपरेशन होते हैं भाई? स्लॉटर मशीन पर कटिंग ऑपरेशन होते हैं। जैसे कि सिंपल आप मान के चलो आपको वी ग्रूव इस तरीके से काटना है, ठीक है, कटिंग ऑपरेशन होता है दोस्त, इस पर कटिंग ऑपरेशन होता है। जैसे कि मान के चलो आपको कोई स्लॉट वगैरह काटना है, इस तरह के स्लॉट काटना है आपको, यहाँ पर इस तरीके का स्लॉट काटना है, इस तरीके का, तो ये आप शेपर मशीन से काट सकते हो स्लॉट काटने के लिए, ठीक है। इसी तरीके का जो स्लॉटर होता है वो कैसा मोशन करता है, वो भी स्लॉट ही काटता है। ये ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल मोशन करता है इसका रैम। जो स्लॉटर होता है, ये जो स्लॉटर होता है उसका जो रैम है ये वर्टिकल मोशन करता है, वो भी स्लॉट काटता है, लेकिन उसका रैम क्या होता है, वर्टिकल मोशन करता है। और प्लेनर जो होता है, प्लेनर होता है उसका उपयोग फिनिशिंग के लिए होता है। बड़े जॉब पर अगर हमको कोई कार्य क्रिया करनी होती है, जैसे कि मान के चलो इतना बोर्ड के बराबर आपकी कोई सीट है, उस पर कोई ऑपरेशन करना है, तो उसके लिए क्या होता है भाई, उसके लिए क्या होता है, चलिए उसके लिए क्या होता है, उसके लिए प्लेनिंग का उपयोग किया जाता है। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा शेपिंग मशीन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नोज रेडियस सहित एक टर्निंग औजार होता है, बताइए ऐसा कौन सा टूल होता है जिसमें आपकी क्या होती है दोस्त, नोज रेडियस होती है। Multi point cutting, single point, double cutting या इनमें से कोई नहीं, जल्दी से बताएं। ठीक है, साथ ही साथ आपको कुछ और प्रश्नों के उत्तर देने हैं कि जो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का बताओ जो कटिंग एंगल है ये कितना होता है, सिंगल पॉइंट टूल का कटिंग एंगल जो है कितना होता है, ठीक है। इसका बताओ जो रेक एंगल है ये कितना होता है, रेक एंगल, ठीक है। और जो आपका इसमें क्या होता है, clearance angle, clearance angle, clearance angle कितना होता है भाई बताइए। क्लियरेंस एंगल में जो मेनली हम लोग पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं भैया फ्रंट क्लियरेंस एंगल। क्या पढ़ते हैं, front clearance angle, front, front clearance angle, इसी को हम लोग पढ़ते हैं। तो जो क्लियरेंस एंगल में आपका फ्रंट क्लियरेंस एंगल होता है ये कितना होता है बताइए भाई, किसी को पता है? ये फिक्स नहीं होता दोस्त, एक रेंज आपको बतानी है। इसमें से आपको क्या बतानी है, एक रेंज बतानी है कि कटिंग एंगल कहां से कहां तक होता है, रेक एंगल कहां से कहां तक होता है, और आपका जो क्लियरेंस एंगल है ये कहां से कहां तक होता है। ठीक है, संजय एलपी का उत्तर आ रहा है साठ बीस दस। ठीक है, तो कुछ हद तक भाई जो राजराव हैं इनका उत्तर क्या है, बेहतरीन है, सही है। कुछ हद तक जो उत्तर है दोस्त क्या लग रहा है, सही लग रहा है।
ठीक है, चलिए देखिए ये वाला जो कटिंग एंगल होता है ये 50 डिग्री से कहां तक होता है भैया, 81 डिग्री तक। रेक एंगल आपका 3 डिग्री से कहां तक होता है, 40 डिग्री तक। और जो क्लियरेंस एंगल होता है ये 6 डिग्री से 10 डिग्री तक होता है। किसकी बात हो रही है मेरे भाई, ध्यान रखना, क्योंकि इसी तरह का एंगल आपका ट्विस्ट ड्रिल में भी होता है, इसी तरीके का एंगल ट्विस्ट ड्रिल में भी होता है, तो आप कंफ्यूज मत होना। ये बात जो है किसकी हो रही है, कटिंग एंगल की। Cutting angle single point cutting tool जो है उसके कटिंग एंगल की, उसके रेक एंगल की और उसके क्लियरेंस एंगल की बात यहां पर हो रही है। जबकि जो ड्रिल, ट्विस्ट ड्रिल पर रेक एंगल होता है, अभी आगे ड्रिल से प्रश्न आएगा तो वहां पे मैं बताऊंगा, उसका एंगल क्या होता है, अलग होता है भाई। ठीक है, चलिए तो ये आप क्या करेंगे दोस्त, याद रखेंगे। तो ये क्या है, नोज रेडियस सहित एक टर्निंग औजार होता है, कौन सा, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल। इसको जो प्रदर्शित करने वाला जो एलिमेंट्स होते हैं, सेवन एलिमेंट्स होते हैं। ठीक है, कितने एलिमेंट्स होते हैं भाई, सेवन एलिमेंट्स क्या करते हैं, इसको प्रदर्शित करते हैं। रेक एंगल होता है दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा, एक है आपका पॉजिटिव और दूसरा आपका क्या होता है, निगेटिव। पॉजिटिव जो होता है किस लिए होता है भैया, सॉफ्ट मेटल के लिए। सॉफ्ट मेटल या सॉफ्ट पदार्थ कुछ भी आप कह लो, सॉफ्ट मेटल, मेटल ही लिख लो, ठीक है। और जो ये वाला होता है निगेटिव, ये किस लिए होता है, तो आप कहोगे हार्ड मटेरियल के लिए या हार्ड मेटल के लिए क्या होता है दोस्त, प्रयोग होता है। तो ये आपको इस प्रश्न से इतनी चीजें याद रखनी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी लेथ पर दो एम एम पिच की पेंच थ्रेड काटनी, ठीक है, यानी कि दो एम एम की जो स्क्रू थ्रेड है वो आपको काटनी है। जो आपको थ्रेड काटनी है उसका जो पिच है वो कितना है भाई, वो आपका क्या है, टू एम एम है। लीड स्क्रू की पिच कितना है, लीड स्क्रू की जो पिच है, यानी कि लेथ मशीन पर आपको पता है कि आप क्या कर सकते हो भैया, थ्रेड भी काट सकते हो। तो लीड स्क्रू की जो पिच है वो कितना है, सिक्स एम एम है। यदि स्पिंडल स्पीड कितना है, सिक्सटी आरपीएम, तो लीड स्क्रू की जो आपको क्या करनी है भाई, स्पीड निकालनी है। लीड स्क्रू की आपको क्या करनी है भैया, स्पीड निकालनी है। टूल सिग्नेचर होता है सेवन एलिमेंट, बिल्कुल सही है भाई। ठीक है, चलिए तो इसका फार्मूला क्या लिखेंगे, इसका फार्मूला होता है भाई N L upon N S, जहां पर एल क्या है, एल है आपकी लीड स्क्रू की स्पीड। एल क्या है दोस्त, लीड स्क्रू, लीड स्क्रू की क्या हो जाएगी, एल हो जाएगी आपकी लीड स्क्रू की स्पीड। एस क्या हो जाएगी आपकी, एस हो जाएगी आपकी स्पिंडल, स्पिंडल स्पीड। एस आपकी क्या हो जाएगी भैया, एस आपकी हो जाएगी स्पिंडल स्पीड। इसके बराबर में आप क्या लिखोगे, पीसी अपॉन क्या लिखोगे भैया, पी एल। एल क्या है भैया, लीड स्क्रू की पिच, लीड स्क्रू की पिच, ठीक है। और पीसी क्या है, ये आप कहोगे काटे जाने वाले, काटे जाने वाले स्क्रू, काटे जाने वाले स्क्रू की पिच, ठीक है, काटे जाने वाले स्क्रू की पिच। तो अब यहाँ पे देखो आपको क्या निकालनी है, लीड स्क्रू की आपको निकालनी है, यानी कि एन एल आपको निकालना है। तो एन एल आप बराबर क्या कर दोगे, P C into N S upon क्या हो जाएगा आपका भैया, पी एल आपका हो जाएगा। तो सभी वैल्यू को रख लो। पीसी कितना है दोस्त, पीसी है आपका टू एम एम इंटू स्पिंडल की जो स्पीड है वो साठ है, बटे आपका क्या हो जाएगा, बटे आपका क्या है यहाँ पर पी एल है, यानी कि लीड स्क्रू की जो पिच है वो कितना है, छह है। तो छह धम्मा कितना हो जाएगा साठ, और दस दूना कितना हो जाएगा बीस आरपीएम। तो लीड स्क्रू की जो आरपीएम आएगी, लीड स्क्रू की जो गति आएगी वो कितना आएगी मेरे भाई, वो आपका कितना आएगा, वो आपका ट्वेंटी एम एम आएगा, ठीक है। चलिए क्या कह रहे हैं, मास्टर बैच में टेस्ट मिलेगा क्या सर? भैया मास्टर बैच में नहीं मिलेगा, टेस्ट सभी के लिए जो रहेगा वो फ्री रहेगा। अप्रैल मंथ से आपका जो टेस्ट है फिटर का वो शुरू होगा किसी न किसी एग्जाम के लिए, या सभी एग्जाम के लिए कॉमन फिफ्टी क्वेश्चंस का आपका मॉक टेस्ट चलता रहेगा, ठीक है। क्या होगा भाई, फिफ्टी क्वेश्चंस के लिए आपका सभी का मॉक टेस्ट का, ठीक है, मॉक टेस्ट का क्या चलता रहेगा भाई, चलता रहेगा मॉक टेस्ट आपका फ्री में चलता रहेगा, तो वो फ्री रहेगा, ठीक है। बाकी आप मास्टर कोर्स जो है ज्वाइन कर सकते हो, उसमें कंप्लीट थियरी आपका कराया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है लेथ पर ढलाई की मशीनिंग हेतु, यानी कि जो कास्टिंग है, कास्टिंग है, कास्टिंग है भाई, उसको कैसे पकड़ा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, लेथ पर ढलाई की मशीनिंग हेतु किसमें पकड़ा जाता है। तो अब देखो भाई, वैसे तो आप क्या करते हो, फेस प्लेट का उपयोग करते हो, लेकिन, लेकिन किसका उपयोग करते हो भाई, फेस प्लेट का। लेकिन आपको यहां पर भी लिखा है फोर जा चक भी है, तो फोर जा चक क्या काम करता है, फोर जा चक भी क्या करता है भाई, जो अनियमित आकार की जॉब है उसको क्या करता है दोस्त, पकड़ता है, ठीक है। जो अनियमित आकार की जॉब है उसको क्या करता है, पकड़ता है। तो यहां पर क्योंकि चार जा, फोर जा चक आपका दिया है, फोर जा चक आपका पहले दिया है, तो आप इसको क्या करोगे, वरीयता दोगे। क्योंकि भाई अगर फोर जा चक आपका लगा हुआ है, सिंपल सी बात है, तो आप उसमें फेस प्लेट क्यों लगाओगे, फेस प्लेट क्या करोगे आप, क्यों लगाओगे। तो आपका क्या हो जाएगा, यहां पर लेथ पर जो आपकी कास्टिंग है उसको किसे कैसे पकड़ा जाता है, तो आप कहोगे फोर जा चक से जो है पकड़ा जाता है। चलिए इसे हम लोग क्या बोलते हैं भाई, इसे हम लोग इंडिपेंडेंट, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंट चक भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंट चक, या हिंदी में क्या बोलेंगे, स्वतंत्र चक भी इसे बोलते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ड्राइंग में सरफेस रफनेस को किसके द्वारा दिखाया जाता है भाई, बताइए, ठीक है। चड्ढी बनियान क्या हो गया भैया, बेटा यही दुकान खोलनी पड़ेगी, अगर ऐसा ही तुम्हारा हाल रहा दोस्त तो यही दुकान खोलनी पड़ेगी चड्ढी बनियान की, और वही बेचना पड़ेगा मेरे भाई।
ठीक है, सोचा यार मैं देखो किसी को कहता हूं यार, किसी को जो भी हेटर्स हैं आपके या किसी के भी रहें, सिंपल सी बात है, सोचो अगर आपको वो इतना हेट करता है कि वो सोचो मेरी मैराथन क्लास चल रही है, कम से कम तीन दो तीन घंटे तो चलेगी, सौ क्वेश्चन है, जब भी हो जाए वो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है। और सोचो वो जो हमारी टीम है वो देखती है तो ब्लॉक भी कर देती है ऐसे आदमियों को। अब सोचो वो बंदा तीन घंटे, सिर्फ और सिर्फ तीन घंटे या दो घंटे जितने भी देर मेरी क्लास चले, सिर्फ अपना इसलिए बर्बाद कर रहा है कि मेरे जो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख सके। सोचो दोस्त, इससे अच्छा बताओ मेरा क्या हो जाएगा। सिंपल सी बात आप सोचो कि जो भी आपके हेटर्स, मैं किसी को कहता हूं, अगर आप भी किसी को हेट करते हो भाई तो बिल्कुल मत करना दोस्त, क्योंकि अगर आप किसी को हेट करोगे तो सिर्फ और सिर्फ आप अपना समय बर्बाद करोगे, अगले का उससे कुछ नहीं होना। ठीक है, तो अगर दोस्त आप यहाँ पे चार छह निगेटिव कमेंट लिख भी दोगे तो मुझे मेरे ऊपर क्या फर्क पड़ेगा यार, मेरे ऊपर क्या फर्क पड़ेगा। किसी को मान के चलो कोई देख लेगा, कोर्स नहीं लेगा, ठीक है, कुछ नहीं लेगा, नहीं लेगा यार मेरा दो कोर्स नहीं जाएगा, या मेरा लड़का वीडियो नहीं देखेगा। लेकिन सोचो अगर वो बच्चा है, कोई भी बच्चा, साधारण बच्चा ही होगा, अगर मेरी क्लास देख रहा है, उसको ये पता है कि मैं गलत पढ़ाता हूँ, कुछ नहीं आता, तो किसी न किसी की एग्जाम की दोस्त तैयारी कर रहा होगा। सोचो किसी न किसी एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा और अपना जो बहुमूल्य समय, चाहे वो किसी के बहकावे में आके कर रहा हो, चाहे वो खुद इतने वो हेट करता हो, अपना सोचो बहुमूल्य समय यहाँ पर बर्बाद कर रहा है दोस्त। ठीक है, तो मैं आपसे यही कहूंगा दोस्त, आप किसी को हेट मत करिए, क्योंकि आप उसमें सिर्फ अपना समय बर्बाद करेंगे और किसी का समय नहीं बर्बाद करेंगे। मैं तो जो पढ़ा रहा हूं दोस्त, मैं आज भी पढ़ाता रहूंगा, कल भी पढ़ाता रहूंगा, आगे भी पढ़ाता रहूंगा, लड़के पढ़ते रहेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्या है, ड्राइंग में सरफेस फिनिश किसके द्वारा परिलक्षित की जाती है ये आपको बताना है। तो ट्रायंगल, जिन बच्चों का उत्तर ट्रायंगल है ये उनका उत्तर क्या है, सही है। अब देखो भाई, अगर मैं आप अच्छा सबसे पहले ये बताओ जो ये ट्रायंगल है इसका एंगल कितना होता है। ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए भाई देखो यार, सिंपल सी बात है, आपके दिमाग में जो कीड़ा है फिटर के, एएलपी का, sail का, एनपीसीआईएल को, उसको दोस्त निकाल दो। सभी जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्या होते हैं, कॉमन होते हैं, नॉर्मल होते हैं, एक दो मेन किताब है उसी से कराते हैं। तो अगर ऐसा नहीं कि दोस्त मैं ये प्रश्न करा रहा हूं तो ये सिर्फ sail परीक्षा में आएगा, यही प्रश्न आपकी एलपी की परीक्षा में आएगा। सौ प्रश्नों की मैराथन है, आप इसको देखो, जो 20-20 प्रश्न आप रोज लिख रहे देख रहे थे वही प्रश्न आप आज इकट्ठा सौ प्रश्न देख लो। ठीक है, बाकी वो हमारे दिमाग का कीड़ा होता है कि वो प्रश्न एलपी में पूछेगा और वो प्रश्न sail में पूछेगा। सब प्रश्न भैया वही फिटर्स की किताब से ही, जो थ्योरी किताब है वहीं से निकलते हैं।
ठीक है, इसीलिए आप हमेशा देखते हो कि मैं हमेशा जो ध्यान देता हूं दोस्तों थ्योरी पे देता हूं। ठीक है, तो बताओ इसका जो एंगल है ये कितना होता है? ये एंगल होता है आपका 60 डिग्री होता है। एंगल कितना होता है दोस्त? ये एंगल आपका 60 डिग्री होता है। ठीक है, अब देखो मान के चलो इस तरीके का कोई एंगल है, इस तरीके का क्या है भाई, कोई एंगल जो है आपके पास बना हुआ है। अब आइए देखते हैं यहां पर इस तरीके से इसको बढ़ाकर उल्टा होता है दोस्त, ये ऐसा होता है ऐसा, ठीक है, इसको बढ़ाकर यहाँ पे ऊपर ले जाता है और यहाँ पर क्या होते हैं, कुछ कंपोनेंट्स लिखे होते हैं। ठीक है, चलिए जैसे कि मैं आपको यहाँ पे लिख दूं ए बी सी डी ई, जैसे कि यहाँ पे लिख दिया ए लिख दिया, यहाँ पे बी लिख दिया, यहाँ पे सी लिख दिया, यहाँ पे डी लिख दिया और यहाँ पे ई लिख दिया। तो बताइए ये जो ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये क्या प्रदर्शित करते हैं? जैसे कि ए बराबर आपको बताना है, बी बताना है, सी बताना है। सबसे पहले आइए हम लोग इसको लिख लेते हैं। तो ए आपका क्या बताता है भाई? ए आपका रफनेस वैल्यू है, रफनेस वैल्यू। ठीक है, ए आपका क्या है? रफनेस मान, रफनेस मान किसमें बताता है दोस्त रफनेस मान? ये रफनेस मान बताता है माइक्रोमीटर में। किसमें बताता है भैया? रफनेस वैल्यू किसमें बताता है? माइक्रोमीटर में। बी वाला क्या है आपका? बी वाला है आपका उत्पादन विधि। उत्पादन विधि का मतलब भाई कि इसका जो भी पार्ट पर हमारा ये साइन है उसका जो प्रोडक्शन है वो कैसे किया गया है, उसका प्रोडक्शन दोस्त कैसे किया गया है, यानी कि लेथ पर बनाया गया है, मिलिंग मशीन पर बनाया गया है, किस प्रोसेस द्वारा उसको बनाया गया है, ये हमें क्या बताता है? बी बताता है। ठीक है, चलिए अब आगे अगर बढ़ा जाए, आगे देखते हैं तो अगला है आपका सैंपल लेंथ। सी आपका क्या बताता है भैया? सी आपका बताता है सैंपल लेंथ। ठीक है, अच्छा जैसे मान के चलो कोई आपकी रोड बनी है, रोड बनी है, अब जो अधिकारी रहेगा मान के चलो रोड चेक करने आएगा कि भाई ठेकेदार ने रोड सही बनाई है कि नहीं, तो क्या वो पूरी सड़क को खोद देगा जितनी ठेकेदार ने बनाई होगी? कुछ क्या ले लेगा, कुछ दूरी, कुछ लंबाई ले लेगा दोस्त, और वही चेकिंग कर लेगा और उसी से एक आइडिया लगा लेगा कि क्या है जो हमारी रोड है वो आगे भी कैसी बनी होगी। तो सेम उसी तरीके से जब भी आप किसी पार्ट की सरफेस फिनिशिंग या रफनेस चेक करते हो तो ऐसा नहीं कि पूरे पार्ट की यहां से लेकर वहां तक चेक करते हो जितनी उसकी लंबाई रहेगी, कोई एक सैंपल लेंथ आप ले लेते हो, देन वही की आप चेक कर लेते हो और वहां से आप आइडिया लगा लेते हो कि भाई इसमें जो है क्या होगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे है आपका डी है ले की दिशा। ठीक है, डी आपकी क्या बताती है? डी आपकी बताती है ले की दिशा, ले की दिशा।
और ई क्या बताती है आपका? ई आपका बताता है मशीनिंग अलाउंस। ई आपका क्या बताता है भैया? मशीनिंग अलाउंस, ठीक है, कि मशीनिंग अलाउंस कितना दिया गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि मीट्रिक वी थ्रेड का जो कोण है वो कितना होता है भाई बताइए। जो मीट्रिक थ्रेड है उसका कोण कितना होता है दोस्त? 60 डिग्री होता है। कितना होता है? 60 डिग्री। इसी तरीके से जो आपकी बटरेस थ्रेड है 45 डिग्री किसका होता है? 45 डिग्री आपका बटरेस थ्रेड का होता है। किसका होता है? बटरेस थ्रेड का। 55 डिग्री किसका होता है? तो आप कहोगे बीएसएफ या बीएसपी या बीएसडब्ल्यू। ये सभी क्या है भाई? ये सभी ब्रिटिश स्टैंडर्ड की थ्रेड हैं। जैसे कि British British standard fine thread, British standard pipe thread या British standard with war thread. 47.5 thread का किसका होता है? तो आप कहोगे BA thread. BA thread, BA thread का मतलब, बीए का मतलब क्या है? तो आप कहोगे British association, British association thread, British association thread. तो यहां पर मीट्रिक थ्रेड का कितना होता है भाई? 60 डिग्री होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है पी अंतराल की वर्गाकार थ्रेड की चौड़ाई होती है, यानी कि जो आपका मान के चलो जैसे कि आपकी जो स्क्वायर थ्रेड होती है वो ऐसी होती है दोस्त, कुछ कैसी होती है? कुछ ऐसी ही तो होती है स्क्वायर थ्रेड। इसी तरीके से आप क्या करते हो, उसको प्रदर्शित करते हो। ठीक है, ये आपका ऐसे कर लो। ठीक है, तो ये यहां पर जो पूछा है कि जो स्क्वायर थ्रेड है, स्क्वायर थ्रेड है दोस्त, इसकी जो चौड़ाई है यानी कि ये वाला जो एरिया है ये कितना होता है ये आपको बताना है। और किसके टर्म में बताना है? तो आप कहोगे पिच के टर्म में बताना है। किसके फॉर्म में बताना है भाई? पिच के फॉर्म में बताना है। तो ये जो विड्थ होती है दोस्त कितनी होती है? 0.5 पी होती है। कितनी होती है? 0.5 पी होती है। सेम इसी तरीके से देखो ये यहां से लेकर यहां तक इसकी क्या है? हाइट है। हाइट अगर किसी को पता है तो भाई बताइए कि जो हाइट होती है वो क्या है, हाइट होती है वो कितनी होती है, तो आप क्या बताओगे? ये आपकी होती है, ये भी होती है 0.5 पी या 0.50 भी बोल सकते हो। तो यहां पे सही उत्तर क्या होगा? यहां पे सही उत्तर आपका बी हो जाएगा। बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा भाई? सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि स्क्रू गेज की थ्रेड का अंतराल कितना है भैया? 0.5 mm है। थिम्बल पर भागों की संख्या कितनी है? 25 है। तो स्क्रू गेज का न्यूनतम गणनांक क्या होगा, यानी कि लीस्ट काउंट आपको बताना है। तो आइए सबसे पहले दोस्त जो लीस्ट काउंट है, लीस्ट काउंट ऑफ माइक्रोमीटर, लीस्ट काउंट ऑफ माइक्रोमीटर जो होगा वो कितना होगा? तो आप कहोगे जो स्क्रू है, तो आप क्या कहोगे, जो स्क्रू है उसके अंदर स्क्रू का पिच बटे आप क्या कहोगे, बटे आप लिखोगे सर्कुलर, सर्कुलर स्केल पर, सर्कुलर स्केल पर खानों की संख्या। क्या कहोगे, सर्कुलर स्केल पर खानों की संख्या। ठीक है, चलिए अब अगर आगे बढ़ा जाए तो यहां पर देखो जो पिच है वो आपका कितना दिया, वो आपका 0.5 दिया। और जो थिम्बल पर, थिम्बल मतलब थिम्बल पर ही आपका क्या होता है, सर्कुलर स्केल होता है। तो थिम्बल पर खानों की संख्या कितनी है, 25 है। तो 0.5 बटे 25, आप इसको सॉल्व करोगे दोस्त कितना आएगा, 0.02 mm आपका उत्तर क्या हो जाएगा, आ जाएगा। यानी कि लीस्ट काउंट कितना हो गया माइक्रोमीटर का, ये आपका 0.02 mm हो गया। अगर आपसे कुछ ना सवाल ना पूछे, आपसे नॉर्मली पूछे, आपसे क्या पूछे भाई, आपसे नॉर्मली पूछे कि जो आपका माइक्रोमीटर है, सिंपल जैसे आपसे लिखा आउटसाइड या इनसाइड माइक्रोमीटर, आउटसाइड आपका अगर माइक्रोमीटर अगर आपसे पूछे, आउटसाइड माइक्रोमीटर का जो लीस्ट काउंट है वो कितना होता है, कोई ये तो सवाल है, सवाल में हमने निकाला, सवाल में हमने कितना निकाला दोस्त, 0.02 mm। अगर आपसे पूछे कि आउटसाइड माइक्रोमीटर या नॉर्मल जो माइक्रोमीटर, कोई अलग तरह का माइक्रोमीटर आपको ना दे और आपसे पूछे उसका लीस्ट काउंट कितना होता है, तो आप क्या बताओगे कितना होगा, तो आप कहोगे 0.01 mm आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 0.01 mm। मैं आपसे कहूं दोस्त कुछ एक दो जो महत्वपूर्ण माइक्रोमीटर है वो भी आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि मैं आपसे कहूं डिजिट माइक्रोमीटर, ठीक है, डिजिट माइक्रोमीटर या डिजी माइक्रोमीटर यानी कि डिजिटल वाला, डिजिटल माइक्रोमीटर की जो आ, आपकी लिस्ट काउंट है वो कितना होती है ये आपको बताना है। इसके बाद जो आपका कॉम्बी माइक्रोमीटर है, क्या है, कॉम्बी माइक्रोमीटर, कॉम्बी माइक्रोमीटर का जो फार्मूला है वो जो लीस्ट काउंट है वो आपको बताना है। जल्दी से बताइए भाई, नॉर्मल सभी का उत्तर जो है गोलू राज का आ रहा है 0.01, ठीक है, पहले उन्होंने दिया 0.02, अच्छा उसका उत्तर दिया होगा क्वेश्चन का, ठीक है भाई बिल्कुल सही है। चलिए तो डिजिट माइक्रोमीटर का कितना होता है भाई, तो जो डिजी माइक्रोमीटर होता है इसका होता है 0.001 mm, ठीक है, ध्यान रखना दोस्त, इसका नॉर्मल वाले का कितना, दशमलव के बाद एक ही जीरो और एक, लेकिन जो डिजिट माइक्रोमीटर है 0.001 mm होता है। कॉम्बी माइक्रोमीटर का क्या है, अच्छा ये बताओ भाई, कॉम्बी माइक्रोमीटर इसको बोलते क्यों हैं, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन होता है दोस्त, ये हमें ब्रिटिश सिस्टम में भी रीडिंग देता है और मीट्रिक सिस्टम में भी रीडिंग देता है। किसमें देता है आपका? ब्रिटिश सिस्टम में भी रीडिंग देता है और मीट्रिक सिस्टम में भी रीडिंग देता है। ब्रिटिश में इसका जो लीस्ट काउंट है कितना होता है? 0.001 इंच होता है और मीट्रिक में कितना होता है? 0.001 mm होता है। ठीक है दोस्त, तो ये आप क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये फिगर है देखिए माइक्रोमीटर का। अब माइक्रोमीटर से यहां से फिगर से आपसे क्या प्रश्न बनता है कि जैसे कि देखो यहां पर ये क्या है भैया, बैरल या स्लीव है। तो आपसे पूछेगा कि माइक्रोमीटर में जो मेन स्केल है, माइक्रोमीटर में कौन है भाई, जो मेन स्केल है वो किस पर अंकित होता है, तो आप कहोगे स्लीव या बैरल पर अंकित होता है। दूसरा आपसे प्रश्न पूछेगा कि जो थिम्बल है या सर्कुलर स्केल है वो कहां पर होता है, तो आप कहोगे थिम्बल पर होता है, यानी कि सी एस, यानी कि क्या है, सर्कुलर स्केल है। ठीक है, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो ये आपका पूरी बॉडी है, ये आपका फ्रेम होता है, ये आपका स्पिंडल होता है, ये आपका एनविल होता है। एनविल और जो स्पिंडल होती है कैसी होती है, कार्बाइड टिप्ड होती है, ताकि जल्दी से क्या हो, घिसे ना। और इसके बीच में क्या है दोस्त, इसके बीच में जो आपका जॉब है उसको पकड़ा जाता है। ये सिंपल संरचना है। अब देखो यहाँ पर जो रीडिंग लेना है वो यहाँ पर दिखाया गया है, रीडिंग लेना। भाई ये फिगर बताओ कुछ स्पष्ट आपको दिख रहा है कि नहीं? ठीक है, कुछ स्पष्ट दिख रहा है कि नहीं भाई? ठीक है, चलो भाई लोग कम हो गए तो दोस्त सिलेक्शन भी तो कम ही लोगों का होता है। ठीक है, कितने बच्चे, लाखों हजारों बच्चे फॉर्म भरते हैं और सिलेक्शन किसका होता है दोस्त, जितनी वैकेंसी रहती है, जो दो चार छह दस बीस, तो लोग कम हो गए दोस्त, क्योंकि सिलेक्शन भी क्या होता है, कम होता है। कम इसीलिए होता है दोस्त, जो होल्ड कर सकता है, जो पकड़ सकता है, जो बैठ सकता है उतनी देर, जो अपने दिमाग पर तनाव दे सकता है, सिलेक्शन उसी का तो होगा। बाकी 10-5 मिनट आधे घंटे तो यार बहुत लोग आते हैं चले जाते हैं और वो तैयारी करते रहते हैं। ठीक है, फिर कि बहुत लोगों की उम्र बीत जाती है तो फिर वो ये पूछते हैं कि बताइए सर यहाँ पे हम हाई कोर्ट का केस करेंगे, हाई कोर्ट का केस करेंगे एज लिमिट बढ़वाने के लिए। भाई जब एज थी और क्लास चल रही थी तब तो आप पढ़ नहीं रहे थे। ठीक है भाई, तो आकाश दोस्त आप उस पर ध्यान मत दीजिए, आप इधर अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। ठीक है, चलिए चलिए, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा दोस्त, देखो यहां पर ये दिखाया गया है। देखो ये यहां पर सर, ये जो थिम्बल है, ये जो आपका सॉरी ये जो आपका स्लीव है या बैरल है, ये ढका रहता है आपका किससे, सर्कुलर स्केल से। जैसे जैसे ये आगे पीछे जाता है यहां पर ये खाना दिखता जाता है। तो बताओ यहां पर आपको कितने खाने, यहां पर आपको स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे ये वाला खाना भी हल्का सा दिख रहा है। तो यहाँ पे देखो जीरो एम एम है, एक एम एम हो गया, दो एम एम हो गया, और कितना हो गया भाई, कितना हो गया रीडिंग ऑफ स्लीव, जो स्लीव की रीडिंग है देखो एक एम जीरो एक दो तीन, एक एम एम यहां तक, दो एम एम यहां तक, तीन एम एम यहां तक, चार एम एम यहां तक, और यहां भी लिख रहा है, दिख रहा है, तो कितना हो गया 4.5 हो गया। देन इसके बाद ये जो 10 नंबर का खाना देखो यहां पर है, 11 नंबर का यहां पर है, और 12वें नंबर का खाना डेटम लाइन के सीध में है। तो जो खाना सर्कुलर स्केल का जो खाना डेटम लाइन के सीध में होता है वही हम लोग नोट कर लेते हैं। तो 4.5 प्लस डेटम लाइन का मिलने, जो सर्कुलर स्केल का मिलने वाला खाना कितना है 12 है, इंटू क्या कर देंगे, लीस्ट काउंट कर देंगे, जो आपका 0.01 है, तो 4.5 प्लस कितना हो जाएगा भैया 0.12 हो जाएगा, और आपकी रीडिंग कितनी हो जाएगी 4.62 एम एम आपकी रीडिंग हो जाएगी। तो इस तरीके से अगर आपको माइक्रोमीटर पर रीडिंग निकालना है किसी भी प्रश्न का तो आप क्या कर सकते हैं भाई, निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है ग्राइंडिंग व्हील की कठोरता किसके द्वारा, किसके द्वारा विनिर्दिष्ट की जाती है बताइए। जो ग्राइंडिंग व्हील है आपकी, उसकी जो कठोरता है वो कैसे दिखाई जाती है, कैसे विनिर्दिष्ट की जाती है भाई, ये आपको बताना है। और ये भी प्रश्न दोस्त SAIL RSP में पूछा गया है, तो किसी भी प्रश्न को दोस्त हल्के में मत लेना, ठीक है। चलिए चलिए भाई एक बार जल्दी से आप लोग जो है लाइक कर देंगे सेशन को, ठीक है, जल्दी से 100 लाइक का जो है, अ, अ, क्रॉस कराएंगे ताकि और भी बच्चों को पता चल सके भाई, और वो भी हमारे साथ जुड़े। सेशन को एक बार शेयर भी कर दिया करो भाई, क्योंकि इससे क्या होता है भाई, हमारा मोटिवेशन होता है, क्योंकि यूट्यूब दोस्तों बहुत कम, बहुत कम नॉमिनल जो है पैसा वो पे करता है, ठीक, बहुत ज़्यादा जिसका चैनल चलता है उसी को अच्छा पैसा मिलता है। तो एक एज ए मोटिवेशन अगर आप लोग ऐसा काम करते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे, लाइक करते रहेंगे, तो ऐसी क्लासेस बनाने के लिए हमको क्या मिलता रहेगा भाई, उत्साह हमारे अंदर से आता रहेगा, ठीक है। क्योंकि दोस्त एक एक प्रश्न तैयार करो, उसको टाइप करवाओ, देन उसके बाद उसकी चेकिंग करो, फिर फिगर ऐड करवाओ, फिर खुद भी पढ़ो, देन उसके बाद 3 से 4 घंटे जो भी आपकी क्लास चलती है, अभी सौरभ सर भी आएंगे आपका इसी के आगे मैथ की क्लास को कंटिन्यू कर देंगे, देन वो क्लास कराओ, ठीक है। तो बहुत मेहनत लगती है दोस्त एक क्लास के बनाने में। तो कैसे ग्राइंडिंग व्हील की जो कठोरता है उसको कैसे प्रदर्शित करते हो, तो आप कहोगे जो वर्णमाला का अक्षर है, जो क्या है भाई, जो वर्णमाला का अक्षर है उसके द्वारा हम क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। वर्णमाला के अक्षर द्वारा हम क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। ना एलपीएन है, ना बीएचएन है, ना कि आपका क्या है, सर्च टेस्ट है। तो ये आपका क्या है, ग्राइंडिंग व्हील की विशेषता। अभी आगे एक प्रश्न आएगा जस्ट ऐसा लिखा हुआ, तो वहां पे मैं आपको इसकी जो पूरी स्पेसिफिकेशन है वहां पर आगे बताऊंगा, ठीक है। वहां पे इस तरीके का पूरा प्रश्न लिखा हुआ आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री को रैस्प कट, ठीक है, रैस्प कट फाइल से काटा जा सकता है भाई बताइए।
रेस्प कट फाइल से, ठीक है, रेस्प कट फाइल से किसको काटा जा सकता है? तो आप कहोगे जो वुड है उसको काटा जा सकता है। भाई स्टील है, ड्यूरालुमिन है, ब्रॉन्ज है, इसको नहीं काटा जा सकता है। जैसे कि वुड है, आपका रबर है, इन सारी चीजों को किससे काटा जाता है? रेस्प कट फाइल से। अब भाई मैं आपसे कहूं दोस्त, फाइल के बारे में आइए कुछ फैक्ट जो है हम लोग पढ़ते हैं। फाइल का फिगर यहाँ पे लगा होगा, लगा है फाइल का फिगर, तो ये वाला पेज डिलीट कर देते हैं। चलिए, तो यहाँ पे फाइल का फिगर लगा हुआ है भाई। देखो फाइल क्या होता है दोस्त, कुछ ऐसा होता है। ये सभी हमारे क्या होते हैं, फाइल के पार्ट होते हैं। पहला प्रश्न तो यहीं से बन जाता है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सा फाइल का पार्ट है और कौन सा फाइल का पार्ट नहीं है। तो भाई आप देख लो, ये आपका जो टिप है, ये आपका साइड है, या इसको क्या बोलते हैं, फेस भी बोलते हैं, फेस। ये आपका एज होती है। ये जो पार्ट जिस पर दांते नहीं कटे होते हैं, ये वाला जिस पर टीथ नहीं कटे होते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हील। ये भी प्रश्न है कि रेती का वह भाग जिस पर टीथ नहीं होते हैं, तो आप ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिखते चलो, क्योंकि भाई एकदम थियरी तो यहाँ पे नहीं पढ़ा सकते। इस पर टीथ क्या होते हैं भाई, नहीं होते हैं। ये आपका ये वाला जो पार्ट है, ये आपका शोल्डर होता है, ये आपका हैंडल होता है, ये आपका फेरुल होता है। फेरुल क्या होता है, लोहे का छल्ला, जो कि टैंग को क्या करता है, टैंग को हैंडल में कसने का काम करता है। तो ये आपका क्या हो गया, जैसे मान के चलो ये आपका टैंग हो गया। अब अगला प्रश्न क्या बनता है, टैंग से बनता है कि भाई रेती की क्या की जाती है, हार्डनिंग की जाती है, टेम्परिंग भी की जाती है, लेकिन जो टैंग है उसको सॉफ्ट ही रखा जाता है। यहाँ पे आप लिख लो, जो टैंग होता है, टैंग की हार्डनिंग नहीं की जाती है, टैंग की हार्डनिंग नहीं की जाती है। ये भी आपसे प्रश्न जो है पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछता है कि जो रेती की लंबाई है जो ली जाती है वो कहां से कहां तक ली जाती है, तो आप कहोगे जो टिप से फाइल लेंथ है वो कहां से कहां तक ली जाती है, तो आप कहोगे टिप से कहां तक ली जाती है, टिप से कहां तक ली जाती है, तो आप कहोगे टिप से हील तक जो है इसकी लंबाई जो है ली जाती है, ठीक है। कहां से कहां तक ली जाती है, टिप से जो है हील तक। अब देखो अगला है कि यहां पर मैं आपको बताने वाला था कि जैसे कि यहां पर रेस्प कट फाइल है, तो अच्छा ये बताओ जो रेती का हमने क्या किया, क्लासिफिकेशन किया, वो किस आधार पर किया भाई बताइए। जो आपकी रेती है दोस्त, रेती यानी कि फाइल, तो सबसे पहले आप क्या बताओगे, इसका मटेरियल बताओगे, हाई कार्बन स्टील की बनी होती है। देन मैं आपसे पूछूं कि जो फाइलिंग अलाउंस है वो कितना दिया जाता है बताइए। जैसे कि आप कोई वर्क करोगे तो उस पर फाइलिंग का अलाउंस छोड़ोगे ना, ताकि आप उस पर बाद में क्या कर सको भैया, फाइलिंग कर सको, ठीक है।
ठीक है, चलिए तो अब देखिए यहां पर क्या है कि जो अलाउंस है वो कितना होता है, तो अलाउंस होता है 0.025 से 0.5 mm आपका होता है। रेती का जो जो क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है, वो चार आधार पर किया जाता है। पहला है आपका लंबाई के आधार पर। अब यहीं पे समझ लो, अब आगे कभी प्रश्न आएगा रेती का तो वहां पे एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये क्या है, पहला आपका क्या है, पहला है आपका लंबाई के आधार पर, ठीक है। दूसरा है आपका शेप, यानी कि जो रेती का शेप है कैसा है, जिसमें आपकी फ्लैट फाइल आती है, ट्रायंगुलर फाइल आती है, नाइफ एज फाइल आती है, इसी में हैंड फाइल आती है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सेफ एज फाइल भी कहते हैं, ठीक है। अगला है आपका कट के आधार पर। कट के आधार पर यानी कि उसके उस पर जो दांते कटे हैं वो कैसे कटे हैं। और इसके बाद क्या होता है भाई, ग्रेड के आधार पर। ग्रेड क्या होता है भैया, रेती का जो ग्रेड है वो हमें क्या बताता है, रेती का दोस्त जो ग्रेड है वो हमें क्या बताता है, तो आप कहोगे उसके दांतों के बीच की जो दूरी है उसके उसको बताता है, यानी कि दांतों, यानी कि जो टीथ है, दांतों के बीच की दूरी, दांतों के बीच की जो दूरी है उसको क्या करता है भाई, उसको क्या करता है, बताता है जो ग्रेड है। अब सबसे पहले लंबाई के आधार पर पढ़ते हैं तो आपकी दो तरह की रेती होती है, एक होती है स्मॉल 200 mm साइज तक होती है और दूसरी होती है लॉन्ग, यानी कि सिंपल समझो 100 से 200 mm और 200 से कहां तक, 450, ठीक है। ये आपकी साधारण कार्यों के लिए हो जाएगी, ये आपकी साधारण कार्यों के लिए, ये लंबे कार्यों के लिए। अब यहां से प्रश्न क्या बना भाई, तो यहां से दोस्तों जो प्रश्न बना वो यही बना कि रेती की अधिकतम लंबाई कितनी हो सकती है। रेती की, भाई मेरे दोस्त आदित्य रंजन आपसे पूछ रहा हूं दोस्त, आपसे पूछ रहा हूं, सिंपल सा प्रश्न है, आप ऐसे लिखते रहो एच एम वी एक वर्ष पुराना एक वर्ष बाद का, भाई कौन सी वैकेंसी की बात कर रहे हो यार। और जब भी वीडियो में बनाता हूं उस पर नोटिफिकेशन में सारा कुछ बताता हूं भाई। आप यहाँ पर दोस्त एच एम वी पूछोगे, अब यार मुझे भी इतना नोटिफिकेशन याद नहीं है, तो अब मैं चलूं उसको नोटिफिकेशन देखूं और फिटर की क्लास में दोस्त मैं आपको हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस बताने लगूं। नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, सब कुछ है भैया, व्हाट्सएप कर लो एक बार, कोशिश कर लो, तो जो भी रहेगा जवाब दे दूंगा भाई, ठीक है। चलिए देखो दोस्त, अगर सिंपल सा समझो एक्सपीरियंस मांग रहा है तो आपका वो आपका होना चाहिए। एक्सपीरियंस अगर आपका एक साल का मांग रहा है तो एचएमवी एक साल पुराना होना चाहिए, क्योंकि एक्सपीरियंस जो लगता है वो एचएमवी के बाद ही लगता है। ऐसा नहीं कि आप एक्सपीरियंस पहले बनवा के रखे हो, हैवी लाइसेंस बाद में बनवा रहे हो। तो ये चीज दोस्त याद रखो, ठीक है। चलिए प्रति इंच या प्रति सेंटीमीटर दांतों की संख्या क्या कहलाती है? ग्रेड कहलाती है। बहुत शानदार दोस्त, ठीक है। तो यही आपसे प्रश्न पूछा गया था कि रेती की जो अधिकतम लंबाई है, रेती की जो मैक्सिमम लंबाई है वो कितनी हो सकती है, तो आप कहोगे 450। शेप के आधार पर सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट है वही हम लोग पढ़ेंगे। इसमें शेप के आधार पर क्या होती है? हैंड फाइल होती है, ठीक है। हैंड फाइल को ही हम लोग क्या कहते हैं? सेफ एज फाइल। क्या कहते हैं भैया? सेफ एज फाइल, क्योंकि इसकी एज पर क्या होते हैं? दांते नहीं होते हैं, ठीक है। इसी में आपका क्या आता है? ट्रायंगुलर फाइल, यानी कि त्रिभुजाकार रेती, ट्रायंगुलर फाइल। और त्रिभुजा फाइल, त्रिभुजाकार फाइल का जो कोण होता है वो कितना होता है भैया? 60 डिग्री। तो 60 डिग्री से अधिक के जो आपके खांचे हैं या ग्रूव हैं उसको बनाने के काम में आती है। इसके बाद आपका क्या हो गया? Knife edge file. Knife edge file क्या होती है भाई? 30 डिग्री से कम, कम के कार्यों में, 30 डिग्री से ऐसा कोई ग्रूव है जिसका जो कोण 30 डिग्री से कम है उस पर आपको कुछ फिनिशिंग वगैरह करनी है तो वहां पर क्या किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए, और इसका जो कोण कहीं कहीं पर दिया होता है 10 डिग्री, लेकिन कहीं कहीं पर दोस्त 30 डिग्री भी दिया जाता है। 10 डिग्री वाला ज्यादा सही है। कट के आधार पर क्या होती है भाई? कट के आधार पर आपकी होती है जो मुख्य दो होती है, सिंगल कट होती है, सिंगल कट, ठीक है, और दूसरी आपकी होती है डबल कट। रस्प कट अभी आप पढ़ ही चुके, और एक तीसरी होती है कर्व्ड कट। सिंगल कट और डबल कट से प्रश्न बनता है कि सिंगल कट फाइल का उपयोग किस लिए किया जाता है, किस लिए किया जाता है, तो आप कहोगे फिनिशिंग के लिए। किसके लिए किया जाएगा? तो आप कहोगे फिनिशिंग के लिए किया जाता है। किसके लिए? फिनिशिंग के लिए इसका उपयोग जो है किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ग्रेड वाला एक समझ लेते हैं, यह आपने देख ही लिया। ग्रेड के आधार पर देखो, जो ग्रेड के आधार पर जो फाइल है वो कितने प्रकार की होती है ग्रेड के आधार पर, और दांतों की संख्या भी अगर भैया किसी को पता है तो बताइए। ग्रेड के आधार पर पहली है आपकी रफ फाइल, रफ मैं पूरा बस पूरा नहीं लिख रहा हूं, बस रफ लिख रहा हूं। दूसरी है आपकी बास्टर्ड, दूसरी आपकी क्या है भाई, दूसरी फाइल आपकी कौन सी है, दूसरी फाइल है आपकी बास्टर्ड। तीसरी है आपकी सेकेंड कट, सेकेंड कट। चौथी है आपकी स्मूथ, ठीक है। पांचवी है आपकी सुपर स्मूथ, ठीक है। और छठी है आपकी भाई डेड स्मूथ, छठी है आपकी क्या, डेड स्मूथ फाइल, ठीक है। बताइए बताइए दोस्त, इसमें जो फाइल है वो उसका जो कितना होता है बताइए।
ठीक है, नंबर ऑफ टीथ जो है बताइए। तो रफ फाइल में देखो, एक मैं ऐसे आपको आइडिया दे दे रहा हूं कि रफ फाइल में कितना होगा, 4.5 से 10 के आसपास होगा। क्या होगा भाई, 4.5 से 10 के आसपास आपका यहां पर होगा। देन इसके बाद आपका क्या है, ठीक है, 4.5 से 10। बास्टर्ड का कितना होगा भाई, 6 से 18। इसमें क्या होता है बताइए, इसमें कितना होता है, सेकंड कट में कितना होता है भाई बताइए, स्मूथ में कितना होता है, और सुपर स्मूथ और डेड स्मूथ में कितना होता है बताइए। ठीक है, 8 टीथ पर सेंटीमीटर, बास्टर्ड 12 टीथ पर सेंटीमीटर, एक रेंज होती है मेरे भाई, रेंज होती है इसमें, इसमें फिक्स नहीं होता। ठीक है, फिक्स नहीं होता। शुभो दास का उत्तर जो है सही है। शुभो दास ने दो उत्तर दिए हैं, इनका उत्तर क्या है, इनका उत्तर जो है सही है। ठीक है, चलिए तो सेकंड कट में क्या होगा भाई, सेकंड कट में हो जाएगा आपका 11 से 21, स्मूथ में क्या हो जाएगा 15 से 30। ठीक है, सुपर स्मूथ में क्या हो जाएगा 28 से 35। भाई इसको थोड़ा सा चेक कर लेना कि इसमें जो है आपका सुपर स्मूथ ऊपर रहेगा कि डेड स्मूथ ऊपर रहेगा, और इसमें कितना होता है, जो अगला होता है डेड स्मूथ होता है, इसमें कितना होता है भाई, 35 से या 40 से लिखो, 40 से 63, 40 से कितना होता है 63 होता है। अब यही देखो डेड स्मूथ ऊपर होता है कि सुपर स्मूथ ऊपर होता है बताइए। सुपर स्मूथ 6 नंबर पे आती है, तो भाई यहां पर इसको सही कर लो, ये जो सुपर स्मूथ है ये आपकी क्या होती है, 6 नंबर में आती है। ठीक है, यहां पर क्या लिख लो, यहां पर आपकी डेड स्मूथ लिख लो, डेड स्मूथ, और यहां पर क्या लिख लो भाई, यहां पर लिख लो आप सुपर स्मूथ, सुपर स्मूथ। तो ये जो है कुछ टीथ हैं, ये आपसे पूछे जाते हैं। अच्छा, ये जो यहां पर मैंने लिखा है दोस्त, ये पर सेंटीमीटर है। ठीक है, ये पर सेंटीमीटर है, 6 से 18 टीथ पर सेंटीमीटर, ये टीथ पर सेंटीमीटर, ये भी वाला 15 से 30 पर सेंटीमीटर। तो अगर आपको इंच में पूछे, इंच में पूछे भाई अगर आपका, तो इसको आपको क्या बदलना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। तो आप अपने हिसाब से बदल लेना कि एक इंच में कितने होते हैं, एक इंच बराबर होता है दोस्त 25.4 mm, यानी कि टू, 2.54 सेंटीमीटर। तो इस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, बदल सकते हो। अब देखो यहां पर प्रश्न क्या पूछा था, तो रेस्प कट वाली फाइल वाला ये प्रश्न हो गया। चलिए अगले प्रश्न की तरफ पढ़ते हैं। ये भी प्रश्न पूछा गया आपका SAIL rsp में कि त्रिज्या थोड़ा सा छोटा दिख रहा होगा दोस्त, तो मैनेज कर लेना। ठीक है, चलिए।
चलिए, तो यहाँ पे क्या होगा, त्रिज्या आर के एक पहिए में आर त्रिज्या का एक्सेल फिट हुआ है। जब पहिए की रस्सी पर शक्ति पी का प्रयोग किया जाता है तो एक्सेल, ये सिंपल समझो यार, एक सिंपल मशीन है, सिंपल मशीन है आपका। ये प्रश्न पूछा गया था तो इसलिए मैंने करा दिया इसको। sail परीक्षा में, sail राउरकेला स्टील प्लांट में पूछा गया था, ठीक है। तो व्हील एंड एक्सेल का ये कुल मिला के आपको जो है मशीनिंग एफिशिएंसी है वो कैसे व्यक्त की जाती है, तो आप कहोगे W इंटू आर बटे P इंटू आर, ठीक है। जहां पर W क्या है आपका लोड है, P आपका क्या है एफर्ट है, R क्या है छोटा जो त्रिज्या है, और कैपिटल R क्या है बड़ी त्रिज्या है। तो ये आप ध्यान रख लेना, प्रश्न ये पूछा नहीं जाएगा, लेकिन ये पिछले परीक्षा में पूछा गया था, इस वजह से मैंने यहाँ पर बता दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि लेथ पर अनियमित आकार के जॉब का थामे रखने के लिए, पकड़ने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के चक का प्रयोग किया जाता है, बताइए भाई। तो देखो अब आप मैक्सिमम कॉन्सेप्ट जो पहले प्रश्न में पढ़ चुके हो उसको फिर से नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो आप क्या बताओगे, अनियमित आकार की जॉब को पकड़ने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा, तो आप कहोगे स्वतंत्र या फोर जा चक, ठीक है। कॉलेट चक का उपयोग कहां पर किया जाता है भाई बताइए, तो बहुत आपकी छोटी जॉब होती है, जैसे कि पिंस वगैरह आपकी होती हैं, पिंस हो गया, छोटी बहुत जॉब की टर्निंग करनी होती है, तो वहां पर आपकी कॉलेट चक का उपयोग किया जाता है, छोटे जॉब या पिंस, ठीक है, कॉलेट चक का उपयोग किया जाता है। थ्री जा चक या यूनिवर्सल चक क्या है, इसको हम लोग क्या कहते हैं भैया, इसको हम लोग सेल्फ सेंटरिंग, सेल्फ सेंटरिंग चक भी हम लोग क्या कहते हैं, कहते हैं, ठीक है। इसमें जो जॉब है स्वतः सेंटर हो जाती है, और इसमें क्या करते हैं, इसमें अनियमित आकार की जॉब को नहीं पकड़ सकते हैं। क्या कर सकते हैं, अनियमित आकार की जॉब को नहीं पकड़ पाएंगे, किसमें, इस वाले जो आपका थ्री जा चक है, यूनिवर्सल चक है। अगला प्रश्न देखिए यहीं से आपसे क्या पूछता है, ये जो थ्री जा चक है इसमें किस मैकेनिज्म का प्रयोग किया जाता है, तो आप कहोगे जो स्क्रॉल प्लेट है, स्क्रॉल मैकेनिज्म, या आपसे पूछे स्क्रॉल प्लेट का किस किसमें प्रयोग किया जाता है, तो आप कहोगे जो स्क्रॉल मैकेनिज्म है, स्क्रॉल मैकेनिज्म है वो किसमें उपयोग किया जाता है, वो उपयोग किया जाता है थ्री जा चक में, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल सही है, सुबोधास और मोहम्मद आवेश का उत्तर सही है। आगे बढ़ते हैं, कोई भी वस्तु जिसे ऊर्ध्वाधर समतल के पीछे और क्षैतिज समतल के नीचे रखा जाता है वह कौन सी होती है। सिंपल समझो भाई, कौन से चतुर्थांश में होती है, fourth quadrant, third quadrant, second quadrant और फर्स्ट क्वाड्रेंट। अब ये प्रश्न थोड़ा सा नया है, अब इसका उत्तर दोस्त आपको देना है। बेसिकली किसका प्रश्न बन जाता है, ड्राइंग का प्रश्न या मैथ का प्रश्न, कुछ भी पर, जिस भी पर्पज से वो पूछा हो, ये भी प्रश्न पूछा गया था किसमें, sail आरएसपी में, sail राउरकेला स्टील प्लांट में जो है पूछा गया था, ठीक है भाई। चलिए, हाँ स्क्रॉल मैकेनिज्म भाई बिल्कुल सही है आपका, स्क्रॉल मैकेनिज्म दोस्त सही है, ठीक है। चलिए, बताइए यहाँ पर अगर कोई भी छेद ऊर्ध्वाधर समतल के पीछे, देखो सिंपल सा भाई, जो आप चार क्वाड्रेंट बनाते हो इस तरीके से, ठीक है, इसमें देखो ये पहला होता है आपका, ये आपका दूसरा होता है, ये आपका तीसरा होता है और ये आपका चौथा होता है। तो आपसे क्या कहा, क्षैतिज समतल के नीचे, भाई ये वाला जो हमारा है ये क्या है भैया, ये क्षैतिज है, क्षैतिज के नीचे होना चाहिए। तो अब बताओ क्षैतिज के नीचे यानी कि हॉरिजॉन्टल के नीचे हमारा कौन सा है, या तो तीसरा हो सकता है भाई या तो चौथा हो सकता है, क्योंकि ये क्षैतिज हॉरिजॉन्टल प्लेन है, इसके नीचे पूछ रहा है मेरे भाई। कैसे पूछ रहा है, नीचे पूछ रहा है, तो इसके नीचे कौन सा है, तीसरा हो सकता है या चौथा हो सकता है। लेकिन अब अगला कहा है कि ऊर्ध्वाधर समतल के पीछे, ये आपका वर्टिकल हो गया, तो वर्टिकल के पीछे यानी कि कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, तीसरे नंबर का आपका हो जाएगा। तो कौन सा होता है भाई, ठीक है, वह जो ऊर्ध्वाधर समतल के पीछे और क्षैतिज समतल के नीचे रखा जाता है वह कौन सा होता है दोस्त, तृतीय चतुर्थांश होता है। सुधीर का, राहुल का, आदित्य का, मिस, ठीक है, मिस्टर का सही है उत्तर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब देखो यहाँ पर एक ग्राइंडिंग व्हील के आगे वर्णित अनुसार विशिष्टीकृत है, यानी कि जो एक ग्राइंडिंग व्हील को स्पेसिफाइड किया गया है वो इस तरीके से स्पेसिफाइड किया गया है। ठीक है, तो बताइए भाई अगर ये स्पेसिफाइड किया गया है, तो देखो यहाँ पे दोस्त थोड़ा सा गलत दिया है। ठीक है, ये जो ए सिक्सटी यहाँ पे क्या है, ये स्पेसिफिकेशन गलत है, यहाँ पे दो लेटर बीच में नहीं आएंगे। सही स्पेसिफिकेशन भाई आप क्या लिखेंगे, सही स्पेसिफिकेशन आप यहाँ पे लिखेंगे। एक एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूं कि जो सही स्पेसिफिकेशन है वो आप कैसे लिखोगे। जैसे कि मान के चलो यहाँ पे लिखा ए फोर्टी सिक्स आपका, फिर लिखा पी, फिर यहाँ पे लिखा सिक्स, फिर यहाँ पे लिखा वी एटीन और आपका क्या लिखा ट्वेंटी थ्री। ठीक है, तो ये देखो कि आपका क्या है, ये आपका जो स्पेसिफिकेशन है ये आपका यहाँ पर क्या है दोस्त, सही है। ठीक है, अब देखो ई ए क्या है, ए इसमें क्या बताता है, सभी चीजें आपको पता होंगी, थोड़ा जल्दी जल्दी मैं बता देता हूं। ए भी क्या है, एब्रेसिव टाइप, यानी कि क्या है भैया, अपघर्षक का प्रकार। ठीक है, अपघर्षक का प्रकार है मेरे दोस्त। ठीक है, जैसे कि अपघर्षक आपके कौन कौन से होते हैं, आपसे प्रश्न पूछता भी है कि नेचुरल जो एब्रेसिव हो गया वो आपका कौन सा हो गया, तो आपको कहोगे इमरी हो गया, बालू हो गया, ठीक है, कोरंडम हो गया, डायमंड हो गया, ये सभी आपके क्या हैं, ये सभी आपके नेचुरल एब्रेसिव हैं। और अगर आपका कृत्रिम एब्रेसिव की बात करें, सिंथेटिक की बात करें, तो आप कहोगे एल्यूमिनियम ऑक्साइड और सिलिकॉन कार्बाइड। एल्यूमिनियम ऑक्साइड को किससे प्रदर्शित करते हैं दोस्त, ए से प्रदर्शित करते हैं, और सिलिकॉन कार्बाइड को किससे प्रदर्शित करते हैं, सी से। ये सारी चीजें आपको नहीं पता होंगी तो नोट कर लेना।
46 क्या है भाई? 46 है आपका ग्रेन साइज या ग्रिट। 46 क्या है? 46 है आपका ग्रेन साइज या ग्रिट। ग्रेन साइज या जो ग्रिट है ये चार प्रकार के उसमें पाया जाता है। कौन कौन सा? पहला होता है आपका कोर्स होता है, दूसरा आपका क्या होता है? मीडियम होता है, तीसरा आपका होता है फाइन होता है, और चौथा आपका क्या होता है? वेरी फाइन। चौथा आपका क्या होता है? वेरी फाइन। तो ये वाला क्या होता है? ये वाला, यही आपसे प्रश्न पूछा जाता है ज्यादातर कि जो कठोरता है, जो बॉन्ड है, जो बॉन्ड की कठोरता है उसको किसमें प्रदर्शित करते हैं? तो आप कहोगे अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। तो पी क्या है भैया? पी आप लिखोगे, दूसरे कलर से लिख देता हूं। पी आपका क्या है? आप कहोगे ये है बॉन्ड का ग्रेड, बॉन्ड का ग्रेड या क्या हो जाएगा? बॉन्ड की कठोरता, बॉन्ड का ग्रेड या बॉन्ड की कठोरता। छह आपका क्या हो जाएगा? छह आपका हो जाएगा स्ट्रक्चर, ठीक है, स्ट्रक्चर। अच्छा बताओ ये बॉन्ड का ग्रेड है कहां से कहां तक? ए से जेड तक प्रदर्शित किया जाता है। सबसे बताओ ए क्या प्रदर्शित करेगा? ए हमारा सबसे सॉफ्ट बॉन्ड को प्रदर्शित करेगा, और जेड क्या प्रदर्शित करेगा? सबसे हार्ड बॉन्ड को प्रदर्शित करेगा। स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर कहां से कहां तक भैया? एक से सोलह तक। तो बताओ जो एक है ये क्या प्रदर्शित करेगा, सोलह क्या प्रदर्शित करेगा? जो डेंस है वो कौन सा प्रदर्शित करेगा? आपको बताना है डेंस और ओपन। जो कम नंबर वाला रहेगा वो डेंस को प्रदर्शित करेगा, या जो ज्यादा नंबर वाला रहेगा वो डेंस को प्रदर्शित करेगा, यानी कि सघन। वी क्या है भाई? वी है आपका बॉन्ड का प्रकार, ठीक है, बॉन्ड का प्रकार। जहां पर वी क्या प्रदर्शित करता है भैया? वी आपका प्रदर्शित करता है विट्रीफाइड बॉन्ड। क्या प्रदर्शित करता है? विट्रीफाइड बॉन्ड। और तेईस क्या है भाई? ये कोई कंपनी जो रहती है, जो आपकी ग्राइंडिंग व्हील बनाने वाली कंपनी रहती है, उसका क्या रहता है? कोई ना कोई नंबर रहता है, ठीक है। क्या रहता है? कंपनी नंबर। कोई भी नंबर जो है कंपनी अपना अपने हिसाब से डाल सकती है, वो कंपनी का एक ट्रेडमार्क का कुछ उनका रहता है। तो बताइए भाई, ले लो भाई स्क्रीनशॉट, ठीक है। चलिए, ये स्ट्रक्चर वाला दोस्त किसी का उत्तर नहीं आया, ठीक है। चलिए, स्ट्रक्चर वाला जो उत्तर है भाई ये किसी का नहीं आया, ठीक है। तो देखो यहां से क्या होता है भाई, एक से आठ तक, एक से आठ तक क्या होता है, एक से आठ तक क्या होता है? डेंस, ठीक है। और नौ से सोलह तक क्या होता है भैया? ओपन होता है। नौ से सोलह तक क्या होगा? नौ से सोलह तक आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से अब देखो यार, इसमें प्रश्न यही वाला लिख लो, यही वाला लिख लो, A forty six, A forty six दूसरे कलर से लिख देता हूं, ठीक है। इसी में आप लिख लो A forty six P six, ठीक है, A forty six P six V आपका एटीन और ट्वेंटी थ्री। तो अब इसमें लिख लो पी क्या बताता है, ठीक है, तो पी आपका क्या बताता है, तो पी आपका बताता है ग्रेड। ऐसे ही कुछ करके लिख लो, क्योंकि ये प्रश्न ही क्या था भाई, गलत टाइप था, ठीक है। देखो इधर भी प्रश्न है, ये गलत टाइप है, ठीक है, इसको काट ही देता हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे पूछा, भारतीय मानक विशिष्ट विशिष्टताओं के अनुसार सेवन एच, देखो मैं बड़ा बड़ा लिख देता हूं, seven H seventy H seven G eight, ये आपका लिखा है भाई। तो बताओ इसका क्या अर्थ है मेरे भाई, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है ये, ठीक है। ये भी sail की परीक्षा में पूछा गया, ठीक है। तो भाई बताइए कि यहां पर जो सेवेंटी, अभी मैंने आपको जब पहला प्रश्न था तो पहले प्रश्न में आपको ये वाला बताया था, ठीक है। अब आइए मैं आपको एक बार पहले प्रश्न की तरफ ले चलता हूं, ठीक है, क्योंकि जरूरी है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग इसको नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था भाई, देखो यहाँ पर ये उसी तरीके का यहाँ पर प्रश्न है। यहाँ पर देखिए twenty H seven G six मैंने आपको बताया था, क्या बताया था भाई, twenty H seven G six. तो ट्वेंटी क्या बताता है, ये जो ट्वेंटी है, इधर हो जाता हूं ताकि आपको दिखे, ये जो ट्वेंटी है ये क्या बताता है मेरे भाई, ये बताता है बेसिक साइज को। एच बताता है fundamental deviation of hole, seven क्या बताता है, होल की टॉलरेंस ग्रेड। टॉलरेंस ग्रेड कौन सी, IT grade. IT grade किसमें होती है, बीआईएस में। इसी तरीके से जी क्या है, fundamental deviation of shaft. G क्या है भैया, फंडामेंटल डेविएशन ऑफ शाफ्ट। और सिक्स क्या है, शाफ्ट का टॉलरेंस। अब एक बार इसको ध्यान से देख लो, देन उसके बाद हम लोग प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटी क्या है, बेसिक साइज को बताता है मेरे दोस्त, ध्यान रखना। अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर, जो हमारा प्रश्न जो आपसे पूछा है उसकी तरफ हम लोग यहाँ पर चलते हैं। चलिए प्रश्न जो है हमारा रहा ये, ये है हमारा प्रश्न। तो अब देखिए सेम टू सेम वही है आपका, बस यहाँ पे नंबर जो है वो बदले हैं। तो 70 हमारा क्या है भैया, बेसिक साइज है। यहाँ पे क्या लिखा कि जो आपका वास्तविक आकार है वो 70 mm है, यानी कि जो आपका एक्चुअल साइज है वो 70 mm है। तो आप कहोगे कि भाई ये तो सही नहीं है। आपसे क्या पूछा कि उक्त कथनों में से, उक्त कथनों में से बताइए कौन सा सही है। तो आप कहोगे ये वाला तो सही नहीं है। दूसरा है छिद्र के लिए जो टॉलरेंस ग्रेड है वो कितना है, सेवन। तो देखिए एच के आगे क्या लिखा है, सेवन। तो होल के लिए जो टॉलरेंस ग्रेड हो गया वो क्या हो गया, सेवन।
शाफ्ट के लिए टॉलरेंस ग्रेड देखिए क्या है, एट है। तो देखिए शाफ्ट के डेविएशन के बाद, फंडामेंटल डेविएशन के बाद जो लिखा है वो एट लिखा है, जो कि क्या है, शाफ्ट का टॉलरेंस ग्रेड है। तो बिल्कुल सही है, यानी कि पहला वाला गलत है और ये वाला और ये वाला दोनों ऑप्शन क्या है, सही है। तो आपसे पूछा उक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है, तो आप कहोगे दो तथा तीन सही है। ठीक है भाई, जिन लोगों के उत्तर डी थे उनके उत्तर क्या है, गलत है। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि दो और तीन वाला क्या हो जाएगा दोस्त, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बताइए किस पर ऋणात्मक रेक प्रावधान किया जाता है, यानी कि जो निगेटिव रेक एंगल है वो किस पर प्रदान किया जाता है, बताइए भाई। जो निगेटिव रेक एंगल है दोस्त वो किस पर प्रदान किया जाता है ये आपको बताना है। हाई स्पीड स्टील टूल पर, ठीक है, कार्बाइड टूल पर, कास्ट आयरन टूल पर या माइल्ड स्टील टूल पर, जल्दी से बताइए भाई। हाँ बिल्कुल सही है दोस्त, कोई दिक्कत नहीं है। गलतियां अगर आपसे होती हैं तो यहां पर आप गलती कर लो वो तो सही है दोस्त, लेकिन परीक्षा में क्या हो, गलती ना हो। इसीलिए तो हम लोग ऐसी तरह का सेशन करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं कि भाई प्रैक्टिस में गलती हो जाए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन परीक्षा में क्या हो दोस्त, गलती ना हो। ठीक है, तो जो आपका कार्बाइड टूल होता है उस पर क्या होता है भैया, निगेटिव रेक एंगल प्रदान किया जाता है। ठीक है, चलिए अगर कोई आपको प्रश्न डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि in drop forging, forging is done by dropping which of the following. देखो क्या है भाई, ड्रॉप फोर्जिंग एक प्रोसेस है। अभी मैं आपको इसी से प्रश्न आया है तो आपको मैं बताऊंगा कि जो हैमर है, जो हथौड़ा आपका बनाया जाता है वो कैसे बनाया जाता है भाई, वो ड्रॉप फोर्जिंग से बनाया जाता है। तो देखो क्या होता है, ड्रॉप फोर्जिंग में होता क्या है, तो यही आपसे प्रश्न पूछा है कि उच्च वेग पर जॉब के टुकड़े को, ठीक है, जॉब के टुकड़े को उच्च वेग पर जॉब के टुकड़े को कहीं गिराया जाता है, उच्च वेग पर हथौड़े को, ठीक है, उच्च वेग पर डाई सहित हथौड़े को, और ऑप्शन डी है हथौड़े से हथौड़े पर भार जो है वांछित इंपैक्ट क्या करता है, उत्पन्न करता है। ठीक है भाई, तो ये आपको क्या करना है दोस्त, बताना है। ठीक है, तो उच्च वेग के साथ दोस्त डाई और हथौड़े को एक साथ जो है कहीं गिराया जाता है, पटका जाता है, कुल मिला के इतना समझो। ठीक है, तो उससे क्या होता है भाई, वही जो प्रक्रिया है वही आपकी कहलाती है ड्राप फोर्जिंग। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। जिन लोगों का बी और डी उत्तर है क्या है भाई, वो उनका उत्तर क्या है, गलत है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
तो अब आइए यहीं पर ड्राफ्ट फोर्जिंग से एक कॉन्सेप्ट आता है भाई, वो क्या आता है, हैमर का। आपसे पूछा जाता है, वो हैमर देखो स्टील का भी बना सकते हो, नॉर्मल नॉर्मल तरीके से कास्टिंग बनाने को तो आप कुछ भी बना सकते हो दोस्त। इंजीनियरिंग की दुनिया ऐसी है भाई किसमें आपके पास ऑप्शंस रहते हैं, आप एक नहीं तो दूसरे का यूज करो, दूसरा नहीं तो तीसरे को उपयोग करो, तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। लेकिन क्या होता है, अगर आपसे जैसे कि पूछा जाए कि एक अच्छे हैमर का, ये जो अच्छी अच्छी क्वालिटी का हैमर है भाई, कट तो नहीं रहा है, ठीक है, एक जो अच्छा हैमर है, अच्छे हैमर का जो उत्पादन है वो कैसे किया जाता है, अच्छे हैमर का उत्पादन कैसे किया जाता है, तो आप कहोगे ड्रॉप फोर्जिंग से किया जाता है। कैसे किया जाता है भाई? ड्रॉप फोर्जिंग से एक अच्छे हैमर का उत्पादन जो है किया जाता है। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि हैमर, ये तो आप जान गए, ठीक है, अब मैं आपसे पूछूं भाई हैमर का जो स्पेसिफिकेशन है, जो विशिष्टताएं हैं, स्पेसिफिकेशन कैसे किया जाता है। स्पेसिफिकेशन मतलब जानते हो भाई, मैं क्लास में कई बार बता चुका हूं, बच्चे कहेंगे यार हर बार ये वही बताते हैं, ठीक है। चलिए देखिए जो, जो हमारे यूट्यूब के बच्चे हैं उनको बता देता हूं कि स्पेसिफिकेशन क्या है। जैसे कि मान के चलो कि जिस आधार पर आप मार्केट में कोई वस्तु लेने जाते हो वही उसका क्या है, स्पेसिफिकेशन है। जैसे कि मैं आपसे कहूं भाई आप बाल्टी लेने गए मार्केट में, बाल्टी मतलब बकेट, ठीक है, बाल्टी लेने गए, आपने दुकानदार से कहा कि भाई हमको चार मीटर बाल्टी दे दो, ठीक है, चार मीटर की क्या दे दो, बाल्टी। तो दुकानदार क्या कहेगा, अपना माथा पीट लेगा, कहेगा भाई कहां से आ गया ये बाल्टी, चार मीटर की थोड़ी होती है, वो किसमें होती है दोस्त, लीटर में होती है। किसमें होती है, लीटर में। तो आप कैसे मांगोगे बाल्टी को? अच्छा उससे कहोगे कि भाई चार मीटर बाल्टी दे दो। अब कपड़ा तो चार मीटर सही है, बाल्टी तो चार मीटर नहीं मांग सकते ना दुकान पे, वहां क्या, वहां तो आपको क्या बताना पड़ेगा, लीटर बताना पड़ेगा, लीटर, कि भैया हमको दस लीटर की बाल्टी चाहिए कि हमको पंद्रह लीटर की बाल्टी चाहिए, ठीक है, ये आपको क्या करना होगा, वहां पर बताना होगा। तो जिस आधार पर मार्केट में कोई चीज मिलती है वही उसका क्या है दोस्त, स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। तो इसी तरीके से जब आप हैमर मार्केट में लेने जाओगे तो आप दुकानदार को दो चीजें बताओगे, दो चीजें कौन कौन सी, एक है आपका पिन, पिन का आकार, पिन उसका कैसा, आप कहोगे भैया हमको बाल पिन हैमर दे दो या स्ट्रेट पिन हैमर दे दो या क्रॉस पिन हैमर दे दो, हमको इसमें से कोई चाहिए। तो वो लाया आपको बीस किलो का स्लेज हैमर पकड़ा दिया या दस किलो का स्लेज हैमर पकड़ा दिया। तो आप कहोगे नहीं हमको चाहिए तो ये, बाल पिन हैमर या स्ट्रेट पिन हैमर, लेकिन हमको छोटा चाहिए। तो वो कहेगा कितने ग्राम का कितने किलो का। तो आपको दो चीजें बतानी होंगी, एक आपका पिन है और दूसरा आपका क्या है भैया, दूसरा आपका क्या है, दूसरा आपका है वेट यानी कि भार। ठीक है, तो स्पेसिफिकेशन किसके आधार पर किया जाता है, पिन और भार के आधार पर। ठीक है, अब बीआईएस यानी कि bureau of Indian standard, BIS के अनुसार जो हैंड हैमर का वेट होता है, हैमर तीन तरह के होते हैं, तीन तरह के स्पेसिफाइड आप कर सकते हो। एक हो गया आपका हैंड हैमर, दूसरा हो गया स्लेज हैमर और तीसरा हो गया आपका पावर हैमर। तो जो बीआईएस के अनुसार जो आपका हैमर है, हैंड हैमर है, वो कहां से कहां तक पाए जाते हैं भाई? तो आप कहोगे कहां से कहां तक, आप कहोगे 0.11 केजी से 0.91 केजी तक के वेट में ये पाए जाते हैं। ठीक है, चाहे आपका बाल पिन हैमर हो, चाहे क्रॉस पिन हैमर हो, चाहे स्ट्रेट पिन हैमर हो। ठीक है, जो फिटर का पसंदीदा हथौड़ा होता है वो कौन सा होता है भैया? फिटर का पसंदीदा हथौड़ा कौन सा होता है? ये भी प्रश्न, सभी प्रश्न है भाई, ऐसा कोई पॉइंट नहीं दोस्त जो पॉइंट मैं लिख रहा हूं और वो प्रश्न ना पूछा गया हो। ठीक है, फिटर का पसंदीदा हथौड़ा कौन सा है भैया? बाल पिन हैमर। आपसे पूछेगा रिविटिंग के लिए किसका उपयोग किया जाता है, आप कहोगे बॉल पिन हैमर। देन इसके बाद दूसरा आपका क्या है, क्रॉस पिन। जो भी पॉइंट लिखा रहा हूं दोस्तों लिखने का प्रयास करो, अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत नहीं है। क्रॉस पिन जो हैमर है इसका उपयोग कहां पर किया जाता है, तो आप कहोगे ग्रूव बनाने में। कोई सीट है उस पर आपको क्या करना है भाई, ग्रूव बनाना है, उसमें इसका उपयोग किया जाता है। अगला क्या है, तो आप कहोगे सीट को, सीट को एक दिशा में फैलाने में, सीट को क्या करना है, किसी एक डायरेक्शन में क्या करना है, फैलाना है। एक दिशा में फैलाने में किसका उपयोग किया जाता है, क्रॉस पिन हैमर का उपयोग किया जाता है। ठीक है भाई, अब बताइए जो आपका स्लेज हैमर है, स्लेज हैमर कहां से कहां तक पाया जाता है, स्लेज हैमर किस वेट में पाया जाता है, तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे दो केजी से लेकर दस केजी तक आपका स्लेज हैमर पाया जाता है। ठीक है, जो हैमर का वेट है वो कहां पर अंकित होता है, हैमर का जो वेट है दोस्त, ये सभी प्रश्न है, हैमर का वेट कहां पर अंकित होता है, तो आप कहोगे इसके चीक पर अंकित होता है। ठीक है, चलिए तो इतना ही अभी समझिए, इतना ही अभी याद रखिए। ठीक है, चलिए भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि कार्यशाला में वी ब्लॉक का प्रयोग निम्नलिखित में से किसकी जांच करने के लिए किया जाता है, बताओ भाई। बहुत सिंपल प्रश्न है, जल्दी जल्दी थोड़ा सा बताएंगे दोस्त क्योंकि अभी हमें ढेर सारे प्रश्न करने हैं। ठीक है, चलिए बताइए, यहाँ पर कार्यशाला में जो वी ब्लॉक है उसका प्रयोग क्यों किया जाता है? चलिए, तो कार्यशाला में उसका प्रयोग क्यों किया जाता है, तो आप कहोगे जॉब की गोलाई को, जॉब की गोलाई को क्या करने के लिए दोस्त, चेक करने के लिए किया जाता है। ठीक है, अब देखो इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो कैसे लिखा जाता है, जो वी ब्लॉक है उसको कैसे लिखा जाता है भाई, तो आप सिंपल से यहाँ पे ली लिख लो, वी ब्लॉक लिख लो, वी ब्लॉक लिख लो, पचास लिख लो, डैश फाइव टू फोर्टी, और यहाँ पे कुछ I S standard का नंबर लिखा होता है टू नाइन फोर नाइन। तो बी वी ब्लॉक का जो स्पेसिफिकेशन है वो इस तरीके से किया जाता है। जहां पर ये दोस्त क्या है, ये है आपकी क्या है, वी ब्लॉक की लंबाई है, और ये फाइव से फोर्टी क्या है, यानी कि इसमें जो वी ब्लॉक है, वी ब्लॉक देखो आप चेक तो करेगा राउंडनेस को, ठीक है, यहाँ पर चेक तो करेगा किसकी जॉब की गोलाई को, लेकिन होल्ड भी कर सकता है, सपोर्ट करता है। मान के चलो आपको कोई मार्किंग, ड्रिलिंग या कोई ऑपरेशन करना है तो ये गोल जॉब को या राउंड जॉब को पकड़ने का भी काम करता है। ठीक है, तो पांच क्या है, पांच मतलब पांच एम एम है, पांच एम एम से फोर्टी एम एम, पांच एम एम से फोर्टी एम एम तक, एम एम तक की जॉब को क्या कर सकता है भाई, तक की जॉब को क्या कर सकता है, तक की जॉब को पकड़ सकता है। ठीक है, तक की जॉब को क्या कर सकता है, ये पकड़ सकता है। ग्रेड आपको पता ही होगा, जो इसका ग्रेड है दो ग्रेड में मिलता है, एक आपका ए ग्रेड का हो गया, एक आपका बी ग्रेड का हो गया। ये जो ए ग्रेड वाला होता है, ए ग्रेड, यहाँ पे लिख लो ए ग्रेड, और दूसरा क्या हो गया आपका बी ग्रेड। जो ए ग्रेड वाला होता है ये मोर एक्यूरेट होता है, मोर एक्यूरेट होता है। ठीक है, बी ग्रेड वाला क्या होता है, मोर एक्यूरेट होता है। ए ग्रेड वाला क्या होता है, मोर एक्यूरेट होता है, और बी ग्रेड वाला थोड़ा सा साधारण कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी जो लेंथ है ये कितनी होगी भाई, इसकी लेंथ होगी आपकी सौ एम एम। बी ग्रेड, बी ग्रेड वाले की क्या होगी, तीन सौ एम एम। ये कैसे बनाया जाएगा ए ग्रेड वाला, हाई ग्रेड स्टील से, अच्छी स्टील से, हाई ग्रेड या high quality steel, high grade steel या हाई क्वालिटी स्टील। और ये किससे बनाया जाएगा, तो आप कहोगे ये बनाया जाएगा क्लोज्ड ग्रेन कास्ट आयरन से। क्लोज्ड ग्रेन कास्ट आयरन से क्या होगा भाई, ये वाला बनाया जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत शानदार भाई।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है आपका, देखो ये भी वी ब्लॉक है, ये आपका क्या है, वी ब्लॉक है। इसमें आपका क्या होता है, ये स्लॉट कटा होता है। क्या कटा होता है भाई, इसमें आपका स्लॉट कटा होता है इस तरीके से, ठीक है। और आपका जॉब को ताकि आप क्या कर सको, इस स्लॉट में इसको फंसाकर, इस जॉब में, जॉब स्लॉट में इसको फंसाकर आप क्या कर सको, यहाँ पर जॉब को क्या कर सको भाई, होल्ड कर सको। चलिए अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए, जैसे कि एक बच्चे का डाउट है उसको मैं दूर करने का प्रयास करता हूं। एक सेकेंड आप लोग रुकेंगे कि जो आपका क्या है भाई, जो आपका यहाँ पर आ, इस प्रश्न का तब तक आप लोग जवाब देंगे भाई, इस प्रश्न का जवाब आप लोग देंगे। ठीक है, तो दोस्त जो आपका वो है उत्तर, वो क्या है, वो गलत है। जो सिलिकॉन कार्बाइड होता है आपका, जो सिलिकॉन कार्बाइड आपका एब्रेसिव होता है उसको सी से ही प्रदर्शित करते हैं मेरे भाई। ठीक है, तो जो मैंने आपको बताया है वो सही है, उसको सी से ही प्रदर्शित करते हैं। आप उसको क्या करेंगे, कलेक्ट कर, करेक्ट कर लेंगे। ठीक है, ठीक है भाई, डेली अभी नहीं चल रहा है दोस्त, अभी ये मैराथन है, ये एक क्लास है, अभी इसको देखिए। अगला देखिए, किस फिट में शाफ्ट का व्यास, शाफ्ट का व्यास छिद्र के व्यास की तुलना में अधिक होता है, तो भाई ये क्या होता है, इंटरफेरेंस फिट। इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं इंटरफेरेंस फिट क्या होती है, तीन प्रकार की, श्रिंक फिट हो गई आपकी, ड्राइवर फिट हो गई और आपकी फोर्स फिट हो गई। ठीक है, और इसमें क्या होता है, मान के चलो ये आपका होल है, ये होल पर क्या है, ये टॉलरेंस जोन है, ये क्या है, होल का टॉलरेंस जोन है। इसमें क्या होता है दोस्त, इसमें जो होल का टॉलरेंस जोन है, ये इसको सही से बनाओ, ये प्रश्न है इसलिए थोड़ा सा मैं आपको अच्छे से बता रहा हूं। देखो ये है, ये आपका क्या है, ये आपका शाफ्ट है, ये आपका क्या है, ये आपका होल है, और ये आपका क्या है मेरे भाई, ये आपका शाफ्ट है। अब प्रश्न देखो यहां से क्या बनता है, फंसाने वाला, और जो कठिन प्रश्न आपसे पूछता है वो क्या पूछता है कि जो आपका इंटरफेरेंस फिट बनता है, जो आपका क्या बनता है दोस्त, इंटरफेरेंस फिट, उसमें होल का टॉलरेंस जोन शाफ्ट के टॉलरेंस जोन से नीचे होता है। देखो यहां पर शाफ्ट का टॉलरेंस जोन क्या है, ऊपर है ना। और अगर दूसरे भाषा में पूछे कि इसमें जो शाफ्ट का टॉलरेंस जोन है, इंटरफेरेंस फिट में शाफ्ट का टॉलरेंस जोन होल के टॉलरेंस जोन से क्या होता है दोस्त, ऊपर होता है। और अगर होल के परिप्रेक्ष्य में पूछे तो आप क्या कहोगे, होल का टॉलरेंस जोन शाफ्ट के टॉलरेंस जोन से क्या होता है, शाफ्ट के टॉलरेंस जोन से नीचे होता है। ठीक है भाई, तो ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है इंटरफेरेंस फिट का। और अगर मैं आपसे पूछूँ क्लियरेंस फिट, अगर मैं आपसे पूछूँ क्या दोस्त क्लियरेंस फिट, तो क्लियरेंस फिट आपका क्या हो जाएगा, इसमें देखो मान के चलो ये होल है, ये होल का टॉलरेंस जोन है, तो जी इसमें शाफ्ट का जो टॉलरेंस जोन होगा ये होल के टॉलरेंस जोन से नीचे होता है। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है दोस्त, बहुत ही अच्छा प्रश्न यहाँ से बनता है। ठीक है, चलिए थोड़ा सा स्पीड को अपनी बढ़ाते हैं। अब देखो क्या है, अगले प्रश्न की तरफ अगर बढ़े तो अगला प्रश्न क्या है, लेथ ऑपरेशन में जो ये सूत्र आपको दिया है length of cut into feed in बटा क्या हो जाएगा, फीड इंटू आरपीएम। ठीक है, लेंथ ऑफ कट इंटू यहीं पर कभी कभी क्या दिया रहता है, नंबर ऑफ कट अगर आपको दिया है तो यहीं पर क्या हो जाएगा, number of cut, length of cut into number of cut बटे फीड इंटू आरपीएम। इससे हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं भाई, तो इससे हम लोग मशीनिंग टाइम को कैलकुलेट करते हैं। क्या कैलकुलेट करते हैं, मशीनिंग टाइम को हम लोग क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। ठीक है दोस्त, आगे बढ़ा जाए। अगला प्रश्न देखिए मैथ का है तो इसको मैं समझाने वाला नहीं। एक बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, मान के चलो अगर कोई पॉलीगन है तो उसके जो आंतरिक कोणों का योग है वो कितना होगा, कितना होगा भाई आंतरिक कोणों का योग, तो आप कहोगे two N minus four into ninety degree. ठीक है दोस्त, इसमें कुछ समझाना तो नहीं है। ठीक है भाई, मेरे पास भी रेफरेंस है, उसको रेफरेंस अपने पास रखो दोस्त, भेज देना व्हाट्सएप पे या ग्रुप में चेक कर दूँगा। ठीक है, रेफरेंस मेरे पास भी है दोस्त, ऐसा नहीं है कि मैं हवा में आपको ऐसे बता दिया, मेरे पास रेफरेंस नहीं है। ठीक है भाई, तो अभी इधर ध्यान लगाएँगे, देन उसके बाद आप उसको आप कहीं से चेक कर लीजिएगा। आग क्या है, आग किसका योग होता है ये आपको बताना है। आग किसका योग होता है ये आपको बताना है। ईंधन, प्रकाश और ऑक्सीजन, भाई ये तो गलत हो गया। ईंधन, ये आग को जलने के लिए क्या चाहिए दोस्त, ईंधन चाहिए, उष्मा चाहिए और क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। ईंधन चाहिए, उष्मा चाहिए और क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखो यही है क्या आपका फायर ट्रायंगल, ये जो आपका फिगर में बना है इसी को दोस्त हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं फायर ट्रायंगल।
क्या बोलते हैं मेरे भाई? इसी को हम लोग बोलते हैं फायर ट्रायंगल। तो देखो यहाँ पर ऑक्सीजन चाहिए, हीट चाहिए और हमको क्या चाहिए दोस्त? फ्यूल चाहिए। अब आइए कुछ आग के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा जल्दी, बहुत ही सिंपल टॉपिक है। जैसे कि पहले यहाँ पे देख लेते हो आग बुझाने की विधियां। अगर मैं आपसे कहूं दोस्त कि जो आग बुझाने की विधियां हैं वो कौन कौन सी हैं, आग बुझाने की जो विधियां हैं, जो मेथड्स हैं, वो आपके कौन कौन से मेथड्स जो है आपके प्रयोग किए जाते हैं, तो आप क्या बताओगे? सबसे पहला है आपका भाई, सबसे पहला है आपका स्टारवेशन मेथड। पहला क्या है आपका? स्टारवेशन, स्टारवेशन मेथड। इसमें क्या किया जाता है भाई? इसमें आपका ईंधन से यानी कि आग से क्या किया जाता है, आग से फ्यूल को अलग किया जाता है। आग से क्या करना मेरे दोस्त? फ्यूल को अलग करना, ठीक है। देन इसके बाद दूसरा आपका क्या हो गया? दूसरा हो गया आपका स्मूथरिंग। दूसरा क्या हो गया आपका? स्मूथरिंग। स्मूथरिंग क्या होता है मेरे भाई? O2 को अलग करना। O2 को क्या करना? फायर से क्या करना? अलग करना, फायर से अलग करना। अगर O2 नहीं रहेगा तो बताओ क्या आग जल पाएगी? आप कहोगे नहीं जल पाएगी, ठीक है। सेम इसी तरीके से तीसरा है आपका कूलिंग। कूलिंग में आप क्या करते हो भाई? कूलिंग में आप क्या करते हो, जो हीट आग में है उसको रिमूव कर देते हो। तो हीट जैसे पानी डाल दिया आपने, तो आपने आग से जो फायर जल रही है उससे हीट को रिमूव कर दिया, तो उससे क्या हुआ दोस्त? उससे भी आपकी जो आग है वो क्या होती है? बुझ जाती है, ठीक है। चलिए ठीक है, बिल्कुल भाई बिल्कुल कर देंगे दोस्त, तुम मैसेज करना, व्हाट्सएप नंबर नीचे स्क्रॉल कर रहा है उस पर बिल्कुल तुम मैसेज कर देना, मैं तुम्हारे पास रेफरेंस जो है भेज दूंगा, ठीक है भाई, बिल्कुल दोस्त बिल्कुल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बिल्कुल भाई जो भी आपकी हेल्प रहेगी दोस्त वो कर दी जाएगी, ठीक है, और अगर कोई डाउट है तो वो भी दूर करने का प्रयास किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका, किस पात को थर्मिट वेल्डिंग में प्रयोग किया जाने वाला धातु पाउडर है, ठीक है। जो स्टील की आप क्या करते हो भाई, थर्मिट वेल्डिंग करते हो, उसमें कौन से पाउडर का प्रयोग किया जाता है बताओ। तो आप क्या कहोगे, अब देखो क्या होता है, एल्यूमिनियम जो और क्या होता है, जो आपका आयरन ऑक्साइड का क्या होता है, पाउडर होता है। किसका किसका पाउडर होता है भाई, एल्यूमिनियम का और आयरन ऑक्साइड का। अब देखो यहाँ पे आयरन ऑक्साइड तो दिया नहीं है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, सही उत्तर आपका एल्यूमिनियम हो जाएगा। देखो यहाँ पे आपका आयरन ऑक्साइड होता है, आयरन ऑक्साइड प्लस आपका क्या होता है, एल्यूमिनियम, ये क्रिया करता है तो आपका क्या होता है, मेल्टेड आयरन बन जाता है। ये मैं ऐसे ही आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, ये रिएक्शन बैलेंस नहीं है तो ऐसा मत करना कि रिएक्शन गलत लिखो, ये मैं आपको बस समझाने के लिए लिख रहा हूँ, रिएक्शन आपसे पूछता नहीं है। इसमें क्या होगा भाई, आयरन ऑक्साइड प्लस एल्यूमिनियम, तो बाद में हमको क्या मिलेगा, एल्यूमी जो है मेल्टेड आयरन। ये क्या है आपका, ये है आपका मेल्टेड आयरन, मेल्टेड आयरन, और आपका क्या हो जाएगा A L two O three, यानी कि कुल मिला के जो स्लैग है ये क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बाद में बन जाएगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लैग। यही आपसे प्रश्न बनता है कि थर्मिट वेल्डिंग के दौरान जो उत्पन्न स्लैग है या कौन सा जो स्लैग है वो आपका बनता है, तो आप क्या बताओगे, स्लैग जो बनता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड का बनता है। इसमें बताओ जो रेशियो होता है वो कितना होता है, ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो जो रेशियो होता है आयरन का और एल्यूमिनियम का ये थ्री इज टू वन होता है। कितना होता है, थ्री इज टू वन। अगला प्रश्न बनता है थर्मिट वेल्डिंग कैसा वेल्डिंग प्रोसेस है, तो आप कहोगे फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस है। कैसा है भाई, फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस। और फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस में भी कौन सा, थर्मिट वेल्डिंग में कैसे हमको जो है वेल्डिंग होती है, तो आप कहोगे केमिकल रिएक्शन वेल्डिंग है। कैसा वेल्डिंग है, तो आप कहेंगे केमिकल रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन क्या है, वेल्डिंग प्रोसेस आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का थर्मिट वेल्डिंग होता है। यहां पर क्या होता है, क्रूसिबल है या आपका कोन शेप वेसल होता है, इसमें आपका मिक्सर होता है, थर्मिट मिक्सर। थर्मिट मिक्सर की बात कर रहा है भाई, थर्मिट मिक्सर मतलब वही आपका एल्यूमिनियम हो गया और आयरन ऑक्साइड हो गया। फिर इसको यहां पर जलाते हैं, किसके द्वारा, बेरियम परऑक्साइड, जो आपकी बेरियम परऑक्साइड की छड़ है उसके द्वारा जलाते हैं। फिर ये जलता है तो मेल्टेड आयरन हमको मिलता है, और मान के चलो इस सेक्शन की हमको यहाँ पर मेल्टिंग करनी है, तो यहाँ से मेल्टेड आयरन आता है, यहाँ पर भर जाता है और इस सेक्शन की क्या होती है, वेल्डिंग हो जाती है। रेशियो बताया तो भैया रेशियो जो है आपका रहता है आयरन वाला रहता है थ्री और एल्यूमिनियम का रहता है वन। एक चीज और लिखो, पूछ ही लिए हो तो यहाँ पे क्या कहोगे कि कम से कम गैप जो होना चाहिए, कम से कम थर्मिट वेल्डिंग करने के लिए जो सेक्शन है, जैसे कि मान के चलो यही सेक्शन है, इसकी आप यहाँ पे ये देखो ये सेक्शन है, तो इसके बीच में जो गैप है ये कितना होना चाहिए, तो आप कहोगे कितना होना चाहिए, तो आप कहोगे गैप होना चाहिए 1.6, ठीक है, 1.5 से 1.5 से 6 mm का आपका जो है गैप कम से कम होना चाहिए थर्मिट वेल्डिंग करने के लिए, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला है आपका बाहरी थ्रेड काटने के लिए किस औजार का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं। तो भाई मैं अभी पहले ही बता चुका हूं कि बाहरी जो थ्रेड है, एक्सटर्नल थ्रेड है, उसको काटने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं दोस्त, डाई का प्रयोग करते हैं। टैप का उपयोग किस लिए करते हैं, तो आप कहोगे इंटरनल थ्रेड काटने के लिए। किस लिए करते हैं, टैप का प्रयोग हम लोग करते हैं इंटरनल थ्रेड काटने के लिए। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखो ये भी प्रश्न वही पूछा, ये प्रश्न रिपीट हो चुका है। अभी ये प्रश्न मैं मैंने पहले अपने से डाल दिया था इंपॉर्टेंट समझ के इसको, देन उसके बाद सेल में आया तो फिर से ये प्रश्न रिपीट हो गया, ठीक है। सेल राउरकेला स्टील प्लांट में ये प्रश्न जो है पूछा गया है।
तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया भाई, देखो अच्छा ये अच्छा वो माइक्रोमीटर वाला था, ठीक है। यहाँ पे क्या है, वर्नियर कैलिपर की बात कर रहा है, ठीक है, किसकी बात कर रहा है, चलिए मुख्य पैमाना खंड 0.5 mm के 24 भागों से मिलान करने वाले वर्नियर पैमाने पर 25 खानों वाले मीट्रिक वर्नियर कैलिपर का जो अल्पतमांक है वो कितना होगा। तो देखो भाई वहां पर क्या था, वहां पे था आपका माइक्रोमीटर, और यहाँ पे क्या कह रहा है भैया, यहाँ पे बात कर रहा है किसकी, वर्नियर कैलिपर की। तो वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट आप कैसे निकालते हो, सिंपल भाषा में समझो तो आप कहोगे मुख्य पैमाने, मुख्य पैमाने के एक भाग का मान, एक भाग का मान बटे आप क्या कहोगे, बटे आप कहोगे वर्नियर पर खानों की संख्या, वर्नियर पर खानों की संख्या, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, मुख्य पैमाने के एक भाग का मान कितना है भैया, 0.5, एक मुख्य पैमाना किसके बराबर है, 0.5 बटे यहां पर कर लो 25, साल्व करोगे तो कितना आएगा भैया, 0.02 mm। जबकि अगर माइक्रोमीटर होता तो आप क्या कहते, यहां पर कहते जो आपका स्क्रू है माइक्रोमीटर का उसका पिच, पिच हो जाएगा बटे क्या हो जाएगा, सर्कुलर स्केल पर खानों की संख्या। और अगर आप वर्नियर की बात करोगे तो मुख्य पैमाने के एक भाग का मान बटे वर्नियर पर खानों की संख्या। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखो भाई ये वर्नियर कैलिपर है, इसके बारे में आपको जानकारी होगी। देखो ये वर्नियर स्केल रहता है, इस तरीके से आप इसके बीच में जो आपको पकड़ते हो, ये मेजरिंग टिप है, इंटरनल डायमीटर आप मेजर कर सकते हो। ये आपकी क्या है, डेप्थ बार है, अलग से लगी होती है। छोटी मोटी अगर आप डेप्थ है तो उसको भी आप मेजर कर सकते हो। और ये वर्नियर पैमाना क्या होता है, इस पर सरकता है, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है भाई, इस पर आपका सरकता है, ठीक है। डीजल की क्लास भैया होती है ऐप पर शाम को छह बजे। अभी जो आपकी एमसी की क्लास डीजल की नहीं चल रही है, जल्द ही शुरू कर दूंगा दोस्त, समय थोड़ा मिलेगा तब, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि भाई समय नहीं मिलेगा तो जबरदस्ती क्लास कराता हूँ, ठीक है भाई। तो अभी आपकी ऐप पर चलती है और जल्द ही आपकी जो यूट्यूब है उस पर भी आपकी एमसीक्यू क्लास जो है बंद है अभी आपकी, वो शुरू हो जाएगी। एकमे थ्रेड का जो कोण है कितना होता है भाई, 29 डिग्री। और अगला प्रश्न यहाँ पर क्या बनता है कि जो आपका लीड स्क्रू है, लीड स्क्रू, इस पर कौन सी थ्रेड होती है, तो आप कहोगे एकमे थ्रेड होती है, ठीक है। एग्जाम तक मैराथन लाइन सर, ठीक है भैया, बिल्कुल कोशिश करेंगे, लेकिन दोस्त इंसान है, डेली जो है क्लास बिना रुके बिना थके तीन तीन चार चार घंटे की मैराथन नहीं लाई जा सकती। जो डेली क्लासेस हैं भाई वो तो चल ही रही हैं, संडे के दिन थोड़ा सा खाली रहते हैं तो संडे के दिन जो है मैराथन वैराथन कराने का सोचते हैं, ठीक है। चलिए अगला है आपका कि मशीन द्वारा काम करते समय क्लाइंब मिलिंग चुना जाता है। बताओ भाई, जो क्लाइंब मिलिंग है उसको हम लोग क्यों चुनते हैं, क्यों चुनते हैं भाई बताइए क्लाइंब मिलिंग, क्लाइंब मिलिंग को, ये आपको बताना है।
बताइए दोस्त, जो क्लाइंब मिलिंग है उसका उपयोग हम लोग किस लिए करते हैं? तो देखो एक सेक्शन मैं यहाँ पर बना देता हूं। यहाँ पर देखो मान के चलो कुछ इस तरीके का आपका सेक्शन है, ये आपका यहाँ पर ब्लेड है। ब्लेड कैसे बनाया जाए भाई, चलो बन तो रहा है। ये आपका क्या है भाई, ये आपका मिलिंग कटर है। सिंपल समझो क्या है, ये मिलिंग कटर है। अब इसमें आप रोटेशन की दिशा देखोगे तो क्लाइंब मिलिंग में रोटेशन अगर ऐसा हो रहा है तो जो जॉब की फीड की दिशा होगी वो कौन सी होगी, वो भाई ये होगी। तो यही आपका क्या होता है, यही आपका होता है क्लाइंब मिलिंग, क्लाइंब मिलिंग। और ये भी प्रश्न आपका sail राउरकेला स्टील प्लांट भर्ती परीक्षा में पूछा गया है। और ये बेहतर सरफेस फिनिश प्राप्त करने के लिए, बेहतर सरफेस फिनिश प्राप्त करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्त, क्लाइंब मिलिंग का प्रयोग करते हैं। अगला है आपका single point thread cutting tool में आदर्शतः निम्नलिखित में से क्या होना चाहिए। देखो जैसे कि अगर आप लेथ पर थ्रेड को काट रहे हो तो किसकी सहायता से काटोगे मेरे भाई, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की सहायता से। और उसमें रेक एंगल आपका कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। और सिंगल पॉइंट कटिंग टूल से मैंने अभी आपको जो कोण वगैरह थे उसके इसके पहले वाले प्रश्न में बताए थे। तो यहां पर कौन सा ऑप्शन होगा, यहां पर ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका स्टील का नॉर्मलाइजिंग इनमें से किसके द्वारा किया जाता है, बताओ भाई। जो नॉर्मलाइजिंग है वो कैसे की जाती है। तो पहला देखो ऑप्शन क्या दिया, छह महीने से दो वर्ष के लिए खुला छोड़ देने मैदान में, भाई ऐसे तो होगा नहीं। सिंपल आप क्या कहोगे, क्रांतिक ताप के ऊपर गर्म करके उसके पश्चात उसे वायु में ठंडा करके। अगला है क्रांतिक तापमान के ऊपर गर्म करके उसके भट्टी में ठंडा करके। तो भट्टी में तो भैया आप किसको ठंडा करते हो, जब एनीलिंग प्रोसेस करते हो तब आप भट्टी में ठंडा करते हो। क्रांतिक ताप के नीचे गर्म करके उसके पश्चात उसे वायु में ठंडा करके। तो बताइए भाई यही दो ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो है आपका सही होगा, बताइए। ठीक है, तो जो नॉर्मलाइजिंग होती है दोस्त, नॉर्मलाइजिंग होती है वो बताओ जो क्रांतिक तापमान है वो उच्च क्रांतिक तापमान के ऊपर गर्म करके की जाती है या उच्च क्रांतिक तापमान के नीचे गर्म करके। लेकिन यहां पर किसी भी तरह का जो क्रांतिक तापमान है वो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर या लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर आपका नहीं दिया है। ठीक है, अपर क्रिटिकल टेम्परेचर या लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर आपका ये नहीं दिया है, जबकि ऐसा नहीं है। जब अगर आपसे अगर इस तरीके का प्रश्न पूछे तो उसमें आपका अपर क्रिटिकल ठीक है, अपर क्रिटिकल टेम्परेचर और लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर भी पूछना चाहिए। तो एक तरह से देखो दोस्त, यहाँ पे ये प्रश्न ही गलत हो जाता है कि भाई क्योंकि इसमें क्रांतिक तापमान, अब क्रांतिक तापमान कौन सा है, लोअर क्रिटिकल है कि अपर क्रिटिकल है, यानी कि निम्न क्रांतिक तापमान है कि अपर क्रांतिक तापमान है। निम्न क्रांतिक तापमान दोस्तों मैं आपको बता चुका हूं कि देखिए क्या होता है, जब आप स्टील का हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हो तो जिस टेम्परेचर पर उसकी जो संरचना है या उसके जो स्ट्रक्चर है, जैसे मान के चलो कुछ ना कुछ इसका स्ट्रक्चर होगा ना भाई। अच्छा, आप हीट ट्रीटमेंट क्यों करते हो? उसके गुणों में परिवर्तन करने के लिए। गुणों में परिवर्तन कैसे होगा? जब इसके स्ट्रक्चर में परिवर्तन होगा। जब इसके स्ट्रक्चर में परिवर्तन होगा तभी क्या होगा भाई, गुणों में परिवर्तन होगा। तो क्या होगा तब, जब इसके स्ट्रक्चर में परिवर्तन जिस तापमान पर शुरू हो जाता है वही क्या होता है, निम्न क्रांतिक तापमान। और निम्न क्रांतिक तापमान आपका कितना होता है, 723 डिग्री सेंटीग्रेड। और जिस तापमान पर परिवर्तन होना बंद हो जाता है वही क्या होता है, अपर क्रिटिकल टेम्परेचर, उच्च क्रांतिक तापमान होता है। और उच्च क्रांतिक तापमान सभी प्रकार की स्टील के लिए अलग अलग होता है, ये फिक्स नहीं होता। तो यहां पर देखो, अगर मेरे हिसाब से दोस्तों सही उत्तर क्या होगा, तो मेरे हिसाब से तो सही उत्तर होगा भाई कि यहां पर क्या होगा, अगर नॉर्मलाइजिंग है तो यहां पे आप लिख लो उच्च क्रांतिक तापमान, क्योंकि उच्च क्रांतिक तापमान से 30 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड ऊपर गर्म किया जाता है, देन उसके बाद उसको वायु में ठंडा किया जाता है, तो वही आपका क्या होता है भाई, नॉर्मली नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस होता है। ये क्या करता है भाई, ये आपका जो ग्रेन्स हैं, जो स्टील के ग्रेन्स हैं, इसको क्या करता है, रिफाइन करता है। क्या करता है मेरे दोस्त, रिफाइन करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर भैया कपोला नहीं है, यहां पर क्यूपोला है। क्यूपोला फर्नेस का प्रयोग करके बताइए क्या किया जाता है। क्यूपोला फर्नेस में दोस्त ढलवा लोहा यानी कि कास्ट आयरन को बनाया जाता है। ठीक है, किसको बनाया जाता है भैया, कास्ट आयरन को। कच्चा लोहा किसमें बनाया जाता है, तो आप कहोगे ब्लास्ट फर्नेस में। ठीक है, ब्लास्ट फर्नेस में। पिटवा लोहा किसमें बनाया जाता है, तो आप क्या बताओगे, पुडलिंग फर्नेस में। ये सभी दोस्त प्रश्न सेल वगैरह की परीक्षा में देखो पूछे भी गए हैं, SAIL/NPCIL rsp में यानी कि राउरकेला स्टील प्लांट में, और थोड़ा सा ये टॉपिक जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है भाई, बिल्कुल कोशिश करेंगे दोस्त आगे भी क्लास लाने को, बिल्कुल कोशिश करेंगे मेरे भाई। हम तो यही चाहते हैं भाई कि हम भी आगे बढ़ें, आप भी आगे बढ़ो, हम तो चाहते हैं, लेकिन दोस्त इतना आ, हिम्मत नहीं पड़ती क्योंकि डेली क्लासेज रहती हैं। ठीक है, ऐप पर क्लासेज रहती हैं, दूसरे एक आध चैनल पे ऑफर आ रहा है वहां भी पढ़ाने के लिए बोल रहे हैं। ठीक है, तो दोस्त इस वजह से नहीं ले पाता। और क्या काम है, मेरा काम तो पढ़ाना ही है यार, मुझे क्या दिक्कत है पढ़ाने में। अगर मेरे पास टाइम रहे तो मैं रोज पढ़ाऊं, रोज मैराथन लाऊं, लड़के मैराथन देखना पसंद करते हैं, लेकिन दोस्त बस वही थोड़ी सी दिक्कत है। ठीक है, स्टील का, स्टील की जो है, आ, स्टील के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो आप कहोगे open hearth furnace, open hearth furnace.
ओपन हर्थ फर्नेस का जो है प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं तो देखो ये है क्यूपोला फर्नेस। टाइपिस्ट ने देखो भाई फिगर कैसे लगाई, ये कुछ नहीं दिखेगा आपको। सिंपल देखो इसकी जो संरचना है वो कुछ इस तरीके की होती है, ठीक है, इस तरीके की होती है। हमारे जब कॉलेज में हम पढ़ते थे तो वहां पे था ये क्यूपोला फर्नेस। तो यहाँ पे दोस्त अब बड़ी बड़ी फैक्ट्री में सेल वगैरह में जाओगे भाई तो इतनी बड़ी बड़ी देखने को मिलेंगे कि सेल वगैरह में काम करना भी आसान नहीं है दोस्त, बहुत ज्यादा वहां पे काम करना जोखिम वगैरह रहता है। तो अगर इसमें जाओगे भाई तो हमारे कॉलेज में जो था उसमें भी चढ़ने के लिए हमको सीढ़ी लगानी पड़ती थी, सीढ़ी लगती थी, उसमें सीढ़ी लगी रहती थी। तो हम लोग जाके उसमें कभी कभी देखते थे, हालांकि वो चलती नहीं थी, बंद पड़ी रहती थी, लेकिन फिर भी सारी चीजें देखे होने की वजह से काफी चीजें जो है क्लियर होती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रोड की कोटिंग के लिए किसका उपयोग किया जाता है भैया? फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। इलेक्ट्रोड की कोटिंग के लिए दोस्त किसका प्रयोग किया जाता है? आप कहोगे फ्लक्स का। जैसे कि मान के चलो कोई एसिडिक कोटिंग है तो उसके लिए आप किसका उपयोग करोगे? ए, ए सिंबल दिखाओगे। कोई क्षारीय कोटिंग है तो बेसिक बी का उपयोग करोगे। सेलुलोज कोटिंग है तो सी का उपयोग करोगे, ठीक है। रूटाइल कोटिंग है तो आप आर का उपयोग करोगे, रूटाइल, ठीक है। ये तरह तरह के जो फ्लक्स हैं, जो लेपित हैं फ्लक्स, जो आपके इलेक्ट्रोड हैं उस पर जो फ्लक्स चढ़ाए जाते हैं वो इस तरीके से शो किए जाते हैं अक्षर के द्वारा। डबल आर है, डबल आर क्या बताओगे आप? Heavy, heavy coated, heavy coated rutile. Double R क्या होगा भाई? डबल आर हो जाएगा आपका हैवी कोटेड रूटाइल। और एस मतलब क्या हो जाएगा? कोई अदर मटेरियल का, तो ये भी आप ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका कि माइक्रोमीटर में यदि थिम्बल का आशांकन जीरो लाइन के ऊपर है जबकि अग्रभाग संपर्क में है तो कौन सी त्रुटि होगी? ठीक है, क्या कह रहा है भाई? थिम्बल का आशांकन जीरो लाइन के ऊपर है और थिम्बल पर क्या होता है भैया? थिम्बल पर होता है सर्कुलर स्केल। आपसे कौन सी कंडीशन कह रहा है? ये वाली। थिम्बल पर जो आशांकन है जीरो का वो ये वाले जीरो से, ये वाला जो जीरो है, ये जो डायटम लाइन है, इससे क्या है, आगे निकल गया है। तो ये कौन सी एरर होगी दोस्त? निगेटिव जीरो एरर। कौन सी होगी? निगेटिव जीरो एरर, ऋणात्मक शून्य त्रुटि। और यदि थिम्बल का जीरो, थिम्बल का देखो इसमें क्या है, जो जीरो है ये यहां पर देखो ये डेटम लाइन है और ये वाला जीरो यहां पर है, यानी कि डेटम लाइन के पीछे है या नीचे है। तो अगर ऐसी कंडीशन बनी तो क्या हो जाएगा? पॉजिटिव जीरो एरर। और अगर दोनों एक सीध में रहेंगे, दोनों अगर एक सीध में रहेंगे तो कोई भी जीरो एरर नहीं होगी।
मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्त, ये पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एल्यूमिनियम किस अयस्क से निकलता है? अब देखो भाई, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि शुरू में देखो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में प्रश्न बनता है, एक्सप्लेनेशन में समय लगता है, लेकिन देन उसके आगे उसी से रिलेटेड प्रश्न आने लगते हैं, तो फिर वहां पर एक्सप्लेनेशन में समय नहीं लगता है। अब बॉक्साइट में आपको पहले ही बता चुका हूं, इसमें कोई समय नहीं लगेगा। तो एल्यूमिनियम किस अयस्क से निकाला जाता है? तो आप कहोगे बॉक्साइट से निकाला जाता है। अगला है आपका, बताइए एक माइक्रोन किसके बराबर है? तो बताइए, तभी मैंने एक सवाल न्यूमेरिकल आपको वहां पे बताया था ना, एक न्यूमेरिकल वहां पे पीछे भी बताया था जहां पर उसको माइक्रोन में चेंज करना था, तो वहां पे मैंने आपको क्या बताया था, एक माइक्रोन किसके बराबर, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है भैया, 0.001 mm के बराबर होता है। बताइए, बताया था कि नहीं? तो अब इसको समझाने की आवश्यकता है, ये पहले ही वहां से फैक्ट से हम लोग कर चुके हैं। और अगर पूछे भैया सेंटीमीटर में, तो एक जीरो और बढ़ जाएगा, तो 0.0001 सेंटीमीटर। तो ये भी ध्यान रखिएगा, कभी कभी क्या करता है सेंटीमीटर में पूछ लेता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तो अगला है आपका, अगला प्रश्न है कि फाइलिंग करते समय, अगला प्रश्न है आपका कि फाइलिंग करते समय जॉब को वाइस में पकड़ने की सर्वोत्तम स्थिति कौन सी होती है? यानी कि जो वाइस में पकड़ने की सर्वोत्तम स्थिति है, सर्वोत्तम जो आपकी सिंपल समझो एक टेक्निक है, वो क्या है, एल्बो लेवल। एल्बो लेवल पर आपको क्या करना है, यानी कि मान के चलो, जैसे कि मान के चलो ये आपकी फाइल है, तो वाइस सिंपल समझो, वाइस अगर आपका, अगर मान के चलो वाइस आपका यहाँ फिट हो गया ऊपर, तो आप फाइल को पकड़ के क्या करोगे, यानी कि वाइस जो है फिट होना चाहिए वो एल्बो लेवल पर, इस तरीके से। अब हमने हाथ कर लिया, हमारा हाथ कितना बना 90 डिग्री, तो इसी ऊंचाई पर आपका क्या होना चाहिए भाई, वाइस सेट होना चाहिए। हाँ भाई, बारिश हो रहा है दोस्त इलाहाबाद में, हमारे यहाँ बारिश शुरू हो गया है और लाइट भी कट चुकी है। अब देखते हैं कि किस्मत हमारी साथ देती है, क्योंकि इन्वर्टर डबल बैटरा तो है दोस्त, लेकिन फिर भी क्योंकि इतना बड़ा पूरा चलने में देखते हैं कि कितनी देर हमारा इन्वर्टर जो है चल पाता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल्बो लेवल पर। इसीलिए थोड़ा सा मैं जल्दी करा रहा हूँ, क्योंकि मान के चलो लाइट नहीं आई तो कम से कम हमारे फिटर के तो क्वेश्चन जो है हो ही जाए। अगला है आपका टीथ पर यूनिट लेंथ की संख्या निम्नतम होती है। ठीक है, निम्नतम यानी कि बताओ टीथ पर कोई भी लेंथ ले लो, यूनिट लेंथ मतलब कोई भी एक लेंथ ले लो, सभी फाइल के लिए बराबर ले लो। तो देखो भाई, सबसे पहले आपने देखा था रफ फाइल, ये रेस पकड़ तो फाइल हो गई कटिंग, कट के आधार पर फाइल का प्रकार, तो इसका तो ग्रेड से कोई संबंध ही नहीं है।
टीथ पर लेंथ जो है किसमें कम होता था? सबसे पहले रफ फाइल बताया था अभी पूरा लिख के रेती का वर्गीकरण। अब रफ फाइल तो है नहीं, उसके बाद इसमें कौन सा है? बास्टर्ड फाइल। तो बास्टर्ड फाइल ही क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, हाँ 106 सेंटीमीटर भाई लिख सकते हो, बिल्कुल सही लिख सकते हो भाई, बिल्कुल लिख सकते हो। 106 सेंटीमीटर, 106 सेंटीमीटर की हाइट होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि रेती का वह भाग जो कठोरीकृत नहीं होता। अब मैंने आपको बताया था कि किस पार्ट को कठोरीकृत नहीं, बताओ बताया था कि नहीं? अभी मैंने आपको यहाँ पर रेती पढ़ाया भाई, दिखा देता हूँ, नहीं तो जो नया बच्चा आएगा कहेगा कि ये तो पूरा बता ही रहे हैं, सब बता ही हैं, सब बता ही हैं, बता कुछ नहीं रहे हैं। ठीक है दोस्तों, शुरू में देखो इसीलिए एक्सप्लेनेशन करने में समय लगता है, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन में ज्यादा समय नहीं लगता है। ठीक है, फिर भी जो नया बच्चा है जुड़ा है, एक बार दिखा देता हूँ। कहाँ गया भाई प्रश्न, हम लोग का प्रश्न गायब हो गया क्या यार, मिल ही नहीं रहा है दोस्त प्रश्न। जो फाइल वाला भी प्रश्न था उसमें मैंने आपको बताया था भाई, पहले ही बता दिया था कि कौन सा जो पार्ट है वो रखा जाता है मुलायम, कौन सा पार्ट, ये देखो, ये देखो, तो मैंने देखिए यहाँ पे लिखा है टैंग, टैंग की हार्डनिंग नहीं की जाती है। तो ये सारे फैक्ट अगर आपको पहले से पता है, देखो यहाँ पर रफ फाइल में लिखा था सबसे कम टीथ था, उसके बाद देखो यहाँ पर जो बास्टर्ड फाइल है इसके बाद दूसरे नंबर की ये फाइल थी जिसमें क्या था, कम टीथ था। तो बताओ भाई समझ में आया कि नहीं, समझ में आया कि नहीं दोस्त? तो जो एक्सप्लेनेशन पहले हो चुका है उसको हम लोग फिर से एक्सप्लेन नहीं करेंगे। ठीक है, जो एक्सप्लेनेशन पहले हो चुके हैं प्रश्नों में उसको फिर एक्सप्लेन नहीं करेंगे, उसके दोस्त सिर्फ और सिर्फ मैं आपको उत्तर बताने वाला हूं। ठीक है, तो कौन सा भाग कठोरीकृत नहीं होता है, तो आपका टैंग यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यदि एक मरीज मुख से श्वसन प्रक्रिया सही ना करे तो प्राथमिक उपचार को कैसे करना चाहिए बताइए। तो सबसे पहले भाई देखो, टूटी हड्डियों को देखे नहीं, शरीर को कंबल से कंबल से गर्म रखे नहीं, नाड़ी और नेत्र चक्षु की जांच करें नहीं, आपको डॉक्टर नहीं बनना है। सबसे पहले आपको चिकित्सा सहायता ढूंढने के लिए प्रयास करना है कि भाई हम क्या करें, सबसे पहले चिकित्सा सहायता ढूंढें। क्या करें, चिकित्सा सहायता ढूंढें। अब इसी में आपका क्या आता है भाई, इसी में आपका आता है कृत्रिम श्वसन की विधियां। इसी में आपका क्या आता है भैया, इसी में आपका आता है कृत्रिम श्वसन, कृत्रिम श्वसन की विधियां। जल्दी जल्दी बताइए मेरे भाई, कृत्रिम श्वसन की विधियों में आपका कौन कौन सा आता है? तो आप कहोगे पहला आपका आता है सेफर्स मेथड आता है, दूसरा आपका आता है सिल्वेस्टर मेथड आता है। सिल्वेस्टर भाई देखो शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा क्योंकि लिखने में बहुत ज्यादा समय चला जाएगा। सिल्वेस्टर मेथड आता है और तीसरा आपका क्या आता है मेरे भाई, तीसरा आपका आता है लेबार्ड मेथड में। बस आप इतना बता दो कि सेफर्स मेथड में क्या होता है और लेबार्ड मेथड में क्या होता है। तो सेफर्स मेथड में क्या होता है भाई, रोगी को कैसे लिटाया जाता है, रोगी को पेट के बल लिटाया जाता है। ठीक है, सिल्वेस्टर मेथड में कैसे लिटाया जाता है, रोगी को पीठ के बल लिटाया जाता है। ठीक है, पीठ के बल। और लेबार्ड मेथड में क्या किया जाता है? मुख से श्वसन किया जाता है, जैसा कि आप लोगों ने मूवी वगैरह में देखा भी होगा और आप आनंदित भी हुए होंगे। ठीक है, मूवी वगैरह में सीन देखते हो ना भाई, हीरोइन डूब रही है या हीरो डूब रहा है, वैसे ज्यादातर डूबती हीरोइन ही है, हीरोइन डूब रही है, हीरो उसको बचाता है, उसने पानी पी लिया है ढेर सारा, तो उसकी सांस नहीं चल रही है, तो क्या करता है? मुख से श्वसन करता है। इसी मेथड को क्या कहते हैं? लेबार्ड मेथड कहते हैं। ठीक है, और वो कोई मेथड नहीं अपनाता, वो कौन सा मेथड अपनाता है भाई? यही वाला मेथड उसको सबसे इजी लगता है और यही वाला मेथड दोस्त क्या करता है, वो अपनाता है। ठीक है, आप बताइए अगर आपके साथ कभी ऐसी घटना हुई, आपकी हीरोइनी जो है क्या हो रही है, ऐसी किसी घटना में भगवान न करे फंसे, मान के चलो फंस गई, तो आप इसमें से उसको बचाने के लिए कौन सा मेथड अपनाएंगे भाई बताइए? इसमें से बचाने के लिए कौन सा मेथड अपनाएंगे बताइए? तो ये याद रखना भाई, ये प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अग्निशामकों में पाए जाने वाले सीटीसी का अर्थ क्या होता है बताइए? सीटीसी का अर्थ क्या होता है भैया? सीटीसी का अर्थ, चलो भाई चलो, तो यहां पर सीटीसी का अर्थ होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड। और कार्बन टेट्राक्लोराइड किसमें उपयोग किया जाता है मेरे भाई? कार्बन टेट्राक्लोराइड हैलोन अग्निशामक में प्रयोग किया जाता है, हैलोन अग्निशामक। ठीक है, या इसी को क्या बोलते हैं? सीटीसी अग्निशामक। अग्निशामक को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? CTC fire extinguisher. CTC fire extinguisher भी इसको क्या करते हैं दोस्त, बोलते हैं। ठीक है, और इसका उपयोग कहां पर किया जाता है? तो आप कहोगे क्लास डी फायर के लिए, क्लास डी फायर के लिए जो है इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है भाई, चलिए एक बार जल्दी जल्दी दोस्त बता दिया जाए क्या आपको टाइप्स ऑफ जो फायर है वो बता दिया जाए जल्दी से। देखो यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखो क्लास ए, ठीक है, यहाँ पर लिखो क्लास बी, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है दोस्त यही है, बाकी ई के ई के एफ के चक्कर में मत पड़ा करो। ठीक है, ये क्या है आपका क्लास सी, और ये आपका क्या है भैया, ये है आपका क्लास डी। ठीक है, क्लास ए को हम लोग क्या कहते हैं भैया, कार्बोनेशन फायर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्बोनेशन फायर। किसके कारण लगती है आपका, जैसे कि लकड़ी हो गया, कागज हो गया। थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहा हूं दोस्त, इस वजह से राइटिंग थोड़ी कम बैठ रही होगी, राइटिंग बिठाऊंगा समय लगेगा। जैसे कि लकड़ी हो गया, कागज हो गया, कपड़ा हो गया आपका, कूड़ा करकट हो गया, ईटीसी। क्लास बी में आपकी क्या होती है, ऑयल फायर, कोई भी ऑयल जैसे जैसे कि आपका पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, केरोसिन हो गया। आपका क्लास सी में क्या हो गया भैया, क्लास सी में आपका गैस फायर हो गया, जैसे कि आपका एलपीजी हो गया, सीएनजी हो गया।
ठीक है भाई, देखते हैं, कुछ वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। तो यार स्किल टेस्ट के बारे में उसकी ज़्यादा जानकारी है नहीं डीआरडीओ, आप लोगों को पता है, और जो लोग आठ आठ हज़ार की कोचिंग करवा रहे हैं उनको भी कुछ जानकारी नहीं है। ठीक है, तो दोस्त थोड़ा सा यही मैं कहूँगा, जो अगल बगल ITI हो उसी में पैसा देके कुछ जॉब वगैरह बना लो, प्रैक्टिकल कर लो, उसी से आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चल क्लास डी है आपका क्या भैया, क्लास डी है आपका इलेक्ट्रिकल फायर, इलेक्ट्रिकल फायर। अब इसके लिए देखो क्या होता है, एक्सटिंग्यूशर भी अलग अलग होते हैं। क्लास ए फायर के लिए आपका कौन सा होता है, सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्यूशर। इसमें क्या होता है, फोम, फोम फायर एक्सटिंग्यूशर, जिसे आप क्या कहते हो, झाग। क्लास सी के लिए क्या होता है आपका, ड्राई पाउडर। ड्राई पाउडर जो है देखो क्लास डी के लिए भी प्रयोग हो जाता है। ठीक है, क्लास डी के लिए भी ड्राई पाउडर प्रयोग हो जाता है। और इसके लिए मैंने आपको बताया सीटीसी या हैलोन अग्निशामक या CO2 अग्निशामक। ठीक है, तो इतना आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे कौन सा उत्तर सही हो जाएगा भाई, कार्बन टेट्राक्लोराइड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि निम्नलिखित में से कौन सी एंगल प्लेट इस प्रकार समायोज्य है ताकि क्या हो भैया, दोनों सतहों को एक कोण पर क्या किया जा सके, दोनों सतहों को एक कोण पर रखा जा सके। बताइए कौन सी ऐसी एंगल प्लेट है, बताइए। ठीक है, तो सबसे पहले देखो भाई जो एंगल प्लेट है वो किसकी बनी होती है, इसका जो मटेरियल होता है वो क्या होता है, closed grain, closed grain cast, closed grain cast iron या स्टील की जो है आपकी बनी होती है। कौन सी, क्लोज्ड ग्रेन कास्ट आयरन या स्टील की बनी होती है कौन सी, जो आपकी एंगल प्लेट है। और इसमें कौन सी एंगल प्लेट हो जाएगी, कौन सी एंगल प्लेट हो जाएगी भाई, तो स्विविल जो टाइप है, स्विविल टाइप एंगल प्लेट आपकी यहाँ पर हो जाएगी। ठीक है, मेटल में भी लगी आग के लिए सी सी एल फोर। ठीक है, हाँ भाई वही है, मेटल में लगी आग के लिए नहीं भाई, जो रासायनिक धातुओं से आपकी आग लगती है। ठीक है, ठीक है भाई, जो यहाँ पर क्या होता है, रासायनिक धातुओं के कारण आग लगती है, उसको बुझाने के लिए आपका जो है इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग क्या मापने के लिए किया जाता है, बताइए। तापमान होगा नहीं, श्यानता होगा नहीं, अपेक्षित मापन से किसी भी वस्तु का विचलन डेविएशन मापने में प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, जो आपका डायल टेस्ट इंडिकेटर होता है। तो देखो भाई कुछ इस तरीके का डायल टेस्ट इंडिकेटर आपका होता है, यह आपका प्लंजर होता है। नॉर्मली अगर आप लोगों ने प्रैक्टिकल किया होगा तो आपने इससे फ्लैटनेस वगैरह भी मेजर की होगी। ठीक है भाई, चलिए तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले इसका प्रश्न पूछता है, इसका जो सिद्धांत है वो किस सिद्धांत पर काम करता है भाई, ध्यान से समझना, किस सिद्धांत पर काम करता है, तो आप कहोगे रैक एंड पिनियन के सिद्धांत पर। सभी भैया प्रश्न है, इसकी जो रैक की पिच होती है, रैक की पिच कितनी होती है भाई बताइए। रैक की पिच होती है दोस्त 0.5 mm। रैक पर जो टीथ होते हैं वो कितने होते हैं, रैक पर जो टीथ होते हैं वो कितने होते हैं, 50। डायल पर जो खाने होते हैं भैया वो कितने होते हैं, डायल पर खाने होते हैं दोस्त 100। डायल पर खाने कितने होते हैं, 100 होते हैं। ठीक है, अच्छा ये बताओ इसका जो लीस्ट काउंट है वो कितना होगा, इसका जो लीस्ट काउंट होगा डायल गेज का वो कितना होगा, तो आप कहोगे 0.01 mm, या अगर इंच में ले रहे हो तो 0.001 इंच। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, ये आपसे पूछा जाता है कि इसका जो लीस्ट काउंट है डायल गेज का किस लिए किया क्या होता है, इसका जो यूज है वो कहां पर होता है, यूज इसका कहां पर होता है, तो आप कहोगे इसका यूज जो है कहां पर होता है, आप कहोगे फ्लैटनेस, ठीक है, पैरेललनेस, ठीक है, फ्लैटनेस, पैरेललनेस, टेपरनेस, टेपरनेस और ओवलनेस। ठीक है भैया, हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग जानते हैं कि सिर्फ फ्लैटनेस को चेक करता है, ठीक है, ओवलनेस क्या करता है भैया, सिर्फ फ्लैटनेस को चेक करता है। लेकिन जम्मू कश्मीर पहले जोन वाइज परीक्षा होती थी एलपी की, तो जम्मू कश्मीर एलपी में प्रश्न पूछा गया, ये चारों तीन, चार में से तीन ऑप्शन वहां पे दिया था और चौथा ऑप्शन एक गलत दिया था, ठीक है, या उपयुक्त तो सभी दिया था। तो इस तरीके से फ्लैटनेस भी चेक करता है, पैरेललनेस भी चेक कर सकता है, टेपरनेस भी चेक कर सकता है और ओवलनेस भी चेक कर सकता है। ठीक है, सम, समतलता, वही तो भैया फ्लैटनेस को ही समतलता बोलते हैं। देन इसके अलावा ये भी क्या कर सकता है, चेक कर सकता है। अब देखो यहाँ पर जो आपका ये प्लंजर है, प्लंजर कैसे ट्रेवल करता है, रेसिप्रोकेटिंग मोशन, इस तरीके से ऊपर नीचे मोशन करेगा। तो जो आपका ये इंडिकेटर है, संकेतक है, ये कैसे घूमेगा भाई, रोटरी मोशन करेगा। तो यहीं पे आपको ध्यान रखना है, प्लंजर, प्लंजर के एक एम एम, एक एम एम चलने पर, एक एम एम चलने पर जो इंडिकेटर है, यानी कि डायल पर जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर क्या होता है भैया, संकेतक इसको बोलते हैं। ये जो सुई है इसको क्या बोलते हैं, संकेतक। इंडिकेटर क्या करता है, इंडिकेटर पूरा एक चक्कर घूम जाता है, एक चक्कर घूम जाता है। अब देखो यहीं से लीस्ट काउंट काउंट का जो इसका कॉन्सेप्ट है वो आपका क्लियर होता है। अब देखो ये एक एम एम चला तो ये पूरा एक चक्कर घूम गया, पूरा एक चक्कर मतलब सौ खाने चल गया, यानी कि सौ खाने का मान कितना है भाई, एक एम एम है। तो एक खाने का मान कितना हो जाएगा, दिख रहा है दोस्त, एक खाने का मान कितना हो जाएगा, एक बटे सौ, और एक बटे सौ कितना हुआ भैया, zero point zero one M M ही तो हुआ। और यहीं से तो क्या आया, यहीं से तो इसका क्या आया, लीस्ट काउंट आया। ठीक है, राइट एंगल करने में टाइम ज्यादा लग जा रहा है। अब दोस्त उसके लिए तो आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी, और मैं क्या बताऊं उसके लिए बताइए। अब राइट, अब ऐसा तो है नहीं दोस्त कि उसमें मैं आपको प्रैक्टिकल सिखा दूंगा, ठीक है, प्रैक्टिकल तो दोस्त मैं अभी आपको सिखा नहीं पाऊंगा, आप हमारे पास आ नहीं पाओगे, ना हमारे पास कोई इक्विपमेंट है। तो थोड़ा सा मेहनत करिए और प्रयास करिए, उसके लिए क्या कर सकते हैं भाई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि कॉम्बिनेशन सेट किस लिए उपयोग में लाया जाता है भाई, कॉम्बिनेशन सेट किस लिए उपयोग में लाया जाता है, तो आप कहोगे कोणीय सतहों की जांच के लिए। ठीक है, कोणीय सतहों की जांच के लिए। तो देखो ये होता है आपका कॉम्बिनेशन सेट। ये क्या होता है भाई, इस तरीके का आपका होता है कॉम्बिनेशन सेट। कॉम्बिनेशन सेट में देखो तीन हेड होते हैं, एक होता है आपका स्क्वायर हेड, एक होता है आपका प्रोटेक्टर हेड, और एक होता है आपका सेंटर हेड। ठीक है, ये तीन हेड होते हैं। ये जो आपका क्या होता है, प्रोटेक्टर हेड होता है, सॉरी स्क्वायर हेड होता है, ये 90 डिग्री एंड 45 डिग्री सतहों की क्या करता है भाई, जांच करता है। ठीक है, ये जो आपका प्रोटेक्टर हेड है ये जीरो से 180 डिग्री के कोण को क्या करता है, मापता है। और ये जो सेंटर हेड है इसमें क्या होती है, दो भुजा होती है, दो आर्म होती है। ये दो आर्म होती है कितने डिग्री पर, 90 डिग्री पर। कितने डिग्री पर होती है दोस्त, 90 डिग्री पर। और ये क्या करती है, इसकी सहायता से क्या कर सकते हो भाई, सेंटर हेड की सहायता से गोल जॉब का सेंटर आप निकाल सकते हो। गोल जॉब का क्या कर सकते हो भैया, गोल जॉब का सेंटर आप निकाल सकते हो। किसकी सहायता से, इसकी सहायता से। ठीक है भाई, तो ये आप ध्यान रखना। देखो ये कॉम्बिनेशन सेट इसलिए बनाया गया ताकि आप इससे मेजरिंग भी कर सको, मार्किंग भी कर सको और चेकिंग भी कर सको, ताकि आप जब, ताकि आपका जो काम है, बिल्कुल सही है निशांत कश्यप भाई, बिल्कुल सही है, ताकि आपका जो काम है वो क्या हो, जल्दी हो सके। तो यही आपका क्या है, कॉम्बिनेशन सेट है। अब देखो यहां पर क्या है भाई, वर्नियर कैलिपर में मुख्य पैमाने के एक भाग का मान एक एम एम है, यानी कि आगे एक पेज में लिख लेते हैं, मेन स्केल, मेन स्केल के एक भाग का मान कितना है भैया, मेन स्केल के एक भाग का मान है आपका एक एम एम, ठीक है। मेन स्केल के एक भाग का मान है एक एम एम और वर्नियर पैमाने पर 20 खाने जो मुख्य पैमाने के 16 खानों के बराबर है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे लीस्ट काउंट उस वाले तरीके से नहीं निकलेगा कि मुख्य पैमाने के एक भाग का मान बटे वर्नियर पर खानों की संख्या। यहां पर आपको क्या करना होगा, मुख्य पैमाने के एक भाग का मान और वर्नियर पैमाने के एक भाग का मान है, उन दोनों का अंतर निकालना पड़ेगा। तो देखो मुख्य पैमाने के एक भाग का मान कितना है भाई, एक एम एम है, और जो वर्नियर के 20 खाने हैं, सिंपल समझो, वर्नियर के जो 20 खाने हैं वो किसके बराबर हैं, मुख्य पैमाने के 16 विभाजनों के बराबर हैं। और मुख्य पैमाने के एक विभाजन का मान कितना है भाई, एक एम एम है। यानी कि मुख्य पैमाने के 16 विभाजन का मान कितना हो गया, मुख्य पैमाने के 16 विभाजन का मान हो गया आपका 16 एम एम। यानी कि वर्नियर का जो 20 खाना है वो किसके बराबर है दोस्त, वो 16 एम एम के बराबर है। तो आप इसमें क्या लिखोगे, आप लिखोगे वर्नियर का, वर्नियर का 20 खाना, 20 खाना यानी कि डिवीजन, 20 खाना किसके बराबर है, किसके बराबर है भाई, 16 एम एम के बराबर है, ठीक है। तो वर्नियर का हमको क्या चाहिए, लीस्ट काउंट निकालने के लिए हमको क्या चाहिए, मुख्य पैमाने के एक भाग का मान और वर्नियर पैमाने के एक भाग का मान। तो मुख्य पैमाने के एक भाग का मान हमारे पास है, मेन स्केल के एक भाग का मान हमारे पास है, तो वर्नियर पैमाने के 20 खाने का मान 16 एम एम के बराबर, तो एक खाने का मान कितना हो गया, वर्नियर स्केल यानी कि वीएस मतलब वर्नियर स्केल, वर्नियर स्केल के एक खाने का मान हो गया भाई सोलह बटे बीस। अब लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा, लीस्ट काउंट आप लिखाते हो वर्नियर का मेन स्केल यानी कि मुख्य पैमाने, मेन स्केल के एक भाग का मान, मेन स्केल के एक भाग का मान माइनस क्या हो जाएगा, वर्नियर स्केल यानी कि वीएस लिख लो शॉर्ट फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख लो, वर्नियर स्केल के एक भाग का मान, वर्नियर स्केल के एक भाग का मान। तो यहां पे आप क्या लिखोगे, एक माइनस कितना है सोलह बटे बीस, तो यहाँ पे चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, पांच एक कम पांच, पांच में से चार गया, कितना हो गया भाई एक बटे पांच, कितना आएगा जीरो पॉइंट टू एम एम। ठीक है भैया, तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हो, इस तरीके से निकाल सकते हो। जिसमें देखो अब आप कहोगे सर हम वो वाला फार्मूला लगा दें हमारा उत्तर सही आ जाएगा, नहीं आएगा भाई। यहाँ पे सही उत्तर क्या होगा, जीरो पॉइंट टू एम एम होगा। अब आप कहोगे ऐसा क्यों किया आपने, वहां पर तो आपने रखा था मुख्य पैमाने के एक भाग का मान बटे वर्नियर पर खानों की संख्या 20, दशमलव लगा के हमने यहाँ पे लगाया जीरो, फिर जीरो लगा के यहाँ पे लगाया जीरो और बीस पंजे आ गया सौ, जीरो पॉइंट जीरो फाइव हमारा उत्तर आना चाहिए। तो क्या ये उत्तर गलत है? हाँ भाई ये उत्तर गलत है। देखिए ये वाला फार्मूला जो है ये कब काम करता है दोस्त, जब आपका पैमानों के बीच का अंतर क्या हो, एक हो। जैसे अगर यहीं पर कहता कि 20 खाने किसके बराबर हैं, वर्नियर के 20 खाने मुख्य पैमाने के 19 खाने के बराबर है, ठीक है। या जो आपका क्या हैगा, वर्नियर के 50 खाने मुख्य पैमाने के 49 खाने के बराबर है। या आपसे क्या कहेगा, वर्नियर के 10 खाने मुख्य पैमाने के 9 खानों के बराबर हैं, तभी वो वाला फार्मूला लगेगा। जहां पर जो डिवीजन्स का अंतर रहेगा, जो खानों का अंतर रहेगा वो एक रहेगा, ठीक है। और जहां पर एक से ज्यादा हो जाएगा, जैसे कि देखो यहाँ पर 20 है, अगर 20 खाने 19 खाने के बराबर होते तो उस वाले से आंसर आ जाता, लेकिन 20 खाने किसके बराबर हैं, 16 एम एम के बराबर है। तो इस वजह से हमको ये वाला जो मेथड है लीस्ट काउंट के लिए, ये वाला मेथड निकालना होगा। बिल्कुल निशांत कश्यप का जो है वो बिल्कुल सही है। नहीं भाई नाराज नहीं है दोस्त, बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है। चलिए क्या पूछ रहे हो भाई, डीटीआई प्लंजर के नीचे वाला पार्ट। डीटीआई क्या है भाई, डायल टेस्ट इंडिकेटर के नीचे वाला पार्ट, प्लंजर के नीचे वाला पार्ट कहाँ है भाई, प्लंजर कहाँ गया यार, ठीक है। ये जो प्लंजर है भाई, प्लंजर है, इसको शायद स्टेम बोलते हैं दोस्त, स्टेम बोलते हैं इसको, स्टेम या पॉइंटर आप बोल लो, स्टेम या पॉइंटर इसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो बताइए निम्नलिखित में से एक हस्त उपकरण प्रयोग किया जाता है जब एक गर्म जॉब, वेल्डेड जॉब को संचालित किया जाता है। तो जो भी आपका वेल्डेड जॉब है, हॉट वेल्डेड जॉब है, उसको संचालित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है भाई, उसको संचालित करने के लिए आप टोंग का उपयोग करते हो। किसका उपयोग करते हो भाई, टोंग का उपयोग आप करते हो, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि पावर हेक्सा ब्लेड किस पदार्थ का बना होता है भाई, बताइए। बहुत ही सिंपल प्रश्न है। आता है सर, तो भाई आता है सर मतलब समझे नहीं भाई क्या कहना चाहते हैं। आता है जाता है, उसके आगे का बताओ क्या होता है, ठीक है। तो बताइए, बताइए जो आपकी पावर हेक्सा ब्लेड है वो किसकी बनी होती है, किसकी बनी होती है? तो आप कहोगे हाई स्पीड स्टील की बनी होती है। एक हाई स्पीड स्टील होता है भैया अट्ठारह चार एक, इसमें अट्ठारह प्रतिशत क्या होता है टंगस्टन, चार प्रतिशत आपका क्रोमियम और एक प्रतिशत आपका क्या होता है भैया वेनेडियम। एक प्रतिशत आपका क्या होता है वेनेडियम होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मशीनिंग के बाद जाब के हाई स्पॉट्स को हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, बताइए। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, शानदार प्रश्न है कि मशीनिंग के बाद जो आपके हाई स्पॉट्स होते हैं उसको हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो आप कहोगे स्क्रैपर का प्रयोग किया जाता है। इसका जो मटेरियल है वो क्या होता है दोस्त, तो आप कहोगे टूल स्टील का बना होता है, टूल स्टील का बना होता है। लेकिन जो आपका स्क्रैपर है वो कभी-कभी जो आपकी फाइल जो खराब हो चुकी है उसी से स्क्रैपर बना लिया जाता है, यानी कि खराब हुई फाइल से, खराब हुई फाइल यानी कि रेती से, खराब हुई फाइल यानी कि रेती से भी क्या कर लेते हैं हम लोग, इसको स्क्रैपर जो है क्या कर लेते हैं भाई, बना लेते हैं। तो अब देखो फाइल तो आपकी बनी है एच सी एस की, तो अगर खराब हुई फाइल का बना रहे हो तो इसका मटेरियल क्या हो जाएगा, एच सी एस हो जाए, एच सी एस हो जाएगा, हाई कार्बन स्टील हो जाएगा। कई तरह के होते हैं, फ्लैट होते हैं, ट्रायंगुलर होते हैं, हुक्ड स्क्रैपर होते हैं, तो इस तरह के आपके स्क्रैपर होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कि राउंड नोज चीजल का जो कटिंग कोण होता है वो कितना होता है भाई बताइए। जो आपकी राउंड नोज चीजल है दोस्त, डीआरडीओ में आया था। अच्छा भाई डीआरडीओ में थोड़ा कठिन प्रश्न पूछता है तो आ सकता है, बिल्कुल आपका प्रश्न जो है पूछा जा सकता है। भाई जिन लोगों ने लाइक नहीं किया यार दोस्त, थोड़ा सा अपनी उंगलियों को कष्ट देंगे और थोड़ा सा लाइक वाइक शेयर वेयर भी कर देंगे यार, ठीक है। चलिए चलिए भाई बताइए तो इसमें क्या होगा, राउंड नोज जो चीजल हो जाएगा उसका कोण क्या हो जाएगा दोस्त, 35 से 45 डिग्री हो जाएगा। अब इसी तरीके से मैं आपसे कहूं, मैं आपसे कहूं भाई जो फ्लैट चीजल है, जो आपकी फ्लैट चीजल है उसका कोण कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे 35 से 70 डिग्री, ठीक है। जो आपकी क्रॉस कट चीजल है, क्रॉस कट का कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे इसका भी हो जाएगा 35 से 70 डिग्री। जो आपकी राउंड नोज है ये तो आपने देख ही लिया कितना होगा, 35 से 45। जो आपकी डायमंड पॉइंट चीजल है, डायमंड पॉइंट, डायमंड पॉइंट का कितना हो जाएगा, आप कहोगे 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक है भाई। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, अगर आपसे ये प्रश्न पूछा गया है sail दुर्गापुर स्टील प्लांट में, तो इससे जो प्रश्न मैंने बताए वो भी आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ा जाए दोस्त अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ा जाए मेरे भाई। तो अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
चलिए अगला है आपका एक छिद्र की जांच करने के लिए नो गो प्लग, प्लग गेज का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? नो गो प्लग गेज का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो बताइए ये क्या बताता है जो नो गो। देखो भाई सिंपल समझो, जैसे कि छिद्र की आप जांच कर रहे हो तो छिद्र की जांच करने के लिए, जैसे आप शाफ्ट की, अगर किसी शाफ्ट की जांच कर रहे हो दोस्त, किसी शाफ्ट की अगर जांच कर रहे हो तो उसके लिए कौन सा प्रयोग किया जाता है? शॉर्ट फॉर्म में बताता हूं दोस्त, बहुत डिटेल में तो नहीं बता पाऊंगा। शाफ्ट के लिए प्रयोग किया जाता है कौन सा आपका? रिंग गेज, रिंग गेज या आपका क्या हो गया, स्नैप गेज। ठीक इसी तरीके से अगर छिद्र की जांच करनी होती है तो आप प्लग गेज का उपयोग करते हो। ठीक है, अब देखो भाई सिंपल समझो, प्लग गेज यहां पे लिख लो। छिद्र के लिए क्या होगा भैया? छिद्र के लिए आपका होगा प्लग गेज, यानी कि होल के लिए आपका क्या हो जाएगा, प्लग गेज आपका हो जाएगा। अब देखो जो गेज है ये आपकी दो प्रकार की होती है। ग्रेज लिखा रहा है, देखो ग्रेज लिखाना चाहिए तो गेज लिखा रहा है। गेज, गेज आपकी दो प्रकार की होती है दोस्त। एक होती है आपकी लिमिट गेज, लिमिट गेज, और दूसरी आपकी क्या होती है, दूसरी आपकी होती है फिक्स्ड गेज। दूसरी आपकी क्या होती है भाई, फिक्स्ड गेज होती है। ठीक है, देखो दोस्तों जो कोर्स वगैरह ऐप पे चल रहा है उसमें एनिमेशन के साथ ये सारा कुछ समझाया गया है, ज्यादा एनिमेशन नहीं लेकिन जो जहां जरूरी है वहां दिखाया गया। अब आप कहोगे यूट्यूब पे क्यों नहीं दिखा देते? भाई यूट्यूब पे क्या है कि यूट्यूब पे अब हमारे पास तो देखो भाई सिंपल सी बात है कि इतना बड़ा चैनल तो है नहीं एनिमिस्ट रखें एनिमेशन बनवाने के लिए, उसको एक लाख रुपया सैलरी दें। ऐप में क्या है तो ऐप में कॉपीराइट का इशू नहीं रहता, आप यूट्यूब से ही वीडियो डाउनलोड करके ऐप में दिखा दो। भाई ऐप में कौन जा रहा है आपका देखने आपका कोर्स लेके कि आपको ऐप पे कॉपीराइट देगा, तो वहां पे थोड़ा सा एनिमेशन वगैरह दिखाना क्या हो जाता है दोस्त, इजी हो जाता है। और यूट्यूब पे तो आप या तो इतना पैसा हो आपके पास कि एनिमेशन बनाने वाला आप रखो, खुद एनिमेशन बनवाओ और उसके बाद दिखाओ, जैसे कि बड़े बड़े चैनल पे है। लेकिन भाई इतना तो पैसा तो आता नहीं है। ठीक है, तो लिमिट गेज में क्या होते हैं भाई, दो सिरे होते हैं। एक होता है आपका गो सिरा, एक होता है आपका नो गो सिरा। एक होता है आपका गो सिरा, एक होता है नो गो सिरा। अब जैसे कि मान के चलो ये है आपका प्लग गेज, देखो कुछ ऐसा ही होता है इस तरीके से। अब यहाँ पे मान के चलो इसका गो सिरा है और इसका ये नो गो है। ये मैं ऐसे बना दे रहा हूं, ये मत देखना कि बड़ा छोटा है, समझाने के लिए बना दे रहा हूं। अब जैसे कि मान के चलो मैंने किसी वर्कर को एक लिमिट दे दी भैया कि आपका जो बेसिक साइज है ये तीस है, प्लस आप जा सकते हो जीरो पॉइंट फाइव और माइनस जा सकते हो जीरो पॉइंट फाइव। यानी कि अब इस शाफ्ट का जो साइज है वो कहां से कहां तक वेरी करना चाहिए, तो आप कहोगे twenty nine पॉइंट फाइव से थर्टी पॉइंट फाइव तक वेरी करना चाहिए। तो अब जब आप गो सिरा डालोगे, गो सिरे, अब मान हमको पता चल गया भाई, हमको सिंपल समझो होल की बात कर रहे हैं, सॉरी होल की यहाँ पे बात कर रहे हैं क्योंकि प्लग गेज की बात कर रहे हैं। तो वो आप सिंपल समझो कि जो गो सिरा बनाओगे वो 29.5 का बनाओगे और नो गो सिरा कितना बनाओगे, 30.5 का बनाओगे। यानी कि होल हमारा किससे के, किसके बीच में होना चाहिए, 29.5 से 30.5 के बीच में होना चाहिए। अब 29.5 वाला, इसका मतलब 29.5 से ज्यादा और 30.5 से कम। तो जब गो सिरा आप डालो होल में तो वो चला जाना चाहिए। तो इससे क्या चेक हो जाएगा कि भाई इस होल का साइज 29.5 से अधिक है, यानी कि गो सिरा वाला अगर हमारा होल में चला गया गेज, तो इसका मतलब हम ये समझ जाएंगे भाई हमने ये 29.5 का बनाया है, अब ये होल में चला गया, इसका मतलब होल का साइज क्या है, 29.5 से अधिक है। ये चीज हमारा क्लियर हो गया। अब 30.5 वाला जो नो गो सिरा है वो नहीं जाना चाहिए। अब 39.30.5 वाला नहीं गया तो हम ये समझ गए कि जो होल का साइज है वो 30.5 से कम है, और यही तो हमको चाहिए, 29.5 से अधिक और 30.5 से कम। तो यही होता है नोगो सिरा। और फिक्स्ड गेज, जैसे कि फिक्स्ड गेज का एग्जांपल है आपका फिलर गेज, ठीक है, जो क्लियरेंस चेक करता है, इसमें फिक्स्ड होता है और कोई इसमें लिमिट नहीं बताता, जबकि लिमिट गेज क्या बताता है, हमें लिमिट बताता है, रेंज बताता है। तो बताओ इसमें एक छिद्र के लिए जो नो गो होगा वो क्या होगा भाई, वो आपका हो जाएगा अपर लिमिट। क्या हो जाएगा, अपर लिमिट। भाई देखो ये जो 29.5 ज्यादा है 30.5, तो 30.5 क्या हो गई, अपर लिमिट, और इसी को तो चेक कर रहा था नोगो गेज, यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि वो एक स्मॉल होल गेज, देखो यहाँ पे क्या है, small hole gauge, small hole gauge, जैसे कि गेज कई प्रकार की होती है, feeler gauge, ring gauge, plug gauge, radius gauge, fillet gauge, अलग अलग कामों में उसका उपयोग किया जाता है। इसी की तरीके से एक स्मॉल होल गेज होती है, कौन सी, स्मॉल, ए होल गेज नहीं, ए स्मॉल होल गेज, यहीं पे लिख लो स्मॉल। स्मॉल होल गेज का प्रयोग किस लिए किया जाएगा, तो बताओ इनमें से कौन सा जो छिद्र है उसकी जांच वो कर पाएगी, बताइए। तो आप कहोगे इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इनमें से क्या होगा दोस्त, कोई नहीं। इसमें आपसे पूछा कि जो स्मॉल होल गेज है उसका न्यूनतम आकार, न्यूनतम आकार कितना है जितना उसको वो चेक कर सकती हो। तो भाई स्मॉल होल गेज का जो न्यूनतम आकार है 3.2 है, 3.2 से 12.7 चेक कर सकती है। अगर आपसे रेंज पूछता तो भाई वो तो उसमें सब आ जाते, लेकिन आपसे क्या कहा कि सबसे न्यूनतम जो स्मॉल होल गेज है वो सबसे न्यूनतम होल जो चेक कर सकती है उसका साइज कितना होता है, तो आप कहोगे 3.2 mm। तो इसमें कौन सा उत्तर सही हो जाएगा आपका, ये डी वाला उत्तर क्या हो जाएगा भाई, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पर क्या है भाई, इसमें 100 से 125 रेम का मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर दिया है।
एक छड़ का व्यास मापने के लिए क्या किया जाता है? प्रयुक्त किया जाता है। बैरल आशांकन कितना है दोस्त? सोलह दशमलव पांच, यानी कि मेन स्केल की रीडिंग कितनी आ गई? सोलह दशमलव पांच प्लस आपका जो क्या है थिम्बल आशांकन, यानी कि जो सर्कुलर स्केल का डेटम लाइन से मिलने वाला खाना है वो कौन सा है? अट्ठाईसवां है। गुर्ते लीस्ट काउंट कितना होता है भाई? लीस्ट काउंट होता है माइक्रोमीटर का zero point zero one M M, ठीक है। तो यहां से निकालो, यहां से कितना आएगा? सोलह दशमलव पांच जीरो जीरो आगे बढ़ा लो सॉल्व करने के लिए, plus zero point zero point two eight, तो कितना हो जाएगा? पांच दो सात, सोलह दशमलव सात आठ। लेकिन जो रेंज है इसकी क्या है भाई? सौ से एक सौ पच्चीस, यानी कि सौ एम एम से कम तो मापेगा ही नहीं। तो क्या हो जाएगा? सौ इसमें जोड़ दो प्लस सौ कर दो तो कित-, कितना हो जाएगा भाई? एक सौ सोलह दशमलव सात आठ एम एम। जो रीडिंग आपकी आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी? एक सौ सोलह दशमलव सात आठ एम एम। बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल खतरनाक। जिनका भी उत्तर डी है उनका उत्तर क्या है भाई? सही है। चलिए अगले तरफ प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? देखो दोस्तों प्रश्न सिंपल है। सेल में अभी आपने मैंने देखा, मैंने आपको दिखाया था कि सेल में इससे भी सिंपल प्रश्न पूछे गए थे, जो भी मैंने आपको शुरू में दिखाए। कुछ प्रश्न तो देखो कठिन रहते ही हैं भाई, साठ तीस, साठ चालीस या सत्तर तीस का जो रेशियो रहता है एग्जाम में, यानी कि प्रश्न के कठिन रहने का या सिंपल रहने का। साठ प्रतिशत प्रश्न आपके कठिन आते हैं और चालीस प्रतिशत प्रश्न आपके क्या आते हैं? सरल आते हैं। ठीक है, थ्री आवर्स हो गया। हाँ भाई हो गया, थोड़ा सा जल्दी करने का प्रयास करेंगे। ठीक है यार, इससे जल्दी क्या करूं, या तो सिंपल सा कहो ऐसे पढ़ के उत्तर बता दो। बहुत लोग ऐसा करते हैं, लेकिन दोस्त मुझे नहीं जमता वो। ये भी अभी थोड़ी सी लाइट कट गई थी जिसकी वजह से मैं थोड़ा जल्दबाजी कर रहा था। ठीक है, नहीं तो अभी आपका भी पचास क्वेश्चन भी हम लोग ना पहुंचते। ठीक है, क्योंकि बारिश अब यूपी के जो लोग होंगे इलाहाबाद में जी, प्रयागराज के आसपास क्षेत्रों में, मतलब काफी दिनों से, हफ्ते भर से लगभग बीच बीच में बारिश हो जा रही, पूरी फसल भी खराब हो जा रही है। तो अभी बारिश होने लगी तो लाइट पावर कट हो गई थी। इन्वर्टर है लेकिन इन्वर्टर की भाई एक कैपेसिटी है, तो इसीलिए थोड़ा सा मैं फास्ट कर दिया था, नहीं तो सौ क्वेश्चन तो मैं एक छह घंटे एक्सप्लेन करूं दोस्त, क्योंकि पढ़ाओ ऐसा कि जो छप जाए दिमाग में, नहीं तो मत पढ़ाओ। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से कौन सा ज्वाला संयोग सबसे अधिक तापमान देता है? तो आप क्या कहोगे? Oxy acetylene welding. Oxy acetylene जो वेल्डिंग है वो हमें सबसे ज्यादा टेम्परेचर जनरेट करके देती है, और इसीलिए, इसीलिए इसका प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं भाई? इसीलिए दोस्त इसका प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? और गैस वेल्डिंग में करते हैं। ठीक है, किस कहाँ पर करते हैं इसका उपयोग? गैस वेल्डिंग में। ठीक है, और ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग कैसा वेल्डिंग प्रोसेस है? तो आप कहोगे फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस है। कैसा है? फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस है। अच्छा देखो दोस्त, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम है, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम है तो इसमें जो तीन तरह की फ्लेम होती है, कौन कौन सी? न्यूट्रल आपकी होती है, कौन कौन सी होती है भैया? न्यूट्रल, न्यूट्रल होती है। दूसरी आपकी होती है कौन सी? कार्बोराइजिंग, कार्बोराइजिंग। और इसके बाद क्या होती है आपकी? ऑक्सीडाइजिंग, ऑक्सीडाइजिंग होती है मेरे भाई। तो न्यूट्रल में क्या होता है, ratio one is to one का रहता है। कार्बोराइजिंग में जो सी टू एच टू और क्या रहता है, ओ टू का रेशियो कितना रहता है, one is to zero point nine का, ठीक है, जीरो पॉइंट नाइन का। इसमें क्या रहता है, सी टू एच टू और अनुपात ओ टू में क्या रहता है भाई, इसमें ओ टू ज्यादा रहती है, वन पॉइंट फाइव रहती है, और सी टू एच टू क्या रहती है, ज्यादा रहती है। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में टेम्परेचर, जैसे कि अभी आपसे पूछा यहाँ पर कि यहाँ पर इनमें से कौन सी फ्लेम में टेम्परेचर ज्यादा जनरेट हो रहा था। वेस्ट बंगाल में भी थंडर स्टॉर्म हो रहा है, हाँ भाई ठीक है, वही सिचुएशन इधर सब जगह चल रही है उत्तर भारत में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अगर आपसे पूछे ऑक्सी एसिटिलीन तो आपने बता दिया, आपसे अगर प्रश्न पूछे भाई कि इन तीनों फ्लेम में से भी, तीनों फ्लेम में से सबसे ज्यादा जो है कौन सा टेम्परेचर उत्पन्न करता है, तो ये इसका टेम्परेचर जो है, जो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम है इसका सबसे ज्यादा होता है चौंतीस सौ अस्सी के आसपास। कार्बोराइजिंग का कितना होता है भैया, उनतीस सौ के आसपास। न्यूट्रल का कितना होता है, इकतीस सौ के आसपास। ये अलग अलग किताबों में दोस्त अलग अलग दिया है, तो उसके लिए परेशान मत होना, ये एक रेंज होती है, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का उपयोग कहां पर किया जाता है भैया, गैस कटिंग में, गैस कटिंग में, ठीक है। और आप क्या कहोगे, ब्रास की वेल्डिंग में, ब्रास यानी कि पीतल, ब्रास यानी कि पीतल की क्या करने में दोस्त, पीतल की वेल्डिंग में, ठीक है। कार्बोराइजिंग फ्लेम का, कार्बोराइजिंग फ्लेम का उपयोग कहां पर किया जाता है, तो आप कहोगे फ्लेम हार्डनिंग में। कहां पर, फ्लेम हार्डनिंग, फ्लेम हार्डनिंग में किया जाता है, ठीक है। और न्यूट्रल वालों का तो उपयोग लगभग सभी कार्यों के लिए न्यूट्रल फ्लेम का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या होगा भैया, ये वाला होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि बताइए स्ट्रेट पोलैरिटी वेल्डिंग का संबंध किससे है। तो आप क्या कहोगे भैया, स्ट्रेट पोलैरिटी क्या है कि जो आपका इलेक्ट्रोड है उसको नेगेटिव से और कार्य को किससे जोड़ा जाता है, पॉजिटिव से, यानी कि यही वाला उत्तर क्या है, सही है, ठीक है। यही क्या है भैया, यही उत्तर आपका क्या है, सही है, ठीक है। चलिए तो अब देखिए फिगर भी देख लीजिए, यहाँ पे देखो ये इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड को क्या लिया गया है, निगेटिव, और यहाँ पर इसको क्या लिया गया है, पॉजिटिव, और इसी का उल्टा कर दो यहीं पे भाई, लिख लो ऐसे, ठीक है। यानी कि अगर आपका इलेक्ट्रोड कैसा कर दे, अगर आपका जो इलेक्ट्रोड है वो पॉजिटिव कर दे, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव कर दे और वर्क पीस क्या कर दे, अलग लिख दूं यार नहीं तो गड़बड़ हो जाओगे। देखो ये तो स्ट्रेट पोलैरिटी है, अब यहां पे लिख लो रिवर्स पोलैरिटी, Reverse polarity. Reverse polarity क्या होगा मेरे भाई? आप इसमें इलेक्ट्रोड को क्या कर दोगे, इलेक्ट्रोड को कर दोगे पॉजिटिव और वर्क पीस को क्या कर दोगे, निगेटिव। वर्क पीस को क्या कर दोगे मेरे भाई, निगेटिव। देखो जो भी पॉजिटिव टर्मिनल होता है उस पर हीट ज्यादा जनरेट होती है, चाहे वो जिसमें बना दो। अगर इसमें वर्क पीस पॉजिटिव बना दोगे तो वहां पर हीट ज्यादा जनरेट होगी, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव बना दोगे तो वहां पर ज्यादा हीट जनरेट होगी। लगभग पैंसठ परसेंट के आसपास, कलर दिख नहीं रहा है भाई, ठीक है, लगभग जो आपका क्या होती है पैंसठ प्रतिशत के आसपास जो हीट है वो पॉजिटिव टर्मिनल पर, और पैंतीस प्रतिशत के आसपास, पैंतीस प्रतिशत के आसपास जो हीट है वो निगेटिव टर्मिनल पर क्या होती है, जनरेट होती है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर जो आपकी कार्बन आर्क वेल्डिंग है, ये सभी क्या है, आर्क वेल्डिंग के प्रकार हैं। कार्बन आर्क वेल्डिंग, फिर इसके बाद आपका हो गया टिग हो गया, फिर इसके बाद आपका मिग हो गया, यानी कि tungsten inert gas welding. MIG का क्या हो गया, मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग। इसी तरीके से आर्क वेल्डिंग का प्रकार और कौन सा है भाई, submerged, submerged, submerged arc welding. ये भी क्या है भैया, ये भी आपका प्रकार है किसका, ये भी आपका प्रकार है आर्क वेल्डिंग का। तो बता दो मेरे दोस्त खटाखट कि कार्बन आर्क वेल्डिंग में कौन सी पोलैरिटी होगी, टिग में कौन सी पोलैरिटी होगी, मिग में कौन सी पोलैरिटी होगी, और सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग में आपकी कौन सी पोलैरिटी होगी। बताइए मेरे भाई, किसी को अगर पता है तो, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं लिख देता हूं। इसमें भी क्या हो जाएगी भैया, कार्बन आर्क में स्ट्रेट हो जाएगी, ट्रिग में आपकी स्ट्रेट हो जाएगी, ठीक है, मिग में आपकी रिवर्स हो जाएगी, ठीक है, और सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग में भी आपकी रिवर्स हो जाएगी। क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। दोस्त ये प्रश्न ध्यान रखना, ये प्रश्न आपसे आज नहीं तो कल पूछा जा सकता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा कि हस्तचलित जीटीएडब्ल्यू, आप कहोगे अब ये क्या है। देखो दोस्त, हमारे यहाँ इंडिया में जो टिग वेल्डिंग है उसको टिग बोलते हैं, लेकिन जो यूएस वगैरह है, यूके वगैरह है, उसी में उस वही उसको क्या बोलते हैं, जीटीएडब्ल्यू, यानी कि गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। अब टिग वे, अब यहां पे देखो जिक्र इसका छिड़ गया बता देता हूं। जीटीएडब्ल्यू में किस इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है, तो आपको टंगस्टन तो पता है, लेकिन कैसा होता है दोस्त, नॉन कंज्यूमेबल होता है। कैसा होता है, नॉन कंज्यूमेबल। कैसा होता है, टंगस्टन का होता है।
टंगस्टन का होता है। अच्छा बताओ, ये गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग है और टिग में क्या था? टंग, गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग, और टिग में क्या था? Tungsten inert gas welding. तो कौन सी इनर्ट गैस इसमें प्रयोग की जाती है बताइए? इनर्ट गैस भाई आप आर्गन भी प्रयोग कर सकते हो और हीलियम भी प्रयोग कर सकते हो। आर्गन का प्रयोग क्या होता है दोस्त? ज्यादा होता है। और इलेक्ट्रोड होल्डर को कितने डिग्री पर पकड़ा जाता है? आप कहोगे 70 डिग्री पर पकड़ा जाता है। ठीक है दोस्त, चलिए एक बार सेशन को लाइक शेयर वगैरह भी करते रहेंगे भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो थर्मिट वेल्डिंग प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न जो स्लैग है वो क्या होता है? देखो तभी एक प्रश्न आया था थर्मिट वेल्डिंग का, तो वहां पे बताया था कि उत्पन्न स्लैग क्या होता है, A L two O three. तो अब भाई फिर से रिएक्शन लिखने या समझाने की जरूरत तो नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि स्पॉट वेल्डिंग प्रक्रिया के लिए चयनित इलेक्ट्रोड टिप व्यास वेल्डर किए जा रहे पदार्थ की मोटाई से किस प्रकार संबंधित है। मान के चलो भाई जो आप मोटाई है इस तरीके से आप इस पर क्या कर रहे हो, स्पॉट वेल्डिंग, क्योंकि आपको पता है कि जो स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस है वो लैप ज्वाइंट पर ही संभव है। ये भी दोस्त क्या है, एक प्रश्न है। और स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस कैसा प्रोसेस है, कैसा वेल्डिंग है, स्पॉट वेल्डिंग कैसा वेल्डिंग है, आपसे ये भी पूछे तो आप क्या कहोगे दोस्त, रेजिस्टेंस वेल्डिंग है। कैसा वेल्डिंग है? रेजिस्टेंस वेल्डिंग है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग किसमें आता है भैया? प्रेशर प्लस हीट वाले सेक्शन में आता है। किसमें आता है? प्रेशर प्लस हीट वाले सेक्शन में आता है। यानी कि इसमें हीट तो होगी लेकिन साथ ही साथ वेल्डिंग करने के लिए आपको प्रेशर भी अप्लाई करना होगा। ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा भैया बताओ, स्पॉट वेल्डिंग वाले में क्या हो जाएगा? तो आप क्या कहोगे, D equal to under root T. ठीक है, ये वाला उत्तर सही हो जाएगा। एक प्रश्न आपसे कभी-कभी और पूछता है, यहीं पे देखो आप इलेक्ट्रोड इस तरीके से लगा देते हो ये, और यहाँ पे क्या कर लेते हो, वेल्डिंग कर लेते हो। ठीक है, अब आपसे अगर पूछे स्पॉट्स के बीच की दूरी, यानी कि जो स्पॉट यानी कि बिंदु वेल्डिंग, बिंदु ऐसे ऐसे जगह जगह इलेक्ट्रोड उठा के पॉइंट करते जाओगे और वेल्डिंग करते जाओगे, तो जो स्पॉट के बीच की दूरी होती है वो कितनी होती है? स्पॉट्स के बीच की जो दूरी होती है वो कितनी होती है? तो आप कहोगे 2.5D से 3D। ठीक है, ये D तो आपने निकाल लिया, तो दूरी कितनी होगी, 2.5D से 3D आपकी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि ब्रेजिंग प्रक्रिया सामान्यतः उपयोगी फ्लक्स कौन सा होता है भाई? बोरेक्स होता है। ब्रेजिंग में जो फ्लक्स प्रयोग किया जाता है वो कौन सा होता है मेरे भाई? तो ब्रेजिंग में जो फ्लक्स प्रयोग किया जाता है वो आपका कौन सा होता है भैया? वो आपका बोरेक्स होता है। जिंक क्लोराइड मैंने अभी आपको बताया था ना, किसके साथ प्रयोग होता है, तो आप कहोगे ब्रास या ब्रॉन्ज के साथ। सोडियम नाइट्रेट, सिल्वर नाइट्रेट भाई मुझे भी नहीं पता। चलिए आगे बढ़ते हैं कि लो कार्बन स्टील की फोर्जिंग जो है वो कितने टेम्परेचर पर की जाती है? बताइए भाई, लो कार्बन स्टील की जो फोर्जिंग है वो कितने टेम्परेचर पर की जाती है? तो आप कहोगे 1300 डिग्री सेंटीग्रेड पर की जाती है। कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर भैया? 1300 डिग्री सेंटीग्रेड पर की जाती है। ठीक है, चलिए अब देखो मेरे भाई, फोर्जिंग में आपका एक जो है टूल प्रयोग होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एनविल। एनविल को जानते हो मेरे भाई? एनविल देखो कुछ इस तरीके का आपका होता है, देखा होगा आप लोगों ने कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं भेंट हुई होगी मेरे भाई इससे। ठीक है, चलिए ये इस तरीके से आपका होता है एनविल। तो एनविल का देखिए सबसे पहले दो चार पॉइंट आपको बता देता हूं। जो मटेरियल है, यार ये बार बार नीला क्यों सेलेक्ट हो जाता है, जो मटेरियल है वो किसका होता है भैया? रोट आयरन का। किसका होता है? रोट आयरन, यानी कि क्या हो जाएगा आपका? पिटवा लोहा। क्या हो जाएगा मेरे भाई? क्या हो जाएगा? पिटवा लोहा। इसका जो बेस होता है वो किसका बना होता है? तो आप कहोगे इसका जो बेस होता है वो कास्ट आयरन या वुड का बना होता है। किसका बना होता है? कास्ट आयरन या वुड का। इस पर दो होल होते हैं भाई, एक वर्गाकार एक सर्कुलर। जो वर्गाकार होल होता है इसको क्या बोलते हैं? हार्डी। जो सर्कुलर होल होता है इसको क्या बोलते हैं? प्रिचल होल बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं भैया? प्रिचल होल बोलते हैं। बताइए जमीन से कितनी ऊंचाई पर सेट की जाती है? तो आप कहोगे फर्श तल से जो ऊंचाई होती है इसकी, फर्श तल से जो इसकी ऊंचाई होती है वो कितनी होती है भैया? 700 mm। कितनी होती है? 700 mm। जो वेट होता है इसका, वेट होता है सामान्यतः लिख लो, यानी कि जो भार होता है वो सामान्यतः कितना होता है? तो आप कहोगे सामान्यतः होता है कितना भाई? सामान्यतः होता है 150 केजी। बाकी ये 80 केजी से लेकर 300 केजी तक भी पाई जा सकती है। ठीक है, तो ये आपको एनविल के बारे में याद रखना है। एक प्रश्न देखो क्या पूछता है कि जो सीट मेटल वर्कर एनविल किसको कहा जाता है, ये प्रश्न ही पूछा जाता है। आप बताइए sheet metal worker, sheet metal workers anvil जो है वो किसको कहा जाता है? तो वो कहा जाता है भाई आप कहोगे स्टेक को। स्टेक, जो स्टेक होती है तरह तरह की, जैसे कि हाफ मून स्टेक हो गई, राउंड बॉटम स्टेक हो गई, तो सीट मेटल वर्किंग में जो है स्टेक का प्रयोग किया जाता है। तो सीट मेटल वर्कर की जो एनविल है, एनविल तो ये फोर्जिंग में प्रयोग होती है, लेकिन सीट मेटल में जो वर्किंग, सीट मेटल में जो सीट को सहारा देने के लिए, जैसे मान के चलो आपको कोई फोर्जिंग करनी है, फोर्जिंग ऑपरेशन करना है, सीट को दो दो पार्ट्स को रखो, गर्म करके पार्ट्स को पीट के जोड़ना है, तो इसी एनविल पर रखोगे। ठीक इसी तरीके से आपको सीट पर, पतली सीट पर कोई कार्य क्रिया करनी है तो उसके लिए आप क्या करते हो, उसको भी भाई किस सीट को किसी पे रखकर पीटोगे, सेप दोगे, तो वो स्टेक होती है। तो ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि सीट मेटल वर्कर की जो एनविल है वो किसे कहा जाता है, वो स्टेक को कहा जाता है। चलिए ये भी मैं बता चुका हूं। देखिए अभी बारह नंबर का प्रश्न आया था, बारह नंबर के प्रश्न में मैंने आपको बताया था भाई कि जो टफनेस है, ये चीमड़पन, चीमड़पन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, टफनेस, टफनेस। तन्यता को क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी। तन्यता को क्या बोलते हैं भाई, डक्टिलिटी। तो जो आपकी टफनेस है, टफनेस क्या है, इंपैक्ट या झटके को सहन करती है। बारह नंबर वाले प्रश्न में एक्सप्लेन किया था। तो झटके सहन करने की क्षमता क्या कहलाती है भैया, चीमड़पन कहलाती है। अगला है, एक बेंट स्निप का प्रयोग क्यों किया जाता है। बेंट स्निप, बेंट स्निप देखो भाई, जो उसकी जाज होते हैं वो कुछ इस तरीके से रहते हैं, ठीक है, जो उसके जाज रहते हैं वो कुछ इस तरीके से बेंट रहते हैं। फिर से इसको बनाता हूं यार बढ़िया से, ठीक है, देखो इस तरीके से, ये देखो इस तरीके से, ये जो यहाँ पे क्या है, इसके जो जाज हैं ये बेंट रहते हैं, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, बेंट स्निप बोलते हैं। और इसका उपयोग वक्र रेखा के साथ एक चादर को काटना, यानी कि मान के चलो गोलाई में कोई चादर को काटना है तो उसके लिए जो है इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है भाई, बताइए जो स्निप का मटेरियल होता है वो क्या होता है, ठीक है, स्निप को और किस नाम से जानते हैं, तो स्निप को हम लोग सीयर भी कहते हैं, shear, also known as shear. ठीक है, इसका जो मटेरियल होगा ये क्या होगा, तो आप कहोगे इसका जो मटेरियल होता है ये क्या होती है, ये होती है drop forged, drop forged carbon steel की क्या होती है भैया, बनी होती है, कार्बन स्टील की जो है बनी होती है। अब जो इसके टी, इसके जो जाज होते हैं, जबड़े होते हैं, जो कटाई करते हैं, इसमें क्या दिया जाता है दोस्त, सीयर एंगल दिया जाता है। सत्तासी डिग्री भी सही है यार, लेकिन रेंज एक रखते हैं। इसका जो सीयर एंगल होता है दोस्त, सीयर एंगल ये कितना होता है, पचहत्तर से अस्सी डिग्री आपका होता है। ठीक है, आपसे एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि जो सीयर एंगल है वो क्यों दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, तो आप क्या कहोगे, जो सीयर एंगल है वो क्यों दिया जाता है, ताकि हमको कटाई करते समय कम फोर्स लगाना पड़े। तो आप क्या कहोगे, कटाई करते समय, कटाई करते समय करते समय कम बल लगाना पड़े, कम बल लगाना पड़े, इसलिए हम लोग क्या करते हैं भाई, सीयर जो एंगल है वो प्रोवाइड करते हैं। आगे बढ़ते हैं, उच्च सतह फिनिश किसके द्वारा प्राप्त की जाती है भाई बताओ, तो लैपिंग के द्वारा। उच्च सतह फिनिश किसके द्वारा प्राप्त की जाएगी मेरे भाई, देखना पड़ेगा भाई, उसके लिए नोटिफिकेशन देखिए एक ही दिन होगा कि अलग अलग दिन होगा, वो सारा कुछ नोटिफिकेशन है दोस्त, ठीक है। वही पुराना क्वेश्चन है, तो भैया नया क्वेश्चन राइटर थोड़ी है कि नया क्वेश्चन लिखेंगे। और दोस्त मैं वही पढ़ाता हूँ जो आपके एग्जाम में आने की संभावना है। और ITI लेवल के मैं आपको बता दूं दोस्त, दिल खोल के ले लेना, इसरो का एग्जाम छोड़ के जितने भी एग्जाम होते हैं सब वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके क्या करते हैं, छापते हैं, ठीक है। इसरो में कुछ क्वेश्चन रहते हैं प्रीवियस, लेकिन कुछ नए पैदा करता है इसरो, तो इसरो के एग्जाम में नए क्वेश्चन थोड़े से आते हैं। बाकी जितने भी लो लेवल के एग्जाम, आपका एनपीसीआईएल हो गया, sail हो गया, तरह तरह के डीआरडीओ के एग्जाम में यार पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन छापा, जो लोग एग्जाम दे के आए होंगे उनको पता होगा, ठीक है। तो भाई क्यों मैं नया क्वेश्चन अपने से बनाऊं, नया क्वेश्चन पैदा करूं और आपको दूं, तो अगर वो आपके एग्जाम में आना ही नहीं है। सिंपल समझो तो सब क्वेश्चन भैया वही रहते हैं। तो उच्च सतह फिनिश किसके द्वारा प्राप्त की जाती है, लैपिंग के द्वारा। किसके द्वारा प्राप्त की जाती है भैया, लैपिंग के द्वारा जो है प्राप्त की जाती है। तो बताइए जो लैपिंग अलाउंस है वो कितना होता है, Lapping allowance, lapping allowance, lapping allowance आपका कितना होता है बताइए। इसी के साथ साथ आप यहाँ पे जो हॉर्निंग अलाउंस है वो भी बताइए, हॉर्निंग अलाउंस बताइए, ठीक है। आपसे पूछा जाता है रीमिंग अलाउंस, ये भी बताइए, रीमिंग अलाउंस ये भी बताइए। बताइए भाई अगर किसी को पता है तो क्या होगा। लैपिंग अलाउंस आपका होता है 0.005 से 0.01 mm, ठीक है। हॉर्निंग अलाउंस आपका होता है 0.01 से 0.02 mm। रीमिंग अलाउंस होता है आपका प्लस माइनस 0.005 mm। तो तीनों भाई याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ट्विस्ट ड्रिल के लिप एंगल या कटिंग एज का एंगल कितना होता है भाई बताइए। और यहां पर आपसे सामान्य वाला पूछ रहा है, किसी भी तरह का स्पेशल जो है आपके लिए नहीं दिया है, किसी भी तरह का जो स्पेशल है वो ड्रिल का नाम लेके नहीं दिया है। तो बताइए क्या हो जाएगा। सामान्यतः भाई जो ट्विस्ट ड्रिल का एंगल होता है वो कितना होता है दोस्त, 118 डिग्री होता है। सेंटर ड्रिल जो होता है, सेंटर ड्रिल बताइए कितना होता है, सेंटर ड्रिल सेंट्रल ड्रिल के लिए जो एंगल होता है कितना होता है भाई, तो 120 डिग्री। अच्छा ये बताओ, अब तो सेंट्रल ड्रिल हो गया और ये सामान्यता हो गया, लेकिन लेकिन जो आपके मटेरियल होते हैं अलग अलग, उनकी सॉफ्टनेस या हार्डनेस, यानी कि मटेरियल हमारा सॉफ्ट है कि हार्ड है, उसके हिसाब से जो ट्विस्ट ड्रिल है उसका जो एंगल होता है दोस्त वो क्या होता है, अलग अलग होता है। जैसे कि मैं कहूं कि जो कटिंग एंगल है, कटिंग एंगल है वो कहां से कहां तक वेरी करता है, जो कटिंग एंगल, यही लिप एंगल या कटिंग एज का जो कोण है ट्विस्ट ड्रिल का, वो कहां से कहां तक वेरी करता है। कटिंग एंगल जो होता है कहां से कहां तक होता है, तो आप कहोगे 60 डिग्री से लेकर 150 डिग्री तक होता है। अब इसी में एक प्रश्न पूछता है कि जनरली कितना होता है, सामान्यतः कितना होता है, तो आप कहोगे सामान्यतः होता है 118 डिग्री। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है 60 डिग्री से अधिक माप वाले एज को फाइल करने के लिए किस प्रकार की रेती का प्रयोग किया जाता है। तो भाई मैंने आपको बताया था त्रिभुजाकार फाइल। क्यों? क्योंकि त्रिभुजाकार फाइल भाई कैसी होगी, इस तरीके से होगी। और इसके प्रत्येक कोण कितना होता है, इसका प्रत्येक कोण होता है दोस्त 60 डिग्री। प्रत्येक कोण इसका कितना होता है, 60 डिग्री होता है। तो वो 60 डिग्री का ये खुद है, तो क्या 60 डिग्री से कम अगर कोई खांचा है तो क्या ये उसकी फिनिशिंग कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। यानी कि जो खांचा 60 डिग्री से अधिक रहेगा ये उसी की फिनिशिंग कर पाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, सही होगा। अगला है टेपर टर्निंग के समय टेल स्टॉक की जो ऑफ सेटिंग है वो कैसे की जाती है भाई बताइए, कैसे की जाती है टेल स्टॉक की जो आप ऑफ सेटिंग है वो कैसे की जाती है। तो आप कहोगे टेल स्टॉक का जो स्पिंडल है उसको ऑफसेट करके। क्या होता है भैया, जो टेल स्टॉक का स्पिंडल है उसको ऑफसेट करके की जाती है, ठीक है। चलिए ये देखिए टेल स्टॉक का फिगर है, कुछ ऐसा होता है मेरे भाई। टेल स्टॉक का जो मटेरियल होता है वो कौन सा होता है, मटेरियल। यार ये बार बार जानते हो बार बार ब्लू पेन क्यों सेलेक्ट हो जा रहा है, क्योंकि जो ऐप वगैरह पूरी क्लास चलती है उसमें व्हाइट बैकग्राउंड रहता है, क्योंकि लड़कों को पीडीएफ देते हैं प्रिंट आउट वगैरह निकालने के लिए, तो उसमें क्या होता है कि ब्लू पेन या रेड पेन यही चलता है, इसी वजह से उसी की आदत पड़ी हुई है, ठीक है। चलिए तो इसमें बताइए इसका जो मटेरियल होता है वो कौन सा होता है, तो आप कहोगे कास्ट आयरन का बना होता है। अब देखो इसमें जो सेंटर लगा होता है भाई, इसमें सेंटर जो होता है, जो आपका आ, टेल स्टॉक है, इसमें जो सेंटर होता है वो कौन सा होता है, आप कहोगे डेड, डेड सेंटर।
डेड सेंटर। अब चाहे कोई भी सेंटर हो, चाहे डेड हो चाहे लाइव हो, इसका जो एंगल होता है दोस्तों वो कितना होता है, 60 डिग्री ज्यादातर मोस्टली। बाकी आप रखने को 90 भी रख सकते हो और 75 भी रख सकते हो। तो एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। अब देखो इसमें जो टेपर वगैरह दिया जाता है इसके सेंटर पर, ये कौन सा होता है भैया, मॉर्स टेपर। कौन सा होता है दोस्त, मॉर्स टेपर आपका होता है, ठीक है, मॉर्स टेपर आपका होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला देखिए, अगला है आपका न्यूमेरिकल। अगला क्या है दोस्त, अगला है आपका न्यूमेरिकल, ठीक है। चलिए इसमें क्या प्रश्न पूछा भाई, इसमें क्या पूछा कि टेपर टर्निंग के लिए टेल स्टॉक ऑफसेट विधि का उपयोग करते हैं। यानी कि आप टेपर टर्निंग तो कर रहे हो, जैसे कि आप जो आपका कंपाउंड रेस्ट है उसका भी उपयोग करते हो टेपर टर्निंग के लिए, ठीक है। टेपर टर्निंग अटैचमेंट का भी उपयोग करते हो आप टेपर टर्निंग के लिए। यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड, या इसी को क्या बोलते हैं, set over method, tail stock set over method भी इसको बोलते हैं। तो इसका उपयोग कर रहे हो आप। तो बताओ अनुसार एमएम में टेल स्टॉक का परिकलन करें। बिग डायामीटर आपका कितना है, 36 एमएम। जैसे मान के चलो भाई आप टेपर बना रहे हो इस तरीके से, तो बिग डायामीटर यानी कि जो ये बड़ा वाला डायामीटर है ये कितना है, 36 है। मतलब आपको इस तरह का टेपर बनाना है। जो स्मॉल डायामीटर है वो कितना है भाई, वो आपका 32 एमएम है। टेपर लेंथ जो है 125 है और टोटल लेंथ ऑफ जॉब कितना है, 250 है। तो सेट ओवर निकालने का फार्मूला क्या है, सेट ओवर या ऑफसेट निकालने का फार्मूला क्या है भाई, ऑफसेट या यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर जो लिखा है वही निकाल, ऑफसेट, ऑफसेट लिखा है, निकालने का फार्मूला क्या है भाई, टू, यहाँ पे क्या लिखोगे, D minus D, D minus D into L upon क्या हो जाएगा दोस्त, टू एल, ठीक है, D minus D into L upon two L, जहां पर ये आपकी एल क्या है, यहीं पे लिख लो, एल क्या है आपकी टेपर लेंथ है, यानी कि जितनी लंबाई में आपको टेपर काटना है, जितनी लंबाई में आपको क्या करना है दोस्त, टेपर काटना है, वो आपकी स्मॉल एल है। कैपिटल एल क्या है भैया, कैपिटल एल है टोटल लेंथ आपकी, टोटल लेंथ, ठीक है। और ये बड़ा वाला डायमीटर कैपिटल डी है और छोटा वाला डायमीटर आपका क्या है, स्मॉल डी है। यहीं पे रख दो, डी माइनस डी कितना आएगा, छत्तीस माइनस बत्तीस इंटू दो सौ पचास बट यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो इंटू एक सौ पच्चीस। तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस दूना कितना हो जाएगा, दो सौ पचास, ऊपर दो सौ पचास, ये कट जाएगा। छत्तीस में से बत्तीस गया कितना बचा भैया, चार एम एम। तो जो ऑफसेट आ जाएगा वो कितना आ जाएगा दोस्त, चार एम एम आ जाएगा। दो एम एम भाई आपका उत्तर गलत है, जो ऑफसेट आएगा यहाँ पर वो कितना आएगा, चार एम एम आपका आ जाएगा, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ा जाए अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है, मॉर्स टेपर को किस नंबर से उल्लिखित किया जाता है? तो आप कहोगे मॉर्स टेपर को जीरो से सात नंबर तक, जीरो से कहां तक भाई, जीरो से सात नंबर में क्या किया जाता है, उल्लिखित किया जाता है। और टोटल साइज कितने हो गए, आठ साइज हो गए। यही प्रश्न में दोस्त आपको फंसाता है, आपसे पूछता है कि जो मॉर्स टेपर है वो कितने साइज में पाया जाता है, कितने साइज में, तो आप कहते हो जीरो से सात, सात साइज में पाया जाता होगा। नहीं, अगर इसको काउंट करोगे तो जीरो वाला भी काउंट होता है। और then उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, टोटल साइज कितने हो गए देखो गिनो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। टोटल साइज कितने हो गए, टोटल साइज आपके हो गए आठ साइज। जीरो से सात नंबर भी मिलता है, लेकिन टोटल साइज कितने, आठ। इसका जो टेपर रेशियो होता है दोस्त वो कितना होता है, तो वो होता है वन इज टू ट्वेंटी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लेथ पर पीतल की टर्निंग के लिए जो स्पीड है दोस्त कितनी होनी चाहिए, सत्तर मीटर प्रति मिनट। लेथ पर पीतल की टर्निंग के लिए जो स्पीड है वो कितनी होनी चाहिए, एम टी वन से नहीं भैया, एम टी नहीं, एम टी वन से एम टी एट तक नहीं, एम टी जीरो से एम टी सेवन तक, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, जीरो से सात तक, जीरो से सात तक। मॉर्स टेपर क्या है भैया, जीरो से सात। साइज अगर आप कहो, साइज अगर आप टोटल आठ कहोगे तब मैं मान सकता हूं एम टी वन से आठ, लेकिन नंबर जो होते हैं वो जीरो से सात, ठीक है। चल, तो ये आपका है पीतल की टर्निंग के लिए जो कटिंग स्पीड है वो कितनी रखी जाती है मेरे भाई, कितनी रखी जाती है, तो आप कहोगे सत्तर, सत्तर मीटर प्रति मिनट आपकी जो है रखी जाती है, ठीक है। चलिए अब देखिए भाई यहाँ पर क्या है, कटिंग स्पीड निकालने का जो फार्मूला होता है वो आपका क्या होता है, कटिंग स्पीड का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, तो आप कहोगे v इक्वल टू होता है pi D N upon one thousand, ठीक है। और ये कटिंग स्पीड किसमें होना चाहिए, मीटर प्रति मिनट में। तो ये आपका क्या है भैया, ये आपका जो मीट्रिक सिस्टम वाला है वो फार्मूला है, यानी कि ये क्या है, कौन सा सिस्टम है, मैट्रिक। अगर आपसे यही कह दे ब्रिटिश सिस्टम में निकालना है तो ब्रिटिश सिस्टम में आप क्या करोगे, ब्रिटिश सिस्टम में फार्मूला बदल जाएगा। V इक्वल टू क्या होगा, V इक्वल टू होगा पाई डी एन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। ये क्या है, जो कटिंग स्पीड यहां पर आएगी वो किसमें आएगी दोस्त, वो आएगी आपकी फीट प्रति मिनट में, फीट प्रति मिनट में आएगी, ठीक है। और यहां पर ये जो किसमें है, ये आपका ब्रिटिश सिस्टम में है, किसमें है, ब्रिटिश सिस्टम में।
किसमें है? ब्रिटिश सिस्टम में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखो यहाँ पर क्या पूछा भाई, टाइम आपको निकालना है, जो आपका टर्निंग टाइम है वो आपको निकालना है। यहाँ सौ एम एम की लंबाई है, लंबाई कितनी है मेरे दोस्त? सौ एम एम की लंबाई के लिए 40 एम एम व्यास के एक मृदु इस्पात की छड़ के पास जो फीड है वो इतना है, 0.2 एम एम पर रिवॉल्यूशन है। जो आरपीएम है यानी कि जो एन है वो आपके पास कितना है, 100 आरपीएम है। तो एक ही बार में पूरा चक्कर काट करने के लिए यानी कि जो नंबर ऑफ कट है, नंबर ऑफ कट है वो आपके पास कितना है, एक है। नंबर ऑफ कट है कितना, लिखो, लिखा यहाँ पर एक ही बार में पूरा काटने के लिए। अपेक्षित टर्निंग टाइम जो आपको क्या निकालना है, टीटी निकालना है भाई। क्या निकालना है, टीटी। टीटी बनने के लिए क्या निकालना होगा दोस्त, टीटी निकालना होगा। तो आप क्या लिखोगे, कार्यखंड की लंबाई यानी कि लंबाई हो गई कार्यखंड की, गुणते क्या हो गई, कट की संख्या, क्या हो गई भाई, कट की संख्या बटे आपका क्या हो गया, आरपीएम इंटू क्या हो जाएगा, फीट। ये टर्निंग टाइम निकालने का दोस्त फार्मूला होता है। क्या होता है, टर्निंग टाइम निकालने का फार्मूला। तो अब यहाँ पे लंबाई कितनी है मेरे भाई, 100 है, 100 है इंटू क्या है, कट की संख्या एक है, आरपीएम आपका कितना है बट से 100 है, इंटू फीड कितना है, 0.2 है। तो ये 100 से ये 100 तो कट गया भैया, ठीक है, ये एक से एक का कोई मतलब नहीं है, एक हो गया, तो एक बटे आपको क्या हो गया, 0.2। तो इसको डिवाइड करोगे तो क्या लिख सकते हो, दस बटे दो, तो कितना आ गया, 5 मिनट। कितना आ गया मेरे दोस्त, 5 मिनट। देखो भाई इस तरह के प्रश्न आप तभी कर पाओगे जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर रहेंगे। और आप कोई भी क्लास देख रहे हो भाई तो आपके हाथ में जो है कॉपी पेन होना चाहिए। देखिए किसी बच्चे ने उत्तर नहीं दिया क्योंकि सब बस ऐसे वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। हम कहते हैं यार तीन साढ़े तीन घंटे का आपको आ, मतलब मैटर मिल रहा है अगर फिटर का। अभी मैथ की क्लास भी आगे चलेगी, इसी में अभी मैराथन में सौरभ सर आ, आ गए हैं, ठीक है। तो मेरे सौ क्वेश्चन के बाद उन्हीं की मैथ की जो क्लास है इसी में ऐड हो जाएगी, तो मैथ का रिवीजन भी आपका थोड़ा बहुत हो जाएगा उसमें, ठीक है। कुछ अच्छे अच्छे फार्मूले आपको बता देंगे, परसेंटेज वगैरह के अच्छे अच्छे सवाल उन्होंने रखे हुए हैं, तो वहां से थोड़ा सा अच्छे से आपको करा देंगे तो मैथ का भी। तो भाई मान के चलो पांच घंटे अगर आप यहाँ पे दे रहे हो मैराथन क्लास में दोस्त, एक पांच रुपए की कॉपी बना के जो फैक्ट आपको पता है उसकी कोई दिक्कत नहीं, जो नहीं पता उसको आप क्या कर सकते हो भाई, नोट कर सकते हो, सिंपल सी बात, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि बीएसडब्ल्यू तथा बीएसपी थ्रेड, भाई ये सब मैंने आपको बताया, शुरू में ही फैक्ट में बता दिया था कि ब्रिटिश स्टैंडर्ड विथवार्ड थ्रेड हो या ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप थ्रेड हो या ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन थ्रेड हो, इन सभी के एंगल कितने होते हैं, 55 डिग्री, 47.5 बीए थ्रेड और ये आपका मीट्रिक थ्रेड है और ये आपका एकमे थ्रेड है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है आपका किस बुश, किस बुश का प्रयोग, ये देखो sail बोकारो स्टील प्लांट 2016 में ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। किस बुश का प्रयोग लिंक तथा ऑयल इंजन की कनेक्टिंग रॉड में छोटे सिरे पर करते हैं जहां पर रेडियल लोड होता है? तो भाई वहां पर क्या करते हैं, फ्लोटिंग बुश का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं भाई, फ्लोटिंग बुश का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि जब स्टील को भट्टी में गर्म किया जाता है और फिर सामान्य तापमान पर हवा में ठंडा किया जाता है तो वह कौन सी प्रक्रिया होती है? देखो भाई मेरे भाई, जहां पर आपसे कहे हवा में ठंडा कर रहे हो तो वो देखो ये सभी क्या है, आपकी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है, ठीक है, हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है। एनीलिंग से आपसे क्या प्रश्न बनता है, एनीलिंग से क्या प्रश्न बनता है भाई, एनीलिंग से प्रश्न बनता है कि आप क्या कर रहे हो, इसमें जब उच्च क्रांतिक तापमान के ऊपर गर्म करते हो तो देन इस उसको भट्टी में ही, जो भी आपका वर्क पीस है उसको भट्टी में ही धीरे धीरे या तो ठंडा करते हो या तो राख या रेत में दबा देते हो ठंडा होने के लिए। यानी कि जो आपका वर्क पीस है उसको कैसे ठंडा करते हो, बहुत धीरे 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 क्या करते हैं भाई, ठंडा करते हैं। इस टेम्परिंग में क्या करते हैं, टेम्परिंग में भी धीरे ठंडा करते हैं। हार्डनिंग में क्या करते हैं, क्वेंचिंग करते हैं, क्वेंचिंग यानी कि समन करते हैं, यानी कि बहुत तेजी से ठंडा करते हैं, किसी पानी या किसी ऑयल में डालकर क्या कर देते हैं भाई, बहुत तेजी से ठंडा कर देते हैं। और क्वेंचिंग जो प्रोसेस है उसके बाद हमारा कौन सा स्ट्रक्चर बनता है, तो आप कहोगे मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर बनता है। कौन सा स्ट्रक्चर बनता है मेरे दोस्त, मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर जो है आपका बनता है। और नॉर्मलाइजिंग में क्या करते हो भैया, हवा में ठंडा करते हो। और यही तो आपसे पूछा कि हवा में ठंडा कर रहे हैं सामान्य तापमान पर हवा में, तो यही आपका क्या है, नॉर्मलाइजिंग है। अगला है एक ब्रेजिंग जो ज्वाइंट होता है, एक ब्रेज ज्वाइंट, यानी कि एक ब्रेजिंग ज्वाइंट होता है, वो क्या होता है बताओ, शोल्डर ज्वाइंट से कमजोर होता है? आप कहोगे नहीं भाई, शोल्डर से तो मजबूत होता है, तो शोल्डर ज्वाइंट से मजबूत है, ये भी सही है। वेल्डर ज्वाइंट से मजबूत होता है क्या बताओ, कोई भी ब्रेजिंग जो ज्वाइंट है वो वेल्डिंग ज्वाइंट से मजबूत होता है क्या? आप कहोगे नहीं, ये भी गलत है। सिल्वर सोल्डर ज्वाइंट से कमजोर, तो भाई ये वाला उत्तर सही है कि जो आपका ब्रेजिंग ज्वाइंट होता है वो शोल्डर ज्वाइंट से क्या होता है, मजबूत होता है, ठीक है। और जो ब्रेजिंग है वो किस तापमान पर की जाती है, तो आप कहोगे 450 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। रेंज पूछे तो आप कहोगे 450 से 870 डिग्री सेंटीग्रेड पर की जाती है। अब देखो मेरे भाई, जो ब्रेजिंग है, ब्रेजिंग में आपका कौन सा सोल्डर उपयोग किया जाता है, आप कहोगे हार्ड सोल्डर का उपयोग किया जाता है। और हार्ड सोल्डर किसका मिश्रण होता है दोस्त, कॉपर एंड जिंक का क्या होता है, मिश्रण होता है।
किसका मिक्सचर होता है? कॉपर एंड जिंक का मिक्सचर होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बीआईएस के अनुसार कुल कितने होल बनते हैं? बताओ भाई, जिसका इसको उत्तर पता है बताइए। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है और इतना टेक्निकल प्रश्न है दोस्त कि जिसको इसके बारे में रट्टा मारे हो तो ठीक है, लेकिन अगर अच्छे से जो पढ़ा रहेगा टेक्निकली वही क्या कर पाएगा, वही इस प्रश्न का उत्तर दे पाएगा। तो बताइए भाई, आपके यहाँ बारिश वारिश हो रही है कि नहीं? ठीक है, चौदह प्रश्न दोस्त हमारे और बचे हैं, देन उसके बाद मैं सौरभ सर को बुला दूंगा, वो आपके मैथ के जो sail और NPCIL की परीक्षा है उसके लिए मैथ के महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है आपके करा रहे होंगे। ठीक है, चलिए तो थोड़ा सा मैथ वगैरह भी अगर आप देखना चाहते हैं तो मैथ वगैरह भी आप दोस्त देख सकते हैं। ठीक है, चलिए शुभो दास का उत्तर है सी 450, सही है। अनमोल, अनमोल बेलदार का उत्तर भी सही है 450, बिल्कुल सही है भाई। ठीक है, चलिए बहुत शानदार। संजय एलपी आदित्य प्रसाद सभी का उत्तर सही है 450। तो देखो भाई बीआईएस के अनुसार जो कुल होल बनते हैं वो कितने बनते हैं? 450। कहां से आया? तो भाई देखो जो टॉलरेंस ग्रेड होती है, टॉलरेंस ग्रेड अभी प्रश्न के किसी ना किसी प्रश्न के शुरुआत में ही बताया था कि टोटल जो बीआईएस के अनुसार टॉलरेंस ग्रेड होती है वो कितनी होती है? 18। और जो फंडामेंटल डेविएशन होते हैं, जो फंडामेंटल आपके डेविएशन होते हैं, फंडामेंटल डेविएशन कितने होते हैं? 25। तो ये एक, एक टॉलरेंस ग्रेड पर 25 अलग अलग जो डेविएशन है दिए जा सकते हैं। ठीक है, तो ये आप क्या कहोगे, 25 गुणते 18, यहीं से आया 450, तो यही आपका क्या हो जाएगा भाई 450। अगला है आपका जब केवल पुली के हब में ग्रूव बना हो, ठीक है, तो फिट की को क्या कहते हैं बताइए। यानी कि मान के चलो इस तरीके से आपकी शाफ्ट है, शाफ्ट में आप जो है किसी भी तरह का कीवे काटो ही मत, बस यहां पर क्या करो भाई, यहां पर क्या करो, जो पुली लगा रहे हो, जो पुली लगा रहे हो आप उसी में सिर्फ और सिर्फ क्या करो, उसी में सिर्फ और सिर्फ क्या करो, मान के चलो ये हालो सैडल की मैं बना दे रहा हूं, ठीक है भाई, ये हालो सैडल की है। तो शाफ्ट में आप किसी भी तरह कटिंग मत करो, आप सिर्फ और सिर्फ पुली में जो है, जो है बना दो, तो उसको क्या बोलते हैं, सैडल की। जबकि क्या होती है भाई, एक जो संग की होती है, इसमें क्या होती है, देखो मान के चलो ये आपकी शाफ्ट है, तो ये दोनों में आपका क्या होता है, दोनों में आपका कीवे काटा जाता है, शाफ्ट में भी और पुली के हब में भी। ठीक है, चलिए राम राम भाई मेरे दोस्त, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। चलिए तो यहाँ पर सैडल की हो जाएगा, देखो ये है कुछ की है, स्क्वायर की हो गई, ये रेक्टेंगुलर की हो गई, जीब हेड की हो गई, प्लेन हो गई। चलो भाई कुछ आपको जो रेशियो है ये भी बता देता हूं। देखो सबसे पहले आपसे कहता है प्लेन टेपर की, प्लेन टेपर की का जो टेपर होता है वो कितना होता है, वन इज टू हंड्रेड, ठीक है। जो आपकी राउंड टेपर की होती है, राउंड टेपर की, उसका टेपर कितना होता है, वन इज टू फिफ्टी। अगला है आपका जो जिब हेड की है, ठीक है दोस्त, मैं आपको बता दे रहा हूं, हालांकि काफी लोग पढ़ना नहीं चाहते, बस उनको प्रश्न उत्तर चाहिए, लेकिन जो पढ़ना चाहता है दोस्त उसके लिए बता देता हूं। जिब हेड की का जो रेशियो होता है कितना होता है, वन इज टू हंड्रेड, ठीक है भाई। तो ये सभी आप ध्यान रखेंगे। सर इसको मैं नॉन टेक है पूरा, ठीक है मेरे भाई, सिलेबस देख लो एक बार, देन उसके बाद हम लोग आप यहाँ पे नॉन टेक पढ़ेंगे, पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है उसके डिसाइड करिए, पहले सिलेबस देख थोड़ा सा क्या करिए, डिसाइड करिए, ठीक है। नॉन टेक अभी हमारी ये सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन है ये फिटर के, देन इसके बाद आपकी मैथ की जो क्वेश्चन है वो कराए जाएंगे इसी क्लास, ठीक है। चलिए, तो कंपन से बचाने के लिए किस वाशर का उपयोग किया जाता है, तो भाई कंपन से बचाने के लिए स्प्रिंग वाशर का प्रयोग किया जाता है। ये कुछ इस तरीके का होता है दोस्त, इसका एक सिरा ऊपर की ओर इस तरीके से और एक सिरा नीचे की ओर, तो देखो एक स्प्रिंग तरह इस तरह बन जाता है। और इसका जो बाह्य बाहरी व्यास होता है, बाहरी व्यास यानी कि जो आउटर डायामीटर होता है वो कितना होता है, 1.8 डी। देखो यहाँ पे बीच में कुछ ना कुछ व्यास रहेगा ना बोल्ट के लगने के लिए। बाहरी व्यास कितना होता है भाई, बाहरी व्यास आपका होता है 1.8 डी, ठीक है। चलिए कितना होता है, 1.8 डी। भाई तेजी से बारिश हमारे यहाँ शुरू हो चुकी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस्पात के लिए जो लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर होता है, निम्न क्रांतिक बिंदु होता है, लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर होता है, वो कितना होता है भाई, तो आप क्या बताएंगे, 723 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है भाई। चलिए थोड़ा तेजी से पढ़ते हैं, यहाँ पर समझाने के लिए कुछ है नहीं। स्टील का दोस्तों देखो जो कठोरतम अवयव होता है वो क्या होता है, सीमेंटाइट होता है। सीमेंटाइट में क्या होता है भाई, सिक्स, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत तक कार्बन हो सकता है, ठीक है। तो सबसे कठोरतम अवयव भाई वही तो आप जानते हो कि जिसमें कार्बन की मात्रा ज्यादा होगी वही क्या होगा, सबसे कठोर होगा। तो सीमेंटाइट में क्या होता है, सीमेंटाइट में क्या होता है दोस्त, जो कार्बन है वो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत तक होता है। तो यही क्या होता है, स्टील का कठोरतम अवयव आपका होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का उपयोग स्टील की संरचना को परिष्कृत करने के लिए, मैंने अभी आपको बताया भाई, अगर आपका क्या है स्टील स्ट्रक्चर को क्या करना है, रिफाइन करना है, स्टील स्ट्रक्चर, स्टील स्ट्रक्चर को क्या करना है, रिफाइन करना है। तो उसके लिए आप क्या करते हो, नॉर्मलाइजिंग करते हो, क्या करते हो भैया? नॉर्मलाइजिंग करते हो। तो इसमें आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है आपका अट्ठारह आठ स्टेनलेस में, स्टेनलेस स्टील में क्या होता है, बताइए भाई। जो अट्ठारह आठ आपकी स्टेनलेस स्टील है उसमें आपका क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, बताइए। ठीक है, तो आप क्या बताओगे? अट्ठारह प्रतिशत क्या होगा टंगस्टन और आठ प्रतिशत क्या हो जाएगा भैया? आठ प्रतिशत क्या हो जाएगा? हाँ भाई बिल्कुल बिल्कुल, दो चार मिनट का ब्रेक दे देंगे, pdf वगैरह लगेगी मैथ की, देन उसके बाद अभी तो लाइट भी चली गई है यार, बड़ी टेंशन हो जाती है, लाइट चली जाती है। ठीक है, तो pdf वगैरह चलेगी आपकी मैथ की तो लगेगी, तब तक आप अपना जो है पानी वानी पी लीजिएगा, फिर उसके बाद मैथ की क्लास लीजिएगा। ठीक है, चलिए तो ये वाला आपका हो जाएगा। अगला है आपका पिग आयरन, आयरन को गलाकर जो राट आयरन है वो किस भट्टी में, यानी कि आपसे पूछ रहा है कि जो रॉट आयरन है दोस्त वो किस भट्टी में, तो ऑलरेडी मैं आपको चुका हूँ पुडिंग फर्नेस नहीं होता, इसको क्या बोलते हैं भाई, पुडिंग भी कहीं कहीं लिखा हो सकता है, ये पुडलिंग है। पुडलिंग फर्नेस में क्या होता है भाई, रॉट आयरन बनाया जाता है। अगला है आपका हाई स्पीड स्टील में कौन सी धातुएं मिलाई जाती है, मैंने अभी आपको बताया भाई जो अट्ठारह चार एक आपकी स्टील होती है इसमें कौन कौन सी धातु होती है, एक प्रतिशत वेनेडियम, चार प्रतिशत क्रोमियम और अठारह प्रतिशत क्या होती है दोस्त, टंगस्टन। यानी कि उपरोक्त सभी, ये सभी आपके क्या हो जाएंगे, सही उत्तर आपके हो जाएंगे। ठीक है, चलिए क्या चैनल पे डाल दें मेरे भैया, चैनल पे डाल दीजिए महोदय, चैनल पे डाल दीजिए, क्या चैनल पे डाल दें, क्या अपलोड कर दें मेरे भाई, यही बता दो कम से कम क्या अपलोड कर दें। ठीक है, चलिए उपरोक्त सभी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका पिटवा लोहे में कार्बन की मात्रा भाई बहुत कम होती है, आपको पता है जो पिटवा लोहा होता है यानी कि जो आपका रोट आयरन होता है उसमें लोहा कितना होता है, 99.99% तक। ठीक है, तो कार्बन बहुत कम होता है दोस्त, ऑप्शन नंबर सी होगा 0.02% से 0.03% तक आपका क्या होता है, कार्बन होता है। ठीक है, ये अपलोड रहेगी भाई, ये यूट्यूब पर अपलोड रहेगी, जैसे कि लाइव क्लास खत्म हो जाएगी तो कुछ देर बाद ये यूट्यूब पे अपलोड हो जाएगी, फिर आप इसको चाहे जितनी बार देखिए चाहे कभी भी देखिए, ये हमेशा यूट्यूब पे पड़ी रहेगी। ठीक है, चलिए डाटा खत्म हो गया भाई, कोई दिक्कत नहीं, आप बाद में देख लेना भाई और क्या बताएं। ठीक है, चलिए नहीं भाई ITI इंस्ट्रक्टर तो प्रिपेयर नहीं कराते, लेकिन हम ट्रेड पूरा कंप्लीट कराते हैं। ठीक है, मास्टर कोर्स हम कराते हैं सभी ट्रेड का, जैसे कि फिटर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, टर्नर हो गया। ठीक है, तो फिर चाहे आप इंस्ट्रक्टर की तैयारी करो, जहां भी आपका ट्रेड पूछा जाएगा वो हम पूरा पढ़ाते हैं दोस्त। ऐप पर क्लासेस चलती हैं थियरी की, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगला है आपका, बताइए निम्नलिखित में से कौन सी धातुओं की एक भौतिक विशेषता है।
तो बताओ भाई, जो प्रत्यास्थता है ये तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी है, यांत्रिक आपकी जो है क्या, यांत्रिक आपकी आ, यांत्रिक गुण है। जो क्रीप है ये भी यांत्रिक गुण है, जो भंगुरता है यानी कि ब्रिटलनेस है ये भी क्या है, यांत्रिक गुण है। जो मैकेनिकल प्रॉपर्टी है, जो आपकी फिजिकल प्रॉपर्टी है वो कौन सी है भाई, डेंसिटी है। अगला है आपका एक क्रॉस पिन हैमर का जो पिन होता है वो क्या होता है भाई, क्रॉस पिन हैमर का जो क्या होता है, हैंडल से क्या होता है, कोणीय डायरेक्शन में होता है। क्या होता है भाई बताइए, जो हैंडल से होता है वो कैसा होता है दोस्त, हैंडल से क्या होता है, हैंडल से तिरछा, यानी कि मान के चलो सिंपल सा इस तरीके से है, ये हैंडल से तिरछा यानी कि क्रॉस पिन ऐसा रहेगा, ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा। तो ये देखो ये क्रॉस पिन हैमर होता है कुछ इस तरीके का, ठीक है भाई। क्लास अपलोड, भाई क्लास तो क्लास अपलोड हो जाएगी भाई, ये जो क्लास आपकी हो रही है ये क्लास यूट्यूब पर अपलोड रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सीसा निम्न एस से निकाला जाता है भाई, ये आप पहले पढ़ चुके हो गैलेना, और ये भी प्रश्न जो है sail राउरकेला स्टील प्लांट की भर्ती परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दो मेटिंग पार्ट के बीच गैप कैसे मापते हो भाई बताइए, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, बस एक दो प्रश्न और बचे हैं, ठीक है। देन इसके बाद देखते हैं, सौरभ सर को बुलाते हैं। बताइए भाई, दो मेटिंग पार्ट जो होते हैं, दो मेटिंग पार्ट्स होते हैं, उसके बीच को गैप किस गैप किससे मापते हैं, फिलर गेज से मापते हैं, फिलर गेज से मापते हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़े दोस्त, आगे बढ़े। तो ये आपका देखिए फिलर गेज है, अलग अलग तरह की पत्तियां होती हैं, अलग अलग तरह की जो क्या होती हैं पत्तियां होती हैं इसमें, और इसी से आप गैप मेजर करते हो। अगला है और लास्ट प्रश्न है हमारा दोस्त, इसके बाद सौरभ सर आपको आ जाएंगे और मैथ की क्लास जो है वो आपको कराएंगे, महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला वो भी कराएंगे, एक रिवीजन के तौर पर आपकी ये क्लास रहेगी, ठीक है। तो कास्ट आयरन और स्टील पाइप कैसे बनाए जाते हैं भाई, तो ट्रू सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग के द्वारा बनाए जाते हैं, यानी कि सिंपल सा कैसी कैसे बनाए जाते हैं भाई, सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग से। यानी कि जैसे कि आप मेटल पिघलाते हो, फिर किसी ऐसे वेसल में डालते हो जो बहुत तेजी से घूम रहा है, तो बहुत तेजी से बाहर की तरफ क्या बलता है, सेंट्रीफ्यूगल बल लगता है, जिससे जो पिघला हुआ मेटल है वो चारों ओर क्या होता है, जमा हो जाता है, और वही कास्टिंग आपकी हो जाती है। तो ये क्या होती है भाई, आपकी सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है भाई। चलिए, तो ये फिटर वाला सेक्शन जो है दोस्त आपका क्या होता है, कंप्लीट होता है।
फिटर वाला जो सेक्शन है वो आपका क्या होता है, यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब जैसा कि आपको पता है, चाहे sail की परीक्षा हो चाहे NPCIL की परीक्षा हो, वहां पर आपसे क्या पूछे जाते हैं भाई, वहां पर आपसे कुछ मैथ के भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सौरभ सबको आप लोग जानते भी होंगे, बेहतरीन तरीके से मैथ अभी आपको पढ़ाएंगे वो, जो भी आपका, जैसे कि आप टेक्निकल छात्र हैं, हो सकता है आपको कुछ चीजें मैथ में ना आती हो तो बेसिक से वो समझाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए सेपर प्लेनर को समझा देंगे भैया। अब इस वीडियो में तो दोस्तों संभव नहीं है सेपर प्लेनर को विस्तार से समझाना, क्योंकि मैराथन क्लास है, एक रिवीजन क्लास है, उसके लिए एक अलग से क्लास लाएंगे दोस्तों और समझा देंगे जरूर, ठीक है। चलिए चलिए भाई, तो अब सौरभ सर की तरफ हम लोग मूव करते हैं और वो आपको मैथ की जो क्लास है वो मैथ की क्लास आपको कराएंगे।
हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सभी का स्वागत करता हूं आपके परिवार Career Update By Engineer में। तो यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने मैथ के जो क्वेश्चन है, ठीक है, जो हमारे मैथ के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ बेसिक क्वेश्चन है, इनके बारे में हम लोग यहाँ से आज देखेंगे। तो इसमें हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है, इसके बारे में हम लोग यहाँ से चर्चा करते हैं कि जो सबसे पहला क्वेश्चन है इसके बारे में सभी लोग आंसर देंगे कि यहाँ पे क्या है हमारा 0.1, यहाँ पे क्या है 0.1 का होल स्क्वायर है, और ये हमारा क्या है यहाँ पे कि अंडर रूट के अंदर हमारा क्या है 0.01 और 21। उसके बाद हमारा क्या है अंडर रूट 0.0004 में सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है कि सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे क्या होगी। आप सभी लोगों को यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या बतानी है। सभी लोग यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या बताएंगे जल्दी से कि सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे क्या होगी।
ठीक है, यहाँ पे आंसर जो है आ रहा है सी नंबर की जीरो पॉइंट ट्वेल्व। हाँ, यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा ये हमारा क्या होगा, सी नंबर होगा जीरो पॉइंट ट्वेल्व। इसको हम क्या है कि सॉल्व करके देख लेते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम लोग यहाँ पे सॉल्व करके देख लेते हैं। हमारा यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे हमारा दिया है zero point zero zero point one का होल स्क्वायर दिया हुआ है। इसके बाद हमारा क्या दिया हुआ है, under root zero point zero one two one. इसके बाद हमारा क्या है कि जीरो पॉइंट वन टू है और अंडर रूट के अंदर हमारा दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर। तो इसका अगर हम लोग स्क्वायर करते हैं तो हमारा कितना होता है, ये यहाँ पे सभी को पता ही होगा कि इसका स्क्वायर हम लोग करते हैं तो होता है यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो वन। कितना होता है, जीरो पॉइंट जीरो वन। क्योंकि हमारी क्या है, कोई भी जो नंबर होता है वो हमारा क्या है, अगर इस प्रकार से है जीरो पॉइंट वन का होल स्क्वायर है तो यहाँ पे बाहर कितना जीरो आता है, दशमलव के बाद हमारा दो अंक आता है। कितना अंक आ जाता है, दो अंक। लेकिन अगर यहीं पे अगर हमारा जीरो पॉइंट जीरो वन का होल स्क्वायर होता है तो कितना आता है कि यहाँ पे फिर हमारा आता है चार अंक। कितना आता है कि यहाँ से फिर हमारा आता है चार अंक, ठीक है। तो ये होता है, कुछ बेसिक चीजें होती हैं, आप सभी को जो है पता होगा। तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं कि हमारा क्या है कि हमारा हो गया। इसके बाद अंडर रूट के अंदर यहाँ पे कितना है कि चार है, तो यहाँ से हमारा कितना आएगा कि हमारे दो अंक बाहर लाने हैं। कितने अंक हमारे बाहर आएंगे, यहाँ पे जैसे हमारे चार है तो बाहर हमारे कितने थे, दो थे, तो यहाँ पे हम लोग कितना लेके आएंगे बाहर, बाहर हमें दो लाने हैं। तो हम लोग क्या कर देते हैं जीरो पॉइंट इलेवन, और ये हमारा क्या है कि जीरो पॉइंट ट्वेल्व है। इसके बाद यहाँ पे हम लोग लाएंगे तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, दो अंक जो है हमें यहाँ पे बाहर लाने हैं, तो दो अंक हम लोग बाहर लाएंगे तो हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे दो है तो हो जाएगा यहाँ से हमारा जीरो पॉइंट जीरो टू। तो यहाँ पे हमारा जो सबसे बड़ा नंबर होगा ये हमारा यहाँ से क्या होगा कि जीरो पॉइंट ट्वेल्व जो होगा ये हमारा सबसे बड़ा नंबर होगा, है ना। सबसे बड़ा नंबर हमारा क्या होगा कि जीरो पॉइंट ट्वेल्व है जो हमारा, ये हमारा सबसे बड़ा नंबर होगा। इस तरह से जो है हम इसे सॉल्व करते हैं। आगे हम लोग देखते हैं जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न में से सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे कौन होगी। ये जो यहाँ पे आपको दिया गया है इनमें से सबसे बड़ी संख्या बतानी है, ठीक है। इसे एक सेकंड थोड़ा सा सही कर देते हैं। इसमें आप सभी को क्या है सबसे बड़ी संख्या बतानी है, जो कि यहाँ पे हमारा क्या होगा, यहाँ पे हमारा क्या है कि थ्री की पावर है वन बाई थ्री के सिक्स है। इसके बाद यहाँ पे भी हमारा क्या है कि टू की पावर वन बाई टू है और उसकी होल पावर सिक्स है। इसके बाद यहाँ पे हमारा क्या है, ये जो वन है, ठीक है, वन दिया हुआ है। इसके बाद क्या दिया है, सिक्स की पावर वन बाई सिक्स का होल सिक्स, ठीक है, ये पावर यहाँ पे दी गई है। इसके बारे में आप सभी को यहाँ पे बताना है कि क्या होगा आंसर, ठीक है।
ये हमारा इस तरह से सोल्यूशन है, इसका हमें यहाँ पे आंसर बताना है। इसे हम लोग किस तरह से सॉल्व करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे क्या है कि इनका मल्टीप्लाई हो जाता है, किनका जो यहाँ पे घात होती है, अगर ये गुणा में तो इसका क्या हो जाता है, यहाँ पे मल्टीप्लाई हम लोग कर देते हैं इस तरह से। इसका क्या हो जाएगा, one by two into six हो जाएगा, इसका वन हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स की power one by six into six हो जाएगा। तो ये हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ये जो हमारा है इससे दो बार कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा जो है इससे थ्री बार कैंसिल हो जाएगा और ये हमारा इससे पूरा कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से जो आपका निकल के आएगा, ये क्या निकल के आएगा, थ्री की पावर टू निकल के आएगा, टू की पावर थ्री निकल के आएगा, यहाँ पे वन आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, सिक्स आ जाएगा। इसमें से आपको क्या करना है, सबसे बड़ी संख्या बतानी है कि भाई क्या होगी, सबसे बड़ी संख्या जो है हमारे पास वो क्या होगी। यहाँ पे, यहाँ पे हमारा जो आ जाएगा थ्री का होल स्क्वायर करेंगे नाइन होगा, यहाँ पे कितना होगा, टू का क्यूब करेंगे हमारे पास एट होगा, ये हमारा वन हो जाएगा और सिक्स। तो सबसे बड़ी संख्या हमारे पास क्या आएगी यहाँ पे निकल के, हाँ सबसे बड़ी संख्या जो हमारे पास ये नाइन आया है, लेकिन आया कहाँ से हमारा, ये हमारा यहाँ से आया है, जो कि हमारा क्या है कि ऑप्शन में दिया गया है डी नंबर। यहाँ पे ऑप्शन में क्या दिया गया है, डी नंबर, यानी कि ठीक है थ्री की पावर वन बाई थ्री का होल सिक्स जो यहाँ पे दिया है, ये हमारी सबसे बड़ी संख्या होगी। क्या होगी हमारी, ये हमारी यहाँ से होगी सबसे बड़ी संख्या, ठीक है। तो आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि यदि कोई संख्या 31 से उतनी बड़ी है जितना वह 75 से छोटी है, यानी कि हमारे पास क्या बोल रहा है यहाँ पे, यहाँ से हमसे बोल रहा है कि <clears throat> यहाँ से हमारा क्या बोल रहा है, यदि कोई संख्या 31 से उतनी बड़ी है जितनी वह पचहत्तर से क्या है छोटी है, यानी कि क्या है कोई संख्या है जो हमारी 31 से उतनी बड़ी है जितना क्या है कि 75 से वह छोटी है। इस तरह से हमें बोला है कि ये क्या है कि जो संख्या है इकतीस से बड़ी, यानी कि इकतीस में हम लोग कुछ प्लस करेंगे तो वो संख्या और पचहत्तर में कुछ माइनस करेंगे, तो ये हमारा यहाँ से बोल रहा है। तो इसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे हम लोग इसे सॉल्व कर लेते हैं, x को हम लोग इधर ले आते हैं, हमारा हो जाएगा टू एक्स, और इकतीस को हम लोग उधर पक्षांतर कर देते हैं, तो ये हमारा कितना हो जाएगा इकतीस, ठीक है। इसको हम लोग माइनस करेंगे तो हमारा कितना आएगा टू एक्स कितना आएगा, फाइव में एक जाएगा बचेगा फोर, और सात में हमारा तीन जाएगा, हमारे पास कितना बचेगा यहाँ पे चार। तो x इक्वल टू हमारा यहाँ से क्या आ जाता है, x इक्वल टू हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है बाईस। कितना आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे जो आ जाता है हमारे पास बाईस आ जाता है, आंसर कितना आ जाता है हमारे पास बाईस। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमारा क्या आ गया बाईस आ गया। अब हमें वो संख्या मिलेगी कैसे कि इकतीस हमने इसको माना था, ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कर देंगे कि भाई इकतीस प्लस बाईस, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, तिरपन एक संख्या हो जाएगी। और अगर हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे कि ये हमारा जो यहाँ से संख्या निकल के आ जाएगा, तिरपन जो है यहाँ से आ जाता है, जो हमारा ये क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तिरपन जो हमारा निकल के आ जाता है, ये हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से, ये हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम क्या करेंगे, इसे हम लोग मान लेते हैं, ठीक है ना। यहाँ से हम लोग इसे मान के करते हैं कि इकतीस जो है हमारा, इकतीस में हमने कुछ ऐड किया तो वो हमारा क्या हो गया, एक्स हो गया, ठीक है। हम्म आगे हम लोग यहाँ पे करते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि पांच अंकों वाली सबसे छोटी संख्या जो चार सौ छिहत्तर से पूर्णतया विभाजित हो, ये आपको यहाँ पे बतानी है। तो ऐसे क्वेश्चंस हम लोग कैसे करते हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं कि भाई क्या बोला है कि पांच अंकों वाली सबसे छोटी संख्या। तो पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है कि पांच अंकों की सबसे छोटी जो हमारे पास संख्या हो जाती है ये हो जाती है, ठीक है, कितना, दस हजार। इसमें हमें क्या है कि क्या करना है कि सबसे छोटी संख्या जो इतने से डिवाइड हो, चार सौ छिहत्तर से डिवाइड हो, तो हम लोग सबसे पहले क्या कर देते हैं यहाँ पे कि इसमें हम लोग भाग देते हैं, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे समझते हुए चलेंगे कि हम लोग यहाँ पे भाग देंगे। इसमें जब हम लोग भाग देते हैं चार सौ छिहत्तर का, कितने का, चार सौ छिहत्तर का, तो सबसे पहले जो हमारा यहाँ पे जाएगा, हमारा दो बार यहाँ पे भाग जाता है कि कितना हो जाएगा, छह दूनी बारह हो जाएगा, यहाँ से दो हो जाएगा और सात दुनाई चौदह और एक तेरह हो जाएगा, यहाँ से तीन, चार दुनाई आठ, एक और नौ, कितना आ जाएगा यहाँ से हमारे पास, यहाँ से हमारे पास आ जाता है नौ सौ बत्तीस। कितना आ जाता है, नौ सौ बत्तीस, ठीक है। चौदह यहाँ से एक हो जाएगा हमारे पास, पंद्रह हो जाएगा, यानी कि नौ सौ बावन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमारे पास हो जाएगा नौ सौ बावन, ठीक है। इसमें हम लोग माइनस करते हैं, दस में दो जाता है आठ हो गया, नौ में से पांच गया हमारे पास चार हो गया, ये हमारे पास यहाँ पे इस तरह से बच जाता है। आगे से हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जीरो ले लेते हैं। इसके बाद हमारा यहाँ से क्या जाएगा, एक ही बार जाएगा भाग, कितनी बार जाएगा, एक बार। यहाँ से हम लोग माइनस करते हैं, दस में छह जाता है हमारा चार बचा, सात में सात गया हमारा जीरो। तो उसके बाद हमें क्या करना होता है यहाँ पे कि ये जो हमारा यहाँ पे शेषफल बच जाता है, इसके आगे तो अब हमारा इससे भाग नहीं जाएगा, तो ये जो हमारा शेषफल यहाँ पे बच जाता है, क्या होता है, ये जो हमारा यहाँ पे शेषफल हमारा बच जाता है, तो इसी को हम लोग यहाँ से क्या कर लेते हैं कि ये जो हमारे पास शेषफल होता है इसको हम लोग इस पे से घटा देंगे। किसमें से, ये जो हमारा जहां से हम लोग क्या दे रहे हैं कि जो हमारा यहाँ से भाजक है इस पे हम लोग क्या करते हैं, चार सौ छिहत्तर में से चार माइनस कर देते हैं, तो हमारे पास कितना आ गया, चार सौ बहत्तर। अब ये जो हमारे पास संख्या आती है तो इस संख्या को हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा ये भाज्य है इस पे हम लोग जोड़ देते हैं, ठीक है। ये जो संख्या है इसे हम लोग क्या करते हैं, जो हमने मानी थी पांच अंकों की जो हमारी क्या थी सबसे छोटी संख्या, इसमें हम लोग इसे ऐड कर देंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हम लोग इसे प्लस कर देंगे, तो यानी हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, कि दस हजार चार सौ बहत्तर जो होगा वो हमारी चार सौ छिहत्तर से पूरी तरह विभाजित होगी। इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप लोग इसी तरह करेंगे कि अगर बोल देता है कि कोई भी छोटी संख्या है जो पांच अंकों से हो या कितने भी अंकों से और वो इससे विभाजित है, तो हम क्या करते हैं वो संख्या मान लेते हैं या छोटी बोल लेता है बड़ी उसको मान लेते हैं। उसके बाद हम डिवाइड करते जाते हैं जब तक कि है क्या है हमारा डिवाइड होता रहता है। उसके बाद क्या है कि जब हमारा नहीं डिवाइड होता जो शेषफल होता है उसी को हम क्या करते हैं यहाँ पे जो हमारा क्या होता है भाजक होता है इसमें से हम लोग इसे माइनस कर देते हैं। माइनस करने के बाद जो हमें प्राप्त होता है उसे हम लोग यहाँ पे भाज्य में जो होता है हम वहां पे जोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये हो जाता है यहाँ से हमारा कि एक हजार चार सौ बहत्तर यहाँ पे हमारा कितना सही होगा, यहाँ पे हमारा जो है डी नंबर सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा, डी नंबर जो है हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे पांचवें नंबर की। ठीक है, पांचवें नंबर पे किसी संख्या को आठ सौ निन्यानवे से भाग देने पर शेष हमारे पास कितना प्राप्त होता है, तिरसठ प्राप्त होता है। कितना हमारे पास शेष प्राप्त होता है यहाँ पे, जो शेष हमें प्राप्त होता है वो तिरसठ प्राप्त होता है। कितना, तिरसठ। इसके बाद क्या, यदि उस संख्या को उनतीस से भाग दें तो शेष फल क्या प्राप्त होगा, ये आपको बताना है। तो ऐसे सवालों में क्या करना होता है, कोई हमारे पास संख्या है जिसको इतने से भाग देने पर शेषफल हमारे पास ये प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, शेषफल जो हमारे पास होता है ये हमारे पास तिरसठ प्राप्त होता है। यानी कि हम लोग ऐसे मान लेते हैं कि हमारे पास जो एक होता है, ठीक है, जैसे हम लोग भाज्य करते हैं जिससे हम लोग क्या निकालते हैं यहाँ पे, जिससे हम लोग क्या निकालते हैं भाज्य यहाँ पे निकालना है कि भाई भाज्य क्या होगा। तो भाज्य बराबर हमारे पास क्या हो जाता है कि भाज्य बराबर भाजक इंटू जो हमारा क्या होता है भागफल होता है और प्लस यहाँ पे क्या हो जाता है शेषफल। क्या हो जाता है यहाँ पे जो हो जाता है हमारा शेषफल हो जाता है। यहाँ से हम लोग क्या करते हैं निकालते हैं इसे। तो अगर हम लोग यहाँ पे संख्या है कि हम लोग किससे आठ सौ निन्यानवे से किससे भाग दे रहे हैं, आठ सौ निन्यानवे से दे रहे हैं, हमें ये क्या है भागफल पता नहीं है, शेषफल हमें दिया हुआ है कितना तिरसठ। तो ये वो संख्या है जिसपे क्या है कि हम लोग उनतीस से भाग देते हैं। किससे, उनतीस से हम लोग यहाँ पे भाग देते हैं तो फिर हमारा जो शेष है वो बताना है। तो यहाँ पे क्या है, आप अगर इस पे भाग देते हैं तो ये क्या हो जाता है उनतीस से पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है। जो हमारा आठ सौ निन्यानवे है ये क्या हो जाता है उनतीस से पूरा पूरा जो है डिवाइड हो जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग भाग देंगे आठ सौ निन्यानवे पे, आठ सौ निन्यानवे पे हम क्या करते हैं कि उनतीस का भाग देते हैं।
ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे जाता है थ्री बार, ठीक है, तो कितना हो जाता है, नौ थ्री का सत्ताईस हो जाएगा यहाँ से, सात और तीन दुनाई छह, दो आठ हो जाएगा, कितना हो जाएगा, यानी कि यहाँ से कितना हो जाता है, सत्तासी हो जाता है। इसने बाद हमारा कितना बचता है, उनतीस, तो ये क्या हो जाता है हमारा पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है। तो ये उनतीस से हम लोग अगर आठ सौ निन्यानवे पे भाग देंगे तो ये तो हमें शेषफल देगा नहीं, है ना, क्या है, शेषफल देगा नहीं। तो हमें क्या करना होता है, इस तिरसठ पे हम लोग अगर भाग देते हैं तभी हमें शेषफल प्राप्त होता है। तो अगर आप लोगों को कहीं भी क्या है एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन मिल जाता है कि उसी संख्या पे हमने आठ सौ निन्यानवे से भाग दिया तो ये शेषफल प्राप्त हुआ, और उसके बाद फिर उसी संख्या में से किसी संख्या का भाग देते हैं तो शेषफल क्या होगा, तो जो हमारा पहला शेषफल प्राप्त होता है तो जो हमारी ये संख्या से भाग देना है हम इसी से यहाँ पे भाग दे देते हैं। यानी कि हम क्या करते हैं, उनतीस का भाग कहाँ पे जो है तिरसठ पे दे देते हैं। कहाँ पे, तिरसठ पे हम लोग उनतीस का भाग यहाँ से दे देते हैं, तो हमारा कितना बार जाएगा यहाँ से, दो बार, नौ दूनी क्या हो जाएगा अठारह, दो दूना चार और एक हमारे पास क्या हो जाएगा पांच। यानी कि यहाँ से हमारे पास शेषफल कितना बच जाएगा, कितना बचेगा यहाँ से हमारे पास शेषफल जो हमारे पास बच जाएगा वो हमारे पास बच जाएगा पांच। यानी कि आंसर हमारा क्या सही हो जाएगा, बी नंबर सही हो जाएगा, है ना, क्या सही हो जाएगा, बी नंबर। तो ऐसा क्वेश्चन आप लोगों को याद रखना है कि अगर आपसे किसी संख्या यानी कि सेम संख्या में किसी संख्या से भाग दे के शेषफल बोलता है और फिर कहता है कि एक संख्या से और उसी पे भाग देते हैं तो शेषफल क्या होगा, तो हमें क्या है उस संख्या से कोई नहीं, हमें इस शेषफल पे क्या करना है, इस संख्या से भाग दे देना है। जिससे दोबारा भाग देने बोलता है उसी संख्या को उठा के हम लोग वहां पे भाग दे देते हैं तो हमें जो प्राप्त होता है शेषफल वही हमारा आंसर हो जाता है। आगे हम लोग चलेंगे, छठवां क्वेश्चन जो है हमारा, छठवें क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं कि छठवां क्वेश्चन है क्या हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि छठवां क्वेश्चन हमारे पास है क्या। छठवां क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि under root five upon under root three plus under root two, ठीक है। इसके बाद हमारे पास माइनस और हमारे पास यहाँ पे क्या है कि three under root three upon three under root three upon under root five plus under root two, ठीक है। और हमारे पास क्या है यहाँ पे कि हमारे पास यहाँ पे है कि two under root two upon under root three plus का है, यहाँ पे है हमारे पास under root three plus under root two. ये यहाँ पे आपको जो है क्वेश्चन दिया गया है। अब इसे क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है आप लोग करेंगे अंडर रूट फाइव, ठीक है, अंडर रूट फाइव इसे आप लोगों को सॉल्व करना है और यहाँ पे आपको क्या है कि आंसर बताना है, ठीक है। यहाँ पे जो है आप लोगों को आंसर बताना है कि आंसर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो है हमारा आंसर कितना हो जाएगा ये सभी लोगों को बताना है। तो इसे हमें सॉल्व कैसे करना है, इसे हमें जो यहाँ से सॉल्व करना है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, जो इसका संयुग्मी होता है इसी का हम लोग यहाँ पे गुणा करा देते हैं ऊपर। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे कि जैसे ही आप क्या करेंगे अंडर रूट फाइव पे मल्टीप्लाई कराएंगे किसका, इसके संयुग्मी का under root five, under root three है यहाँ पे, under root three minus under root two, ये हमें यहाँ पे गुणा कराना है, यानी कि इसी का जस्ट अपोजिट जो है हमें यहाँ पे गुणा कराना होता है जो नीचे दिया है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, जब हम लोग इसका यहाँ पे गुणा कराएंगे तो अंडर रूट के अंदर हमें पंद्रह मिल जाएगा और माइनस का अंडर रूट हमें क्या मिल जाएगा, दस, ये हमें मिल जाएगा। तो ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है, ये हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे कि भाई हमें ऊपर क्या प्राप्त हो जाएगा, अंडर रूट पंद्रह और माइनस का अंडर रूट टेन, नीचे हमारा क्या हो जाएगा, ठीक है, इसी तरह से हम सभी में गुणा कराएंगे, नीचे हमारा हो जाएगा अंडर रूट थ्री प्लस का अंडर रूट, यहां से हमारा क्या हो जाएगा, इन दोनों का गुणा होगा, क्या होगा, under root three plus under root five, और हमारे पास यहाँ से क्या हो जाएगा कि अंडर रूट थ्री माइनस का अंडर रूट फाइव, इन दोनों का यहाँ पे गुणा होगा। तो ये हमारे क्या बन जाएंगे, ए माइनस बी हमारा क्या बन जाएगा, A square minus B square जो होता है हमारे पास ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो इन दोनों का गुणा हो जाएगा। तो क्या बनेगा हमारे पास, ए स्क्वायर, यानी कि क्या बनेगा कि ए स्क्वायर मतलब हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे अंडर रूट के अंदर तीन थ्री का यहाँ से कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमारे इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास कितना बनेगा, इसको हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट लिखेंगे कि अगर हम लोग इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, थ्री आएगा, इसका स्क्वायर करेंगे हमारे पास टू आएगा, तो इसका दोनों को माइनस करके हमारे पास क्या बनेगा, यहाँ से एक आएगा, कितना आएगा, एक आएगा, ठीक है, यहाँ पे हमारा एक आ जाता है। इसी तरह से हमें इन तीनों पे करना है, है ना। यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ऊपर जब हम इसका गुणा कराएंगे यहाँ पे तो कितना होगा हमारा, थ्री अंडर रूट का पंद्रह आएगा, कितना आएगा, थ्री अंडर रूट का पंद्रह। इसके बाद यहाँ पे जब हम लोग इसका टू का गुणा कराएंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, प्लस का थ्री अंडर रूट सिक्स, और नीचे हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से, जो यहाँ से हमारा पांच और क्या हो जाएगा माइनस का दो, तो यहाँ से हमारा कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे प्लस करेंगे, प्लस करने के बाद हम लोग इसका गुणा कराएंगे तो हमारे पास कितना आएगा, इसका हम लोग यहाँ पे गुणा कराते हैं, नीचे जो अंडर रूट फाइव प्लस है ऊपर हम लोग माइनस का गुणा कराएंगे तो हमारे पास क्या आएगा ऊपर, कि ऊपर हमारे पास जो आता है यहाँ पे ऊपर आएगा हमारे पास टू और अंडर रूट का यहाँ पे हमारे पास थ्री है, ठीक है, अंडर रूट का हमारे पास यहाँ पे क्या है, क्या है कि थ्री है, इसे हम लोग एक बार देख लेंगे, अंडर रूट थ्री है क्या है, ठीक है, यहाँ से हमारा क्या होगा अंडर रूट टू होगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा अंडर रूट का टू, यहाँ पे सभी लोग देख लेंगे अंडर रूट टू हो जाएगा। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आगे देखते हैं, तो यहाँ पे टू अंडर रूट का कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। दो का हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे तो प्लस का कितना हो जाएगा, इसे हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा लिख लेते हैं, प्लस करेंगे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू अंडर रूट का टेन हो जाएगा, प्लस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो हमारा प्लस हो जाएगा अंडर रूट फाइव के बाद हम लोग यहाँ पे किसका मल्टीप्लाई कराएंगे, अंडर रूट टू का। किसका मल्टीप्लाई कराएंगे यहाँ पे हम लोग, अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई कराएंगे हम लोग, तो यहाँ से हमारा कितना बचेगा, ठीक है, यहाँ पे थ्री होगा, अंडर रूट थ्री। इसे एक बार यहाँ पे सभी लोग देख लेंगे भाई, मैच कर लेंगे एक बार, under root three plus under root two हो जाएगा, under root five plus under root two, under root five plus under root three. तो हमारा ऊपर क्या आ जाएगा, two under root ten plus two under root six आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टू अंडर रूट का सिक्स आ जाएगा। अपान में हमारे क्या आ जाएगा, यहाँ से पांच हो जाएगा और तीन, इसमें से हमारा जाएगा यहाँ पे दो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, दो। अब हमें यहाँ पे आगे सॉल्व करना है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं इसे कि अंडर रूट फाइव माइनस का under root ten upon one हो जाएगा, माइनस का थ्री हम लोग यहाँ से कॉमन करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से हम लोग काट सीधे से इसको सॉल्व कर लेते हैं, है ना, इतना हम लोग इसे नहीं बढ़ाते हैं। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से थ्री कॉमन करेंगे तो ये थ्री से थ्री हो जाएगा, टू कॉमन करेंगे टू से टू चला जाएगा। इसके बाद हमारा क्या होगा यहाँ से कि ये जो अंडर रूट फाइव है, अंडर रूट फाइव हो जाएगा प्लस का और ये माइनस का, और जब ये माइनस अंदर जाएगा तो ये माइनस अंडर रूट सिक्स हो जाएगा, तो ये अंडर रूट माइनस का और इससे कैंसिल हो जाएगा, और ये माइनस और ये टेन जो है कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी हमारा जो डी नंबर है ये यहाँ से हमारा सही हो जाएगा, डी नंबर यहाँ पे सही होगा, पांच नहीं होगा, डी नंबर यहाँ पे सही होगा। ठीक है, क्या सही होगा हमारा, डी नंबर जो है हमारे पास ये सही हो जाएगा। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं यहाँ पे जो हमारे पास अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पे चलेंगे जो हमारे पास सातवां क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं यहाँ से क्या हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन जो दिया है हमारे पास क्या दिया है कि थ्री की पावर जीरो प्लस थ्री की पावर माइनस वन, नीचे हमारा क्या दे दिया है यहाँ पे कि थ्री की पावर माइनस वन और थ्री की पावर जीरो। इसे आप लोगों को सॉल्व करना है और यहाँ पे जो है आंसर बताना है कि क्या होगा। इसे सॉल्व करके आंसर आप सभी को जो है यहाँ पे बताना है कि हमारे पास जो है आंसर यहाँ पे क्या आएगा।
सभी लोग बताएंगे। तो इसे हम लोग यहाँ पे सॉल्व कैसे करेंगे ये हम लोग यहाँ से देख लेते हैं कि भाई इसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। इसे हम लोग जो यहाँ पे सॉल्व करेंगे कि भाई थ्री की पावर जो जीरो होता है उसका मान हमेशा क्या होता है, वन होता है। क्या हो जाता है, थ्री की पावर जीरो जो होता है उसका मान वन होता है। और इसे हम लोग यहाँ पे क्या लिख लेंगे, पलट लेंगे जो निगेटिव है वन अपान थ्री। इसके बाद क्या है, इसे भी हम लोग लिख लेंगे यहाँ पे वन अपान थ्री और प्लस वन। इसे हम लोग आगे सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ से थ्री हो जाएगा और प्लस वन, यानी कि कितना हो जाएगा ऊपर हमारा चार बटे तीन। कितना हो जाएगा ऊपर हो जाएगा यहाँ पे हमारा चार बटे तीन। कितना हो जाएगा चार बटे तीन। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारा माइनस है, यहाँ पे हमारा जो है माइनस आएगा। क्या आएगा, माइनस। यहाँ पे जब हम तीन करेंगे तो क्या आएगा नीचे, माइनस का दो बटे कितना हो जाएगा, माइनस का दो बटे तीन आएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको पता है कि इनका इनका गुणा होता है और इनका इनका हो जाता है। ठीक है, ये आप सभी को पता होगा कि क्या होता है यहाँ पे। तो हम लोग इसे पलट लेंगे, ऊपर यहाँ पे करेंगे तो चार बटे तीन इंटू क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री अपान टू। तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और ये टू, यानी कि हमारा आंसर यहाँ से क्या आ जाएगा, माइनस का दो। तो आंसर हमारा यहाँ पे क्या सही होगा, बी नंबर यहाँ पे जो है हमारा आंसर सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा, बी नंबर यहाँ पे जो है हमारा आंसर सही हो जाएगा। तो आगे हम लोग देखते हैं जो हमारा आठवां क्वेश्चन है। आठवें क्वेश्चन को हम लोग यहाँ से देख लेते हैं कि आठवां क्वेश्चन क्या है, है ना। आठवां क्वेश्चन जो है आपके पास, ये थोड़ा सा क्या है कि पावर वाले थे इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होगी। यहाँ पे हम लोग जो है आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं कि आठवां क्वेश्चन हमारे पास क्या होगा। जो हमारे पास आठवां क्वेश्चन है ये हमारे पास क्या होगा, इसे देख लेंगे कि 1.49 इंटू 14.9 हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा कि माइनस का 0.51 इंटू 5.1, ये हमारे पास ऊपर हो जाएगा। नीचे हमारा क्या दिया हुआ है इसे हम लोग यहाँ पे नोट कर लेंगे कि यहाँ पे हमारा दिया हुआ है 14.9 माइनस का 5.1, ये यहाँ पे आपको दिया हुआ है। और आपको यहाँ पे क्या करना है, इसका जो है यहाँ पे आंसर बताना है क्या होगा। आंसर यहाँ पे आप सभी को बताना है कि हमारे पास आंसर जो है इसका क्या होगा, सभी लोग बताएंगे कि आंसर हमारे पास इसका कितना आएगा। सभी लोग इसे सॉल्व करके आंसर बताएंगे कि आंसर यहाँ से क्या होगा। तो इसका हम लोग यहाँ पे सोल्यूशन करेंगे तो क्या हो जाएगा कि हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि भाई जो हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है 1.49, तो हम लोग यहाँ से दशमलव हटाते हैं तो नीचे कितना आता है, दशमलव के जो हमारे दाहिने साइड जितने अंक होते हैं उतना यहाँ पे हमारे पास जीरो आ जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा कि हमारे पास ऊपर यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा वन फोर नाइन अपान क्या हो जाएगा हंड्रेड। इसके बाद इसी तरह हम लोग इंटू यहाँ पे करेंगे तो वन फोर नाइन अपान में कितना आ जाएगा टेन। माइनस हम लोग यहाँ पे करेंगे, माइनस में हमारा क्या हो जाएगा कि यहाँ पे आएगा फाइव वन अपान दो अंक है हमारे पास, दो जीरो आ जाएंगे, इंटू यहाँ से हमारे पास एक अंक बाद दशमलव है हमारे पास क्या आ जाएगा दस आ जाएगा। इसी तरह हम लोग यहाँ पे नीचे कर लेते हैं कि भाई हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमारे पास एक अंक बाद दशमलव है तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा दस हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे माइनस है, माइनस के बाद हमारे पास एक अंक बाद दशमलव है, यहाँ पे हमारे पास दस आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा होगा कि यहाँ से हम लोग कॉमन कर लेंगे कि ये जो हमारे पास दोनों तरफ क्या है कि एक हजार है, यानी सौ इंटू दस करेंगे तो एक हजार, यानी कि हम यहाँ पे क्या करेंगे इसे जो है बाहर कर लेंगे। इसके बाद अंदर हमारा क्या बचेगा यहाँ पे वन फोर नाइन इंटू क्या हो जाएगा वन फोर नाइन माइनस का five one into five one. इसके बाद हमारे पास यहाँ पे नीचे क्या बचेगा, नीचे जो होगा हमारे पास यहाँ पे नीचे हमारे पास क्या हो जाएगा कि यहाँ से जो टेन है इसको हम लोग यहाँ पे एलसीएम कर लेंगे, इधर टेन हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा वन फोर नाइन माइनस का फाइव वन, ये हमारे पास यहाँ पे बचेगा। तो हमारे पास यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर हम लोग इसे लिखते हैं, है ना, अगर हम लोग इसे यहाँ पे लिखेंगे कि हमारे पास ये दो बार बनेगा, यहाँ पे क्या है A square minus B square, तो हमारे पास क्या बनेगा A plus B A minus B, यानी कि जो माइनस का होगा वो यहाँ पे हमारा कट जाएगा। ये जो हमारे पास माइनस का होगा यहाँ से एक एक क्या है कि ये कट जाएगा। ठीक है, हमारे पास बचेगा क्या, प्लस वाला बचेगा। क्या बचेगा ऊपर, ऊपर जो हमारे पास बचेगा यहाँ पे, ऊपर जो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे प्लस वाला बचेगा कि यानी कि हमारे पास क्या है कि यहाँ पे जो एक हजार है और ऊपर हमारे पास क्या बचेगा एक सौ उनचास प्लस का इक्यावन, कितना प्लस का इक्यावन जो बचेगा, और नीचे हमारे पास क्या हो जाएगा कि नीचे हमारे पास सब कुछ कट जाएगा, ये हमारे पास दस बचेगा। तो ये यहाँ से एक जीरो को खत्म कर देगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ऊपर यहाँ पे क्या हो जाएगा कि एक सौ उनचास और इक्यावन दो सौ हो जाएगा और ये जो हमारा सौ है ये यहाँ पे आ जाएगा। ये जीरो से जीरो हमारा कैंसिल होके आंसर आपका कितना आ जाएगा यहाँ पे ए नंबर आ जाएगा, जो कि आंसर है हमारा दो। क्या आ जाएगा यहाँ से आंसर, आंसर जो हमारा हो जाएगा दो। इस तरह से इसे जो है सिंप्लीफिकेशन करना होता है कि जिस जितने हमारे पास पॉइंट के बाद दाहिने साइड पे जितने अंक लिखे होते हैं उतने जीरो हमें लगा लेने होते हैं। हमें क्या है बाएं साइड से मतलब नहीं होता है, दाहिने साइड जितने भी जीरो अंक होते हैं या जीरो हो या कितना भी अंक हो उसे हम लोग क्या है कि नीचे जो है उतने ही जीरो हम लोग लगा लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमने क्या यूज कर लिया, यहाँ पे हमने यूज कर लिया A square minus B square, यानी कि A plus B A minus B. तो इसको हम लोग एक बार प्लस में लिखेंगे एक बार माइनस में, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, हमारे पास बचेगा प्लस वाला। उसके बाद हम इसे प्लस करेंगे दो सौ हो जाएगा, ये एक हज़ार में से एक ज़ीरो कैंसिल कर देगा, नीचे हमारा सौ बचेगा। तो ये हमारा यहाँ से आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम लोग चलते हैं जो हमारा नौवां क्वेश्चन है, नौवें क्वेश्चन को हम लोग एक बार देख लेते हैं। नौवां क्वेश्चन, ठीक है, ये जो नौवां दसवां है इसे थोड़ा सा लिखेंगे, उसके बाद सारे क्वेश्चन जो है आपके पास टाइप मिलेंगे। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाता है कि यहाँ से हमें दिया हुआ है 0.96 का होल क्यूब, इसके बाद और क्या दिया है हमारे पास माइनस का 0.1 का होल क्यूब, अपान में हमारे पास दिया हुआ है यहाँ पे कि क्या 0.96 का होल स्क्वायर, 0.96 का होल स्क्वायर दिया हुआ है, और क्या दिया है यहाँ पे कि प्लस 0.096, और हमारे पास क्या दे दिया है 0.1 का होल स्क्वायर, क्या दे दिया है 0.1 का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे फार्मूला आपके पास कौन सा यूज हो रहा है, कितने लोग यहाँ पे बता सकते हैं। इसके जो ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शन लिख लेंगे सभी लोग। ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, ऑप्शन सभी लोग यहाँ पे लिख लेंगे कि ऑप्शन जो है हमारे पास क्या हो जाएंगे। ऑप्शन में अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, ऑप्शन हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, जैसे हम लोग लिख लेते हैं भाई पॉइंट सेवन सिक्स हो गया, जीरो पॉइंट जो है हमारे पास एट सेवन हो गया, या जीरो पॉइंट हमारे पास एट सिक्स हो गया, या जीरो पॉइंट फाइव सेवन। तो इसमें से हमारे पास आंसर क्या आएगा ये हम लोग देखते हैं। आंसर हमारे पास क्या आता है कि भाई यहाँ पे हम लोग फार्मूला क्या यूज करेंगे, फार्मूला हम लोग यहाँ पे यूज कर लेते हैं A cube minus B cube. क्या यूज करते हैं हम लोग, A cube minus B cube. जैसे A cube minus B cube, तो अपान में हमारा क्या हो जाता है ए स्क्वायर प्लस यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा ए बी और प्लस का बी स्क्वायर। ये हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं तो आता क्या है हमारे पास ए माइनस बी। अब हम लोग यहाँ पे ए किसको मानेंगे जो हमारे पास 0.96 है, यानी कि ए हम लोग ए की जगह मान लेंगे 0.96 और बी की जगह हम लोग मान लेते हैं 0.1। क्या मान लेते हैं कि 0.1, यानी कि हम लोग क्या करेंगे 0.96 में से 0.1 हम लोग यहाँ पे माइनस करते हैं। तो इसे हम लोग माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा 0.86, क्या आएगा 0.8686 जो है हमारे पास ये यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा हमारे पास 0.86 जो है आ जाएगा, क्योंकि ये जो वन है ये हम पॉइंट के एक नीचे लिखेंगे तब हम लोग इसे माइनस करेंगे, तो 0.86 जो है यहाँ पे हमारा आंसर जो है आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम लोग दसवां क्वेश्चन जो है इसे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, एक बार टाइप करके यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं। इसके बाद हमारे सारे क्वेश्चन जो है वो आपको टाइप मिलना है। यहाँ पे क्या है दसवां जो है हमारे पास कि थ्री अंडर रूट टू, कितना है three under root two into under root two. यहाँ पे क्या है हम लोग सिंप्लीफिकेशन की बात करेंगे, फिर यहाँ पे है into three under root two into under root two. यहाँ पे आप सभी को बताना है कि भाई आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से क्या हो जाएगा अंडर रूट थ्री। यहाँ पे हम लोग ऑप्शन दे देते हैं कि भाई ऑप्शन यहाँ से क्या हो जाएगा, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और डी। ऑप्शन हमारे पास क्या है ये हम लोग यहाँ से लिख लेंगे।
कि सेवन की पावर फाइव सिक्स या फिर सिक्स की पावर फाइव सिक्स या फिर फोर की पावर जो हमारे पास फाइव सिक्स हो जाएगा, या फिर हम लोग यहाँ पे एट की पावर फाइव सिक्स। अब हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इसे जो है यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, कितने लोग यहाँ पे इसे सॉल्व कर सकते हैं, सभी लोग सॉल्व करके जो है जल्दी से बताएंगे क्या होगा। कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे हमारा हो जाएगा टू की पावर वन थ्री, यहाँ पे क्या है क्यूब लगा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा टू की पावर वन बाई टू हो जाएगा, इंटू टू की पावर वन बाई थ्री हो जाएगा और इंटू थ्री की पावर वन बाई टू हो जाएगा। यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे बताना है कि भाई यहाँ पे आंसर जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा। आंसर जो है सभी लोगों को बताना है कि आंसर जो है हमारे पास क्या हो जाएगा। यहाँ पे जब हम लोग क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास क्या है इन्हें हम लोग पास कर लेते हैं, जो हमारे पास पावर जो है इनको हम लोग यहाँ पे पास करेंगे कि जो है हमारे पास टू की पावर वन बाई थ्री और इंटू टू हमारे पास क्या है कि वन बाई टू। क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे हम लोग इनका मल्टीप्लाई जो है यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे बेस जो है हमारा सेम है, टू करेंगे तो ऊपर हमारी घातें क्या होती हैं, घातें हमारी जुड़ जाती हैं, यानी कि वन बाई थ्री प्लस का वन बाई टू, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा कि जो हमारे पास थ्री होगा तो हमारे पास क्या होगा कि जो हमारे पास थ्री होगा यानी बेस में हम लोग यहाँ पे थ्री भी है, ठीक है, यहाँ पे हमारा ये क्या है थ्री है, तो जो हमारे पास यहाँ पे थ्री होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाई थ्री प्लस का वन बाई टू, क्या हो जाएगा वन बाई थ्री प्लस का जो है हमारे पास हो जाएगा वन बाई टू। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इनकी जो घातें जो है बेस हमारा सेम था तो घात हमारी क्या हो जाएंगी जुड़ जाएंगी। तो यहाँ पे हमारा एलसीएम जो है छः हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा टू की पावर, ये दो इधर जाएगा तीन इधर चला जाएगा तो पाँच अपान छः हो जाएगा, इंटू हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ से थ्री इंटू यहाँ से भी हमारे पास फाइव बाई सिक्स हो जाएगा। अब हमारा क्या हो गया यहाँ से पावर जो सेम हो गई तो इनका हम लोग क्या कर लेंगे गुणा कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो हमारे पास बेस है तो कितना हो जाएगा सिक्स की पावर फाइव बाई सिक्स। ये हमारे पास यहाँ से आंसर हो जाएगा कि सिक्स की पावर फाइव बाई सिक्स। ये तो हमारा सिंप्लीफिकेशन का पार्ट था, ठीक है। ये आपको पता होगा कि भाई हमारे पास क्या है कि भाई बेस सेम है तो घातें जुड़ जाती हैं, अगर घातें सेम है तो बेस का हमारे पास गुणा हो जाता है। अब हम लोग यहाँ से चलते हैं कि जो हमारा यहाँ से क्या है एलसीएम एचसीएफ की तरफ हम लोग यहाँ पे चलते हैं, जो हमारे पास एलसीएम होता है और क्या एचसीएफ, इसके बारे में चलते हैं, ठीक है। एलसीएम हमारा क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है। एम यहाँ पे आप देख रहे हैं जो हमारा एम का मतलब क्या होता है कि मल्टीपल, और एफ का मतलब क्या हो जाता है, फैक्टर, यानी कि इसका मतलब क्या हो जाता है, मल्टीपल, यानी कि जो हमारे पास गुणज होते हैं, और फैक्टर का मतलब हो जाता है हमारे पास गुणनखंड। ठीक है, क्या हो जाता है, गुणनखंड। ये होता है हमारा यहाँ से एलसीएम और एचसीएफ की जो हमारे पास क्या है कि एचसीएफ की अगर हम लोग बात करते हैं तो एचसीएफ हमारे पास क्या हो जाता है, एचसीएफ हमारे पास हुआ उच्चतम क्या होता है, नंबर होता है जिससे दोनों संख्या डिवाइड हो जाते हैं। और हमारे पास जो क्या है, मल्टीपल क्या होता है, वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो उन दी गई नंबर से डिवाइड करती है। अगर हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं थोड़ा सा, जैसे हमने यहाँ पे लिया बारह और चौबीस, क्या लिया हमने यहाँ पे बारह और चौबीस हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिए। अगर हम लोग यहाँ पे एचसीएफ पूछेगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके गुणनखंड फैक्टर लिखेंगे। तो यहाँ पे वन हो जाएगा, टू भी हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा और हमारे पास सिक्स हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बात करेंगे वन हो जाएगा, टू है, थ्री है, उसके बाद हमारे पास क्या है, फोर है, फाइव नहीं होगा, सिक्स हो जाएगा, सेवन भी नहीं होगा, एट हो जाएगा और नाइन टेन नहीं होगा, ट्वेल्व हो जाएगा। ये इस तरह से हमारे पास है। तो यहाँ पे फैक्टर क्या होता है इन तीनों में से, यानी कि जहां तक हमारे क्या है मल्टीपल जो है मैच होता है, जैसे यहाँ पे छह हो गया, इसके बाद हमारा क्या होता है कि छह छह हो गया, उसके बाद क्या होता है फिर इसके मल्टीपल जो है इतने ही होते हैं। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा कि इसका जो हमारे पास एचसीएफ होगा वो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा, यानी कि ये सबसे बड़ा नंबर होगा जो इन दोनों को डिवाइड करेगा। क्या करेगा, इन दोनों को डिवाइड करेगा, यानी कि ये छह से दो बार हो जाएगा। अगर चौबीस में छह करेंगे यहाँ पे तो कितने बार, चार बार, जो इनको डिवाइड करेगा। ये हमारा क्या हो जाता है एलसीएम। अगर हम लोग इन्हीं के एचसीएफ यहाँ पे क्या है एचसीएफ एलसीएम की बात करते हैं, हमने यहाँ पे एचसीएफ की बात कर ली, अब हम लोग एलसीएम, तो हमें क्या लिखना पड़ता है कि इनका क्या है गुणज, क्या लिखना पड़ता है गुणज। जैसे कि हमारे पास है बारह और चौबीस, तो हमें यहाँ पे क्या लिखना है, इनके जो है हमारे पास गुणज लिखना है, यानी कि बारह जो हो गया, उसके बाद चौबीस हो गया, छत्तीस हो गया, अड़तालीस हो गया, इस तरह से। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, चौबीस हो गया और चौबीस गुना हमारा क्या हो जाता है अड़तालीस। तो यानी कि इस पे क्या हो जाता है कि इसके आगे अगर हम लोग यहाँ पे लिखते हैं तो कितना हो जाएगा, यहाँ से चौबीस तरीका हमारे पास कितना हो जाएगा अड़तालीस है, इसी पे हम लोग यहाँ पे चौबीस जोड़ देते हैं तो आठ चार कितना हो जाता है बारह और चार दो छह बहत्तर। तो यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो सबसे पहला नंबर जो हमारे पास कॉमन होगा, जो सबसे बड़ा होगा, ये हमारे पास क्या हो जाता है यहाँ पे अड़तालीस। यानी कि ये क्या होता है सबसे बड़ा, जो सबसे छोटा नंबर क्या हो जाता है, ये जो हमारा सबसे छोटा नंबर है जो इन दोनों से डिवाइड होता है, यानी कि जो हमारा अड़तालीस होता है ये हमारे पास बारह से भी डिवाइड होता है और अड़तालीस क्या होता है चौबीस से भी डिवाइड होता है। तो ये हो जाता है हमारा एलसीएम। एलसीएम और एचसीएफ में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे आपको बताना है दो संख्याओं का मासा तथा लासा क्रमशः क्या दिया गया है। यहाँ पे जो है एलसीएम और एचसीएफ आपको दिया गया है।
यानी कि हमारे पास एलसीएम जो है दिया गया है, ठीक है, एलसीएम यानी कि जो हमारे पास दिया गया है, एलसीएम की बात करते हैं तो एलसीएम हमारा 300 और एचसीएफ जो है हमारा, एचसीएफ आपको दिया गया है 15। कितना एचसीएफ दिया गया है 15 और एक संख्या यानी कि x हमें दिया गया है 60 और y हमें जो है यहाँ से निकालना है। क्या करना है, y हमें जो है यहाँ से निकालना है। तो एलसीएम और एचसीएफ में हमारे पास एक रूल होता है जो हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास क्या हो जाता है यहाँ से, ठीक है, कि यहाँ पे हमारे पास जो हो जाता है कि जो है हमारे पास पहली संख्या, अगर हमारे पास दो है तो पहली संख्या इंटू यहाँ पे क्या हो जाता है दूसरी संख्या इक्वल टू क्या हो जाता है कि लासा इंटू मासा, यानी कि एलसीएम और एचसीएफ। तो हमने यहाँ पे एक संख्या हमें क्या दे दी गई है, एक संख्या हमें दी गई है 60। क्या दी गई है, एक संख्या हमें 60 दी गई है, दूसरी को हमने y मान लिया है तो इक्वल टू उसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पे कि हमारे पास 15 गुणे तीन सौ, कितना है यहाँ पे 15 गुणे तीन सौ। अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे y इक्वल टू हमें ज्ञात करना है, तो हम लोग क्या है कि 15 गुणे तीन सौ है, ये अपान में चला जाएगा 60, ये जीरो से जीरो जो है कैंसिल कर देगा और इसे क्या कर देगा पांच बार यहाँ पे कैंसिल कर देगा। क्या करेगा, पांच बार कैंसिल करेगा। तो अब हमारा यहाँ से कितना जो है एलसीएम आ जाएगा, वो हमारे यहाँ के जो दूसरी संख्या होगी ये हमारे पास क्या आ जाएगी 45। क्या आ जाएगी, ये जो हमारे पास आ जाएगी दूसरी संख्या। इस तरह से हम लोग यहाँ पे से निकाल सकते हैं। अगर हमें क्या है कि दो संख्या दे दिया गया, उसके बाद एक लासा दे दिया, हमसे मासा पूछ लिया, तो इसी फार्मूला का यूज करके हम लोग क्या करते हैं कि इसी फार्मूला का यूज करके हम लोग यहाँ पे निकाल लेते हैं। ठीक है, ये हमारे पास क्या है कि आंसर जो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा कि जो हमारे पास क्या था आंसर कि हमारे पास आया हुआ था, ठीक है, 45, नहीं यहाँ पे क्या हो जाएगा 75 हो जाएगा हमारा आंसर, क्या हो जाएगा 75 हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा जाएगा, ये जो है हमारा बी नंबर जो है हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये हमारे पास बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे चलेंगे। आगे जो है हमारे पास बारहवें नंबर की तरफ दो संख्याओं का गुणनखंड क्या है 1280 है, इनमें से क्या है एक का जो मासा दिया गया है, यानी कि हमारे पास दो संख्याओं का गुणनखंड कितना दिया गया है, गुणनखंड हमें दे दिया गया है 1280 और हमें क्या दिया गया है यहाँ पे मासा, मासा दिया गया है हमें कितना 8, और हमें क्या ज्ञात करना है यहाँ पे लासा जो हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। तो लासा हम लोग यहाँ पे कैसे ज्ञात करेंगे, ये हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें में हमें क्या करना है यहाँ पे इसका जो है लासा ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, लासा जो है हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। तो हम लोग इसे कैसे करेंगे, ये जो हमारा होता है किस तरह से होता है, इसे हम लोग क्या कर लेंगे कि जो हमारे पास दो संख्याओं का गुणनखंड दिया गया है क्या, जैसे अभी हमने फार्मूला देखा कि दो संख्याओं का गुणनखंड, यानी कि जैसे हमारे पास x into Y equal to हमारे पास क्या हो जाता है LCM into HCF।
तो हमारे पास दो संख्याओं का गुणनखंड दे दिया गया 1280 इक्वल टू हमारे पास एलसीएम हमारे पास कुछ नहीं दिया गया है और एचसीएफ हमें दे दिया गया है एट। तो हम लोग यहाँ पे एलसीएम निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा कि 1280 बटे एट, ठीक है, ये हमारा इधर बटे पे आ जाएगा, 1280 बटे एट हो जाएगा, कितना हो जाएगा, हाँ पचहत्तर है, यहाँ पे पचहत्तर जो है कर दिया गया है, यहाँ पे क्या हो जाएगा 1280 बटे एट हो जाएगा। आठ से हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना बार जाएगा, आठ से हम लोग इसे डिवाइड करते हैं तो हमारे ये कितने बार जाता है, यहाँ से हम लोग इसे डिवाइड कर लेंगे, आठ से हम लोग इसे डिवाइड करते हैं, आठ से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, चार बचेगा, उसके बाद कितना हो जाएगा, आठ संग जो है अड़तालीस हो जाएगा और जीरो, यानी कि हमारे पास कितना आ रहा है एक सौ साठ, यानी कि जो हमारे पास आंसर हो जाएगा ये हमारे पास हो जाएगा एक सौ साठ। आंसर हमारे पास कितना हो जाएगा एक सौ साठ। आगे हम यहाँ पे देखते हैं, आगे हम लोग देखते हैं वन न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे चार, छह, आठ और बारह तथा सोलह से भाग देने पर शेषफल हमारे पास कितना मिल जाता है कि शेषफल हमें बोल रहा है कि शेषफल हमारे पास दो बचना चाहिए। शेषफल हमारे पास क्या बचना चाहिए, दो बचना चाहिए। कि क्या है यहाँ से भाग देने पर, यानी कि चार, छह, आठ, बारह, सोलह से हमें क्या है कि भाग देने पर जो है हमारे पास कौन सी ऐसी संख्या है कि भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में जो है दो शेष बच जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन में हमारा क्या है कि यहाँ पे हम लोग अगर करना चाहें तो हमें सबसे पहले इनका क्या निकालना होगा कि इनका हमें एलसीएम पता होना चाहिए कि इन सभी से जो है कौन सा नंबर डिवाइड होने वाला है। तो इन सभी से जो है यहाँ पे हमारा क्या है कि इन सभी से जो है हमारा 48 जो है डिवाइड हो जाता है, यानी कि 48 क्या होता है इन सभी से हमारा डिवाइड हो जाता है। एलसीएम हमारा क्या निकल के आ जाता है 48, और अगर इसी 48 में हम प्लस दो कर देते हैं यानी कि जो हमारे पास 50 हो जाता है, तो ये हमारा यहाँ से इसका आंसर आ जाता है कि 50 जो है यहाँ पे, ये जो हमारा यहाँ पे आंसर है ये इन नंबर्स में से किसी से भी यहाँ पे डिवाइड नहीं होगा। उसका हमने एलसीएम निकाल के उस पर हमने दो ऐड कर दिया, वो हमारा क्या हो गया कि अब ये जो है हमारा इनमें से किसी से डिवाइड नहीं होगा। 16 जो है और नंबर हमारे डिवाइड हो सकते हैं, लेकिन बाकी के नंबर जो हमारे यहाँ पे डिवाइड नहीं होंगे। छप्पन की बात करें आठ से डिवाइड हो जाएगा, अड़तालीस की बात करें हमारा छह से भी यहाँ पे कितने से, बारह से भी हमारा डिवाइड हो जाएगा, चार से या छियालीस जी, ये सारे जो है हमारे यहाँ पे डिवाइड हो जाएंगे, लेकिन ये जो हमारा पचास जो है नहीं होगा। आगे हम लोग देखते हैं कि उनतीस से बड़ी दो संख्याओं का मासा कितना है, उनतीस तथा लासा इतना है, तो उन संख्याओं का योग ज्ञात करना है हमें। क्या करना है, योग हमें यहाँ पे ज्ञात करना है कि उनतीस से बड़ी हमारे पास दो संख्याएं क्या है, उनतीस से बड़ी हमारे पास दो संख्याएं हैं, तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि माना एक हमारे पास क्या हो जाएगी उनतीस एक्स हो जाएगी, एक हमारे पास उनतीस वाई हो जाएगी। ये हमारे पास दो संख्याएं हैं, इनका हमारे पास क्या दिया गया है, ये मासा दिया गया है और हमारे पास क्या है लासा दिया गया है, जिनका मासा हमारे पास क्या है उनतीस है और क्या है कि जो हमारे पास लासा इनका दिया गया है ये हमारे कितना दिया गया है कि इकतालीस सौ सैतालीस, ठीक है। इसे हम लोग यहाँ पे जो है मल्टीप्लाई कर लेंगे कि भाई क्या है कि उनतीस गुणे उनतीस एक्स गुणे उनतीस वाई करेंगे। इसके बाद हम लोग आगे क्या कर लेंगे यहाँ पे कि जो हमारे पास एलसीएम यहाँ पे दिया गया है इकतालीस सैतालीस इंटू उनतीस, तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं एक्स इक्वल टू हम क्या करेंगे यहाँ पे इकतालीस सैतालीस गुणे जो है यहाँ से उनतीस से उनतीस हमारा डिवाइड हो जाएगा, जो बचा हुआ एक हमारे पास यहाँ पे उनतीस हो जाएगा। उनतीस क्या करेगा, इसे यहाँ पे डिवाइड करेगा। उनतीस हमारा क्या करेगा कि उनतीस जो है हमारा यहाँ पे इसे डिवाइड कर देगा। क्या करेगा, डिवाइड करेगा। तो ये हमारे पास क्या निकल के आएगा यहाँ पे, जो हमारे पास x इंटू वाई निकल के आएगा, ये हमारे क्या हो जाएगा कि ये हमारा किससे डिवाइड हो जाएगा कि 143 बार डिवाइड होगा। कितने बार डिवाइड होगा, 143। तो यहाँ से हमारे पास क्या निकल के आएगा, 143 जो है हमारे पास यहाँ पे निकल के आएगा। क्या, 143। 143 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो हमारे पास यहाँ पे x इंटू वाई दिया गया है, इसे हम लोग लिख सकते हैं कि ग्यारह इंटू तेरह। कितना, ग्यारह इंटू तेरह लिखेंगे, हमारा क्या हो जाएगा 143। अब यहाँ पे जो हमने संख्या मानी थी, जो हमने यहाँ पे संख्या मानी थी उन्हें हम लोग देखेंगे यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, एक के साथ हम लोग यहाँ पे ग्यारह का गुणा करा देंगे, यानी कि जो हमारे पास फर्स्ट नंबर हो जाएगा ये हमारे क्या हो जाएगा उनतीस गुणे ग्यारह, और सेकंड जो हो जाएगा हमारा उनतीस गुणे तेरह। यहीं पे बोला था कि दोनों हमारी क्या होंगी, उनतीस से बड़ी होंगी। क्या होंगी, दोनों जो होंगी हमारे पास वो उनतीस से बड़ी हो जाएंगी, है ना। तो एक हमारे पास ये जो निकल के आ जाएगा ये हमारे पास 319 आ जाएगी, और जो हमारे पास ये दूसरे नंबर है इसका भी आप लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हमारे पास क्या है कि 377 जो है यहाँ से निकल के आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास जो है, ये हमारे पास दोनों संख्याएं निकल के आ गई हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, अगर हम लोग क्या होगा यहाँ पे क्या है, तो उन संख्याओं का योग ज्ञात करना है हमें, तो 319 और 377 जोड़ देंगे तो 9 और 7 हमारे पास कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा, 6, यानी कि लास्ट में हमारे पास कितना आ जाएगा, लास्ट में हमारे पास आएगा 6। 9 और 7 हम लोग जोड़ते हैं तो 16 होता है, 6, 7 और 8 उसके बाद क्या हो जाता है 9, उसके बाद 3 3 6, यानी कि ये जो है हमारा आंसर सही हो जाएगा 996। क्या सही हो जाएगा, 996 जो है सही हो जाएगा। आगे हम लोग यहाँ से देखते हैं, आगे हमारा क्या है कि दो संख्याओं का मासा 8 है, तो इसमें से कौन सा उनका लासा नहीं होगा, यानी कि दो संख्याओं का हमारे पास दे दिया गया है मासा, यानी कि हमारे पास एचसीएफ दे दिया गया है 8, तो बोला है इनमें से एलसीएम क्या नहीं होगा, है ना, एलसीएम क्या नहीं होगा, यानी कि उल्टा पूछा है। तो यहाँ पे क्या है, आप लोग एक नोट डाल के यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है, यहाँ पे आप लोग नोट पॉइंट डाल के लिख लेंगे कि जो एलसीएम होता है, क्या होता है एलसीएम, एलसीएम क्या होगा, हमेशा एचसीएफ से क्या होता है, एचसीएफ से डिवाइड होता है। क्या होता है, एचसीएफ से डिवाइड होता है।
ठीक है, एलसीएम जो होता है हमारे पास वो हमेशा एचसीएफ से डिवाइड होता है। तो यानी कि जो भी नंबर्स हमारे पास आठ से डिवाइड होंगे, ये भी हमारा डिवाइड हो जाएगा, अड़तालीस भी डिवाइड हो जाएगा, उसके बाद छप्पन भी डिवाइड हो जाएगा, लेकिन हमारे पास क्या बचेगा, साठ। साठ हमारे पास क्या होगा, ये डिवाइड नहीं होगा, तो हमारा यहाँ से आंसर क्या निकल के आ जाएगा, साठ, जो कि क्या होगा, डिवाइड नहीं होगा। एलसीएम क्या होता है, हमेशा जो है एचसीएफ से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो इसके बाद हमारा क्या होगा, जो हमारा ये साठ है ये हमारा इससे डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है कि ये हमारा यहाँ से आंसर निकल के आ जाएगा डी नंबर। आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि यदि y का 80 परसेंट एक्स है तो x का कितना प्रतिशत y है, ये यहाँ पे आपको निकालना है, ठीक है। इसमें क्या है, परसेंट में आपको वैल्यू याद रखनी होती है कि भाई हमारे पास क्या होता है, परसेंट की बात करते हैं तो अपने आप में कोई चीज क्या हंड्रेड परसेंट, परसेंट की अगर हम लोग बात करते हैं तो अपने आप में कोई चीज क्या होनी चाहिए, हंड्रेड परसेंट। अगर हम लोग क्या है कि हंड्रेड में से हंड्रेड भाग निकाल लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, एक ही परसेंट। अगर हम लोग इसे चार भाग में, जैसे कि हो गया इसमें हम लोग वन बाई टू अगर करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास क्या आता है, फिफ्टी परसेंट। एक की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, हंड्रेड होती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग वन बाई टू निकालते हैं तो कितना होता है यहाँ पे, फिफ्टी परसेंट। अगर हम लोग वन बाई थ्री निकालते हैं, यानी कि सौ में अगर हम लोग थ्री का भाग देते हैं तो हमारे पास कितना निकल के आता है, ये कितने लोग यहाँ पे बता सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे थ्री देते हैं तो हमारे पास कितना हो जाता है, शायद जो हमारे पास ये इतना परसेंट निकल के आता है। अगर हम लोग वन बाई फोर करते हैं तो हमारे पास कितना हो जाता है, बीस परसेंट। ये हमें वैल्यू होती है। इस तरह का आपको चार्ट होता है जो आप नेट से देख सकते हैं कि ये हमें आपको याद होनी चाहिए। यानी कि एक अगर बोल लेता है तो क्या होगा, यानी कि सौ के एक भाग का मान क्या होगा, सौ ही होगा। अगर एक बटे दो भाग का मान पूछता है तो पचास परसेंट होता है, एक बटे तीन तो तैंतीस दशमलव तैंतीस परसेंट, एक बटे चार तो हमारे पास बीस परसेंट हो जाता है, ठीक है। अगर हमसे क्या पूछ लेता है एक बटे पाँच तो कितना हो जाएगा यहाँ से पच्चीस परसेंट, कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट, ठीक है। इसी तरह हमें क्या है कि ये वैल्यू हमें याद होनी चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। तो यहाँ से क्या बोला है, y का अस्सी परसेंट, यानी कि y का अस्सी परसेंट हमसे बोला है, ठीक है, y का अस्सी परसेंट बोला है तो हम लोग इसे देख लेंगे कि भाई y का अस्सी परसेंट क्या होगा, ठीक है। Y का अस्सी परसेंट जो है हम लोग यहाँ से देखेंगे, ठीक है, हम लोग यहाँ पे y का अस्सी परसेंट निकाल लेते हैं, यानी कि जो हमारे पास y दिया गया है इसका हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं अस्सी परसेंट, यानी कि अस्सी बटे सौ। तो ये हमारा क्या आता है, जो हमारे पास अस्सी परसेंट अगर हम लोग इसे निकालते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाता है। उसके बाद हम इसे अगर कैंसिल करते हैं दो से तो हमारे पास क्या हो जाता है, फोर हो जाता है, हमारे पास फाइव हो जाता है। क्या होता है, फाइव। अस्सी परसेंट क्या है, एक्स है, यानी कि ये किसके बराबर है कि एक्स है, यानी कि ये हमारा एक्स के बराबर है। तो ये हमारा क्या हो गया कि y इक्वल y इंटू क्या हो गया हमारे पास y into four upon five equal to क्या आ गया हमारे पास x। ये हमारे पास एक निकल के आ गया कि y इंटू फोर अपान क्या हो गया यहाँ से हमारा फाइव इक्वल टू एक्स। उसके बाद हमसे क्या बोला है कि x का कितना परसेंट जो है y होगा। क्या है कि x का कितना परसेंट, यानी कि यहाँ पे जो हमें दिया हुआ था y का अस्सी, यहाँ पे क्या है x का नहीं दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे कुछ भी नंबर जो है मान लेते हैं। यानी कि जैसे हमने यहाँ पे मान लिया कि भाई a परसेंट जो है, a परसेंट हमारा क्या होगा, वो यहाँ पे y होगा। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारे पास x की वैल्यू या यहाँ पे क्या है x की वैल्यू जो हमें दी गई है वो हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं कि x की वैल्यू क्या है कि y into four upon five into a upon hundred equal to y. तो ये y से y तो हमारा जो है कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो जो फोर अपान फाइव है इंटू हमारे पास क्या है ए अपान हंड्रेड, तो हम लोग इसे क्या कर लेंगे, इनका जो है गुणा कर लेंगे। हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा कि फोर ए इक्वल टू हमारे पास आ जाएगा पाँच सौ। फिर इसके बाद ए को हम लोग यहाँ पे डिवाइड कर देंगे चार से, कितना, चार से हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आंसर क्या निकल के आएगा, कितने लोग जो है यहाँ पे बता सकते हैं। चार से हम लोग जब इसे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक हो जाएगा, यहाँ पे एक बचेगा, चार दुनाई आठ हो जाएगा, दो बचेगा, पांच को बीस, यानी कि हमारे पास कितना 125% जो है ये निकल के आ जाएगा, कितना 125%। ठीक है, क्या निकल के आएगा 125%। हमसे बोला y का 80% x है, y का 80% हमने निकाल के उसको x के बराबर कर दिया। फिर बोला x का कितना परसेंट y है, तो x का हमने मान लिया कि भाई a परसेंट y है, यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क भी मान सकते हैं, कुछ भी है जो a बटे सौ हमारा y है। यहाँ पे x की वैल्यू हमने यहाँ से रख लिया, ये जो हमारा यहाँ पे फर्स्ट था इससे हमने x की वैल्यू रख ली, उसके बाद हमने यहाँ पे जो है वैल्यू निकाल लिया तो हमारा कितना आया 125%। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यदि x का 8% y के 4% के बराबर है, क्या है कि जो हमारे पास x का 8% है यानी कि x इंटू आठ बटे सौ किसके बराबर है, y के चार परसेंट के बराबर है, यानी कि इसके बराबर है। क्या है कि x का आठ परसेंट हमारा y के क्या है कि चार बटे सौ के बराबर है। यहाँ पे एक चीज आप और याद रखेंगे, अगर हमें परसेंट जो हटाना होता है तो हमें क्या है कि सौ का भाग देना होता है। अगर हमें परसेंट लगाना है तो हम क्या करते हैं यहाँ पे सौ का गुणा करते हैं। अगर हमें परसेंट लगाना है तो सौ का गुणा करते हैं। ठीक है, यहाँ से क्या बोला आठ परसेंट, तो हमने परसेंट हटाया तो नीचे हमने क्या कर दिया सौ लगा दिया। तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आएगा कि जो हमारा यहाँ से है इसमें हमसे क्या बोला है कि क्या होगा, तो यहाँ से हम क्या करते हैं कि x अपान जो है यहाँ पे y कर लेते हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये तो यहाँ पे कट जाएगा, इसे हम आगे सॉल्व करते हैं x अपान y कर लेते हैं, क्या x अपान y, तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा फोर अपान एट, तो ये हमारा डिवाइड हो जाएगा, तो क्या निकल के आ जाएगा वन बाई टू। क्या आ जाएगा वन बाई टू। अब क्या बोला है कि x का बीस परसेंट किसके बराबर है, तो यहाँ पे हमें सारी वैल्यू y की दी है, तो हमें पता है कि भाई क्या देखना है कि y के परसेंट के बराबर, तो x का कितना बीस परसेंट, यानी कि इसको हम लोग मान लेते हैं कुछ, x की वैल्यू तो हमारे पास एक आ गई, y की वैल्यू हमारे पास दो आ गई, तो इसको हम मान लेते हैं कि भाई ये हमारा क्या है कि वन के मान लिए, इसको हमने टू के मान लिया, या ए बी सी कुछ भी मान सकते हैं। तो ये क्या है कि x का बीस परसेंट, यानी कि इसी का हमसे क्या बोला है वन के का हमसे क्या बोला है बीस परसेंट, यानी कि बीस बटे सौ। तो यहीं पे हम लोग इसकी वैल्यू क्या होती है एक बटे पांच, तो हम क्या मानेंगे इसको वन के अपान फाइव, ये यहां से निकल के आ जाएगा कि वन के अपान फाइव हो जाएगा। फिर बोला है हमारा कि y या किसके बराबर है, तो यहाँ पे हमारी y की ही वैल्यू दी गई है, तो हम लोग यहाँ से अगर y को उठाते हैं, अगर हम लोग यहाँ पे y की वैल्यू रखते हैं तो हमारे पास क्या आएगा कि वन के जो है हमारा वन के अपान फाइव, तो हम लोग मान लेते हैं कि किसके बराबर होगा कि भाई यहाँ पे y, y की वैल्यू हमारे पास क्या है टू के, तो इनका इनका जो हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे ये हमारा कैंसिल हो जाएगा, कितना आएगा वन अपान टेन आया। और हमें आंसर किस पे देना है, आंसर हमें परसेंटेज पे देना है, तो यहाँ पे क्या अगर हमें परसेंटेज लगाना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे सौ का गुणा कराएंगे, ये जीरो से जीरो तुम्हारे पास क्या आ गया दस परसेंट, यानी कि y के कितने के बराबर है दस परसेंट के बराबर है। इस तरह से हम लोग इसे कर लेंगे कि y के कितने के दस परसेंट के बराबर है, ये हमारा यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, हमने क्या किया इन दोनों को इक्वल करके वहां से x अपान वाई निकाल लिया, फिर हमसे बोला x का बीस परसेंट, हमने x का बीस परसेंट निकाल दिया। इसको इसलिए माना क्योंकि इसी का हमें बीस परसेंट निकालना था, इसलिए हम ए बी सी कुछ भी इसको मान सकते हैं। ये हमने यहाँ से कर लिया। इसके बाद हमारा क्या आ गया कि टू के, यानी कि इसका परसेंटेज पूछा था जो बटे में है तो टू के कर दिया। उसके बाद हमने परसेंटेज चिन्ह लगाने के लिए सौ का वहां पे मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, तो ये आप लोगों को यहाँ को समझ से आ गया होगा। आगे हम लोग चलते हैं कि दो पचास का कितना परसेंट होगा, यानी कि जो हमारे पास दो है वो पचास का कितना परसेंट होगा। इसे सभी लोग ध्यान से समझेंगे, ये आपके कभी कभी काम भी आएगा। जैसे आपसे बोल देता है कि भाई 600 पे हमारा कितना, 600 पे हमारा जो है 512 नंबर आ गया है, ये हमारा कितना परसेंटेज होगा, है ना। तो 512 600 का कितना परसेंटेज होगा, है ना। तो इसमें क्या है कि भाई 200, दो का 50 कितना परसेंट है, तो यहाँ पे हम लोग निकालेंगे कि हम लोग कर लेंगे दो बटे पचास। और एक चीज हमें क्या पूछना, आंसर पूछ रहा है परसेंटेज पे, तो हम लोग यहाँ पे गुणा कितने का कर देंगे सौ का। इसके बाद हमने यहाँ से डिवाइड कर दिया, दो कर दिया, हमारे पास क्या आंसर आ गया यहाँ पे दो दूना चार, यानी कि चार परसेंट। क्या आ गया चार परसेंट आ गया। अगर हमसे बोल देता है कि भाई हमारे पास क्या है 600 का पूर्णांक था, हमारे 512, तो जो छोटी वैल्यू है उसे हमने ऊपर रखा, 600 यहाँ पे नीचे किया, इंटू हमने यहाँ पे 100 कर दिया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया और 6 से हमने इसको डिवाइड कर दिया। कितना, 6 से हमने यहाँ पे डिवाइड कर दिया तो आठ संग अड़तालीस हो गया यहाँ पे हमारा। अड़तालीस के बाद हमारे पास तीन बचा यहाँ पे, है ना।
कितना बचा? तीन। आठ चौको यहाँ पे कितना हो जाएगा? बत्तीस। कितना हो गया? अड़तालीस हमने किया यहाँ से, दो इधर बचा हमारे पास, तीन उधर। इसके बाद यहाँ पे हमारा तीन हो गया। उसके बाद हमने क्या कर दिया, छह से हमें डिवाइड करना है तो कितना हो जाएगा यहाँ से, छह पंचे तीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। इसके बाद हमारा पॉइंट में कुछ आंसर आएगा जो जीरो होगा, फिर छत्री का अठारह, यानी कि इस तरह से हमारा कुछ पॉइंट पे। तो इसी तरह हम क्या करते हैं, इसे परसेंटेज जो है यहाँ पे इस तरह से हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को आना चाहिए कि भाई हमारे पास क्या है, अगर कोई हमें दे देता है कि भाई इतने में से इतना हमारा कितना परसेंट होगा, तो छोटी वैल्यू ऊपर बड़ी नीचे रखेंगे, परसेंटेज लगाने के लिए हम सौ का गुणा करा देंगे। आगे हम लोग देखते हैं कि x का तीस परसेंट बहत्तर है, तो x का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि x का तीस परसेंट हम निकालेंगे। किसका? कि जो हमारे पास x है, x का तीस परसेंट हमारे पास कितना है, बहत्तर है, है ना। यहाँ पे देखिए हमें आंसर किस पे देना है, परसेंटेज पे नहीं देना, परसेंटेज हटाना होता है। हमने क्या किया, बटे पे सौ कर दिया। कितना है, बहत्तर है, तो हमने x की वैल्यू निकालनी है, तो हमने क्या किया, बहत्तर गुणे सौ कर दिया, अपान यहाँ पे थर्टी कर दिया, ये हो गया। इसके बाद हम क्या करते हैं कि यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, आंसर हम लोग इसका निकालते हैं उन्नीसवें नंबर का, तो हमारे पास आंसर कितना आता है कि यहाँ पे हमारा जो है x इक्वल टू आ जाएगा अपान थ्री। अब हम इसे डिवाइड करेंगे तो कितनी बार डिवाइड होगा, तीन से दो बार जाएगा, छह हो जाएगा, एक बचेगा यहाँ पे, चार तीन बारह हो जाएगा और जीरो, यानी कि हमारे पास आंसर जो आ जाएगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, दो सौ चालीस। आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, दो सौ चालीस। इस तरह से हमें करना है कि भाई x का तीस परसेंट, तो x का तीस परसेंट आपको पता है कि हम लोग तीस बटे सौ करेंगे, इक्वल टू किसके है, बहत्तर के। उसके बाद हमने इसको इधर पक्षांतर किया, जो नीचे होता है वो ऊपर गया, जो ऊपर है वो नीचे आया, जो है हमारा इसको हमने क्या कर दिया, काट पीट के जो हमारे पास आंसर आ गया वो आ गया दो सौ चालीस। क्या आ गया हमारे पास, दो सौ चालीस जो है ये हमारे पास यहाँ पे आंसर आ गया। आगे हम लोग चलिए चलते हैं यहाँ पे बीसवें पे कि भाई तीन सौ का पच्चीस परसेंट का बीस परसेंट कितना हो। यहाँ पे आपको ध्यान से समझना चाहिए होता है कि क्या बोला है कि तीन सौ का पच्चीस परसेंट, यानी कि हमने क्या किया कि तीन सौ का हमने यहाँ पे पच्चीस परसेंट निकाला, फिर क्या बोल दिया इसी ने, इसने क्या कर दिया तीन सौ के पच्चीस परसेंट का बीस परसेंट कितना होगा, यानी कि हमें दो बार करना पड़ेगा, तीन सौ का पच्चीस परसेंट निकालो, फिर जो निकल के आएगा उसका बीस परसेंट। इसीलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो हम डायरेक्ट दोनों काम कर देंगे, तीन सौ का पच्चीस परसेंट निकालेंगे और उसी का फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, बीस परसेंट निकाल देंगे। क्या करेंगे, बीस परसेंट निकाल देंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि भाई इससे हम लोग इसे कैंसिल कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है, इसे हम लोग इस जीरो से यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। इसके बाद हम क्या करते हैं यहाँ पे आगे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि भाई हमारे पास ये एक बार डिवाइड हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव से हमारा ये डिवाइड हो जाएगा, है ना। उसके बाद हम यहाँ पे क्या निकल के आएगा कि भाई पांच बचा और तीन बचा, उसमें हमारा क्या हो जाएगा, पांच नहीं जो हो जाएगा पंद्रह। यही हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ये हमारा निकल के आ जाएगा यहाँ पे आंसर, ठीक है। ऐसे ही सिंपल क्वेश्चन जो है आते हैं एग्जाम पे, इसी तरह जो है आपको करना होता है। क्या बोला आप यहाँ पे दो बार ना करने से बेहतर है एक बार कर लेंगे। तीन सौ का पच्चीस परसेंट का का मतलब होता है यहाँ पे गुणा, तो तीन सौ गुणे पच्चीस परसेंट सौ, फिर यहाँ पे गुणा बीस परसेंट यानी बीस बटे सौ, आंसर हमारा आ गया। आगे हम चलते हैं इक्कीसवें पे। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं भाई रेशियो पे, जो हमारे पास रेशियो होता है वो हम लोग यहाँ पे कैसे करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं रेशियो के बारे में, कि यदि ए और बी क्या है, ए बी के तीन बटे चार भाग के और बी सी के एक बटे दो भाग के तथा सी डी के चार बटे पांच भाग के बराबर है। इस तरह से यहाँ पे आपको दिया गया है। क्या दिया गया है, जो ए और बी है, यानी कि ए और बी का अनुपात कितना दिया गया, तीन अनुपाते चार। बी और सी का अनुपात कितना दिया गया है, एक बटे दो। उसके बाद हमें सी और डी का अनुपात कितना दिया है, सी अनुपात डी हमें दिया हुआ है चार, यहाँ पे अनुपात पे हमें लिखना हुआ है एक अनुपात दो यहाँ पे होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा एक अनुपात दो और सी और डी का हो जाएगा चार अनुपात पांच। ये यहाँ पे आपको क्या दे दिया गया है अनुपात। तो यहाँ पे ए बी सी डी किसके बराबर होंगे, यानी यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्या, यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि ए अनुपात बी अनुपात सी और अनुपात डी किसके बराबर होंगे। तो अब हमें करना कैसे होता है इसे आप समझेंगे। ए और बी की वैल्यू क्या दी है, तीन अनुपाते चार। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ए और बी की वैल्यू रखेंगे तीन अनुपाते चार, ठीक है, ये आपने रख ली। अब बी और सी, यानी बी की वैल्यू हमें बी के ही नीचे रखनी है, है ना, इसी में हमें क्या है, किसी में हमें जोड़ना घटाना नहीं है, बी के नीचे ही रखना है, यानी कि एक अनुपाते दो। इसी तरह हमें क्या है, सीरियल से सारी वैल्यू लिखते चले जाना है, ठीक है। हाँ, बोट एंड स्ट्रीम से भी आता है, वो भी यहाँ पे आपको कराया जाएगा। यहाँ पे हमने बी और सी लिख दिया एक अनुपाते दो। इसके बाद सी और डी, सी और डी हमारा क्या है कि सी की वैल्यू दी है हमें यहाँ पे चार, हमने यहाँ पे लिखा। डी की वैल्यू हमें क्या दिया पांच, ये हमने लिख लिया। अब यहाँ पे हम निकालेंगे कैसे, तो बहुत ही सिंपल तरीका होता है। यहाँ पे आपको सिर्फ करना क्या है कि ये जो यहाँ पे आपको नंबर दिए गए हैं, क्या ये जो चार है, तो हमें इसी को यहाँ पे बढ़ा देना है, चार और चार। इधर हमने क्या किया, इसको यहाँ पे बढ़ा दिया। इसी तरह हमें वन को इधर बढ़ा देना है, यानी कि जो नंबर जहां पे उसी को आगे बढ़ा देना है, और ये हमारा दो है, हमें यहाँ पे इसे दो कर देना है। ये चार है, इसके आगे जगह खाली, यहाँ पे हमने क्या कर दिया, चार यहाँ पे बढ़ा दिया। अब हमें क्या करना है, इन सभी का मल्टीप्लाई करा देना है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, चार तई बारह हो जाएगा, यहाँ पे चार चौको सोलह हो जाएगा, चार दुनाई आठ और आठ चौको कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, पांच दुनाई दस और दस चौको कितना हो जाएगा, चालीस। ये हमारा यहाँ पे निकल के आ गया, लेकिन हमारा क्या है आंसर तो ये हमारा यहाँ पे आ नहीं रहा है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि हमें यहाँ पे देखना है कि भाई इसे कटेगा किससे, है ना। तो यहाँ पे कुछ कॉमन हो रहा होगा, तो यहाँ पे हमारा कॉमन निकल के आ रहा है चार, तो इसे हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ से जब हम लोग इसे चार निकाल देंगे तो कितना बन जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा तीन, चार तई बारह हो जाएगा, चार चौको सोलह हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग डिवाइड करते हैं भाई चार से, कितना, चार से हम लोग यहाँ पे डिवाइड करते हैं, यहाँ पे कितना है, चार दुना आठ और आठ चौको बत्तीस, यहाँ पे हमारा क्या होगा, यहाँ पे हमारा बत्तीस होगा। चार से डिवाइड करेंगे हम लोग इसे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा और यहाँ पे हमारा दस। तो ये आपका यहाँ पे फाइनल जो है आंसर हो जाएगा कि तीन चार आठ और दस, ये यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से क्या है आपको अनुपात और समानुपात होता है कि यहाँ पे निकालना होता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल होता है, जहाँ पे जगह खाली है उसी के बगल वाले नंबर को हम बढ़ा देते हैं और क्या है कि उसी के नीचे हम लोग यहाँ पे नंबर लिखते जाते हैं। कितना भी बड़ा दिया हो आपको इसी तरह कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ध्यान जरूर रखना है कि कुछ भी अगर हमारा कॉमन हो रहा है तो उसको वहां से हमें निकाल लेना है, है ना। कुछ भी हो तो उसको हमें क्या करना है, वहां से हमें उसको हटा लेना है। ये हो जाएगा आपका आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि हमारे पास रुपए कितने हैं, 817 को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि क्या है यहाँ पे ए को बी से 25% अधिक, यहाँ पे आप लिख लेंगे कि ए को, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, ए को बी से 25% अधिक, क्या हो जाएगा, ए को बी से 25% अधिक तथा बी को सी से 25% अधिक, 25% कम प्राप्त होते हैं, तब प्रत्येक भाग का मान। हमें यहाँ पे करना क्या होता है, परसेंटेज में हमेशा हमें क्या करना होता है, एक की वैल्यू निकालनी होती है। क्या करनी होती है, एक की वैल्यू निकालनी होती है। जैसे यहाँ पे दिया है क्या कि 817, यानी कि यहाँ पे टोटल दिया है आपको 817। अब क्या बोला है इसने, ध्यान से पढ़ना है कि ए को बी से 25% अधिक मिलते हैं, यानी कि बी को क्या होता है, ए को जो है बी से 25%, या तो हम बी पे माइनस करते हैं या फिर हम क्या करते हैं बी पे उसका गुणा कराते हैं। तो हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, ए इंटू बी और 25%, यानी कि परसेंटेज में आपको बोला जाता है क्या होता है, अपने आप पे 100 होता है तो 25 क्या उसी 100 पे ऐड करेंगे तो कितना होगा 125 बटे सौ। कितना आएगा? एक सौ पच्चीस बटे सौ। और क्या बोला है? बी को सी से पच्चीस परसेंट कम मिलते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि बी इंटू सी इंटू सौ में से पच्चीस जाएगा पचहत्तर बटे सौ। तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आएगी? अगर हम लोग यहाँ पे पच्चीस से अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो कितना आता है यहाँ पे? पांच बटे चार। कितना आता है? पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौको सौ। यहाँ पे हम लोग डिवाइड करते हैं तो तीन आता है और चार, यानी कि तीन बटे चार। तो अब हमें क्या करना है? अब हमें यहाँ पे देखो कि क्या दिया है, ए अनुपाते बी हमें कितना दिया है। ए अनुपाते बी हमें क्या दे दिया? पांच अनुपाते चार। और आपको बी अनुपाते सी क्या दे दिया? तीन अनुपाते चार। हमें क्या करनी है कि यहाँ से हमसे पूछा क्या है, तब प्रत्येक भाग का मान, यानी कि सबसे पहले हमें एक की वैल्यू निकालनी होगी, उसी के बाद हम आगे काम करेंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ए अनुपाते बी अनुपाते सी निकालेंगे यहाँ पे हम लोग। तो क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू ए बी की कितनी है यहाँ पे? पांच अनुपाते चार है, बी की हमारे पास कितनी है कि तीन अनुपाते और चार। तो इसे हम लोग यहाँ पे चार को आगे बढ़ाएंगे, इधर हम लोग तीन को, तो पांच तो यहाँ से पंद्रह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये आपको यहाँ पे दिखेगा नहीं है ना, आपको दिख नहीं रही रहा होगा, इसे हम लोग साइड पे कर लेते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे कि ए अनुपाते बी अनुपाते सी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पांच अनुपाते चार हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा तीन अनुपाते चार। इसी चार को हम यहाँ बढ़ा लेंगे, इसी तीन को आगे, तो पांच तई पंद्रह हो जाएगा, चार तई बारह हो जाएगा और चार चौको सोलह। इसमें से हमारे पास कुछ कॉमन नहीं निकलेगा। क्या है कि यहाँ पे, ठीक है, हाँ ये ट्रिक बेस्ट है, ठीक है। हाँ यहाँ पे क्या है, बहुत भी अभी जब आपका बोट एंड स्ट्रीम वाला आएगा वहां पे और भी सिंपल है ना, कि अगर नाव के सामने जा रहे हैं, नाव के विपरीत आ रहे हैं, तो बस सिंपल से आपको करना है, आपका क्या है आंसर आ जाएगा। अभी आपको यहाँ से धीरे धीरे से समझना है। यहाँ पे क्या आ गया हमारा कि यहाँ पे आ गया हमारा पंद्रह, बारह और सोलह। अब हमें क्या करना है, इनको अगर हम लोग जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भाई कि यहाँ पे दस, दस, बीस और तीस हो गया, छह दो आठ अड़तीस हो गया, अड़तीस में हमने पांच जोड़ दिया, हमारे पास कितना हो गया ये, ये हमारे पास बन गया जाके तैतालीस। कितना यहाँ पे टोटल वैल्यू निकल के आई इसकी, इसको हमने क्या किया है, इन्हीं को हमें जोड़ना होता है, पंद्रह प्लस बारह प्लस सोलह, तो हमारे पास क्या निकल के आएगा तैतालीस। ठीक है, क्या निकल के आया तैतालीस। अब इन्हीं इसी तैतालीस का हमें टोटल पे भाग देना है। टोटल हमारे पास क्या था आठ सौ सत्रह, आठ सौ सत्रह पे हमें तैतालीस का भाग देना है, तब हमारे पास क्या निकल के आएगी, एक की वैल्यू निकल के आएगी। किसकी, एक की वैल्यू निकल के आएगी। तो हमारे पास क्या आएगा कि यहाँ पे उन्नीस, क्या आएगा? उन्नीस। हमें क्या मिला? एक की वैल्यू मिली। अब हमें प्रत्येक का बताना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पंद्रह गुणे उन्नीस कर देंगे। क्या करेंगे, पंद्रह गुणे उन्नीस कर देंगे तो नौ पचे कितना होगा, पैंतालीस, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको करना क्या है कि जो भी दिया है उसका हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पे रेशियो बना लेना है, रेशियो निकाल लेना है। उसके बाद उन सभी को जोड़ना होता है और टोटल पे भाग देते हैं तो हमें एक की वैल्यू मिलती है। जब तक एक की वैल्यू नहीं मिलती है तब तक हमें आगे काम नहीं करना होता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग उन्नीस गुणे पंद्रह करते हैं, अगर हम लोग यहाँ पे पंद्रह गुणे उन्नीस करते हैं तो नौ पन्ना पैंतालीस, यानी कि इकाई का अंक हमारे पास कितना आएगा, पांच। यहाँ पे क्या है कि ए नंबर यानी कि हमसे कितना बोला है, ए की हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे हमारा ए नंबर सही हो रहा है, कितना, यहाँ पे हमारा जो है ए नंबर सही हो रहा है आंसर पे क्या निकल के आ रहा है, प्रत्येक क्रमांक इसका हो जाएगा हमारा भाई पांच में यही है हमारा लास्ट में और कहीं है नहीं, तो आंसर हमारा ये सही हो जाएगा। आगे हमें करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, आगे हमें करने की जरूरत ही नहीं। यहाँ पे हमें यूनिट डिजिट देख लेना है, जो हमारा इकाई अंक है नौ पचे पैंतालीस आएगा, पांच होगा, उसके बाद ये तो बदलेगा नहीं, लास्ट में पांच ही रहेगा, ए में यहाँ पे ही पांच है, बाकी हर जगह चेंज है, आंसर हमारा ए है जो यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे हमें करने की जरूरत ही नहीं होती है, हमें टाइम जो है वहां पे बचाना होता है। आगे हम लोग चलते हैं तेईसवें नंबर पे, क्या है, तीन संख्याओं का योग कितना है, दो सौ बावन, यानी कि यहाँ पे हमें टोटल दिया गया है कितना, दो सौ बावन, कितना दिया हमें, दो सौ बावन। यदि पहली संख्या दूसरी संख्या से तीन गुनी है, पहली संख्या हमारी क्या है, पहली संख्या अगर हमारे पास दी गई है दूसरी संख्या की तीन गुनी, यानी कि पहली संख्या हमारी दूसरी संख्या की तीन गुनी है, यानी ए अनुपात बी की अगर हम लोग बात करें तो कितना है, तीन अनुपात एक है, कितना है, तीन अनुपात एक। उसके बाद यदि पहली संख्या दूसरी संख्या से तीन गुनी है और तीसरी संख्या पहली संख्या की दो तिहाई है, यानी क्या है कि तीसरी संख्या जो है पहली संख्या की दो तिहाई है, यानी कि ए अनुपात सी जो हमसे बोला है तीन अनुपात दो बोला। अब हमें इनका अनुपात निकाल लेना है कि ए अनुपात बी अनुपात सी, ए अनुपात बी क्या है कि तीन अनुपात एक, और ए अनुपात सी क्या दिया हमें यहाँ पे कि ए दे दिया हमें तीन और ये हमें दे दिया यहाँ पे दो, क्या दे दिया, दो। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इनका मल्टीप्लाई कर लेना है। क्या करना है, इनका जो हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेना है। हम लोग यहाँ पे इसका जो है मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या होगा कि ए जो है हमारा यहाँ पे सेम हो रहा है, ए हमारा सेम हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट इसे लिख सकते हैं, ठीक है, हम लोग यहाँ पे इसे डायरेक्ट लिख सकते हैं, यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। ए अनुपाते बी अनुपाते सी, यानी कि हमें क्या है, ए की वैल्यू तो हमें तीन ही दे रहा है, क्या दे रहा है, ए की वैल्यू हमें तीन दे रहा है। यानी कि अगर यहाँ पे एक चीज और याद रखेंगे कि यहाँ पे हमारा क्या है कि ए जो है हमारा दो बार है, अगर ये जो वैल्यू हमारे पास दो दो बार होती है और उसका अगर हमें क्या है कि नंबर सेम होता है तो फिर हमें क्या है कि यहाँ पे रेशियो निकालने का कोई मतलब नहीं रहता है। हमें यहाँ पे तीन कर दिया, बी हमारा सिंगल है एक कर दिया, सी हमारा सिंगल है दो कर दिया।
इतना काम हमने कर दिया। अब हमें क्या करना है, इनको जोड़ना है। क्या करना है, इनको जोड़ना है। हमारे पास कितना आ जाएगा, इन दोनों को हम जोड़ेंगे इन सभी को, तो कितना आ जाएगा छह। अब इसी छह का हमें क्या करना है, दो सौ बावन में भाग देना है, तो हमें एक की वैल्यू निकलेगी कि दो सौ बावन बटे छह। ठीक है, छह का चार बार भाग देंगे चौबीस हो जाएगा हमारे पास। कितना, दो सौ बावन पे हमें भाग देना है, छह को चौबीस हो जाएगा और एक बचेगा हमारे पास बारह हो जाएगा। यानी कि एक की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, बयालीस। एक की वैल्यू हमने निकाल ली कितनी, बयालीस। ठीक है, एक की वैल्यू हमने बयालीस निकाली, तो पहली तो दूसरी संख्या क्या होगी, यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि भाई जो हमारे पास दूसरी संख्या है वो हमारे पास क्या होगी। तो दूसरी संख्या हमारे पास जो है बी है, एक है, एक में हम बयालीस का गुणा कराएंगे तो आंसर भी हमारे पास क्या आ जाएगा, बयालीस ही आ जाएगा। अगर यहाँ पे पूछा था पहली संख्या, तो पहली संख्या क्या हो जाती, बयालीस में हम लोग तीन का गुणा करा देते, यानी कि हमारे पास क्या हो जाता कि यहाँ पे हम लोग इसका गुणा कराते छह हो जाता, यानी कि 126, कितना 126 हो जाती वो संख्या। तो यहाँ से हमारा जो है बयालीस ही हो जाएगा। ये जो एक आता है उसके बाद इसको फिर उठा के यहाँ पे मल्टीप्लाई कराना होता है, उसी के बाद हमारा आंसर जो है आता है। आगे हम लोग चलते हैं चौबीस नंबर पे। यहाँ पे रुपए कितने हैं, चौंतीस सौ को ए बी सी डी में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए और बी के भाग, बी और सी के भाग यहाँ पे अनुपात दिया गया है। चलिए इसे हम लोग करते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना है भाई, टोटल दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे हमें टोटल वैल्यू लिखनी है कि चौंतीस सौ, क्या है चौंतीस सौ। अब यहाँ पे क्या बोला, ए और बी का अनुपात, ये जो है सारी वैल्यू यहाँ पे अनुपात पे दी गई है। ठीक है, ए और बी का अनुपात कितना दिया, दो अनुपात तीन, यानी कि ए अनुपात बी कितना है, दो अनुपात तीन है। फिर हमारे पास बी और सी दिया है, बी अनुपात सी हमारे पास कितना हो जाएगा, यहाँ पे चार अनुपात तीन दे दिया। उसके बाद हमें क्या दे दिया, सी अनुपात डी हमारे पास क्या है कि दो अनुपात तीन, ये आपको दिया है, यानी कि ए बी बी सी और सी डी का क्रमशः अनुपात दो अनुपात तीन, चार अनुपात तीन और दो अनुपात तीन, ये जो है यहाँ पे आपको दिया है। ठीक है, हम्म ठीक है, हम्म यहाँ पे हम लोग करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू निकालेंगे इसका, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, क्योंकि यहाँ पे सभी की जो बी है, देखिए बी हमारे पास क्या है यहाँ पे तीन है, बी हमारे पास यहाँ पे चार है, सी हमारे पास यहाँ पे तीन है, सी हमारे पास यहाँ पे दो है, सभी की वैल्यू अलग अलग है, तो हमें इन्हें एक करना है। क्या करना है, इन्हें हमें यहाँ पे एक करना है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए और बी हमारे पास कितना है, ए और बी है हमारे पास दो अनुपात तीन, बी और सी है हमारे पास चार अनुपात तीन, और सी और डी है हमारे पास, सी की वैल्यू हमारे पास दो और डी है हमारे पास अनुपात तीन। इसको हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, तीन आगे बढ़ा लेंगे, इसी संख्या को हम यहाँ पे बढ़ा लेंगे, इसी को हम यहाँ पे कर देंगे और यही संख्या हम लोग यहाँ पे बढ़ा लेंगे। चार दुनाई आठ और ये कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। चार तई बारह दुनाई कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तीन त्रिका नौ दुनी कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। तीन त्रिका नौ, नौ त्रिका कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। ये यहाँ पे आपकी वैल्यू आएगी। क्या आएगी, ये यहाँ पे आपकी जो है वैल्यू निकल के आएंगी। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें कॉमन तो कुछ है नहीं, हमें अब करना क्या होता है, हमें इन सभी को ऐड करना होता है। इन सभी को ऐड करेंगे हमारे पास कितना आ जाएगा कि हमारे पास बीस दस तीस हो गया, ठीक है। ये हमारे पास बीस दस तीस, दस तीस बीस पचास साठ, और ये छह और चार दस हो गए सत्तर, सत्तर और आठ हमारे पास कितना हो गया, अठहत्तर हो गया। अठहत्तर में से अगर हमने सात जोड़ दिया तो हमारे पास हो गया पचासी। कितना हो गया हमारे पास यहाँ पे वैल्यू हो गई पचासी। तो इनका जो योग आया हमारे पास, ये हमारे पास आ गया पचासी आ गया। अब इसी पचासी का हमें तीन सौ यानी चौंतीस सौ तीन हजार चार सौ में भाग देना है। इतने में हमें क्या करना है, इसी पचासी का भाग देना है, तो हमें एक की वैल्यू मिलेगी। क्या मिलेगी, एक की वैल्यू। तो जब हम लोग यहाँ पे पचासी का भाग देंगे चौंतीस सौ में, तो एक की वैल्यू हमें मिलेगी चालीस। कितनी मिलेगी, चालीस जो है हमें एक की वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी। चालीस जब वैल्यू मिल जाएगी तो हमें क्या पूछा है, बी और डी के भागों का योग पूछा है। बी और डी के भागों का योग, तो बी और डी हमारे पास क्या है, चौबीस और सत्ताईस हमें जोड़ना है। क्या करना है, चौबीस और प्लस सत्ताईस करेंगे हमारे पास कितना हो जाएगा, सात चार ग्यारह और इक्यावन। इक्यावन गुणे हमें क्या करना है, चालीस। क्या करना है, इक्यावन गुणे हम लोग करेंगे चालीस, तो कितना हो जाएगा कि यहाँ से जो होगा हमारा कि यहाँ पे हो जाएगा चार हो जाएगा और पाँच को बीस हो जाएगा, यानी दो हजार चालीस जो है हमारा आंसर आ जाएगा। ये हमारा यहाँ पे आंसर निकल के आएगा, ठीक है। ये सभी को समझ में आया होगा, ठीक है। रेशियो सभी को समझ में आ गया होगा, जो बेसिक रेशियो है कि भाई क्या करते हैं, सबसे पहले वहां पे रेशियो सेम करते हैं। अगर यहाँ पे देखिए जैसे पीछे था कि यहाँ पे ए की वैल्यू सेम थी तो हमें कुछ नहीं करना पड़ा, ए की वैल्यू सेम, बी अलग था, सी अलग था। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वैल्यू हमारी मिक्स है, ए की बी, ए तो खैर एक ही बार है, बी बी जो है इनकी वैल्यू अलग अलग है, तो हमने सेम किया, इनको हमने जोड़ लिया, जोड़ने के बाद हमने टोटल पे भाग दे दिया। हमने क्या किया, प्रति एक की यहाँ पे वैल्यू निकाल ली, प्रत्येक एक की हम वैल्यू निकाल लेते हैं। एक की वैल्यू निकालने के बाद हमसे क्या पूछा यहाँ पे, बी और डी के भागों का योग, ठीक है। तो बी और डी का भाग हमने जो है यहाँ पे योग किया और एक का मान हमारे पास चालीस है तो यहाँ पे इक्यावन आया, इक्यावन में चालीस गुणा करा दिया, इक्यावन का मान आ गया। ये ऐसे हमें जो है यहाँ पे करना होता है। पच्चीसवें नंबर पे चलते हैं। ए बी तथा सी के मासिक वेतन दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है, यानी कि ए बी और सी के मासिक वेतन हमारे पास क्या है, दो अनुपात तीन अनुपात पांच, ये जो हमें दिए गए हैं। यदि क्या है कि यहाँ पे यदि हमारे पास क्या होगा कि बी का मासिक वेतन, यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें करना है बी, ठीक है, बी का मासिक वेतन, यहाँ पे सी होगा, यानी कि यहाँ पे हमारा क्या होगा, सी। सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से 1200 अधिक है। सी का क्या है, सी का जो है 1200 अधिक है, यानी कि अगर हम क्या करते हैं यहाँ पे, अगर हम लोग सी माइनस ए करेंगे तो कितना वैल्यू बच जाएगी, 1200 बच जाएगी, क्योंकि सी की वैल्यू क्या है 1200 ज्यादा है, ये 1200 ज्यादा है, ये कम है, हमने माइनस किया 1200 बच गया, कितना बच गया 1200। लैंग्वेज को आपको समझना है, तो यहाँ पे हमें बी का ज्ञात करना है, कितना, बी का जो है वार्षिक वेतन। अब देखिए यहाँ पे सी हमारे पास क्या दिया है आपको, परसेंटेज से यहाँ, यहाँ से क्या है, इससे रेशियो से देखना है। सी की वैल्यू दिया है आपको पांच, ए की वैल्यू दिया है दो, यहाँ पे क्या हो गया 1200 आ गया। आपने क्या किया, पांच में दो गया तीन गया है ना, बारह सौ। एक की आपने यहाँ पे वैल्यू निकाल ली कि भाई बारह सौ पाँच थ्री कर दिया, यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, एक की वैल्यू आ गई हमारे पास चार सौ, एक की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास चार सौ आ गई, कितनी वैल्यू आ गई चार सौ। यहाँ पे क्या है कि रेशियो में हमें हमेशा एक की वैल्यू निकालनी होती है। लैंग्वेज हमें सही से पढ़नी थी कि ए बी सी का अनुपात दे दिया और हमसे क्या बोला, सी की मासिक वेतन ए से बारह सौ ज्यादा है, तो हमने क्या किया सी माइनस ए कर दिया बारह सौ। सी और ए की वैल्यू हमें यहाँ पे दिया था, हमने इनको रख दिया और एक की वैल्यू हमने निकाल ली। अब हमें क्या करनी है कि बी का वार्षिक वेतन, और हाँ आपको यहाँ पे याद रखना है ये सारी वैल्यू आपको मासिक पे दे रहा है, किस पे, मासिक पे, लेकिन यहाँ पे वार्षिक पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, वार्षिक, तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। क्या याद रखना है, यहाँ पे आपको याद रखना है। तो ये हमारा क्या होगा भाई, ये तो हमारी मासिक की वैल्यू है, हमसे पूछा है बी का वार्षिक वेतन, बी हमारे पास तीन है, चार का यहाँ पे मल्टीप्लाई कराओ भाई, जो हमारे पास तीन है, बी का मासिक वेतन पूछा है ना, बी का वार्षिक पूछा है, क्या पूछा है, बी का वार्षिक वेतन हमसे पूछा है। तो हम यहाँ पे करेंगे क्या, बी इंटू हमने बी की वैल्यू हमने यहाँ पे क्या रखी है, बी की वैल्यू हमें दिया है तीन, तीन इंटू हमने तीन है और एक की वैल्यू चार सौ है, हमारे पास क्या आया यहाँ से बारह सौ आया, लेकिन ये हमारे पास क्या आया, सिर्फ हमारे पास आया मासिक, हमें बताना है वार्षिक, तो हमें एक वर्ष में बारह महीने होते हैं, हमने यहाँ पे बारह का गुणा करा दिया, बारह बराम हमारा एक सौ चवालीस हो गया और ये चार सौ, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी हो गई कि यहाँ से हमारा आ गया, ठीक है, यहाँ से हमारे पास आ गया कितना कि जो हमारे पास यहाँ पे आया बारह गुणे हमने क्या कराया बारह सौ, ठीक है, बारह हजार था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हमारा देखिए यहाँ पे क्या था बारह हजार था, यहाँ पे हमारा बारह हजार होगा, ठीक है, बारह हजार होगा यहाँ पे, तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा चार हजार आएगा, क्या आएगा चार हजार। तो यहाँ से हमारा कितना बनेगा ये एक लाख बीस हजार बन जाएगा। यहाँ पे जब हम गुणा कराएंगे तो हमारा कितना बनेगा एक लाख चौवालीस हजार, यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा एक लाख चौवालीस हजार, ठीक है।
ये हमारा इसका आंसर निकल के आएगा। इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे 26 नंबर पे। 26 नंबर पे हम लोग आते हैं यहाँ पे कि जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस वाला है, यहाँ से हम लोग इसे देखते हैं। क्या देखते हैं भाई, जो हमारे पास है कमलेश क्या करता है, एक दुकान से रुपए पंद्रह सौ में पैंसठ किताबें खरीदता है, दूसरी दुकान में एक हजार बीस में वो पचास किताबें खरीद लेता है। क्या करता है, दूसरी दुकान में वो क्या करता है कि एक हजार कितने में खरीद लेता है, बीस में। तो यहाँ पे क्या करना है, उसके प्रति किताब औसत निकालना है। तो हम क्या करेंगे भाई, ये और ये दोनों जोड़ दिया। इसने पहले कितने लिया, एक सौ एक हजार पचास की ली, फिर इसने एक हजार बीस की ली, और इसके बाद इसने बुक कितने ली, यहाँ पे बुक जो थी इसके पास इसने पैंसठ और पचास ली, यानी कि कितनी एक सौ पंद्रह बुक जो है इसने लिया। कितना लिया इसने, एक सौ पंद्रह, ठीक है। कितना ले रहा है यहाँ पे, एक सौ पंद्रह जो है यहाँ पे बुक ले रहा है, यानी कि ये हमारे पास इनका योग हमारे पास कितना आएगा, जीरो आएगा, सात आएगा, यानी एक हजार सत्तर सत्तर। और हम लोग यहाँ पे बुक का अगर निकालते हैं, बुक इसने कितनी ली है कि भाई पैंसठ लिया है। ये क्या है हमारा यहाँ पे, ये हमारे पास रुपए हो जाएंगी, ये हमारे पास हो जाएंगे बुक। ये हमारे पास पैंसठ और प्लस पचास हो गई, यानी कि इसने कितनी बुक ली यहाँ पे, यहाँ पे इसने बुक ले ली एक सौ दस। कितनी ले ली है यहाँ पे, एक सौ पंद्रह, ठीक है। यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा, छह पांच ग्यारह, एक सौ पंद्रह बुक इसने ली। अब हमें इनका औसत निकालना है, तो भाई हमें क्या करना है, सीधे से भाग दे देना है। एक हजार सत्तर में एक सौ पंद्रह का भाग दे देंगे, आंसर यहाँ से जो आ रहा होगा भाई यहाँ पे आंसर लिख लेंगे कि एक बुक हमारे पास कितने की पड़ी, एक बुक की हम लोग यहाँ पे वैल्यू लिख लेंगे। यहाँ पे जब हम लोग एक हजार सत्तर पे भाग देंगे, ठीक है, यहाँ पे हमारा पास एक हजार सत्तर है, इस पे हम लोग भाग देंगे, एक हजार क्या हो जाएगा, यहाँ से दो हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग जो जोड़ेंगे एक एक दो हो जाएगा, दो हजार सत्तर पे भाग देंगे, यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, अठारह जो है ये आंसर आ जाएगा। यानी कि एक बुक, यानी कि प्रति किताब औसत रूप कितना, अठारह, यानी कि हमारा आंसर क्या हो गया, अठारह। यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा अठारह जो है आंसर आएगा। आगे हम लोग चलते हैं कि एक विद्यार्थी की भौतिक यानी कि क्या है कि फिजिक्स, उसके बाद केमिस्ट्री और क्या है मैथ, इन सभी को मिला के कुल अंक उसके रसायन में मिलने वाले अंक से 120 अधिक थे। यानी कि क्या थे कि जो हमारे पास इसके पास केमिस्ट्री के थे, तो क्या थे, इन दोनों को मिला के इसके पास केमिस्ट्री के क्या थे, उसे रसायन में मिलने अंक से अधिक थे। यानी कि दोनों की वैल्यू रसायन में मिलने वाले अंक से 120 अधिक थी। कितनी अधिक थी? 120 जो है उसके पास अधिक थी। ये आपको समझना है। भौतिक रसायन और गणित में मिले कुल अंक उसे रसायन में मिलने वाले अंक से 120 अधिक थे, यानी कि जो रसायन में मिले उससे 120 अधिक थे। यानी कि केमिस्ट्री में अगर हम लोग 120 जोड़ेंगे तब वो इन दोनों के बराबर होगी जाके। ये यहाँ पे कहने का मतलब है। तो यहाँ पे क्या निकालना है हमें, निकालना है कि फिजिक्स और मैथ। क्या निकालना है यहाँ पे, हमें निकालना है फिजिक्स और मैथ। तो फिजिक्स और मैथ हम लोग निकालेंगे यहाँ से, मिलाकर उसके कितने कितने नंबर होंगे कि फिजिक्स और मैथ अगर हम लोग यहाँ पे निकालेंगे तो 120 जो है यहाँ से अधिक थे, तो 120 हमने यहाँ पे कर लिया और 120 पे हम क्या करेंगे, 120 पे इन्हीं दो का भाग दे देंगे, यानी कि इनके क्या है प्रत्येक की जो है 60 नंबर यहाँ पे इसको मिले। क्या मिले कि 60 मार्क्स जो है यहाँ पे इसे मिले, ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आंसर, क्योंकि फिजिक्स और मैथ के 120 नंबर ज्यादा थे तो यहाँ पे पूछा मिलाकर उसे औसत अंक कितने मिले होंगे, तो 60 और 60। आगे हम लोग चलते हैं 28 पे। उत्तर की ओर मुंह करके एक पंक्ति में बैठे सात लड़कों की औसत आयु 26 वर्ष है, ठीक है, यानी कि उत्तर की ओर यहाँ पे टोटल जो है लड़के कितने हैं, बॉय यहाँ पे कितने हैं, सात है, यानी कि इनकी औसत आयु कितनी है, एवरेज जो एज है, एवरेज एज कितनी है इनकी, 27 है। कितनी है, 27 है। तो यानी कि अगर हम इनके क्या है कि टोटल एज निकालते हैं, ठीक है, टोटल एज अगर हम लोग यहाँ पे निकालते हैं तो कितनी आएगी कि भाई सत्ताईस गुणे सात करेंगे तो सात सत्ते उनचास हो जाएगा, सात दूनी चौदह में हम लोग चार जोड़ देंगे तो एक सौ नवासी कितना आ जाएगा, एक सौ नवासी जो है इनकी यहाँ पे टोटल एज जो है निकल के आ जाएगी कितनी, एक सौ नवासी, ठीक है, कितना है, छब्बीस है यहाँ पे, ठीक है, एज जो है इनकी छब्बीस है, ये जो है यहाँ पे, ये यहाँ पे छब्बीस है, तो सात छंग कितना हो जाएगा, बयालीस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा गुणे सात, सात छंग बयालीस हमारा निकल के आएगा यहाँ पे दो, और हम लोग यहाँ पे क्या है कि सात दुनाई चौदह और चार क्या हो जाएगा अठारह, एक सौ बयासी। अब हमें क्या करना है कि पहले तीन लड़कों की औसत आयु उन्नीस वर्ष है, यानी कि जो हमारे पास पहले तीन जो लड़के होंगे उनकी औसत आयु कितनी होगी, उन्नीस होगी, यानी कि पहले तीन, पहले तीन की औसत आयु कितनी है हमारे पास उन्नीस, तो तीन गुणे उन्नीस, तो उन्नीस त्रि का सत्तावन, तो ये हो गए। लास्ट तीन यहाँ पे दिया हुआ है अंतिम लड़कों की औसत आयु, यानी कि लास्ट तीन जो हमारे पास हो जाएंगे इनकी औसत आयु कितनी दे दिया, ये हमारे पास तीन है, इनकी औसत आयु दे दिया बत्तीस, तो ये क्या हो जाएंगे तीन दुनाई छह और तीन त्रि का नौ, ये हमारे पास क्या हो गए सत्तावन और छियानवे, ये हमारे पास निकल के आ गए। अब हमसे क्या बोला है कि तो पंक्ति के मध्य में बैठे लड़के की आयु कितनी होगी, तो आपको सिर्फ करना क्या है कि आपको इस एक सौ बयासी में से माइनस करना है आपको कितना, कि ये जो आपके पास योग होगा इनका कितना, कि ये जो हमारे पास सत्तावन प्लस छियानवे कितना हो जाएगा कि सात छः आपके पास तेरह हो जाएंगे, नौ और पाँच चौदह, एक सौ पंद्रह, यानी कि एक सौ तिरपन यहाँ पे आपको माइनस करना है। इस पे एक सौ तिरपन आप माइनस अगर यहाँ पे कर देंगे तो सात अगर जोड़ते हैं यहाँ पे हो जाता है साठ और बीस, है ना, क्या हो जाएगा यहाँ से आपका निकल के आ जाएगा उनतीस ईयर। कितना आ जाएगा यहाँ पे आंसर, आंसर जो आ जाएगा उनतीस ईयर, यानी जो सातवां लड़का होगा वो कितने साल का होगा, उनतीस साल का होगा। आपको सिर्फ लैंग्वेज को पकड़ना है आपके। हाँ यहाँ पे देखिए सनी जी आंसर दे रहे हैं भाई उनतीस, ठीक है, हाँ क्या हो जाएगा उनतीस हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं, राहुल, मनीष और सुरेश के औसत अंक कितने हैं, तिरसठ है। यानी कि क्या है कि जो यहाँ पे राहुल है, क्या है राहुल है, और क्या है मनीष है, और कौन है सुरेश है, इनके औसत अंक कितने हैं तिरसठ है, ठीक है, यानी कि इनके औसत अंक जो होंगे वो कितने होंगे तिरसठ होंगे। औसत अंक मतलब तिरसठ है। राहुल के अंक अजय से पंद्रह कम है। क्या है कि जो राहुल है, राहुल के अंक क्या है इनके पंद्रह कम है, ठीक है, क्या है राहुल के अंक जो है यहाँ पे इनके क्या हो जाएंगे पंद्रह कम हो जाएंगे, ठीक है। राहुल के अंक अजय से पंद्रह कम है, तो राहुल और अजय को इक्वल करने के लिए हम क्या करेंगे, अजय में से पंद्रह घटा देंगे, तो ये दोनों क्या हो गए बराबर हो गए। मनीष से दस अंक अधिक है, राहुल के अंक क्या है मनीष से भाई दस अधिक है, मनीष से क्या है दस अधिक है, तो राहुल के दस अधिक है मनीष से, तो मनीष में हमने क्या कर दिया प्लस के टेन कर दिया, ये दोनों क्या हो गए बराबर हो गए। मनीष और सुरेश के औसत अंकों से तीस अंक अधिक मिले। यदि अजय को राहुल, मनीष और सुरेश के औसत अंकों में से क्या है तीस अधिक मिले, यानी कि अजय को क्या होते हैं, अजय जो है यहाँ पे अजय, अजय को क्या होता है कि राहुल और क्या हो गया मनीष हो गया और क्या हो गया सुरेश, इसके औसत अंक अगर हम निकालें तो तीस अधिक मिलते हैं। क्या होते हैं तीस अधिक मिलते हैं, ये यहाँ पे आपको दे दिया गया। तो अब आपको करना क्या है, अब यहाँ पे निकालना है आपको मनीष और सुरेश के अंकों का योग। क्या करना है, मनीष और सुरेश के अंकों का योग निकालना है कि भाई मनीष और सुरेश के अंकों का योग कितना होगा। तो योग जो इनके अंकों का निकल के आएगा, तो योग क्या हो जाएगा मनीष और सुरेश का, कि अगर यहाँ पे हम लोग रख देते हैं वैल्यू कहाँ पे, यहाँ पे अगर हम लोग वैल्यू रखते हैं कि ए हमारे पास क्या आ जाएगा, ए इक्वल टू हमने क्या रख दिया यहाँ पे कि रमेश और क्या है तिरसठ है। कितने हैं कि यहाँ पे हैं जो तिरसठ है, तिरसठ में हमने क्या कर दिया, ये देखिए यहाँ पे क्या है, ये आपकी वैल्यू दी गई है तिरसठ, ये जो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है इसकी वैल्यू दी है तिरसठ, तो ए इक्वल टू क्या हो गया, तिरसठ प्लस तीस, यानी कि कितनी वैल्यू आ गई, तिरानवे। अजय के जो है यहाँ पे, तो मनीष और सुरेश के अंकों का योग यहाँ पे पूछा है, है ना, तो मनीष और सुरेश, तो यहाँ पे हमने सबसे पहले अजय के अंक निकाल लिए हमने कितने, तिरानवे। उसके बाद हमने क्या किया कि जो ए की वैल्यू आ गई तिरानवे, तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, क्योंकि हमें एम और एस की वैल्यू चाहिए तो हम कैसे निकालेंगे, पहले ए निकाल लिए, अब ए यहाँ पे हम लोग रख देंगे कि जो हमारे पास क्या है, r equal to A minus पंद्रह है, तो यहाँ पे हम लोग आर इक्वल टू कर देंगे कि भाई तिरानवे माइनस पंद्रह, तिरानवे माइनस पंद्रह, यानी कि अगर हमने तिरानवे में दस घटा दिया हमारे पास तिरासी बचे, तिरासी में अगर हमने यहाँ पे पंद्रह घटा दिया तो हमारे पास कितने बचेंगे, अठहत्तर बचेंगे, तो आर की वैल्यू हमारे पास निकल के आ जाएगी अठहत्तर। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आर की वैल्यू अगर हम रखते हैं, यहाँ पे आर की वैल्यू हमने रख दी यहाँ पे अठहत्तर, अठहत्तर इक्वल टू हमने क्या कर दिया एम प्लस टेन, तो एम की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, अड़सठ। एम की वैल्यू कितनी आ गई, अड़सठ निकल के आ गई, यानी कि एम कितना हो गया, मनीष हो गया, मनीष को नंबर मिला अड़सठ। कितना मिला मनीष को, मनीष को हो गया यहाँ से अड़सठ। या तो हम लोग यहाँ पे ये कर सकते हैं कि भाई हमारे पास आर दिया है और हमारे पास क्या दिया है, एम दे दिया हमें, यानी कि हमें क्या दे दिया, आर दे दिया, एम दे दिया और एस दे दिया। ठीक है, आर हमारे पास अठहत्तर हो गया और हमारे पास क्या है कि जो हमारे पास ए है, ए की वैल्यू हमारे पास तिरानवे दे दी। तो हम अब क्या करेंगे यहाँ पे कि r plus M plus S करेंगे हमारे पास, तो m प्लस एस अगर हमें करना है, यहाँ से हम लोग डायरेक्ट कर लेते हैं कि यहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं, जो हमारे पास दिया हुआ है कि ये यहाँ पे जो दिया है r plus M plus S, ये हम यहाँ पे तीनों को यहाँ पे हम लोग प्लस कर लेते हैं। तीनों को प्लस अगर हम लोग करते हैं तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाता है कि तीनों को प्लस करते हैं अगर, तो इसका हम लोग क्या करेंगे, इसका इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो नौ हो जाएगा और अठारह, एक सौ नवासी। अब हमारे पास आर की वैल्यू दे दिया है अठहत्तर और क्या है कि m प्लस एस निकालना है, m प्लस एस बराबर एक सौ नवासी। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, हम यहाँ पे कर देंगे कि भाई जो हमारे पास m प्लस एस है तो एक सौ नवासी माइनस अठहत्तर कर देंगे। क्या कर देंगे, एक सौ नवासी माइनस यहाँ से हम लोग कर देंगे अठहत्तर, तो m प्लस एस की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। क्या आ जाएगी, m प्लस एस की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी एक सौ ग्यारह। क्या आ जाएगी, एक सौ ग्यारह जो है हमारे पास ये यहाँ पे आ जाएगी एम प्लस एस की वैल्यू। चलिए हम लोग आगे चलते हैं, यहाँ पे एक सौ ग्यारह हमारा आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक सौ ग्यारह। आगे हम लोग यहाँ पे चलते हैं कि दो व्यक्ति पी और क्यू की वर्तमान आयु का योग कितना है, वर्तमान आयु का योग आर की वर्तमान आयु से 25 अधिक है, यानी कि क्या है कि पी और क्यू है जिनका योग क्या है, यानी कि जिनके आयु योग क्या है कि P प्लस क्यू जो है ये क्या है आर के वर्तमान आयु से 25 अधिक है। तो हमने ये इनको बराबर कर लिया भाई, इनको हमने क्या कर लिया यहाँ पे बराबर कर लिया। क्यू की वर्तमान आयु आर की आयु से पांच वर्ष अधिक है, क्यू की क्या है, क्यू की वर्तमान आयु जो है वो आर की वर्तमान आयु से कितनी अधिक है, पांच अधिक है। ये हमने यहाँ पे एक और बना लिया समीकरण। अब क्या है, P की वर्तमान आयु बताना है, क्या करना है, P की जो है हमें यहाँ पे वर्तमान आयु बताना है। तो हम क्या करेंगे, P की हमें यहाँ पे वर्तमान आयु बतानी, तो हम लोग कर देंगे यहाँ पे P plus R plus S कर देंगे। क्या कर देंगे, P plus R plus S कर देंगे, इक्वल टू हम यहाँ पे क्या रख देंगे, जो हमारे पास यहाँ पे बचा हुआ है वो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा कि आर प्लस पच्चीस। क्या कर देंगे, P R और S हमारे पास क्या हो जाएगा, आर प्लस पच्चीस हो जाएगा यहाँ से, आर प्लस पच्चीस। तो यहाँ से क्या है कि आर आर जो है हमारा ये कैंसिल हो जाएगा, तो P प्लस एस जो है हमारे पास निकल के आ जाएगा पच्चीस। कितना निकल के आएगा, P प्लस एस जो है हमारे पास वो निकल के आ जाएगा यहाँ पे पच्चीस, है ना, क्या आ जाएगा पच्चीस। यहाँ पे हमने क्या किया है कि ये जो हमने यहाँ पे S है, ठीक है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे हम कर देते हैं कि भाई P प्लस आर, उसके बाद यहाँ पे हमने यहाँ पे रख दिया Q की वैल्यू हमने समीकरण फर्स्ट में रखी है, तो ये R प्लस फाइव था, क्या था फाइव। तब ये हमारा क्या बनेगा जाके, तब ये हमारा बनेगा जाके आर प्लस पच्चीस, क्या बन जाएगा आर प्लस पच्चीस बन जाएगा। तब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, P करेंगे, और ये आर से आर हम लोग अगर यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं तो P की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है, ये पांच उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो P की वैल्यू हमारे पास बीस आ जाएगी, जो यहाँ पे ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे हम लोग यहाँ पे चलते हैं कि एक वस्तु को कितने में, आगे हमारा यहाँ पे आ गया भाई किसकी, कि लागत यहाँ पे हानि और लाभ के बारे में आ गया, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि एक वस्तु को क्या है कि 1516 में बेचकर, यानी कि पंद्रह एक हजार पाँच सौ सोलह में बेचकर कमाया गया लाभ उसी वस्तु को ग्यारह सौ बारह में बेचकर हुई हानि के बराबर वस्तु की लागत कीमत कितनी होगी, ये हमें यहाँ पे बतानी है। तो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे भाई कि सबसे पहले क्या है कि जो वस्तु को बेचा गया है, यानी कि जो इसका विक्रय मूल्य है, क्या है कि जो इसका विक्रय मूल्य होगा, यानी कि जिसे हम लोग एसपी से डिनोट करते हैं, वो हमारे पास कितना हो जाता है 1516। उसके बाद क्या होता है कि 1516 जो हमारे पास हो गया, इसमें हमारे पास क्या हो जाएगा कि इसमें हमारे पास उसको दोबारा से उसी वस्तु को बेचता है, यानी कि जो हमारे पास सेकंड होगा एस पी टू हो जाएगा, ये वन हो गया, टू हो गया, ये हमारे पास क्या हो गया, ग्यारह सौ बारह। तो इसे हम लोग करेंगे कैसे, इसे हम लोग शॉर्ट ट्रिक से करते हैं कि हमारे पास क्या हो जाता है कि यहाँ से हमें क्या पूछना है, क्रय मूल्य, वस्तु की लागत मूल्य पूछा है, यानी कि सीपी हमसे पूछा है, तो यहाँ पे S P one plus S P two upon हम लोग यहाँ पे टू कर देते हैं। तो सीपी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह सौ सोलह है प्लस हमारा ग्यारह सौ बारह अपान यहाँ से क्या कर देंगे हम लोग टू कर देंगे, पंद्रह सौ सोलह प्लस हम लोग यहाँ पे एक हजार एक सौ बारह अपान टू कर देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास आंसर निकल के आ जाएगा सीपी, सीपी हमारे पास निकल के आ जाएगा तेरह सौ चौदह। कितना निकल के आ जाएगा, सीपी हमारे पास निकल के आ जाएगा तेरह सौ चौदह। ये यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं बत्तीस पे कि मीनल ने एक बार क्या किया कि एक बार इतने में क्या किया, इसे खरीदा, यानी कि दो लाख पचास हजार में खरीदी। उसके बाद क्या किया कि इसे क्या किया, तीन लाख अड़तालीस हजार में बेच दिया। उसे कार पर कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, ये यहाँ पे आपको बताना है कि कार पर उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, यानी कि उसका क्रय मूल्य यहाँ पे जो है, उसका जो सीपी है वो हमारे पास क्या है कि दो लाख पचास हजार, और उसने यहाँ पे क्या है विक्रय मूल्य जो उसका है वो है तीन लाख अड़तालीस हजार। तो उसे कार पर कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, ये आपसे पूछा जा रहा है कि कार पर उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इन दोनों को घटाते हैं। पहले क्या करते हैं कि एस पी माइनस यहाँ पे हम लोग सी पी करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, तीन लाख अड़तालीस हजार में अगर हम लोग यहाँ पे कितना माइनस करेंगे, यहाँ पे हम लोग इस पे माइनस करते हैं दो लाख पचास हजार। कितना माइनस करते हैं, दो लाख पचास हजार हम लोग इस पे घटा देंगे। तो घटाने के बाद हमारे पास कितना बचेगा यहाँ पे, जो हमारे पास बचेगा अट्ठानबे हजार। कितना बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग घटा देंगे इसे अट्ठानबे हजार यहाँ पे हमारे पास बचेगा। ठीक है, अब हमसे पूछा है प्रतिशत लाभ, क्या पूछा है इसने, प्रतिशत लाभ पूछा है। तो प्रतिशत लाभ हम लोग किस कैसे निकालते हैं कि यहाँ पे हम लोग कर देते हैं P, प्रतिशत लाभ इसी में पूछेगा तो P यहाँ पे परसेंट लगाना इंटू सौ करेंगे, अपान यहाँ पे क्या करेंगे तीन लाख अड़तालीस हजार करेंगे। क्या करेंगे, तीन लाख अड़तालीस हजार करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो हम लोग तीन लाख अड़तालीस हजार करेंगे, ठीक है, प्रतिशत हमसे यहाँ पे लाभ पूछा हुआ है तो उसे कार पर कितने परसेंट का लाभ हुआ, यानी कि उसने यहाँ पे इतने पे खरीदा था। यहाँ पे हम खरीदने की वैल्यू लिखते हैं, क्या लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे दो लाख पचास हजार। पी हमारे पास आया हुआ है अट्ठानबे हजार, यानी कि अट्ठानबे हजार गुणे यहाँ पे सौ होगा, अपान में हमारे पास आएगा दो लाख पचास हज़ार। तो ये जो जीरो से जीरो है, ये जीरो से जीरो यहाँ पे जो है इसको कैंसिल कर देगा। उसके बाद हमारे पास कितना आ जाएगा लाभ, ये हम लोग यहाँ पे देखेंगे। हमारे पास लाभ कितना आएगा यहाँ पे, तो लाभ हमारे पास आता है जो वो आता है उनतालीस पॉइंट टू। कितना आता है हमारे पास लाभ आएगा हमारे पास वो उनतालीस पॉइंट टू। इसको आप लोग डिवाइड कर लेंगे, डिवाइड करके आप लोग इसे देख लेंगे कि आंसर जो है कितना आता है। उनतालीस पॉइंट टू आता है अगर यहाँ पे, तो आप लोग ये हमारा आंसर हो जाएगा उनतालीस पॉइंट टू। ठीक है, ये हमारा यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं कि आगे हमारा है रेहान ने क्या किया कि बाइक खरीदा। इसने क्या किया, जो बाइक है जो यहाँ पे इसने रेहान ने खरीदा, ये इसने चौवन हजार पे खरीदी, यानी कि इसकी जो यहाँ पे क्रय मूल्य हो जाएगा ये कितना हो जाएगा चौवन हजार। और क्या किया इसने आठ प्रतिशत की हानि पर बेचा, उस धन से उसने फिर से एक बाइक खरीदी, उसे क्या किया दस प्रतिशत लाभ पर बेचा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसने क्या किया इसे कि इसे इसने आठ प्रतिशत हानि पर बेच दिया, यानी कि इसे क्या किया कि इसका हम लोग यहाँ पे आठ प्रतिशत निकाल लेंगे। कितना निकाल लेंगे यहाँ पे आठ प्रतिशत जो होगा तो सौ में से हम लोग घटाएंगे बानवे बटे सौ, तो यहाँ से हमारा इसका आठ प्रतिशत जो निकल के आएगा उसी में से ये क्या करेगा फिर से बाइक खरीदेगा। क्या करेगा, ठीक है, फिर ये क्या करेगा कि इसे यहाँ पे फिर से जो है यहाँ पे बाइक खरीदेगा, यानी कि उनचास हजार छह सौ अस्सी पे यहाँ पे ये फिर से बाइक खरीदेगा। ये जो हमारी बचेगी इसी पे फिर से बाइक खरीदेगा और इसमें दस परसेंट लाभ पर क्या करेगा इसे बेच देगा। क्या करेगा, दो दस परसेंट लाभ पर इसे बेचेगा। तो जो यहाँ पे दस परसेंट लाभ हम लोग निकालेंगे तो छह सौ अस्सी गुणे दस बटे यहाँ पे क्या करेंगे सौ, इसका हम लोग यहाँ पे इसका जो है यहाँ पे लाभ निकाल लेंगे हम लोग। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पे जब लाभ निकालेंगे जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आ गया यहाँ पे चार हजार नौ सौ अड़सठ। कितना आया यहाँ पे चार हजार नौ सौ अड़सठ यहाँ पे जो है इसका आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, कितना आ जाएगा चार हजार नौ सौ अड़सठ। यहाँ पे हमें क्या करना है दस परसेंट निकाला है हमने यहाँ पे, तो क्या होगा एक सौ दस होगा। इसके बाद हम लोग इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे कराएंगे, चार हजार नौ सौ अड़सठ पे हम लोग ग्यारह का मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा चौवन हजार छह सौ अड़तालीस। कितना आ जाएगा चौवन हजार छह सौ अड़तालीस। अब हमें क्या करना है इसमें, अब हमसे पूछा है कि भाई उसे लाभ या हानि कितने की हुई, ये हमसे यहाँ पे पूछा है। तो हम क्या करेंगे चौवन हजार छह सौ अड़सठ पे हम लोग क्या करेंगे कि टोटल लाभ हानि चौवन हजार छह सौ अड़तालीस जो है यहाँ पे हमारा चौवन हजार छह सौ जो हमारे पास अड़तालीस अड़तालीस हजार है, इस पर हम लोग क्या करेंगे कि चौवन हजार घटा देंगे, तो हमारे पास क्या बचेगा, छह सौ अड़तालीस जो है ये हमारे पास यहाँ पे बचेगा। ये हमारा यहाँ पे इसका प्रॉफिट और लॉस हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं भाई चौंतीस नंबर, सीमा ने एक वस्तु क्या क्या, क्या, क्या किया उसे कि नौ हजार छह सौ में खरीदा, यानी कि क्रय किया इसे, ठीक है, क्या किया यहाँ पे, क्रय किया नौ हजार छह सौ पे खरीदा और पांच प्रतिशत घाटे पर उसने क्या किया, इसे बेच दिया, यानी कि इसका पांच परसेंट जो है इसका घा, घाटा हुआ वहां पे, पांच परसेंट इसने घाटे पे बेच दिया, यानी कि घाटा जो इसका हुआ नौ हजार छह सौ यानी कि पंचानवे बटे सौ, यानी कि इसे इसने क्या किया, घाटे पे यहाँ पे जोड़ बेच दिया। तो इसका जो मल्टीप्लाई आप कराएंगे यहाँ पे तो आपका क्या आ जाएगा, नौ हजार एक सौ बीस। कितना आ जाएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे नौ हजार एक सौ बीस जो है यहाँ पे निकल आएगा। इस धन से उसने क्या किया, एक वस्तु खरीदी और उसे पांच परसेंट लाभ पर बेच दिया। इसी को उसने क्या किया कि पांच परसेंट लाभ पर उसने जो है बेच दिया इसे। इसी वस्तु से उसने फिर से खरीदी और उसने क्या किया कि पांच परसेंट लाभ पे इसे बेच दिया। तो पांच परसेंट जो है इसने लाभ पर बेचा। तो अब हमारा ये क्या निकल के आएगा, जब हम लोग इसका गुणा कराएंगे यहाँ पे आप लोग कि एक सौ पाँच और गुणे यहाँ पे क्या कराएंगे कि नौ हजार नौ हजार एक सौ बीस यानी नौ सौ बीस रुपए का गुणा कराएंगे यहाँ पे, तो नौ हजार पाँच सौ छिहत्तर यहाँ पे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नौ हजार पाँच सौ छिहत्तर। अब आपको क्या करनी है यहाँ पे कि नौ हजार छह सौ में माइनस करना है नौ हजार पाँच सौ छिहत्तर, तो आपके पास यहाँ पे क्या निकल के आएगा, छिहत्तर में आप चौबीस जोड़ देंगे तो आपके पास यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस जो भी है वो यहाँ पे इसका निकल के आ जाएगा चौबीस। क्या आ जाएगा, चौबीस। आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं एक वस्तु को क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट हानि पर क्या किया गया, एक वस्तु जो है हमारी उसको क्या किया गया, क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट हानि पर, यानी कि जो उसको क्रय मूल्य से जब उसको बेचा गया, यानी कि बावन सौ बीस में बेचा गया, तो कितने लॉस पर बेचा, बेचा गया इसे, बयालीस परसेंट के लाभ पर, लॉस पर। तो इसका विक्रय मूल्य कितना रहा होगा, जो हमारे पास सीपी रही होगी वो हमारे पास कितनी रही होगी, जो इसका क्रय मूल्य रहा होगा खरीदने का वो कितना रहा होगा। तो इसको हम लोग क्या निकालते हैं, जो बेचा गया मूल्य है इस पे हम लोग क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड करेंगे, अपान सौ में से हम क्या करेंगे, जो लॉस है ये हम घटा देंगे। तो सीपी हमारे पास क्या हो जाएगा कि यहाँ पे हो जाएगा बावन सौ बीस इंटू हंड्रेड, और इस पे हम लोग बयालीस घटाएंगे, यानी कि सौ में से चालीस हमने घटाया साठ और दो घटा दिए तो हमारे पास बचा अट्ठावन। क्या बचा, अट्ठावन बचा यहाँ पे। ये हमारे पास निकल के आ जाएगा कि जो हमारी सीपी हुई यानी कि क्रय मूल्य हुआ इतने पे, यानी कि कितना हो गया ये हमारा नौ हजार। क्या हो गया, नौ हजार में क्या किया गया, इसे खरीदा गया। कितने पे, नौ हजार पे जो है इसे खरीदा गया था। अब क्या हुआ था, इतने पे खरीदा गया था और बयालीस परसेंट हानि पर बेची गई थी। तो यानी अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे नाउ जो है यहाँ पे बयालीस परसेंट जो लॉस हुआ है उसे हम लोग यहाँ पे निकालेंगे। कितने पे, कि जो नौ हजार है इस पे हम लोग यहाँ पे गुणे बयालीस बटे सौ करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जब इसे बयालीस बटे सौ करेंगे तो यहाँ पे हमारा अब कितना आ जाएगा कि नौ दूनी अठारह हो जाएगा और हमारे पास कितना हो जाएगा छत्तीस और एक सैंतीस यानी तीन हजार सात सौ अस्सी। कितना आ जाएगा यहाँ पे हमारा तीन हजार सात सौ अस्सी जो है यहाँ पे हमारा आ जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि जो बयालीस है बयालीस गुणे हमने नौ किया तो हमारे पास कितना आ गया तीन हजार सात सौ अस्सी। ठीक है, क्या आया तीन हजार सात सौ अस्सी। इतने ला, लॉस पर क्या हुआ, इसे यहाँ पे क्या हुआ कि विक्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि तीन हजार सात सौ अस्सी से लॉस पर बेचा गया। यानी कि हमने क्या किया कि जो इसका विक्रय मूल्य था अगर हम लोग यहाँ पे इसे जोड़ देते हैं किस पे, कि जो हमारे पास जो हमने मल्टीप्लाई कराया उसे हम लोग यहाँ पे नौ हजार पे जो है जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा। ठीक है, नौ हजार पे जोड़ देंगे तो हमारे पास कितना बन जाएगा, ये हमारा यहाँ से जो है आंसर आ जाएगा इसका, इसका आ जाएगा हमारे पास बारह हजार सात सौ अस्सी। कितना आ जाएगा, बारह हजार हमारे पास सात सौ अस्सी आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा बारह हजार सात सौ अस्सी जाएगा, नौ हजार में हम लोग तीन हजार सात सौ अस्सी जोड़ देंगे। तो आगे हम लोग चलते हैं भाई छत्तीस पे। एक कारखाने में साठ परसेंट श्रमिक तीस वर्ष से अधिक आयु के हैं, यानी कि साठ परसेंट जो श्रमिक हैं वो क्या है कि तीस परसेंट श्रमिक जो है साठ परसेंट तीस से अधिक है। यानी हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं कि भाई हमारे पास टोटल श्रमिक कितने होंगे, सौ, सौ परसेंट जो हमारे पास टोटल श्रमिक होंगे, यानी कि टोटल श्रमिक हमारे पास जो होंगे वो हमारे पास होंगे सौ। इनमें से क्या है कि साठ परसेंट श्रमिक जो है वो तीस वर्ष के हैं। इन्हीं सौ में से क्या है कि सौ में से ये जो है हमारे पास कितने हैं कि सौ में से साठ परसेंट श्रमिक जो है तीस वर्ष के हैं, यानी हम लोग इसमें से तीस वर्ष के निकालेंगे। तीस वर्ष के अगर हम लोग यहाँ पे निकालते हैं कि तीस वर्ष के निकालते हैं, यानी सौ में से साठ परसेंट जो है, ठीक है, सौ में से अगर हम लोग यहाँ पे साठ परसेंट निकाल लेते हैं, साठ बटे सौ कर देते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास कितने आ गए, ये साठ आ गए। तथा शेष स्त्रियां यदि तीस वर्ष से अधिक आयु के पुरुष श्रमिकों की संख्या हमारे पास इतने दी है। इसी पे हमारा क्या है कि पचहत्तर परसेंट जो है इसमें से पुरुष है। ये जो हमने साठ निकाला तो साठ में क्या है कि पचहत्तर परसेंट हमारे पास पुरुष है। ये साठ में से हमारे पास क्या है कि अगर हम लोग यहाँ पे मेल निकालते हैं जो पुरुष होते हैं तो साठ गुणे पचहत्तर बटे सौ, यानी कि इसी में से क्या है हमारे पास, ये हमारे पास क्या हो गया यहाँ पे, ये हमारे पास यहाँ पे क्या निकल के आए, जो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ से हम लोग इसे डिवाइड किए कि सात गुणे पचहत्तर, कितना हमने किया यहाँ पे कि साठ गुणे पचहत्तर बटे सौ हमने कर दिया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमारे क्या निकल के आएंगे, यहाँ पे हम लोग अगर इसे डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास पंद्रह हो जाता है, ये हमारे पास पाँच दूना क्या हो जाता है दस, और दो से हमने इसे डिवाइड कर दिया तीन, तो ये हमारे पास क्या आ गए पंद्रह, पंद्रह हमारे पास क्या निकल के आ गए पुरुष। और ये पंद्रह हमारे किसके बराबर है कि ये जो पैंतालीस जो है हमारे पैंतालीस, ये हमारे पास किसके बराबर है तेरह सौ पचास के। पैंतालीस हमारे किसके बराबर है कि तेरह सौ पचास के जो है बराबर है, ठीक है, तेरह सौ पचास के। तो अब हमें क्या करना है कि तो कारखाने में कुल कितने श्रमिक हैं, तो हमें क्या करना है इन्हीं तेरह सौ पचास में से पैंतालीस जो है निकाल लेना है हमें। तो तेरह सौ पचास अपान पैंतालीस गुणे हम क्या करेंगे हंड्रेड कर देंगे। क्या कर देंगे तेरह सौ पचास अपन पैंतालीस गुणे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। क्या करेंगे हंड्रेड, तो हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा कि पैंतालीस से अगर हम लोग इसको डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास तीस आता है और ये हमारे पास आंसर आ जाएगा कि तीन हजार। ये हमारे पास यहाँ पे निकल के आंसर आ जाएगा कि टोटल वहां पे तीन हजार आदमी थे। आगे हम लोग चलते हैं कि हर्ष की आयु चालीस वर्ष है और रित जो है, रित की आयु यहाँ पे साठ वर्ष है, यानी कि हर्ष की आयु कितनी है चालीस है, रित की आयु जो है साठ वर्ष है। एक क्या है चालीस है, एक क्या है साठ है। इसमें कितने वर्ष पहले इनकी आयु जो है तीन अनुपाते पांच में होगी। ये जो अनुपात है ये यहाँ पे है तीन अनुपाते पांच, तो कितने वर्ष पहले, यानी कि यहाँ पे हम लोग प्लस एक्स करके निकाल लेंगे कि तीन बटे पांच होगी। पांच का हम लोग यहाँ पे गुणा कराएंगे, दो सौ प्लस थ्री एक्स होगा इक्वल टू हम लोग इधर करेंगे एक सौ अस्सी प्लस कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी प्लस हो जाएगा हमारे पास थ्री एक्स, यहाँ पे जो है यहाँ पे होगा हमारे पास फाइव एक्स, ठीक है। इसको हम लोग इधर ले आएंगे तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा टू एक्स और इधर ये चला जाएगा एक सौ अस्सी एस माइनस दो सौ, तो टू एक्स इक्वल टू हमारे पास बचेगा माइनस का बीस, एक्स इक्वल टू माइनस का दस आएगा। आयु हमारी ऋणात्मक होती नहीं है तो इसे हम लोग यहाँ पे धनात्मक बोल देंगे, यानी कि दस। क्या है उसकी आयु जो थी यहाँ पे क्या हो गया कि दस साल जो है उसकी आयु जो है निकल के आ गई, कितनी दस, प्रेजेंट एज कितनी हो गई उनकी दस जो है यहाँ पे निकल के आ गई है, ठीक है। क्या हो गई दस, यानी कि वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच था। हर्ष की आयु क्या थी उनके क्या है पहले जो है उनका अनुपात तीन अनुपात पांच था, तो इनकी वैल्यू क्या है दस ईयर हो गई। आगे हम लोग बात करते हैं कि भाई दो भाइयों की वर्तमान आयु का अनुपात एक अनुपात दो है तथा पांच वर्ष पहले का अनुपात कितना था एक अनुपात तीन था, यानी कि जो वर्तमान आयु है उनकी आयु का क्या है था, दो भाइयों की वर्तमान आयु का अनुपात जो है एक अनुपात दो है, यानी कि ये क्या है कि एक एक है तो एक हमारे पास क्या है दो है। और इनका क्या था पांच वर्ष पहले का अनुपात जो था इनका पांच वर्ष पहले की अगर यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं एक है वन एक्स तो एक क्या है टू एक्स। और हम लोग अगर यहाँ पे पाँच वर्ष पहले की बात करते हैं तो इनका क्या था, एक अनुपात तीन था। तो हम लोग यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई कराते हैं तो थ्री एक्स और फाइव हो जाता है, इधर टू एक्स माइनस का फाइव हो जाता है। क्या हो जाता है, थ्री एक्स माइनस का फाइव हो जाता है, यानी कि थ्री एक्स माइनस का फाइव, यानी कि यहाँ पे पाँच दही पंद्रह हो जाएगा और इधर हो जाएगा हमारा पाँच। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको इधर ले आते हैं तो हमारा x इक्वल टू कितना हो जाता है कि दस। तो x इक्वल टू हमारे पास कितना आ जाता है यहाँ पे दस आ जाता है। x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है दस। तो प्रेजेंट एज हमारे पास क्या है कि पांच वर्ष की जो है यहाँ पे बोला है वर्तमान आयु का अनुपात एक अनुपात दो है, तो यहाँ पे जो पहला हो जाएगा वो तो दस का ही हो जाएगा, दूसरा तो दो है वो बीस का हो जाएगा, यानी कि जो उनकी प्रेजेंट एज हो जाएगी वो क्या हो जाएगी यहाँ पे दस अनुपात तीन दो दिया गया है, तो पांच वर्ष पश्चात उनकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, तो ये यहाँ पे बोला है। तो ये हमारी प्रेजेंट आयु जो हो गई दस और बीस हो गई। अब क्या बोला है कि पांच वर्ष बाद तो दस प्लस पाँच और बीस प्लस पाँच इनका अनुपात क्या होगा, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से पंद्रह अपान पच्चीस हो जाएगा, पाँच से डिवाइड करेंगे पाँच नहीं पंद्रह और पचम पच्चीस, तो इनका अनुपात जो आ जाएगा वो आ जाएगा यहाँ पे तीन अनुपात पाँच। क्या निकल के आ जाएगा, तीन अनुपात पाँच। आगे हम लोग देखते हैं कि दो विद्यार्थियों की आयु का अनुपात तीन अनुपात दो है, उनमें से क्या है एक दूसरे से पांच वर्ष बड़ा है, यानी कि एक की आयु क्या है, एक जो है वो पांच वर्ष बड़ा है, यानी कि क्या है तीन अनुपात दो है, एक की आयु तीन एक्स है तो एक की क्या है, एक की टू एक्स है। एक क्या है वहां पे एक बड़ा है, यानी कि क्या है एक अगर बड़ा है तो थ्री एक्स अगर माइनस टू एक्स करेंगे तो अंतर कितने का आता है पांच का। तो छोटे विद्यार्थी की आयु जो है कितनी होगी, छोटे विद्यार्थी की जो है यहाँ पे आयु पूछा है तो three x minus two x करेंगे फाइव आएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव। तो यहाँ पे छोटे की पूछा है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा two into five equal to हमारे पास आ जाएगा दस। कितना आ जाएगा two into five into into हमारे पास क्या आ जाएगा दस आ जाएगा। ये हमारे पास कितना हो जाएगा, जो छोटा वाला होगा वो हो जाएगा दस का। कितने का, दस का। आगे हम लोग देख लेते हैं कि भाई सोलह वर्ष पहले मेरे दादा की आयु उस समय की मेरी आयु से नौ गुना थी। कितनी थी, दादा की आयु जो थी वो उस समय क्या थी, सोलह वर्ष पहले मेरी आयु की नौ गुना थी, यानी कि यहाँ पे सोलह वर्ष पहले, सोलह साल पहले है ना, मी एंड माई क्या थे, ग्रैंडफादर, ठीक है, वो क्या थे, वो हमारे पास क्या थे कि ये हम x थे तो वो क्या थे नाइन एक्स थे, ठीक है। इसका मतलब कुछ और नहीं समझ लेना, ठीक है। ये हमारे पास क्या होगा x होगा और एक हमारे पास क्या हो जाएगा नाइन एक्स, क्या हो जाएगा नाइन एक्स। अब की बात करता है यानी कि सोलह वर्ष पहले, तो अब हम निकालेंगे कि भाई प्रेजेंट में कितना होगा। अब ये कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि x प्लस सोलह हो जाएगा और ये कितने हो जाएंगे नाइन एक्स प्लस सोलह। अब की वैल्यू की बात अगर हम करें तो क्या था, नौ गुना थे। अब से आठ वर्ष बाद, यहाँ पे अब जो बोला है तो अब की पहले हमने वैल्यू निकाल ली, फिर हम क्या करेंगे, अब से आठ वर्ष बाद, आठ वर्ष बाद क्या हो जाएगा कि आठ वर्ष पहले मेरी आयु मेरे दादा की आयु का, आठ वर्ष बाद क्या उनकी आयु मेरी आयु की तीन गुनी होगी। तो आठ वर्ष पहले मेरी आयु और मेरे दादा की आयु पूछा है, यानी कि वो पूछा है यहाँ पे कि तीन गुनी कर रहा है, क्या कर रहा है कि अब से क्या है मेरे दादा की आयु क्या हो जाएगी यहाँ से तीन गुनी, है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देते हैं भाई, उनकी आयु जो है आठ वर्ष बाद जो है यहाँ पे तीन गुनी हो जाएगी, तो x प्लस सोलह प्लस आठ हो जाएगा, तो सोलह प्लस आठ यहाँ पे कितना हो जाएगा चौबीस, और यहाँ पे कितना हो जाएगा नाइन एक्स और प्लस यहाँ पे आठ जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे चौबीस, ठीक है ना, एक्स प्लस चौबीस और कितना हो जाएगा नाइन एक्स प्लस चौबीस। तो ये अनुपात कितना होगा, ये अनुपात कितना निकल के आएगा यहाँ पे x प्लस चौबीस है और वो वहां पे कितना है कि नाइन एक्स प्लस चौबीस, ठीक है। तो ये अनुपात कितना है, वर्ष जो है एक तीन गुना होगी, यानी कि जो प्रेजेंट की आयु आठ वर्ष बाद उनकी आयु मेरी आयु की, ये जो आठ वर्ष बाद हम लोग निकाल रहे हैं ये तीन गुना होगी, यानी कि इसका अनुपात इसने बोला एक अनुपात है तीन। तो हम लोग यहाँ पे इसका अनुपात भाई निकाल लेते हैं एक्स चौबीस और नाइन एक्स प्लस चौबीस equal to one upon three. इसका हम लोग यहाँ पे गुणा कराते हैं, थ्री एक्स प्लस हमारा क्या हो जाता है चार तीन बारह, तीन दुना छः और एक सात, यानी कि बहत्तर इक्वल टू हमारा क्या हो जाता है नाइन एक्स प्लस का चौबीस। तो यहाँ पे हम लोग इसे उधर पक्षांतर करते हैं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स एक्स इक्वल टू, हम लोग अगर बहत्तर में से चौबीस घटाते हैं, सत्तर में से अगर बीस जाता है तो हमारे पास पचास बचता है, और उसी में हम लोग यहाँ पे माइनस कर देते हैं, कितना माइनस हम लोग करेंगे यहाँ पे छः, तो हमारे पास कितना हो जाएगा अड़तालीस। एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी आठ, एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई आठ आ गई, यानी कि x की वैल्यू हमारे पास आठ आई। तो अब की आयु की बात कर रहा है, तो आयु जो है पहले मेरी आयु दादा की आयु का अनुपात क्या था, तो अब हम यहाँ पे निकालेंगे सबसे पहले, अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसके बारे में, अब हम लोग ये प्रेजेंट के बारे में बात करेंगे। आठ प्लस सोलह हम लोग करेंगे तो इसकी आयु क्या हो जाएगी चौबीस हो जाएगी, और दादाजी की आयु कितनी हो जाएगी यहाँ पे नौ बहत्तर हो जाएगी, जो क्या हो जाएगा इसकी आयु तो यहाँ पे हो जाएगी चौबीस, कितना अब की बात करेंगे तो नाइन एक्स प्लस सोलह है ना, यहाँ पे कितना है कि नाइन एक्स प्लस सोलह है और इनकी आयु कितनी है जो है यहाँ पे चौबीस और इनकी हो जाएगी यहाँ पे अट्ठासी, नौ ठीक कितना हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा ये अट्ठासी हो जाएगी। सोलह जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, अट्ठासी हो जाएगी। उसके बाद क्या करते हैं कि ये जो हो गया इनकी अट्ठासी हो गई, तो आठ वर्ष पहले की बात कर रहा है यहाँ पे कि आठ वर्ष पहले कितना होगा, यानी कि यहाँ की बात कर रहा है एक्स की, तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी कि भाई सोलह और उसमें से आठ हम घटा देंगे, इसमें से आठ घटाया हमने, आठ वर्ष पहले की बात कर रहा है, इसमें से आठ वर्ष पहले, तो आठ हमने यहाँ पे घटा दिया तो यहाँ पे हमारा बचा सोलह और यहाँ पे बचा अस्सी, तो ये अनुपात हमारा निकल के आया एक अनुपाते पाँच। कितना, एक अनुपाते पाँच जो है ये हमारा यहाँ से अनुपात निकल के आ जाएगा। आगे हम लोग बात करते हैं, यदि एक व्यक्ति 20 किलोमीटर की यात्रा 5 मिनट प्रति घंटे की चाल से तय करता है, यानी कि कोई एक व्यक्ति है जो क्या करता है कि यात्रा जो होती है वो कितने पे तय करता है, एक व्यक्ति की जो यहाँ पे स्पीड होती है वो कितने पे यहाँ पे तय करता है, इसकी हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। <clears throat> इसकी जो यहाँ पे समय होगा, स्पीड यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस अगर है तो कितनी है, बीस है, स्पीड क्या है कि स्पीड है यहाँ पे पाँच किलोमीटर पर आवर, स्पीड क्या है पाँच किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे आप एक फार्मूला जानते हैं कि भाई एस बराबर क्या होता है कि डिस्टेंस अपान टाइम, यानी कि स्पीड बराबर क्या होता है डिस्टेंस अपान टाइम। तो स्पीड हमारे पास क्या दिया हुआ है, टाइम हमें यहाँ पे ज्ञात करना है, तो हम लोग टाइम निकालेंगे। तो टाइम को हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, टाइम अगर हमें निकालना है तो डिस्टेंस हमारे पास 20 किलोमीटर है और ये हमारे पास कितने से जा रहा है, 5 किलोमीटर पर आवर से, तो किलोमीटर से किलोमीटर और ये चार बार, तो टी हमारे पास कितना आ गया, चार घंटे। उसके बाद क्या है, तो वह नियत समय से 40 मिनट देरी से पहुंचता है, यानी कि वो क्या करता है यहाँ पे नियत समय से 40 मिनट देरी से पहुंचता है, यानी समय क्या होगा तीन घंटे बीस मिनट। भाई हम यहाँ पे 40 मिनट घटा देंगे तो क्या बचेगा, तीन घंटे 20 मिनट बचेगा। यदि वह 8 किलोमीटर प्रति घंटा से यात्रा करे तो वह अब कितने समय तक जो है अपने गंतव्य स्थान तक जल्दी पहुंच जाएगा। अगर वो यहाँ पे क्या करता है 8 किलोमीटर से, अगर इसी डिस्टेंस को वो 8 किलोमीटर पर घंटे से कवर करता है, यानी कि टी इक्वल टू क्या करता है कि भाई 20 किलोमीटर है जो, तो 8 किलोमीटर पर हावर से कवर करता है, किलोमीटर से ये 8 क्या हो जाएगा यहाँ से, यहाँ से जो निकल के आ जाएगा, यहाँ से 8 की बात किया है 20 में से हम भाग देंगे यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा कि यहाँ से जो है साढ़े निकल के आएगा आठ दुनाई सोलह, तो यहाँ से हमारा निकल के आएगा जो टी वो निकल के आएगा दो घंटा तीस मिनट। तो अब हमें जो रियल टाइम निकालना है कि भाई दो घंटा तीस मिनट हम यहाँ पे घटा देंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा कि भाई तीस ये है और बीस ये हो जाएगा हमारे पास, तो कितना आ जाएगा पचास मिनट जो है यहाँ पे पहले पहुंच जाएगा। क्या करेगा कि पचास मिनट जो है यहाँ पे पहले पहुंच जाएगा अगर हम लोग यहाँ पे टाइम निकालते हैं तो। यहाँ पे ये हो जाएगा, माइनस हम लोग कर देंगे कि दो घंटे तीस मिनट। तो यहाँ पे क्या निकल के आएगा कि पचास मिनट जो है ये पहले पहुंच जाएगा। दो घंटे तीस मिनट में आप, आप अगर पचास मिनट जोड़ते हैं तो ये आ जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे कि पचास मिनट जो है पहले पहुंचेगा। उसके बाद हम कर चलते हैं, एक व्यक्ति पाँच किलोमीटर घंटा की चाल से चलते हुए एक पुल को पंद्रह मिनट में पार करता है। क्या करता है, पंद्रह मिनट में जो है पुल को पार करता है। टी बराबर हमारा क्या दिया है यहाँ पे, टी बराबर हमारा दिया हुआ है पंद्रह मिनट। टी बराबर हमारा क्या दिया है, पंद्रह मिनट। अगर हम लोग इसे सेकंड पे कन्वर्ट करते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, पंद्रह गुणे साठ सेकंड। इसी तरह हम लोग क्या करते हैं भाई, जो पाँच किलोमीटर पर घंटा है इसको हम लोग बना लेते हैं, इसको हम लोग किस पे कन्वर्ट कर लेते हैं, मीटर पे। कितने पे, मीटर पे हम लोग इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि पाँच गुणे, यहाँ पे क्या है कि जो हमारे पास यहाँ पे स्पीड जो इसकी होती है ये क्या होती है, इसे हम लोग मीटर पे कन्वर्ट कर लेते हैं। तो पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई करा देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस बटे अठारह। ये हमारा कहाँ कन्वर्ट हो जाएगा, मीटर पर सेकंड पे जो है कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। मीटर पर सेकंड पे हमने कन्वर्ट कर लिया। अब हमसे क्या पूछा है, पुल की लंबाई पूछा है। तो यहाँ पे हम लोग सीधे से जो है दूरी का फार्मूला लगा देंगे कि भाई दूरी यानी डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा, सभी लोगों को पता होगा कि भाई डिस्टेंस बराबर क्या होता है, को डिस्टेंस बराबर हमारा क्या हो जाता है। यहाँ पे हमने पीछे यूज किया था फार्मूला, जो पीछे हमने क्या यूज किया, एस बराबर डी अपॉन टी। डिस्टेंस बराबर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से एस इंटू टी हो जाएगा, यानी कि इन दोनों का हम लोग एस और टी का क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करा देंगे। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, पच्चीस बटे अठारह गुणे हम क्या करेंगे कि पंद्रह गुणे साठ कर देंगे। क्या कर देंगे, पंद्रह गुणे जो है साठ कर देंगे। तो डिस्टेंस हमारे पास कितनी निकल के आ जाएगी, डिस्टेंस जो हमारे पास कितनी निकल के आ जाएगी, कितने लोग जो है यहाँ पे बता सकते हैं भाई डिस्टेंस हमारी कितनी आ जाएगी इसे सॉल्व करके। डिस्टेंस हमारी यहाँ पे आ जाएगी 1250 मीटर। क्या आ जाएगी डिस्टेंस हमारी जो है यहाँ पे 1250 मीटर है जो वो यहाँ पे निकल के आ जाएगी, ठीक है। डी नंबर हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं, एक व्यक्ति 25 घंटे में 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है। क्या करता है, एक व्यक्ति जो है वो क्या करता है 25 घंटे में, यानी कि यहाँ पे 2.5 है, 25 नहीं है, 2.5 है, यानी कि उसको कितना घंटा समय लगता है, हावर जो लिखते हैं उसको 2.5 घंटे, यानी कि क्या करता है वो कि 2.5 आवर में जो है यहाँ से चलता है। उसके बाद क्या करता है, 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। क्या करता है, हाँ यहाँ पे क्या करता है कि 20 जो है 20 किलोमीटर की दूरी वो तय कर लेता है। कितने घंटे पे, 2.5 घंटे पे। दूरी यानी कि जो डिस्टेंस दिया है वो कितना यहाँ पे दिया है, डिस्टेंस जो है हमारे पास 20 किलोमीटर, कितना दिया है 20 किलोमीटर। यदि वह अपनी चाल को दुगना कर दे, क्या कर देता है, यदि वो अपनी चाल को क्या करता है कि दोगुना कर देता है तो क्या करता है, तो बत्तीस किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा। यानी ये डिस्टेंस यहाँ पे आपको दे दिया गया है, यहाँ से आपको स्पीड निकालनी थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ से अगर आप स्पीड निकालते हैं तो स्पीड बराबर क्या हो जाता है, डी अपान टी। स्पीड बराबर क्या हो जाता है, डी अपान टी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी अपान टी, यानी कि कितना हो जाएगा कि भाई 20 और ये जो घंटे हैं ये टाइम है हमारे 2.5। अगर हम लोग इसको इससे डिवाइड करते हैं तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 8। तो यहाँ पे स्पीड जो आएगी 8 किलोमीटर पर हावर जो है इसकी स्पीड आ जाएगी। क्या आ जाएगी, 8 किलोमीटर प्रति घंटे इसकी जो है यहाँ पे स्पीड आ जाएगी। यदि ये क्या करता है कि 32 किलोमीटर की दोगुने से, यानी कि जो 32 है भाई, सीधी सी बात है भाई, जो 32 किलोमीटर है इसे अगर क्या करता है दोगुने से, यानी यहाँ पे 8 है तो यहाँ पे क्या कर देता है 16 किलोमीटर पर आवर से, तो किलोमीटर से किलोमीटर ये दो बार, तो यहाँ पे आपके आ जाएंगे 2 घंटे। क्या आ जाएगा आपका, 2 घंटा जो है यहाँ पे आपका आंसर निकल आएगा कि भाई इसी स्पीड जो ये निकल के आया इसी को डबल करना था, हमने 16 कर दिया और 32 पे भाग दे दिया। इसी तरह से आपको क्वेश्चन करने होते हैं, सोचना होता है। इसीलिए जब भी आप कॉन्सेप्ट को पढ़ें, ये तो आपका क्या है, प्रैक्टिस है। हाँ, सेकंड ऑप्शन बी नंबर, ये आपके यहाँ पे प्रैक्टिस हो रही मैराथन में, लेकिन जब भी आप कॉन्सेप्ट को पढ़ें तो उसे क्या है रियलाइज करके पढ़ें कि भाई क्या पूछ रहा है, वहां पे क्या है आपको टाइम बचाना जरूरी होता है। आगे चाल क्या है कि यहाँ पे हमारी चाल दी गई है, भाई चाल को सही करो, चाल यहाँ पे गड़बड़ है, चाल दिया है यहाँ पे तीन सही एक बटे तीन मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर घंटा में बदलना है। किस पे बदलना है, किलोमीटर घंटा में बदलना है भाई इसको। अगर इसको आप फ्रैक्शन पे बदल लेते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाता है, तीन त्रिका नौ, एक दस बटे तीन, और घंटा वहां पे हमने मीटर में बदला था पांच बटे अठारह किया था, यहाँ घंटा बदलना है तो भाई अठारह बटे पांच कर देंगे, पांच दुनाई दस हो जाएगा, तीन एक कम तीन हो जाएगा, और छह त्रिका अठारह, पांच दुनाई क्या आ जाएगा हमारा दस आ जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा। क्या आ जाएगा, दस किलोमीटर प्रति घंटा जो है यहाँ पे आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या आ जाएगा, दस किलोमीटर जो है यहाँ पे आंसर आ जाएगा। नहीं दस नहीं भाई बारह है ना, यहाँ पे देखो गुणा जो है गलत हो जा रहा है, इसको सही कर लेंगे आप। ठीक है, बोलने में और कुछ हो जाता है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बारह जो है ये आंसर हमारा सही हो जाएगा। पैंतालीस नंबर की बात करते हैं, यदि एक व्यक्ति एल बिंदु से, यानी कि क्या है, एक बिंदु जो एल बिंदु से क्या होता है कि पूरब की ओर चलता है कितना, बारह किलोमीटर, और पूरब पे जाके क्या करता है वो उत्तर की तरफ पांच किलोमीटर जो है उत्तर ऊपर होता है, पांच किलोमीटर चलता है। तो हमसे क्या पूछा है यहाँ पे, एम बिंदु पर पहुंचता है तो एल एम के बीच की दूरी, यानी कि एम पर पहुंचता है तो एल और एम के बीच की दूरी, भाई क्या ये आप नहीं निकाल लेंगे, यहाँ से क्या हो जाएगा के स्क्वायर बराबर क्या हो जाता है, आधार स्क्वायर और लंब स्क्वायर। तो के स्क्वायर बराबर हम लोग यहाँ पे अगर वैल्यू रखते हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ से, यहाँ पे हमारे पास अगर यहाँ से, ठीक है, यहाँ से हो जाता है हमारा स्क्वायर करके यहाँ पे अंडर रूट होता है, यहाँ पे शायद क्या होता है अंडर रूट ए स्क्वायर। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं बारह बारह में एक सौ चवालीस होता है, प्लस यहाँ पे हो जाता है पचम पच्चीस, और क्या हो जाता है फिर ये हमारे पास अंदर बन जाते हैं एक सौ उनहत्तर। तो के ये क्या हो जाता है रूट जो है स्क्वायर से कैंसिल होके आपका जो है तेरह बाहर आ जाता है, तेरह नंबर जो है ये बाहर आ जाता है, तो आपका आंसर तेरह। बहुत सही, कुछ लोगों ने यहाँ पे आंसर कर दिया है, ठीक है। वंदना पटेल जी ने आंसर किया हुआ था दस, पीछे वाले का शायद नहीं बारह होगा वहां पे। हाँ यहाँ पे काजल जी ने आंसर किया हुआ है तेरह, है ना। चलिए कोई बात नहीं, आगे हम लोग चलते हैं। ए और बी एक कार्य को बारह दिनों में पूरा करते हैं। भाई ये जो है हमारा, इसमें आपको बिल्कुल सिंपल देखो समझाते हैं क्या करते हैं कि ए और बी यानी कि ए प्लस बी किसी काम को कितने दिनों में करते हैं, ए प्लस बी जो है किसी काम को करते हैं बारह दिनों में, और क्या है बी और सी उसी काम को क्या करते हैं पंद्रह दिनों पे। कितने दिनों पे, पंद्रह। और क्या है यहाँ पे सी और ए क्या करते हैं, सी और ए जो है ये क्या करते हैं बीस दिनों पे। इनका अगर आप एलसीएम लेते हैं, इनका अगर आप एलसीएम लेंगे कितना आएगा, साठ आएगा। क्या लेंगे, अगर आप इनका एलसीएम लेते हैं तो साठ आएगा। इस पे क्या हो जाएगा बारह पंचे साठ यानी कि पांच दिन। ये क्या होगा पांच घंटे पर डे काम करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, चार घंटे पर डे काम करेंगे तो ये साठ दिन में कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे बीस हो जाएगा तो कितना आ जाएगा तीन, तीन घंटे पर डे काम करेंगे तो ये कंप्लीट कर लेंगे, है ना। ये आपको समझ में आ गया। आपको ऐसे करना है, यदि ए और बी सी एक साथ मिलकर कार्य करें तो वे इस कार्य को क्या करेंगे, कितने दिनों में पूरा कर लेंगे भाई। तो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे जो आपसे बोला है कि ये तीनों यानी कि A plus B plus B plus C plus A plus C या सी प्लस सी जो भी है, तो ये कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो ए प्लस बी का मान जो है आपको यहाँ पे ये पाँच दिया है, ये इसकी वैल्यू यहाँ पे चार है, ये नहीं लिखनी आपको, यहाँ वाली वैल्यू लिखनी है। ये हो गया तीन, तो कितने दिनों में पूरा कर लेंगे, पाँच चार नौ हो गया, नौ और चार कितना हो गया बारह, तो कितने दिनों में पूरा करेंगे ये आपको बताना है। तो ये जो यहाँ पे अगर ये पर डे घंटे निकल के आते हैं कि पर डे ये तीनों कितना काम करते हैं, पर डे ये तीनों बारह घंटे काम करते हैं, कितने घंटे बारह, और काम आपके पास कितने हैं साठ घंटे का, यानी साठ दिनों में जो है पूरा करना है। तो एक दिन में अगर ये बारह घंटे काम करेंगे तो आपके पास जो काम है साठ दिनों का, अगर ये रोज बारह घंटे करते हैं तो पांच दिनों में जो है आपका ये काम पूरा हो जाएगा। कितने दिनों में, पांच दिनों में ये काम जो है आपका पूरा हो जाएगा, ठीक है, ठीक है ना जी, क्या हो जाएगा पांच दिनों में। हाँ।
क्या है, छियालीसवें का ए नंबर आंसर आ गया था कि पांच दिनों में, बहुत सही। क्या हो जाएगा, पांच दिनों में पूरा हो जाएगा। आगे ए और बी एक काम को दस दिनों में करते हैं, फिर से वही बात, क्या हो जाएगा कि ए और बी हो जाएंगे हमारे पास, किसी काम को क्या करते हैं, दस दिनों में करते हैं। उसके बाद क्या हो जाता है, बी और सी क्या करते हैं, उसी काम को यहाँ पे पंद्रह दिनों में करते हैं, और सी और ए यहाँ पे क्या करते हैं, उसी काम को यहाँ पे बीस दिनों में करते हैं। इसका भी एलसीएम आप ले लेंगे तो शायद क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। तो दस छके साठ हो जाएगा, पंद्रह छको साठ हो जाएगा, यहाँ पे बीस तैया साठ हो जाएगा, ठीक है। तो पर डे अगर ये ए प्लस बी मिलके छह घंटे काम करेंगे तो दस दिन में काम जो है पूरा निपटा देंगे, है ना। तो ये हो गया यहाँ से। अब आपको करना क्या है कि सी अकेला, यदि क्या करते हैं, सी अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा भाई। लो अब आ गई बात किसके ऊपर, सी के ऊपर। तो हमने यहां से क्या किया कि हमने यहां से जो निकाल लिया कि जो हमारे पास a प्लस बी है, यानी कि यहां से क्या करना है आपको, a प्लस बी, यानी कि दो होते हैं, a प्लस बी अगर हम लोग कॉमन करते हैं तो आता है टू, तो यानी कि हमारे पास कितना आ जाएगा कि यानी कि हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा कि two A plus B plus C equal to हमारे पास कितना आ जाएगा, तेरह। कितना, तेरह आ जाएगा, ये छः चार दस और तीन तेरह। तो a प्लस बी हमारे पास कितना आ जाएगा, a plus B plus C equal to six point five, कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा। और अगर हम लोग यहाँ पे मान लें a प्लस बी छह दिन करेंगे तो c हमारा कितने दिन कर पाएगा, अगर अगर हम यहाँ पे a प्लस बी को छह निकाल देते हैं तो c के पास बचे जीरो पॉइंट फाइव, कितने बचे जीरो पॉइंट फाइव। और काम कितने दिनों का है, साठ दिनों का। तो भाई इससे हम लोग क्या करेंगे, साठ पे अगर हम लोग डिवाइड करते हैं पॉइंट फाइव से तो जीरो हो जाएगा, पांच से डिवाइड करेंगे पांच के पांच हो जाएगा, एक बचेगा पांच दुनाई दस, यानी कि ये कितने दिनों पे एक सौ बीस दिनों तक जो है इसे अकेले काम करना पड़ेगा। समझ गए आप। यहाँ पे टू कैसे कि हम लोग क्या करते हैं, ए प्लस बी, यानी कि यहाँ पे दो दो बार सारी चीजें हमने दो बाहर कर लिया, ए प्लस बी की हमने वैल्यू रख दी, ये हमारा यहाँ से आंसर आ गया। सैतालीसवें का डी नंबर नहीं भाई साहब, बी नंबर होगा। यहाँ पे एलसीएम यहाँ पे आपको सीधे तेरह नहीं लिखना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा 120, बिल्कुल सही होगा, 120 नंबर सही होगा। आगे हम लोग चलते हैं कि भाई हमारे पास है ए एक काम को चार घंटे में कर सकता है, यानी कि ए जो है ये किसी भी काम को चार घंटे में कर सकता है, बी और सी उसे तीन घंटे में, यानी कि बी और सी जो है ये अकेले तीन घंटे में करेंगे, और क्या है ए और सी उसे दो घंटे में करेंगे, ए और सी जो हो जाएंगे, ए प्लस सी जो हो जाएंगे ये दो घंटे पे करेंगे। अब इसका आपको एलसीएम लेना है तो शायद इसका एलसीएम अगर आप बारह ले लेते हैं तो एलसीएम हो जाएगा इसका बारह, क्या हो जाएगा बारह जो है इसका एलसीएम हो जाएगा। तो ये कितने दिन, ये कितने घंटे पर डे जो है तीन घंटे, काम करता है। उसके बाद क्या हो जाएगा, ये हमारा चार हो जाएगा, इसका जो है यहाँ पे छह हो जाएगा। ये बात हो गई। तो बी अकेला उस काम को कितने दिन तक करेगा भाई? बी के ऊपर अकेला छोड़ दिया गया तो बी अकेले उस काम को कितने दिन तक करेगा, ये आपको बताना है कि यहाँ पे हमें दे दिया ए की वैल्यू थ्री, अब हमें क्या दे दिया यहाँ पे बी प्लस सी की वैल्यू फोर, बी प्लस सी की वैल्यू क्या है हमारे पास फोर, और यहाँ लास्ट में क्या है हमारा ए प्लस सी की वैल्यू क्या दे दिया भाई ये छः, ए प्लस सी की वैल्यू दे दिया छः, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सी की वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं पहले। सी की वैल्यू निकालेंगे, ए को यहाँ पे रख देंगे तीन, तो हमारा क्या आ जाएगा, अगर हम लोग यहाँ पे इसकी वैल्यू रखते हैं तो क्या निकल के आएगा, यहाँ पे हम लोग वैल्यू रखते हैं इसकी, तो तीन प्लस सी इक्वल टू छः, तो सी इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा थ्री, क्या निकल के आ जाएगा सी इक्वल टू जो है हमारा थ्री निकल के आ जाएगा। अब हम सी की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे तो बी की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी एक। सी की वैल्यू हम लोग यहाँ पे रखेंगे कि भाई हम लोग उल्टा समीकरण बना दिए आपको समझने के लिए कि इस पे अगर हम लोग रखेंगे बी की वैल्यू यहाँ पे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा कि भाई b plus three is equal to four, तो b इक्वल टू हमारे पास क्या निकल के आएगा वन। अगर b जो है पर डे एक घंटे काम करेगा तो ये बारह दिनों तक काम करेगा, ठीक है। b से केवल पूछा है तो भाई b से केवल जो है बारह, अगर एक बारह घंटे करना, एक एक घंटे ये काम करेगा तो ये भाई बारह घंटे तक तो काम ही करेगा ना, कितने घंटे तक बारह, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक मिनट, हाँ यहाँ पे क्या इससे छोटी यूनिट ले लेंगे, एक मिनट पर डे काम करेगा, एक मिनट काम करेगा तो बारह घंटे तक इसे काम जो है करना पड़ेगा। तो आंसर हमारा अड़तालीस में कहा जाएगा बारह। आगे हम लोग चलते हैं उनचास पे। ए बी मिलकर किसी काम को आठ दिनों में पूरा करते हैं, वही बात हो गई कि ए और बी जो है मिलकर क्या करते हैं, किसी काम को आठ दिन में पूरा करते हैं। उसके बाद बी और सी मिलकर उसे छह दिन में पूरा करते हैं। जो हमारे पास क्या है कि बी और सी इसे छह दिन में पूरा करते हैं, सी और ए मिलकर क्या करते हैं कि जो सी और ए हो जाते हैं ये क्या करते हैं दस दिनों में पूरा करते हैं। अब इसका आपको एलसीएम लेना है कि भाई इसका एलसीएम क्या होगा। एलसीएम आपको लेना है ऐसा नंबर जो इन सभी से डिवाइड हो जाए वो हमारा एलसीएम कहलाता है। तो एलसीएम यहाँ पे आपका हो जाएगा 120। कितना हो जाएगा एलसीएम आपका इस बार यहाँ पे बड़ा हो गया है, कितना हो गया एलसीएम, एलसीएम जो हो गया वो आपका हो गया 120। तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा कि इस पे हम लोग आठ का भाग देंगे तो कितने बार जाएगा भाई, आठ का भाग हम लोग अगर देते हैं तो कितने बार जाएगा, अगर आठ का भाग यहाँ पे एक बार गया तो हमारा चार बचा, तो आठ पंचे चालीस, पंद्रह हो गया। छह का भाग देते हैं, छह दूनी बारह, बीस हो गया। दस का भाग दिए हमारे पास बारह, तो यानी कि अगर ये पर डे पंद्रह मिनट काम करेगा तो आठ घंटे में ये पूरा कर लेगा।
ये समझना है आपको, इस तरह से इसका होता है। फिर क्या बोला है यहाँ पे, यदि वे तीनों एक साथ मिलकर काम करें तो कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं? कि भाई जो तीनों मिलकर काम करेंगे तो इन तीनों का योग कितना हो जाएगा, बीस दस तीस दस चालीस और सैतालीस, यानी कि two A plus B plus C equal to हो जाएगा सैतालीस। तो A plus B plus C की वैल्यू आ जाएगी सैतालीस बटे दो। कितनी आ जाएगी, सैतालीस बटे दो। और अगर ये तीनों मिलकर इसको काम करते हैं, 120 जो है ये तीनों मिलकर काम करते हैं तो भाई 120 गुणे दो बटे सैतालीस हो जाएगा ना। कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, एक सौ बीस गुणे दो बटे सैतालीस हो जाएगा। कितना, 120 हो जाएगा और कितना हो जाएगा, दो बटे सैतालीस। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, दो सौ चालीस बटे सैतालीस। अगर कहीं पे आपको आंसर दिया है तो आंसर आप देख लेंगे, अन्यथा इसे क्या करेंगे कि भिन्न में कन्वर्ट कर लेंगे। भिन्न में अगर इसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, अगर हम लोग क्या करेंगे दो सौ अस्सी बटे सैतालीस, तो ये हमारा आ जाएगा पाँच सही पाँच बटे सैतालीस, यानी कि सैतालीस का पांच बार गुणा करके पांच जोड़ देंगे तो 240 हो जाएगा। ये आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा, इतने दिनों में ये काम करेंगे, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग ए एक काम को 18 दिनों में पूरा करता है। ए क्या करता है, एक काम को क्या करता है 18 दिनों में, और ये क्या है इसे हम लोग देख लेते हैं भाई। ए जो है एक काम को कितने दिनों में 18, बी क्या करता है एक काम को 36, तो इसका अगर एलसीएम लेंगे 36 हो गया, यानी कि ये दो हो गया, ये एक हो गया। तो यदि वे 9 दिनों के लिए एक साथ काम करते हैं तो कितना प्रतिशत काम जो है शेष बचेगा, ये यहाँ पे आपको बताना है। तो ये क्या करते हैं भाई, ए प्लस बी जो है तीन है, ए प्लस बी जो है ये हमारे पास कितने हैं, तीन है। क्या है, ए प्लस बी जो है तीन है। ये तीनों में ये क्या है कि पर डे जो है इतना काम करते हैं, ए प्लस थ्री जो है यहाँ पे ये काम करते हैं। इन्हें काम कितने दिन करना है, नौ दिन। पर डे तीन घंटे करेंगे, काम कितने करना है, नौ दिन करना है, तो नौ गुणे थ्री कितना हो जाएगा, सत्ताईस। कितना हो जाएगा कि सत्ताईस। पर डे ये कितना है, नौ घंटे का, तीन घंटे काम करते थे, नौ और बढ़ा दिए कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। अब हमें क्या करना है कि इन्हें क्या करना है कि नौ दिनों में ये कितना काम करेंगे। सत्ताईस यहाँ पे निकल के आ गया, ठीक है, तो ये दोनों हमारे क्या करते थे, सत्ताईस निकल के आया। तो इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे, इसको हम लोग माइनस कर देंगे, छत्तीस माइनस सत्ताईस, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, छह और तीन जो है नौ यहाँ पे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, इक्वल टू यहाँ पे हमारा आ जाएगा नौ। यानी कि यहाँ पे जो है इसका आंसर हम लोग कैसे निकालेंगे, यहाँ पे जो है इसका आंसर हो जाता है हमारा यहाँ से नौ डेज में हो जाएगा। यहाँ से हमारा कितना प्रतिशत जो काम बचेगा ये नौ हो जाएगा। अगर हम लोग इसके परसेंट की बात करेंगे तो अगर यहाँ पे हम लोग इसके परसेंट की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे तो ये निकाल के दे दिया इन्होंने, किस पे निकाल दिया इन्होंने, ये निकाल दिया है कितने दिन पे, ठीक है। इसको हम लोग अभी देख लेते हैं, इसमें क्या है, परसेंट में इसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है।
इसे हम लोग परसेंट पे जो है कन्वर्ट करते हैं। ये हमारा जो चल रहा है कि जो है वर्क एंड टाइम जो है हमारा, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया कि ए जो है, हम इस पे अभी आते हैं, आगे हम लोग चलते हैं। यहाँ पे एक नाव जो है शांत जल में, इसे आप लोग करें, इसे आप लोग बताएंगे हम लोग क्या है यहाँ पे आते हैं अभी। ठीक है, यहाँ पे हम लोग पीछे, हाँ यहाँ पे हम लोग पीछे कर लेते हैं भाई कि यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा कि यहाँ पे हम लोग अगर परसेंटेज निकालना है तो इस पे हमें परसेंटेज निकालना पड़ेगा कि नौ बटे छत्तीस गुणे सौ, क्या निकालेंगे, नौ बटे छत्तीस गुणे सौ। तो यहाँ से जो हमारा निकल के आएगा नौ चौको छत्तीस और चार से यहाँ पे भाग देंगे पच्चीस, यानी कि हमारा पच्चीस परसेंट जो है ये यहाँ पे निकल के आएगा। इसे अगर दोबारा बताने कुछ लोग बोल रहे हैं, यहाँ पे हमने इतना काम कर लिया। आपने पीछे सवालों में देखा हम जो भी करते हैं यहाँ पे करते हैं जो हमने एलसीएम लेते हैं, हमने लिया यहाँ पे ए प्लस बी तीन हो गया, तीन, उसके बाद बोला यहाँ पे नौ दिन तक क्या एक साथ काम करते रहना है इन दोनों को, तो क्या करेंगे सत्ताईस दिन हो जाएंगे इनके मिला के, सत्ताईस दिन हो जाएंगे तो इन छत्तीस में से सत्ताईस घटा देंगे, नौ बचेगा, नौ बचेगा। ये जो नौ आया इसका परसेंटेज हम कहाँ पे निकालेंगे, इसी छत्तीस पे निकालेंगे, तो नौ बटे छत्तीस, यानी कि छत्तीस में से नौ ये जो है काम कर लेंगे तो नौ परसेंट निकालेंगे तो पच्चीस परसेंट फिर भी काम हमारा बचा रहेगा। जिस तरह से हम लोग क्या करते हैं परसेंटेज निकालते हैं कि भाई इतने पूर्णांक में हमारा इतना काम हुआ, उसी तरह क्या इतने काम में इन्होंने इतने दिन काम कर लिया तो इनका परसेंटेज जो बचा हमारे पास पच्चीस जो है बचा, कितना बचा पच्चीस जो है यहाँ पे इनका काम बचा। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लोग नाव पे आते हैं तो यहाँ पे भाई जो हमारे पास होगा x होगा, इससे हम लोग क्या करेंगे बोट की स्पीड जो है लिखेंगे, ठीक है। Y से हम लोग क्या लिखेंगे, जो हमारे पास क्या होगी नदी की जो धारा होगी, इसे हम लोग यहाँ पे इससे लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा x और y। उसके बाद हमसे क्या बोला है यहाँ पे कि परंतु वह धारा के प्रतिकूल यही दूरी चलने में तीन गुना समय लगाता है, यानी धारा के क्या है वो अपोजिट चलने में क्या करता है तीन गुना जो है समय लगा देता है, ठीक है।
तो यहाँ पे धारा के प्रतिकूल यानी कि अपोजिट जो चलेगा वो हमारा क्या हो जाएगा, धारा की बात किया है तो एक्स हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई हो जाएगा। जो अपोजिट की अगर बात करेगा तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई, ठीक है। उसके बाद अगर धारा पे बात करता है हमारा, तो धारा के लिए हम यहाँ पे क्या कर देते हैं कि धारा हमारा जो बोला है छः किलोमीटर बोला है, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा छः माइनस वाई, यहाँ पे होगा छः माइनस वाई और यहाँ पे हो जाएगा कि डी अपान हो जाएगा छः प्लस का वाई, कितना, छः प्लस का वाई कराएगा तो कितना हो जाएगा, तीन गुना समय ज्यादा धारा लेती। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि तीन का गुणा करा देंगे तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ये जो ज्यादा समय ले रहा था तो ये यहाँ पे क्या हो जाएंगे, तीनों यहाँ पे क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग आगे इसे सॉल्व करते हैं। आगे हमें क्या करना है कि इसमें हमें निकालना है कि धारा की चाल हमारी कितनी होगी। तो इसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे, यहाँ पे हम लोग इसका गुणा करा लेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा यहाँ पे कि हमारा आ जाएगा अठारह आ जाएगा, उसके बाद हमारा प्लस का कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री वाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा अठारह हो जाएगा और हमारा यहाँ से थ्री वाई हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे कि इधर जो हमारा होगा कि छः और वाई हो जाएगा, यानी कि इधर हमारा कितना हो जाएगा, इक्वल पे हम लोग यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे इक्वल हमारा हो जाएगा सिक्स वाई हो जाएगा। यानी कि हमें किस पे बात कर रहे थे, नाव शांत जल में हम लोग धारा की बात कर रहे थे। तो यहाँ पे हम लोग आगे यहाँ पे निकालते हैं तो हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा कि छः को अगर हम तीन को हम लोग उधर करते हैं तो हमारा कितना हो जाता है, तीन वाई इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा। और वाई हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा कि अठारह बटे तीन कर देंगे तो वाई इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, छः। यहाँ से जो है हमारा इसका यहाँ पे आंसर आ जाएगा, कितना आ जाएगा, छः हमारा यहाँ से इसका आंसर आएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, छः, ठीक है। यहाँ पे हम लोग इसे भी माइनस करेंगे, जो हम लोग यहाँ पे लिखे हैं यहाँ पे हमारा होगा छः माइनस का वाई यहाँ पे लिखना है, ये जो हमारा है छः माइनस वाई लिखेंगे, ठीक है। तब हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा कि छः माइनस वाई लिखेंगे तो हमारा यहाँ पे कितना बचेगा, उधर हमारा जाएगा तो ये हमारा आएगा तो टू वाई बचेगा, पक्षांतर करेंगे, इधर हमारा ये जाएगा तो बचेगा यहाँ पे हमारा बारह, कितना बचेगा बारह। तब हम लोग यहाँ से कर लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा बारह बटे दो, ठीक है। यहाँ पे हमारा आंसर जो आ जाएगा, ये हमारा यहाँ पे कितना आ रहा है, छः आ रहा है। यहाँ पे हम लोग जो दो का भाग करेंगे बारह पे, हमारा आंसर कितना आएगा, यहाँ पे छः आ रहा है, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग y इधर लाएंगे तो ये हमारा चार हो जाएगा, ठीक है, चार हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार का डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा तीन, है ना।
ठीक है, ये हमारा यहाँ से आ जाएगा कितना, तीन आ जाएगा इसका आंसर। आगे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि एक नाव आठ घंटे में धारा के विपरीत। अब देखिए यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, नाव जो हो जाएगी धारा के विपरीत, यानी कि नाव जो है धारा के विपरीत हमारे क्या करती है कि 40, एक नाव आठ घंटे में धारा के विपरीत दिशा में 40 किलोमीटर चलती है। तो यहाँ पे हमने क्या किया था कि जो हमारे पास यहाँ पे हमने बताया था कि क्या था कि जो हमारे यहाँ पे बोट की धारा हम लोग मानेंगे, यानी कि जो बोट की धारा होगी वो यक्स होगी और जो हमारा यहाँ पे क्या होगा वाटर का जो होगा वो हमारे पास वाई होगी। तो यहाँ पे हम दोनों क्या है विपरीत हो रही हैं, तो विपरीत हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से एक्स माइनस वाई। विपरीत पे हम क्या करते हैं, दोनों अपोजिट होती हैं तो हम लोग क्या कर लेते हैं एक्स माइनस वाई, और ये क्या हो जाएगा 40 किलोमीटर, तो ये हो जाएगा हमारा चालीस बटे आठ, कितना हो जाएगा चालीस बटे आठ। और छह घंटे में धारा के अनुकूल 36 किलोमीटर, तो हम लोग यहाँ से कुछ नहीं करना, x प्लस वाई कर देना है, और यहाँ से कितना हो जाएगा छत्तीस बटे कितना यहाँ पे छह हो जाएगा, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे डिवाइड कर लेंगे तो ये हमारा छह हो जाएगा, ये हमारा यहाँ से पांच आ जाएगा। यानी कि जो हमारे पास नए समीकरण बन जाएंगे ये बन जाएंगे x minus y equal to five, और ये हमारे पास बन जाएंगे x plus y equal to छः। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हमसे क्या पूछा है, शांत जल में नाव की धारा, नाव की चाल हमसे पूछा है। नाव हम किससे माने हैं यहाँ पे, बोट जो है हमने x से माना है, तो हमें क्या करना है यहाँ पे x को बचाना है और y को हमें क्या कर देना है कैंसिल। तो ये माइनस और प्लस है, इसे कैंसिल कर देंगे तो टू एक्स हमारे पास कितना आ जाएगा यहाँ पे छह और पांच जो है हमारे पास जुड़ के हो जाएंगे ग्यारह, यानी कि हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ से टू एक्स इक्वल टू हमारे पास ग्यारह हो जाएगा और x इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा फाइव इंटू फाइव, क्या आ जाएगा फाइव इंटू फाइव जो है हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे एक व्यक्ति धारा के अनुकूल नाव को चार घंटे में अठारह किलोमीटर खेता है। धारा के अनुकूल यानी कि धारा के तरफ क्या है अनुकूल यहाँ पे करता है, तो अनुकूल में हम लोग क्या कर देते हैं x माइनस वाई कर देते हैं और अठारह बटे चार। प्रतिकूल मतलब क्या होता है कि धारा के जो यहाँ से हमारे प्रतिकूल हो जाता है, क्या हो जाएगा धारा के अगर यहाँ पे प्रतिकूल हो जाएगा तो प्रतिकूल में हम लोग क्या कर देंगे यहाँ पे प्रतिकूल में बारह घंटे वो लगातार करता है। प्रतिकूल में क्या हो जाता है कि 18 किलोमीटर खेता है तथा धारा के प्रतिकूल वो 18 में से 12 घंटे जो है लगातार करता है, जो धारा के प्रतिकूल होता है, है ना। क्या करता है धारा के प्रतिकूल जो होता है वो यहाँ पे लगातार कर लेता है। अनुकूल पे ये हो जाएगा, प्रतिकूल पे हम लोग x माइनस वाई करेंगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा अठारह बटे बारह। तो यहाँ पे चार से हम लोग इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं इसे चार से अगर हम लोग यहाँ पे डिवाइड करते हैं तो हम लोग यहाँ पे हो जाएगा चार चौको सोलह हो जाएगा, दो बचेगा, पाँच चौको बीस हो जाएगा, बारह से डिवाइड करेंगे, बारह एक कम बारह हो जाएगा, छह बचेगा ज़ीरो, बारह पंचे साठ, ये हमारे पास आ जाएगा। तो नए हमारे पास जो समीकरण बन जाएंगे, तो यहाँ से हमसे क्या पूछा है, x प्लस वाई हो जाएगा, x minus y equal to four point five और वन पॉइंट फाइव जो हमारे पास हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या पूछा है, धारा की जो है यहाँ से चाल पूछा है, किसकी पूछा है, धारा की चाल। तो यहाँ पे हम लोग y को बचाएंगे, किसको, ठीक है, हम्म यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे y को बचाएंगे, यहाँ पे हमने माइनस किया, इसे माइनस किया, तो x और x हो गया, ये हमारे प्लस हो गया। तो यहाँ से क्या होता है, टू वाई इक्वल टू, ये हमारा चला जाएगा, यहाँ से एक जाएगा, इस पे हमारा कितना बचेगा यहाँ पे कि तीन जो है हमारा यहाँ पे बच जाएगा, कितना बचेगा, तीन जो है यहाँ पे हमारा बचेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, y equal to three by two हम लोग करेंगे, तो यहाँ से हमारा y इक्वल टू आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, कितना आ जाएगा वन पॉइंट फाइव जो है ये हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा, है ना। ये आपको पता ही होगा कि यहाँ पे जब हम लोग जोड़ते घटाते हैं, अगर हम लोग घटाते हैं तो इन सभी के नीचे वाले के चिन्ह बदल देते हैं, जोड़ते हैं तो कोई परिवर्तन वहां पे नहीं होता। आगे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे जो हमारा क्या है कि चौवन जो है हमारा नंबर, एक नाव नदी की धारा के अनुकूल दिशा में, किसमें, चौवन नंबर पे क्या है, धारा के अनुकूल दिशा में क्या है, आठ किलोमीटर जाती है, यानी कि धारा के जो अनुकूल होता है x प्लस वाई होता है आठ किलोमीटर, और विपरीत दिशा में क्या है दो घंटे, यानी कि क्या है x माइनस वाई पे क्या है कि दो किलोमीटर, एक घंटे में कितना जाती है कि यहाँ पे जाती है दो किलोमीटर। तो नदी की धारा की चाल कितनी होगी, यहाँ पे पूछा है आपसे नदी की धारा की चाल, तो यहाँ पे नदी की धारा की चाल हम लोग y है, अगर हम लोग y मानते हैं यहाँ पे, तो अगर हम लोग यहाँ पे y को बचा लेते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा कि x जो है हमारा वो कैंसिल होगा, क्या हो जाएगा, x को हमें क्या करना पड़ेगा, कैंसिल, ये जो है हमारा x कैंसिल हो जाएगा और हमारा टू वाई बचेगा, आठ में से दो जाएगा छः, तो y इक्वल टू हमारे पास छः अपान टू हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा तीन, यानी कि y बराबर हमारे पास तीन आ जाएगा, जो यहाँ पे नौ की होगी, है ना। हम लोग जिस तरह से मानेंगे उसी तरह से यहाँ पे हमें करना रहेगा, y इक्वल टू थ्री हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग आगे बात करते हैं, एक नाव धारा के प्रतिकूल क्या हो जाएगा, यहाँ पे नाव जो हो गई यहाँ पे वो हो गई यहाँ पे धारा के प्रतिकूल कितने कि 24 किलोमीटर, कितना धारा के प्रतिकूल, यानी कि यहाँ पे 24 हो जाएगा x माइनस का y, कितना हो जाएगा कि यहाँ पे 36, 24 किलोमीटर तथा 36 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए 6 घंटे क्या करती है, तथा 36 किलोमीटर की दूरी, यानी कि धारा के अनुदिश क्या हो जाएगा प्लस यहाँ पे 36 अनुदिश हो जाएगा, 36 में कितने घंटे लगाती है, 6 घंटे लगाती है। उसके बाद क्या करती है कि उसके बाद धारा के अनुदिश फिर हो जाएगा यहाँ पे कि 24 किलोमीटर की छह घंटे हो गया। फिर यहाँ पे धारा के प्रतिकूल, अब हम लोग दोबारा से बात कर रहे हैं धारा के प्रतिकूल, तो यहाँ पे हो जाएगा छत्तीस अपान एक्स माइनस वाई प्लस का हो जाएगा यहाँ पे चौबीस जो है यहाँ पे चौबीस पे हो जाएगा एक्स माइनस वाई और घंटा यहाँ पे कितना हो जाएगा छह, कितना हो जाएगा घंटा जो यहाँ पे दिया हुआ है ये हमें हो जाएगा यहाँ पे छह। अब हमें क्या करना है, हमें इनको सॉल्व करना है। क्या करना है हमें, हमें इन्हें सॉल्व करना है। दूरी तय करने में कितने घंटे लगाती है, छह घंटे यहाँ भी लगाती है और छह घंटे जो है वहां भी लगाती है। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, अब हमें जो है इसे, ठीक है, हमें इसे बराबर करना है। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, हम लोग इसे करते हैं कि 36 हो गया x माइनस वाई और 24 हो गया हमारा, कि ये हमारा हो जाता है यहाँ पे हो जाएगा इधर प्लस का और इधर माइनस का। हम लोगों को क्या करना है, इनको जो है ऊपर वालों को बनाना है। ये 36 है, ये 24 है, ये 24 है, ये 36 है। तो हमें क्या करना है, इन दोनों को, हमें इन दोनों को क्या करना है कि इन दोनों को हमें बराबर करना है। तो हम ऊपर वाले में क्या करते हैं, ऊपर वाले में और नीचे वाले में हमें दोनों में मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा किसी एक नंबर का। ठीक है, किसी एक नंबर का हम लोग दोनों पे मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमें किसका मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा यहाँ पे, हमें जो यहाँ पे बनाना है इसे, यहाँ पे हम दो का करा देते हैं और यहाँ पे हम लोग कितना करा देते हैं, ये हमारा बहत्तर हो जाएगा। और ऊपर हम लोग कितने का कराएंगे, ऊपर हम लोग करा देते हैं, ठीक है, नीचे हमने करा दिया दो का, ऊपर हम लोग करा देते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लोग क्या है कि यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई जो कराएंगे, यहाँ पे हम लोग कर देंगे ऊपर जो 24 पे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं कितना, 24 पे हम लोग करेंगे तो हमारा हो जाएगा, ऊपर जो हमारा दिया हुआ है 24 पे हम लोग कर देते हैं इसको 108, यानी कि हम लोग यहाँ पे कितने का मल्टीप्लाई कराएंगे, ठीक है, ऊपर जो हमारा ऊपर वाला जो हम लोग समीकरण बनाते हैं, ऊपर वाले समीकरण को हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट लिखते हैं कि हमारा क्या बन जाएगा यहाँ से, जो 32 है तो हमारा क्या हो जाएगा बहत्तर बटे एक्स माइनस हो जाएगा, और ये हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे हम बता बना लेंगे बहत्तर बटे एक्स माइनस वाई, इसे हम लोग बना लेंगे 108 बटे एक्स प्लस वाई। क्या कर लेंगे, इसे हमने बना लिया बहत्तर, है ना, यानी कि हमने यहाँ पे क्या किया, तीन का मल्टीप्लाई जो है ऊपर करा दिया, कितने का, ऊपर जो हमने मल्टीप्लाई कराया वो हमने तीन का मल्टीप्लाई कराया, तो ये हमारा हो जाएगा अठारह, कितना हो जाएगा अठारह। ये हमारे पास नया समीकरण बन जाएगा चौथा। इस पे हम लोग क्या करेंगे, इस पे हम लोग दो का गुणा कराएंगे, इस पे हम लोग क्या करेंगे दो का, तो छत्तीस दूना क्या हो जाएगा बहत्तर अपान एक्स प्लस वाई प्लस यहाँ पे हम लोग दो का गुणा कराएंगे, चौबीस गुना हो जाएगा हमारे पास अड़तालीस एक्स प्लस वाई और ये क्या हो जाएगा छत्तीस, ये समीकरण पाँच हो जाएगा। इन दोनों को हम लोग सॉल्व करेंगे तो इन दोनों को हम लोग घटा देंगे, सिंपल से यहाँ पे हम लोग माइनस कर देंगे, ये दोनों हमारे कट जाएंगे। क्या हो जाएंगे, ये दोनों हमारे कट जाएंगे। तो 108 में से अगर हम लोग 48 घटाते हैं तो हमारे पास कितना बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे जो हमारे पास इस पे बचेगा, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा बचता है, यहाँ पे बचता है साठ, साठ upon x plus y equal to अठारह जो है ऊपर, नीचे माइनस का छत्तीस हो गया, इसको हम लोग यहाँ पे घटाते हैं। क्या करते हैं कि जो हमारे पास नीचे हो गया इसको हम लोग यहाँ पे माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना बचता है, यहाँ पे हमारे पास बचता है पाँच, यानी कि हमारे पास क्या था यहाँ पे, यहाँ पे हमने दो का मल्टीप्लाई कराया है तो हमारे पास कितना हो जाएगा बारह होगा। कितना हो जाएगा बारह होगा, यहाँ पे हमारा छह था तो यहाँ पे हमारे पास कितना बचेगा, यहाँ पे हमारे पास बचता है यहाँ के पाँच, यानी कि हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे तेरह में हम लोग जो है मल्टीप्लाई करा देते हैं तो हमारे पास बच जाता है यहाँ पे जो है बारह, बारह में हम लोग घटाएंगे यहाँ पे छः बचेगा तो x प्लस वाई हमारा इक्वल टू क्या हो जाएगा, x plus y equal to हमारे पास क्या आएगा यहाँ से आंसर, तो हमारे पास आएगा यहाँ पे x plus y equal to करेंगे, ठीक है, तो हमारा कितना आएगा साठ बटे छः आएगा, छः से हम लोग यहाँ पे डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आ रहा है यहाँ पे दस, हमारे पास यहाँ पे कितना आ रहा है आंसर, यहाँ पे हमारे पास आंसर आ रहा है दस। यहाँ पे आप क्या करेंगे आंसर जो है एक जगह पे यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे आप, आप यहाँ पे दस कर लेंगे, दस किलोमीटर पर हावर। आगे हम लोग चलते हैं यहाँ पे छप्पन नंबर पे हम लोग चलते हैं, ठीक है, हाँ हम लोग यहाँ पे छप्पन नंबर पे चलते हैं। दो पाइप ए व बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में भर देते हैं। क्या करते हैं 20 मिनट और 30 मिनट में जो है हमारे पास ये ए और बी है जो ये भर देते हैं। क्या करते हैं ए और बी जो है ये क्या कर देते हैं क्रमशः जो है 20 और 30 मिनट में जो है इसे भर देते हैं। ये इसे 20 और ये इसे क्या है 30 में इसे भर देते हैं। क्या कर देते हैं 20 और 30 में जो है इसे भर देते हैं। तो इसका हम लोग यहाँ पे एलसीएम लेंगे, हमारे पास क्या आएगा 60 आएगा। एलसीएम हमारे पास क्या आएगा कि 60 आएगा, तो ये यहाँ पे कितना हो जाएगा 3 लीटर आएगा। ये हमारे पास क्या आएगा 2 लीटर, कितना आएगा 3 लीटर आएगा और ये हमारे पास आएगा 2 लीटर। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे क्या करता है 30 मिनट में भर देते हैं। यदि दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो क्या होगा, दोनों का अगर हम लोग एक साथ खोल देते हैं तो ए प्लस बी हमारे पास कितना आ जाएगा, दोनों के एक साथ खोलेंगे कि भाई ए प्लस बी आ जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा। इसी 5 का हम लोग यहाँ पे 60 में भाग दे देते हैं, 60 में 5 का भाग दे देंगे, हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे 12। तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा 12 मिनट। 12 मिनट में क्या होगा ये टंकी को भर देंगे, ठीक है। हम्म ठीक है, इंस्टाग्राम आईडी, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, आप यहाँ से पढ़िए। यहाँ पे क्या है, दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः क्या करते हैं सैंतीस मिनट तथा दो पाइप है हमारे पास, वो क्या करते हैं इसे सैंतीस मिनट और क्या करते हैं पैंतालीस, क्या करते हैं सैंतीस और पैंतालीस मिनट में भर देते हैं। यहाँ पे जो है हमारा, यहाँ पे आप कर लेंगे सैंतीस पॉइंट फाइव, यानी कि ए हमारे क्या करता है सैंतीस पॉइंट फाइव पे और एक होता है हमारा पैंतीस पे, बी होगा और ये हमारे पास ए, ए हो जाएगा, बी हो जाएगा। इनका हम लोग एलसीएम लेंगे, इसका एलसीएम हमारा कितना आएगा, यदि इन दोनों का हमें एलसीएम लेना है, एलसीएम निकालना आपको फास्ट आना चाहिए, यहाँ पे हमारा हो जाएगा दो सौ पच्चीस, कितना हो जाएगा एलसीएम जो होगा हमारा यहाँ पे दो सौ पच्चीस। इसका यहाँ पे हम लोग छह बार जो है मल्टीप्लाई कराएंगे तो मिल जाएगा, और पैंतालीस में हम लोग कितनी बार जो है मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा दो सौ पच्चीस। हम लोग यहाँ पे पांच बार इसका मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमें मिलेगा दो सौ पच्चीस। क्या मिल जाएगा यहाँ पे हमें मिल जाएगा दो सौ पच्चीस। तो अब हमें क्या करना है कि यदि दोनों पाइपों को खोल दिया जाए तो टंकी को ठीक आधा घंटा भरने में के लिए बी को कितने समय बाद बंद करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, आधा घंटा खोलना है, आधा घंटा हमें खोलना है तो भाई इस पे हम लोग क्या करते हैं कि ये जो है हमारा ए इंटू थर्टी, यानी कि ए के साथ हमें थर्टी का गुणा कराना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास क्या है कि उसे हमें खोलना है तीस मिनट तक। तो बी को हमें क्या कितना टाइम लगेगा, बी को हमारे पास यहाँ पे हम लोग प्लस करेंगे, बी को कितने समय तक खोलना है तो बी के साथ हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कराते हैं थर्टी का और यहाँ पे माइनस एक्स कर देते हैं इक्वल टू टू सौ दो सौ पच्चीस, यानी कि हमें जितने समय इसे खोलना रहेगा उतना हमें वहां पे क्या करना पड़ेगा, माइनस जो है वो हमारा वहां पे हो जाएगा, क्या होगा माइनस होगा। तो अब हम लोग यहाँ पे करते हैं कि ए हमारा छः है तो ये हमारा हो जाएगा एक सौ अस्सी प्लस बी हो जाएगा, ये हमारा पास हो जाएगा डेढ़ सौ अस्सी माइनस का फाइव एक्स इक्वल टू दो सौ पच्चीस, ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा एक सौ अस्सी प्लस एक सौ पचास माइनस का कितना आ जाएगा हमारा, यहाँ से क्या आ जाएगा एक सौ अस्सी हो जाएगा, उसके बाद कितना हो जाएगा एक सौ पचास और ये। तो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे कि जो हमारे पास माइनस का एक माइनस का फाइव एक्स है, क्या है जो हमारे पास यहाँ पे माइनस का फाइव एक्स है, इसे हम लोग क्या करेंगे, इसे हम लोग उधर की तरफ जो है पक्षांतर करके सारी चीजें जो है हम लोग इधर ले आएंगे। कितना करेंगे फाइव एक्स इक्वल टू हम लोग क्या करेंगे दो सौ पच्चीस जो है माइनस माइनस इस पे क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा एक एक दो हो जाएगा और आठ पाँच तेरह, यानी कि हमारे पास एक सौ अस्सी और हम लोग अगर इसको जोड़ते हैं तो हमारे पास कितना आ जाता है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं, इसे सबसे पहले हम करते हैं एक सौ पचास माइनस का फाइव एक्स इक्वल टू दो सौ पच्चीस माइनस का एक सौ अस्सी। तो हमारे पास कितना आता है यहाँ पे, तब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि फाइव एक्स इक्वल टू करते हैं, तब एक सौ पचास माइनस का पैंतालीस, इसको घटाएंगे पैंतालीस आएगा। तब हम क्या करते हैं फाइव एक्स इक्वल टू, अगर हम यहाँ पे पैंतालीस घटा देते हैं तो हमारे पास कितना बचता है, पैंतालीस और पाँच, एक सौ पाँच जो है हमारे पास वहाँ पे बच जाता है। कितना, एक सौ पाँच जो हमारे पास बचता है यहाँ पे, कितना बचता है एक सौ पाँच। तो x बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा, x बराबर हमारे पास आ जाएगा 21, यानी कि हमारे पास क्या आ जाता है यहाँ पे x इक्वल टू हमारे पास आता है 21। अब हमारा क्या होता है, b को क्या करते हैं कि b को हम लोग कितने समय बाद बंद करेंगे, तो b को हम क्या करेंगे यहाँ पे 30 में जो है हम लोग 21 को माइनस करेंगे। 30 में हम क्या करेंगे, ये जो हमने 30 लिया था आधे घंटे, तो 30 में हमने क्या कर दिया 21 को माइनस कर दिया, तो हमारे पास आया 9 मिनट। 9 मिनट बाद हम लोग यहाँ पे बंद करेंगे। आधे घंटे में को बंद कर दिए तो 30 में 21 हम माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा 9, यानी कि हम लोग क्या करेंगे 9 मिनट बाद इसे बंद करेंगे। अट्ठावन क्या है, तीन नल एबीसी है, टंकी को क्रमशः 12, 15 और 20 में भरते हैं। ये हमारे पास क्या है कि ए बी और सी है, ये क्या करते हैं 12, 15 और 20 में भरते हैं, तो इसका एलसीएम हमारे पास कितना हो जाएगा 60। कितना हो जाएगा ये 12 पंचे 60 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा पंद्रह चौको साठ और ये बीस नाइन साठ, ये हमारे पास यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब हमें क्या करना है, यदि नल ए पूरे समय खुला रहता है, ए जो हमारा है, ए हमारा क्या रहेगा, ए हमारा पूरे समय खुला रहता है। ठीक है, ए हमारा पूरे समय खुला रहता है, बी और सी को हम लोग बारी बारी बंद करते हैं, तो ए प्लस बी और बी प्लस सी, ए हमारा पूरे समय खुला रहेगा, ए प्लस बी हम लोग करेंगे ये नौ हो जाएगा, बी प्लस सी हम लोग करेंगे यानी कि ए प्लस सी करते हैं, यहाँ पे ए प्लस सी होगा तो पांच और तीन कितना होगा हमारे पास आठ, यानी कि ए हमारा पूरे समय खुला रहेगा, बी और सी हमारे पास क्या होगा कि बी और सी हमें नौ और आठ खुला रहेगा। अब हमें क्या करना है कि भाई हमें यहाँ पे क्या करना है, खुला रहता है तो एक एक घंटे के लिए खोले जाते हैं तो टंकी कितने समय में भर जाएगी, एक एक घंटे इन दोनों को खोला जाता है, तो नौ और आठ हमें जोड़ देंगे सत्रह हो जाएगा, यानी कि दो घंटे मिला के हो जाएंगे और इधर मिला के हो जाएगा हमारा सत्रह घंटे। नौ और आठ हमारे पास कितने हो जाएंगे सत्रह हो जाएंगे। उसी के बाद हमें पूछा है कि यहाँ पे क्या पूछा है कि ए पूरे समय खुला रहता है, ए हमारा क्या होगा पूरे समय खुला रहेगा, तो यानी कि ये जो दो घंटे इसमें हम लोग तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितने आएगा, हमारे पास यहाँ पे आएगा छह घंटे। कितने आएगा छह घंटे जो है हमारा ये छह घंटे में खुला रहेगा, तो टंकी इस छह घंटे समय में भर जाएगी। आगे हम लोग देखते हैं तीन नल ए बी सी एक टंकी को छः दो, यानी क्या होता है ए बी सी एक टंकी को क्या करते हैं छह घंटे में भर देते हैं। ए बी सी जो हमारे पास दोनों है, क्या है ए बी सी जो है ये छह घंटे में भर देते हैं, यानी कि एक हमारे पास टंकी है जो क्या है ए बी सी, ये क्या करती है कि छह घंटे में भर देते हैं ये तीनों मिला के, ठीक है। तो उसके बाद क्या, उस पर दो घंटे एक साथ काम करने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है। दो घंटे बाद क्या होता है कि सी को बंद कर देते हैं, यानी A plus B plus C जो है हमारे पास, ये ये जो हमारे पास छह था, छह में से हमने क्या कर दिया, दो माइनस कर दिया, क्योंकि हम इसे दो घंटे बाद बंद कर देंगे, तो हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई, चार। तो अब हम क्या करते हैं, ए और बी सात घंटे और लेकर भर दिया, यानी कि ए और बी क्या करते हैं, सात घंटे और लेते हैं, है ना। ए और बी हमारे पास क्या हो जाएंगे, ए व बी जो हो जाएंगे, ये क्या करेंगे, सात घंटे और लेंगे और इस टंकी को भरेंगे। क्या करेंगे, ए बी जो है हमारे पास, ये सात घंटे लेके क्या करते हैं, इस टंकी को जो है भर देते हैं। क्या करते हैं, ए बी जो है ये सात घंटे लेके भर देते हैं। तो ए प्लस बी यहाँ से हमारा क्या आया कि चार बटे सात जो है यहाँ से आया। क्या आया, चार बटे सात घंटे में इसे क्या करते हैं, भरते हैं। तो सी द्वारा टंकी को भरने में कितना समय लगा, अगर सी अकेले की बात करते हैं तो यहाँ पे सी अकेले की बात करेंगे तो हमारा एलसीएम वहां पे ऊपर क्या आया कि हमारा छह हुआ। तो छह बटे हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे कि अगर हम लोग सी अकेले की बात करेंगे तो माइनस हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे कि जो हमारा एच अपान सेवन आएगा यहाँ से, ये जो हमारा एच अपान सेवन है इसे हमें क्या करना पड़ेगा, सी अकेले की बात करेंगे तो one upon H upon seven हमें करना पड़ेगा। तो सी की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी यहाँ से, एच अपान सेवन करेंगे तो इधर हमारा सेवन जाएगा, सेवन माइनस एच होगा, क्या होगा, सेवन माइनस एच होगा, यानी कि ये जो हमारा चार है, है ना, ये क्या है हमारा यहाँ से चार है, तो यहाँ पे सात जाएगा, सात में से चार गया तो हमारा क्या बचा, तीन बटे सात। ये हमारा चार बटे सात आया ना, वहां पे हमारा क्या हो गया, तीन बटे सात जो है हमारा वहां पे हो गया। अब सी अकेले भरने में क्या करता है, अकेले भरने में कितना समय लगाएगा, तो यहाँ पे अब हम कर लेंगे कि छह अपान थ्री बटे सात, तो इक्वल टू यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा कि यहाँ पे जो होगा हमारा क्या करेंगे कि छह इंटू यहाँ से क्या हो जाएगा सात बटे तीन, क्या हो जाएगा सात बटे तीन। तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा चौदह। इसे जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से तीन से दो कट जाएगा, दो गुणे सात जब आप करेंगे तो यहाँ पे चौदह जो है इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या आ जाएगा, चौदह जो है इसका आंसर आ जाएगा। हम लोग यहाँ पे आते हैं, एक नल किसी टंकी को एक घंटे में खाली कर सकता है। क्या कर सकता है, एक नल है जो क्या कर सकता है, किसी टंकी को एक घंटे में खाली कर सकता है। दूसरा नल उसी टंकी को तीस मिनट में खाली कर सकता है, साठ एक घंटे में और साठ मिनट में। यानी कि यहाँ पे क्या है, एक घंटे मतलब क्या है कि इसी का मतलब है साठ मिनट और बी का मतलब है यहाँ पे तीस मिनट। ठीक है, इन दोनों का अगर एलसीएम आप लेंगे तो 180 आएगा। कितना आएगा एलसीएम? एलसीएम 180 या 60 आप ले सकते हैं, ठीक है, 60 ले लीजिए। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप एक कर देंगे, यहाँ पे दो हो जाएगा। अब क्या यदि दोनों नल एक साथ चालू कर दिए जाए तो टैंक को खाली करने में लगा समय, टैंक को खाली करने में जो है लगा समय यहाँ पे कितना हो जाएगा ये आपको बताना है। ए प्लस बी कितना हो जाएगा, तीन हो गया यहाँ से, ए प्लस बी हम जोड़ देंगे यहाँ पे कितना हो जाएगा, ए प्लस बी हमारा हो जाएगा तीन। टैंक को खाली करने में साठ बटे तीन यानी कि हमारा कितना हो जाएगा बीस, कितना आ जाएगा यहाँ पे जो है हमें बीस मिनट लगने वाले हैं। आगे हम लोग चलते हैं इकसठ पे। दो वर्षों के लिए किसी धन को साधारण ब्याज पर एक निश्चित दर पर रख दिया गया, यदि दर तीन प्रतिशत अधिक होती है तो रुपए तीन सौ पर क्या होते हैं अधिक होते हैं, तो धन कितना था ये हमें यहाँ पे बताना है, ठीक है। क्या करना है हमें यहाँ पे धन जो है बताना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, फार्मूला जो है यहाँ पे लगाते हैं। हम लोग फार्मूला क्या लगाते हैं यहाँ पे, P इंटू क्या करते हैं यहाँ पे हम लोग फार्मूला लगाते हैं P into R plus three into यहाँ पे टू अपान जो है हंड्रेड का यहाँ पे हम लोग फार्मूला जो है ये वाला यूज कर लेते हैं। और ये क्या होगा, इक्वल टू हमारा यहाँ पे 300 दे रहा है। क्या दे रहा है, इक्वल टू जो है यहाँ पे हमारा 300 दे रहा है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हमसे बोला है दो वर्षों के लिए, कितने वर्षों के लिए, दो। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो का जो है यहाँ पे गुणा कराते हैं। क्या करते हैं, दो का जो है हम लोग यहाँ पे गुणा कराते हैं तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू पी आर प्लस यहाँ पे हो जाएगा सिक्स और फिर यहाँ पे हो जाएगा हमारा, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो है हमारा टू पी आर अपान सौ इक्वल टू तीन सौ, ये हमारा यहाँ से हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सौ इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा हमारा तीन सौ। ये हमारा यहाँ से होगा माइनस के, यहाँ पे माइनस लगाना है आप सभी को, यहाँ पे क्या लगाना है, यहाँ पे लगाना है माइनस, ठीक है। तो ये हमारे कट जाएंगे, तो यहाँ से क्या आ जाएगा सिक्स आर बटे सौ इक्वल टू तीन सौ, ठीक है। तो अगर सिक्स आर इक्वल टू यहाँ पे हम लोग करते हैं तो क्या आ जाएगा, तीस हजार आ जाएगा। तो आर इक्वल टू हमारा यहाँ से क्या आ जाता है, अगर हम लोग यहाँ पे छः से डिवाइड करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारे पास तीस हजार है इसे हम छः से डिवाइड कर देंगे तो आर इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, पाँच हजार। आर इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा, पाँच हजार, ठीक है। पाँच हजार क्या आएगा यहाँ पे हमारा, ये आंसर हमारा सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पाँच हजार जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा। पी है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या माना, पी, ये हमारा क्या निकल के आएगा, ये हमारा यहाँ से पी आएगा, ठीक है। पी की वैल्यू होगी ये सिक्स पी आर होगा। आगे हम बात करते हैं किसी विशेष राशि पर दो वर्ष के अंत में, यानी किसी विशेष राशि के क्या है कि वर्ष में दो वर्ष के अंत में क्या करते हैं तेईस परसेंट। यहाँ पे हमारा दो वर्ष है, यानी कि यहाँ पे हमको दिया है दो सही एक बटे चार वर्ष के अंत में तेईस परसेंट वार्षिक दर से क्या करते हैं, तेईस परसेंट जो है वार्षिक दर से, यानी कि हमें यहाँ पे फार्मूला क्या लगाना है कि P into यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, P इंटू हो जाएगा कि चार दुनाई आठ और एक नौ, यानी कि नौ बटे चार हो जाएगा। और तेईस परसेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये जो नौ बटे चार है इसको हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे आठ बटे तीन। इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, आठ बटे तीन। इसको हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, आठ बटे तीन और यहाँ पे अपान हंड्रेड करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमसे यहाँ पे क्या बोला है, साधारण ब्याज रुपए हमारे पास कितना है, अठहत्तर है। साधारण ब्याज रुपए हमारे पास कितना है यहाँ पे, अठहत्तर है। तो हम लोग इसे आगे सॉल्व करते हैं कि भाई हमारे पास क्या हो जाएगा, पी इक्वल टू अठहत्तर गुणे हंड्रेड करेंगे। पी इक्वल टू हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा और ये हमारे पास दो हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर हमारे पास यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पी इक्वल टू अठहत्तर अपान थ्री इंटू टू करेंगे, इक्वल टू हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे हम p इंटू अठहत्तर अपान क्या करेंगे, ठीक है, p इक्वल टू हमें क्या करना था, अठहत्तर into hundred. P equal to हमें यहाँ से क्या करना था, अठहत्तर इंटू हंड्रेड, यहाँ से p इक्वल होगा इतना। तो इसके बाद हम लोग इसे डिवाइड कर लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा पचास। अगर हमारा ये दो से डिवाइड होता है तो ये तीन से होता है तो इसे हम लोग कर लेते हैं, तीन एक क्या हो जाएगा, तीन दुनाई छः हो जाएगा, एक हासिल हो जाएगा। तीन दुनाई हमारा कितना हो जाएगा, छः, एक हासिल हो जाएगा यहाँ पे छत्री का अठारह, यानी कि छब्बीस हो गया और पाँच। तो यहाँ से हमारा उसका हम लोग गुणा करा देंगे तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा तेरह सौ। कितना आ जाएगा, यहाँ पे हमारा आ जाएगा तेरह सौ जो है इसका आंसर आ जाएगा। छः पंचे तीस हो जाएगा, छः दूनी बारह हो जाएगा और बारह और तीन हमारे पास कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ से हमारे पास निकल के आएगा, ठीक है, तेरह सौ। आंसर जो हमारे पास आएगा ये हमारे पास तेरह सौ आएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, यदि रुपए एक पर ए माह का साधारण ब्याज पैसा है तो वार्षिक दर प्रतिशत हमारी क्या होगी। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट करते हैं P into R into T upon hundred करते हैं। क्या करते हैं, P into R into T upon हम लोग क्या करते हैं, इसे हंड्रेड करते हैं यहाँ पे। तो हमसे आके क्या बोला, एक रुपए बोला है। क्या बोला है, एक रुपए बोला है। और हमसे क्या बोल दिया है यहाँ पे कि एक रुपए है जो वो हमारे पास क्या है, इसकी अगर हम यहाँ पे सिंपल यानी कि सिंपल इंटरेस्ट अगर हम लोग यहाँ पे निकालते हैं तो सिंपल इंटरेस्ट इसकी आती है हमारे पास 0.01, ठीक है। क्या आएगी हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट अगर हम लोग इसकी निकालेंगे 0.01 आएगा, ठीक है। आप लोग इसे कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, 0.01 इक्वल टू क्या आएगा, वन इंटू आर, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट इक्वल टू क्या आएगा, वन इंटू आर इंटू जो हमारा यहाँ पे एक माह है ये बारह में से हम करेंगे अपान हंड्रेड करेंगे। क्या करेंगे, बारह में से करेंगे, है ना, बारह माह का होता है हमेशा, तो एक बटे यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, बारह करेंगे। तो यहाँ से हमारा आर इक्वल टू क्या आ जाएगा, हमारा सौ अपान जो है बारह आ जाएगा। आर इक्वल टू हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, आर इक्वल टू हमारे पास आता है यहाँ से बारह, आर इक्वल टू हमारे पास आएगा सौ अपान जो है बारह। तो यहाँ से हमारे पास पूरा अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से आपका निकल के आएगा बारह परसेंट। क्या निकल के आएगा? बारह परसेंट जो यहाँ पे निकल के आएगा। चौसठ पे चलते हैं। एक साहूकार एक व्यक्ति को रुपए चार सौ तीन वर्ष के लिए तथा एक अन्य व्यक्ति को रुपए पाँच सौ चार वर्ष के लिए साधारण ब्याज पे क्या करता है, देता है। तो यहाँ से हमारा क्या होता है, इसको हम लोग निकालेंगे। यानी कि हम क्या करते हैं, तीन वर्ष यहाँ पे और चार वर्ष, यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार सौ गुणे तीन आर बटे हम लोग यहाँ पे सौ करेंगे और उसी को क्या करता है, पाँच सौ देता है जो चार वर्ष के लिए। तो हमें क्या देना है, दर बताना है। क्या करना है, दर बताना है। यानी कि पाँच सौ गुणे चार, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा कि पाँच सौ गुणे चार इंटू आर बटे सौ भाई इक्वल टू यहाँ से हो जाएगा हमारा एक सौ साठ। क्या हो जाएगा, इक्वल टू जो हमारा यहाँ से हो जाएगा वो हो जाएगा एक सौ साठ। ठीक है, क्या होगा, ये हमारे पास हो जाएगा एक सौ साठ, ये कर देंगे, यहाँ से हो जाएगा हमारे पास बारह आर प्लस यहाँ पे बीस आर इक्वल टू एक सौ साठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक सौ साठ। तो यहाँ से हमारे पास बचेगा जो है टू आर, कितना हो जाएगा यहाँ पे, आर इक्वल टू हम लोग क्या कर देंगे, एक सौ साठ बटे यहाँ पे हो जाएगा बत्तीस। आर इक्वल टू हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सौ साठ बटे हो जाएगा बत्तीस। यानी कि हम लोग यहाँ पे अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आर इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, पाँच परसेंट जो है निकल के आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आर इक्वल टू हमारे पास निकल के आएगा पाँच परसेंट। आगे हम लोग चलते हैं कि तीन हजार की राशि बारह प्रतिवर्ष वार्षिक के साधारण ब्याज पर, तीन हजार की राशि जो है हमारे पास, इसे हमें क्या करना है, देना है। तो हमें क्या होता है कि तीन हजार गुणे बारह, यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे कि तीन हजार गुणे बारह गुणे टी अपान हम लोग यहाँ पे सौ करेंगे। तीन हजार जो होगा गुणे हम लोग यहाँ पे सौ करेंगे इसके बारे में। तो यहाँ से हमारा क्या है, कितने सालों में जो है हमें यहाँ से क्या मिलेगा, एक हजार अस्सी। तो यहाँ पे हमारा क्या करते हैं, यहाँ पे हमारा जो हो जाता है वो हो जाता है टी है ये इक्वल टू हमारा यहाँ से क्या है एक हजार अस्सी। क्या है हमारा यहाँ से, यहाँ से जो है हमारा वो है एक हजार अस्सी। तो इसको हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, इसको हम लोग टी यहाँ पे रख लेंगे। टी के बाद हम लोग इसको इधर रखेंगे, हम लोग क्या करते हैं इसे उधर की तरफ पक्षांतर कर देते हैं। टी को हम लोग यहाँ पे रख के क्या करते हैं, इसको हम लोग यहाँ पक्षांतर करेंगे तो एक हज़ार अस्सी हो जाएगा, इंटू यहाँ पे आ जाएगा हमारा हंड्रेड, क्या आ जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये हमारा नीचे आ जाएगा यानी कि तीन हज़ार गुणे जो है बारह। तो इसके बाद हमारा ये जो है ये दो जीरो यहाँ से और ये इससे जो है हमारा यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, इसके आगे हम लोग जो है इसको यहाँ पे कैंसिल कर लेते हैं। ये हमारा कितने बार यहाँ पे कटेगा, इसको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर हम इसे 12 से डिवाइड करते हैं या हम इसे तीन से डिवाइड करते हैं तो क्या हो जाएगा, तीन तरीका नौ हो जाएगा, एक हमारे पास जाएगा तो हमारे पास हो जाएगा छः, कितना हो जाएगा, छः बचेगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे बारह से डिवाइड करते हैं, यहाँ पे बारह तई क्या हो जाएगा छत्तीस, यानी कि हमारे पास क्या आ जाएगा तीन साल जो हमारे पास ये है आ जाएगा यहाँ से। टी बराबर जो हमारे पास टाइम था ये हमारे पास निकला कितना कि तीन, तीन साल, यहाँ पे हमारे कितना थ्री ईयर निकल के आ जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं यहाँ पे छाछठ वाले पे कि तीन साल के लिए प्रतिवर्ष क्या है दस परसेंट की दर से निश्चित राशि आए क्या है यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट जो है और कंपाउंड इंटरेस्ट के बीच का अंतर क्या दिया गया है यहाँ पे छह सौ दिया गया है, यानी कि इनके बीच का अंतर क्या दिया गया है आपको यहाँ पे सी आई और जो एस आई है इसके बीच का अंतर क्या है आपको छह सौ बीस दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ये जो सिंपल इंटरेस्ट है और जो हमारा यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट है इनके बीच का अंतर हमारे पास क्या हो गया कि इनके बीच का अंतर हमारे पास हो जाएगा कितना बोल रहा है 620, कितना बोलेगा यहाँ पे हमसे बोला 620 रुपए अंतर हो जाएगा। फिर हमसे यहाँ से क्या बोला है कि मूलधन का पता लगाएं यदि यह ज्ञात है कि ब्याज सालाना है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें ऑप्शन की मदद लेनी है कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं 620 का अंतर है वो हम यहाँ पे छोड़ते हैं, हम लोग सीधा क्या करते हैं सिंपल इंटरेस्ट अगर हम लोग यहाँ पे निकालेंगे बीस हजार पे, क्या यहाँ पे हम लोग ऑप्शन के यूज करते हैं कि ऑप्शन पे हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे बीस हजार लेते हैं और 1.3 का अगर हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे, क्या कराएंगे 1.3 का अगर हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करा देते हैं तो हमारे पास क्या होता है छब्बीस हजार जो आ जाता है, ये हमारे पास क्या आ जाता है सिंपल इंटरेस्ट जो है निकल के आ जाता है। ठीक है, इसी तरह हम क्या करते हैं इसी बीस हजार को जो है ले लेते हैं यहाँ पे, ये जो हमारे पास क्या है बीस हजार, तो इसी बीस हजार को हम लोग लेके क्या करा देते हैं, अगर हम लोग पॉइंट वन हम लोग क्या करते हैं, ठीक है बीस हजार जो है यहीं पे हम लोग क्या करते हैं पॉइंट वन इंटू यहाँ पे पॉइंट वन और इंटू पॉइंट वन करा देते हैं, तो यहाँ पे हमारा कितना निकल के आ जाता है छब्बीस सौ साठ जो है यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट जो है ये निकल के आ जाता है। कंपाउंड इंटरेस्ट जो है छब्बीस सौ साठ निकल के आ जाता है, छब्बीस हजार छह सौ बीस यहाँ पे क्या हो जाएगा कि छब्बीस हजार छह सौ बीस निकल के आता है। ठीक है, ये जो यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट होती है। अब हमें क्या करना है, यदि यह ज्ञात हो कि ब्याज सालाना, ये हमें यहाँ पे करना है, तो इस प्रकार हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, इसके जो अगर हम लोग बीच का अंतर निकालेंगे, अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे जो अंतर दे रहा था, तो अगर हम यहाँ पे क्या कर देते हैं छब्बीस हजार माइनस छब्बीस हजार छह सौ बीस अंतर निकालेंगे तो कितना आएगा छह सौ बीस का आएगा। इसलिए हमारी राशि क्या हो जाएगी बीस हजार हो जाएगी। यहाँ पे हमने किसके हेल्प से कर लिया इसे जो है ऑप्शन की हेल्प से। आगे हम लोग देखते हैं सड़सठ नंबर पे क्या है हमारा कि यहाँ पे हम क्या करते हैं कि हमें यहाँ से सीधा से क्या निकालना है, साधारण ब्याज दस परसेंट ब्याज दिया और चक्रवृद्धि ब्याज इतनी है। यहाँ पे हमें सिंपल इंटरेस्ट जो है निकालनी है, तो हम लोग क्या करेंगे, एस I equal to क्या कर देंगे, P into R, S I equal to हम लोग क्या कर देंगे, P into R into T upon hundred, ठीक है, ये हम लोग यहाँ से कर देंगे। इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि भाई हम लोग यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, क्या करेंगे, वैल्यू रखेंगे। तो एस I equal to हमारे पास मूलधन हो जाएगा एक हज़ार, उसके बाद इंटू are जो हो जाएगा हमारे पास दस पॉइंट फाइव हो जाएगा, टी हमारे पास क्या दिया गया है, तीन वर्षों तक दिया गया है। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, सौ, इन दोनों को हमने यहाँ पे डिवाइड कर दिया। उसके बाद हम यहाँ पे डिवाइड कर लेंगे, दस ताई तीस हो जाएगा, ठीक है, हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, हमने यहाँ पे कर लिया दस ताई तीस हो जाएगा, तीस का गुणा अगर हम लोग यहाँ पे कराते हैं तो कितना हो जाता है, तीन सौ पंद्रह, कितना हो जाएगा हमारा, तीन सौ पंद्रह जो है हमारा यहाँ से हो जाता है। दस परसेंट जो है यहाँ पे हम लोग नीचे जो है दस भी रखते हैं, कितना रखते हैं यहाँ पे हम लोग, यहाँ पे हम लोग नीचे दस रखते हैं, यानी एक हजार गुणे दस यानी कि दस पॉइंट फाइव गुणे थ्री अपान एक सौ दस गुणे यहाँ पे दस करना है। यहाँ पे हमें कितना करना है, एक सौ दस गुणे दस करना है यहाँ पे हमें, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे इसे डिवाइड कर लेते हैं। अब हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से जो अब हमारा निकल के आएगा, ये हमारा निकल के आता है तीन तीन सौ पंद्रह। यहाँ से हमारा कितना आएगा, यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा तीन सौ पंद्रह। क्या मिलेगा, तीन सौ पंद्रह। अब हमें आगे ज्ञात करना है कि यहाँ पे ब्याज का जो है अंतर निकालना है, ठीक है। क्या करना है, तीन सौ पंद्रह जो है हमारा निकल के आया। अब इसके बाद हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसका हमारा जो दर है इसका हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, जो हमारे पास यहाँ पे दर दी गई है इसका हम लोग यहाँ पे यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग सूत्र लगाएंगे कि सी आई इक्वल टू, अब हम लोग यहाँ पे कम सिंपल इंटरेस्ट का जो है लगाएंगे तो ये इसका जो है हमारा फार्मूला क्या हो जाएगा कि एक हज़ार ब्रैकेट में क्या हो जाएगा वन प्लस टेन अपान, ठीक है, ये आपने देखा हो जाएगा, ब्रैकेट में क्या हो जाएगा वन प्लस टेन अपान, यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा टेन अपान हम लोग क्या करते हैं हंड्रेड, क्या करते हैं टेन अपान हंड्रेड करते हैं और माइनस का यहाँ से एक हज़ार करते हैं। ये हमारा जो है इसका यहाँ से फार्मूला हो जाएगा। माइनस का हम लोग यहाँ पे कितना करेंगे, माइनस का हम लोग यहाँ पे करेंगे एक हज़ार, ठीक है, माइनस का हम लोग क्या करेंगे एक हज़ार। अब हमारा क्या हो जाता है यहाँ से एक हज़ार गुणे क्या करेंगे, हमारा एक हज़ार गुणे हो जाएगा ये, ये हमारा यहाँ से कितना हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग सौ का गुणा कराएंगे, सौ में से जो होता है दस हम लोग माइनस करते हैं तो हमारा क्या हो जाता है यहाँ पे ग्यारह बटे दस, तीन बार हम लोग लिखना पड़ता है, ग्यारह बटे दस गुणे ग्यारह बटे दस और गुणे ग्यारह बटे दस और माइनस का हो जाता है एक हज़ार, ये यहाँ पे हम लोग कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं तो हमारा आ जाता है एक हज़ार तीन सौ यहाँ पे हमारा आ जाता है कि तेरह सौ इकतीस माइनस हम लोग कर देंगे एक हज़ार, तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा तीन सौ इकतीस, और ये जो आया और ये जो आया है हम लोग इसका अंतर निकाल देंगे, तीन सौ इकतीस माइनस तीन सौ पंद्रह करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, हमारे पास बचेगा यहाँ पे सोलह। कितना आएगा आंसर, आंसर जो हमारा आएगा यहाँ से सोलह आएगा, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं अड़सठ नंबर पे कि चक्रवृद्धि ब्याज पर रुपए एक हजार की राशि जो है, हम लोग यहाँ पे चलते हैं, ऑप्शन आपको उधर दे दिए गए हैं, इसे हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट जो है सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा एक हजार, ठीक है, यहाँ पे हम लोग इसे डायरेक्ट जो है यहाँ पे सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे होगा हमारा एक हजार इक्वल टू वन प्लस दस अपान हंड्रेड, और हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा कि तीन वर्ष, क्या हो जाएगा तीन वर्ष हो जाएगा, तो पावर हम लोग यहाँ पे लगाएंगे तीन। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक हजार हो जाएगा, इंटू में यहाँ पे होगा हमारा ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस, इतना हम लोग यहाँ पे ये काम कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये इक्वल टू हमारा आएगा कि तेरह सौ इकतीस जो है ये हमारा आएगा, कितना आएगा तेरह सौ इकतीस हमारा यहाँ पे आएगा। फिर हम लोग आगे यहाँ पे यूज करते हैं, आगे हम लोग क्या करेंगे जो हमारा सत्रह सौ अट्ठाईस है, तो यहाँ पे अब हम लोग यूज करेंगे जो हमारा सत्रह सौ अट्ठाईस है, इसका हम लोग सत्रह सौ अट्ठाईस में भी हमें क्या करना पड़ेगा तीन, यानी कि फार्मूला जो होता है ये हमारा हो जाता है into one minus R upon hundred का होल क्यूब जो है तीन वर्ष जो देता है वो हमें यहाँ पे लगाना पड़ता है। क्या है तीन वर्ष का लगा देंगे, इक्वल टू हमारे पास कितना आया है, इक्वल टू हमारे पास आ गया है ये तेरह सौ इकतीस, इक्वल टू हमारे पास आया हुआ है तेरह सौ इकतीस, वहाँ पे निकल के आया, ये हम लोगों ने यहाँ पे लिख लिया। अब हम क्या करेंगे तेरह सौ इकतीस हम लोग लिखते हैं ग्यारह बटे बारह का होल क्यूब लिखेंगे, ठीक है। इसे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे वन माइनस आर बटे हंड्रेड का होल क्यूब और यहाँ पे ग्यारह बटे बारह का जो है होल क्यूब लिख लेते हैं। क्या लिखते हैं हम लोग, ग्यारह बटे बारह का होल क्यूब लिखते हैं। फिर हम लोग क्या करते हैं वन माइनस इन दोनों से हम लोग क्या करते हैं होल क्यूब हटा देते हैं, तो वन माइनस आर बटे हंड्रेड इक्वल टू आ जाता है ग्यारह बटे तेरह। कितना आ जाएगा ग्यारह बटे जो है यहाँ पे बारह जो है हमारा ये आ जाता है। इसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं यहाँ पे कि आर इक्वल टू हम लोग निकाल लेते हैं, आर इक्वल टू हमारा क्या आ जाता है यहाँ पे कि पी अपान बारह इंटू हंड्रेड, क्या आ जाता है आर इक्वल टू हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं पी इंटू बारह अपान क्या हो जाता है हंड्रेड, ये हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं पी इंटू क्या कर लेते हैं बारह गुणे यहाँ पे हंड्रेड, बारह गुणे हंड्रेड यहाँ पे हम लोग करेंगे, बारह जो निकालना है हमें यहाँ पे, ठीक है।
आर इक्वल टू हम लोग क्या करते हैं, पी अपान बारह इंटू हंड्रेड करेंगे तो यहाँ से हमारा कितना परसेंट निकल के आता है, यहाँ से जो हमारा निकल के आएगा वो हमारा आएगा आठ सही एक बटे तीन परसेंट। कितना आएगा, आठ सही एक बटे तीन परसेंट जो है हमारा ये यहाँ पे निकल के आएगा। अब हमें क्या करना है कि दस में से इतने को हमें माइनस करना है। दस में से हम क्या करेंगे, दस माइनस एट सही वन अपान थ्री। यहाँ पे हम क्या करेंगे कि दस माइनस एट सही वन अपान थ्री करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आएगा, फाइव अपान थ्री। क्या आ जाएगा हमारा यहाँ से, यहाँ से जो हमारा आ जाएगा वो हमारे पास आ जाएगा फाइव अपान थ्री। कितना आ जाएगा, फाइव अपान जो है यहाँ पे थ्री आ जाएगा। ये हमारा हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स। इसका हम लोग भाग देंगे तो वन पॉइंट यहाँ पे सिक्स सिक्स परसेंट जो है आ जाता है। ये हमारा यहाँ से आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि भाई हमारे पास ये जो एक क्वेश्चन दिया गया इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। पी हमें दिया है भाई चौंसठ हज़ार, पी हमें क्या दिया है यहाँ पे, पी दिया है हमें यहाँ पे चौंसठ हज़ार और आर दिया है यहाँ पे हमें दस परसेंट। और हमें क्या करना है, चक्रवृद्धि ब्याज कीजिए यदि ब्याज की गणना तिमाही आधार पर होती है, क्या होती है, तिमाही आधार पर होती है, तो हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। तो एन बराबर क्या हो जाएगा, एन बराबर हम लोग बारह बटे थ्री करेंगे तो हमारे पास चार आ जाएगा। तिमाही पे होती है तो तीन यहाँ पे चार तिमाही हो जाएंगी, चार आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, दर हमें निकालनी है तो दस बटे चार करेंगे। दर अगर हमें निकालनी है यहाँ पे आर हो जाएगा तो दस बटे अगर हम लोग चार करते हैं यहाँ पे तो टू पॉइंट फाइव परसेंट हमें यहाँ पे मिल जाती है। कितनी मिल जाती है यहाँ पे जो हमें मिलती है, मिलती है टू पॉइंट फाइव। अब हम लोग क्या करते हैं, इसी का हम लोग यहाँ पे यूज कर लेते हैं कि चौंसठ पे हम लोग क्या कर लेते हैं कि यहाँ पे हम लोग करेंगे चौंसठ सौ वन माइनस दस अपान यहाँ पे एक हज़ार, और इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, आगे हम लोग यहाँ पे वन माइनस टेन अपान एक हज़ार करके स्क्वायर लगा लेते हैं। यहाँ पे टेन नहीं, आज जो हमने दस परसेंट का निकाला हुआ है इसे हम लोग यहाँ पे करेंगे, कितना करेंगे कि टू पॉइंट फाइव स्क्वायर। तो अब हमने यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, गुणे यहाँ पे हम लोग करेंगे चौंसठ सौ है, उसके बाद हम लोग मल्टीप्लाई इसका करेंगे कि एक सौ दो पॉइंट फाइव इसका हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, एक सौ दो पॉइंट फाइव का हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, एक सौ दो पॉइंट फाइव अपान हंड्रेड इंटू एक सौ दो पॉइंट फाइव अपान हंड्रेड करेंगे। इसे हम लोग यहाँ पे चार बार जो है इसका यहाँ पे मल्टीप्लाई करा लेंगे। एक सौ दो पॉइंट यहाँ पे अपान हंड्रेड जो है इसका हम लोग यहाँ पे चार बार जो है इसका हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कराते हैं, तब हमारे पास क्या निकल के आता है कि सत्तर दस और चौवालीस पच्चीस यहाँ पे निकल के आएगा। क्या निकल के आएगा यहाँ पे हमारा कि सत्तर दस चौवालीस पॉइंट पच्चीस जो है ये हमारा यहाँ पे आता है, ठीक है।
उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं, हमारा आ जाता है यहाँ से चवालीस जो है पॉइंट फाइव आ जाता है, जो यहाँ पे हमारा होता है यहाँ पे ऑप्शन में जो है नहीं होता, यानी कि नन ऑफ these जो है यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। आगे हम देखते हैं, आगे हम यहाँ पे देखेंगे जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेंगे। हाँ, इसमें हम लोग देख लेते हैं कि सुरेश के पास क्या है कि पंद्रह हजार क्या है, सुरेश ने रुपए पंद्रह हजार का नौ जो है प्रति शत प्रतिवर्ष साधारण ब्याज दर से रुपए क्या है कि बारह सौ का यहाँ पे आठ प्रतिशत जो है निकाला है। तो इसे हम लोग क्या करते हैं, सिंपल इंटरेस्ट जो यहाँ पे हमें निकालनी है, तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट पे हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारे पास यहाँ पे पंद्रह हजार है, पंद्रह हजार गुणे हम लोग यहाँ पे क्या कर लेंगे, नौ गुणे दो अपान हंड्रेड, क्या कर लेंगे यहाँ पे हम लोग, नौ गुणे दो अपान हम लोग यहाँ से क्या कर लेंगे, हंड्रेड कर लेंगे। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से हमारा आ जाता है एक सौ पचास गुणे अठारह, कितना आ जाएगा यहाँ से हमारा, ये दो कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पचास गुणे यहाँ पे अठारह आ जाएगा, तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, अठारह पंच नब्बे और अठारह एक हो जाएगा, और यहाँ पे हमें नौ जोड़ना रहेगा तो हमारे पास कितना आ जाता है, सत्ताईस सौ। कितना आ जाता है यहाँ पे हमारे, यहाँ पे आ जाता है सत्ताईस सौ। अब आगे यहाँ पे करना है तो आगे हम यहाँ पे क्या करते हैं कि बारह हजार गुणे कर लेते हैं, बारह हजार गुणे आठ बटे सौ। यहाँ पे हम क्या करेंगे कि बारह हजार गुणे आठ बटे सौ करेंगे, ये दो जीरो जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे यानी कि नौ सौ साठ हो जाएगा। यहाँ से, यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, नौ सौ साठ आ जाएगा। फिर हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, नौ सौ साठ गुणे आठ बटे दस करेंगे। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, नौ सौ साठ गुणे आठ बटे सौ करेंगे, ये हमारा जीरो हो जाएगा। यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से जो हमारा आंसर आएगा उसे हम लोग वहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद हम लोग फिर क्या करेंगे, यहाँ पे क्या जाता है हमारा यहाँ से छिहत्तर पॉइंट एट, यहाँ से हमारा क्या जाता है, यहाँ से आता है हमारे पास छिहत्तर पॉइंट एट, क्या आ जाएगा छिहत्तर पॉइंट एट जो है यहाँ से हमारा निकल के आता है। फिर हम क्या करते हैं, इन सभी को जोड़ लेते हैं। क्या करते हैं, इन सभी को हम लोग यहाँ पे जोड़ लेते हैं, तो हमारा यहाँ पे टोटल वैल्यू क्या आ जाएगी, सत्ताईस सौ जोड़ेंगे। उसके बाद हम इन सभी को जोड़ के निकाल लेते हैं यहाँ पे वैल्यू, क्या निकाल लेते हैं, वैल्यू जो है यहाँ पे निकाल लेंगे। इस सत्ताईस सौ यहाँ पे जो आया था इसे हम लोग जोड़ लेते हैं, और ये जो हमारे पास दो वैल्यू आई हैं इन्हें भी हम लोग जोड़ लेंगे, यानी कि उन्नीस सौ छियानवे पॉइंट एट हम लोग यहाँ पे जोड़ते हैं, उन्नीस सौ छियानवे पॉइंट एट जो हम लोग यहाँ पे जोड़ते हैं, तब हमारे पास यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो निकल के आता है कितना, छियालीस और नौ सौ छियानवे, क्या आता है छियालीस और नौ सौ छियानवे, ये हमारे पास निकल के आंसर आ जाता है छियालीस और नौ सौ छियानवे पॉइंट एट, ये हमारे पास यहाँ पे निकल के आता है। तो आज की क्या थी, हमारे पास सत्तर क्वेश्चन है जो हम लोगों ने यहाँ पे कर लिए हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा यहाँ पे क्या था कि हाई लेवल के थोड़ा सा क्वेश्चन थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमारा क्या है, इतना जो है इतना टफ नहीं आता है, जो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं जो स्टार्टिंग में बताए गए थे, ठीक है। तो हमारा क्या था कि जो मैथ का था ये हमारा यहाँ से कंप्लीट हो गया है, ठीक है।
अगर ये जो है मैराथन अगर आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को एक बार लाइक कर देंगे और अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर कर देंगे।